आइंस्टीन के साथ Moon Walking दीना के लिए सब कुछ, कोई अन्य जीवित नहीं थे। पांचवीं शताब्दी ईसा पूर्व के दृश्य पर पहुँचे परिवार के सदस्य भोज हॉल की तबाही उनके प्रियजनों के संकेतों के लिए मलबे पर टिकी हुई थी। अंगूठियाँ, सैंडल, कुछ भी जो उन्हें उचित के लिए अपने रिश्तेदारों की पहचान करने की अनुमति देगा। दफन। मिनट पहले ग्रीक कवि साइमनाइड्स ऑफ सीओस खड़े थे। एक थिस्सलियन रईस स्कोपस के उत्सव में एक श्रृंखला में। जैसा साइमनाइड्स बैठ गया, एक दूत ने उसे कंधे पर थपथपाया। दो घोड़े पर सवार युवक बाहर इंतजार कर रहे थे, उसे बताने के लिए उत्सुक थे कुछ। वह फिर खड़ा हुआ और दरवाजे से बाहर चला गया। बिल्कुल जैसे ही उसने दहलीज पार की, बैंक्वेट हॉल की छत गिर गई संगमरमर की धार और धूल की गड़गड़ाहट के बीच। वह अब मलबे और उलझे हुए शरीरों के परिदृश्य के सामने खड़ा था। टेनस हवा, जो लम्हों से भरी हँसी से भरी थी, थी धुएँ के रंग का और खामोश। बचाव दल की टीमें तेजी से खुदाई का काम करने के लिए तैयार ढह गई इमारत के माध्यम से। उन्होंने जिन लाशों को बाहर निकाला, पहचान से परे मलबे को कुचल दिया गया। कोई कुछ कह भी नहीं पाया। यकीन है कि अंदर कौन था। एक त्रासदी ने दूसरे को जोड़ दिया। फिर कुछ उल्लेखनीय हुआ जो हमेशा के लिए बदल जाएगा। कैसे लोगों ने उनकी यादों के बारे में सोचा। साइमनाइड्स ने अपनी इंद्रियों को सील कर दिया। उसके चारों ओर अराजकता और उसके दिमाग में समय उलट गया। संगमरमर के ढेर खंभों पर लौट आए और बिखरे हुए फ्रिज के टुकड़े फिर से इकट्ठे हो गए। ऊपर हवा। मलबे में बिखरे पत्थर के पात्र फिर से कटोरे में बदल गए। खंडहरों के ऊपर लकड़ी के छींटे एक बार फिर बन गए टेबल। साइमनाइड्स ने अपने यहाँ भोज के प्रत्येक अतिथि की एक झलक पकड़ी। सीट, आसन तबाही से बिखबर। उसने स्कोपस को देखा मेज के सिरहाने पर हंसते हुए। उनके सामने बैठा एक साथी कवि अपने भोजन के अवशेषों को रोटी के एक टुकड़े के साथ। एक रईस मुस्कुराना वह खिड़की की ओर मुड़ा और दूतों को पास आते देखा, मानो किसी महत्वपूर्ण समाचार के साथ। साइमनाइड्स ने अपनी आँखें खोली। वह उन्मादी रिश्तेदारों में से प्रत्येक को ले गया हाथ से और ध्यान से मलबे पर कदम रखते हुए एक एक करके उनका मार्गदर्शन किया। एक मलबे में उन स्थानों पर जहाँ उनके प्रियजन बैठे थे। उस समय किंवदंती के अनुसार स्मृति की कला का जन्म हुआ था। एक होशियार आदमी को खोजना मुश्किल है। डाम डेलूसी, सेलिब्रिटी मोटे आदमी और क्लबों के पाँच को इसमें फंसाया गया है। मेरे दिमाग की आँखों में निम्नलिखित अनुचित कार्य करता है। उसने एक मोटी ग्लोब्यूल को झटका दिया है। अल्बर्ट आइंस्टीन के मोटे सफेद अयाल तीन के परस्पिटल और क्लब हीरे और एक विनाशकारी कराटे किक हुकुम के पाँच को दिया। पोप बेनेडिक्ट सोलहवें छह हीरे की कमर। माइकल जैक्सन के राजा दिल उसके लिए भी विचित्र व्यवहार में लिप्त है।
उसने शौच किया है दो क्लबों, एक सैलमन बर्गर क्लबों के राजा पर और उसका कब्जा कर लिया पेट फूलना क्लब की रानी एक गुब्बारे में छह हुकुम, रिया परलमैन, छोटा चीयर्स बारटेंडरेस और हुकुम की रानी पकड़ा गया है सात फुट सात सूडानी बास्केटबॉल स्टार मैन्यूट बोलो के साथ कैवोर्टिंग सात क्लबों में अत्यधिक स्पष्ट और इस मामले में शारीरिक रूप से असंभव कांग्रेस का दो अंकों का अधिनियम क्लब के तीन। यह तावड़ी झांकी, जिस पर मुझे गर्व नहीं है कि मैं इस पृष्ठ के लिए प्रतिबद्ध हूँ। एक इस समय मैं खुद को जिस संभावित स्थान पर पाता हूँ, उसे समझाने की दिशा में लंबा रास्ता तय करता हूँ। मेरे बाईं ओर बैठे हैं राम कोहली, 25 साल पुराना एक बिना दाढ़ी वाला व्यवसाय रिचमंड, वर्जीनिया से सलाहकार, जो बचाव करने वाला यूनाइटेड भी है स्टेट्स मेमोरी चैंपियन। मेरे दाहिनी ओर एक टेलीविज़न कैमरे का थूथन है एक राष्ट्रीय केबल नेटवर्क से। मेरे पीछे फैल जाओ, जहाँ मैं नहीं देख सकता वे और वे मुझे परेशान नहीं कर सकते। लगभग सौ दर्शक और एक जोड़ी हैं प्ले बाय प्ले विश्लेषण की पेशकश करने वाले टीवी कमेंटेटरों की संख्या। एक झटका सूखा है केनी राइस नाम के अनुभवी मुक्केबाजी उद्घोषक, जिनकी बजरी सोने का समय आवाज़ इस तथ्य को छुपा नहीं सकती कि वह इस जम्बोरी से हतप्रभ लग रहा है। बेवकूफ़ दूसरा अमेरिकी स्मृति खेल का पेले है। एक दाढ़ी वाला तैंतालीस साल के केमिकल इंजीनियर और चार बार के नेशनल चैंपियन फेयेटविले, उत्तरी कैरोलिना, जिसका नाम स्कॉट हैगवुड है, के कोने में कमरा मेरे स्नेह की वस्तु बैठता है। एक दो स्तरीय ट्रॉफी जिसमें शामिल है सोने की नेल पॉलिश के साथ एक शाही फ्लश की ब्रांडिंग के साथ एक चांदी का हाथ और एक में देशभक्ति फलती फूलती है। तीन गंजे चील ठीक नीचे बैठे हैं। यह लगभग उतना ही लंबा है मेरी दो साल की भतीजी और उसके अधिकांश भरवां जानवरों की तुलना में हल्की। दर्शकों से कहा गया है कि वे कोई भी फ्लैश फ़ोटो न लें और पूर्ण चुप्पी बनाए रखें। ऐसा नहीं है कि राम या मैं उन्हें सुन सकते थे। दोनों हम ईयर प्लग पहने हुए हैं। मेरे पास औद्योगिक शक्ति की एक जोड़ी भी है ईयर मफ्स जो ऐसे दिखते हैं जैसे वे किसी एयरक्राफ्ट कैरियर डेक हैंड पर हों, क्योंकि स्मृति प्रतियोगिता की गर्मी में ऐसी कोई चीज़ नहीं है। काफ़ी भरा। मेरी आँखें बंद हैं। मेरे सामने एक टेबल पर लेटा हुआ मेरे हाथों के बीच में ताश के पत्तों के दो फेरबदल किए गए डेक हैं। मैं एक पल मुख्य मध्यस्थ एक स्टॉप वॉच पर क्लिक करेगा और मेरे पास पाँच मिनट होंगे दोनों डेक के क्रम को याद करने के लिए। यूएस मेमोरी के फाइनल में मैं कैसे समाप्त हुआ, इसकी असंभावित कहानी चैंपियनशिप, स्टॉक स्टिल और जमकर पसीना बहा रहा है। एक साल पहले शुरू होता है मध्य पेंसिल्वेनिया में एक बर्फीला राजमार्ग। मैं अपने घर से गाड़ी चला रहा था वाशिंगटन डीसी में डिस्कवर के लिए एक साक्षात्कार करने के लिए लेह घाटी में कुट्सटाउन विश्वविद्यालय में एक सैद्धांतिक भौतिक विज्ञानी के साथ पत्रिका, जिसके पास था एक वैक्यूम चैम्बर डिवाइस का आविष्कार किया जो दुनिया के को पॉप करने वाला था सबसे बड़ा पॉपकॉर्न। मेरा मार्ग मुझे यॉर्क, पेंसिल्वेनिया के घर ले गया वेटलिफ्टिंग हॉल ऑफ़ फेम और संग्रहालय। मैंने सोचा कि ऐसा लग रहा था कुछ ऐसा जिसे मैं देखे बिना मरना नहीं चाहता। और मेरे पास मारने के लिए एक घंटा था। जैसा कि यह निकला, हॉल ऑफ़ फेम एक बांझ संग्रह से थोड़ा अधिक था कि भूतल पर प्रदर्शित पुरानी तस्वीरों और यादगार वस्तुओं की देश के सबसे बड़े बारबेल निर्माता के कॉरपोरेट कार्यालय, संग्रहालय की दृष्टि से यह बकवास था। लेकिन यह वह जगह है जहाँ मैंने पहली बार एक श्वेतश्याम देखा था जो द माइटी एटम ग्रीनस्टीन की तस्वीर, एक रॉकिंग पाँच फुट चार यहूदी अमेरिकी ताकतवर जिन्होंने एक हज़ार नौ सौ बीस के दशक में अपना उपनाम अर्जित किया था आधे हिस्से में काटने और बिस्तर पर लेटने जैसे प्रेरक करतब करना कीलों की, जबकि एक चौथा आदमी डिक्सीलैंड बैंड उसके सीने पर बजाया गया। वह एक बार एक कार के चारों टायर बिना किसी उपकरण के बदले। फ़ोटो के आगे कैप्शन ग्रीनस्टीन को दुनिया का सबसे मज़बूत आदमी के रूप में बिल किया। उस तस्वीर को देखते हुए मुझे लगा कि यह बहुत दिलचस्प होगा अगर दुनिया का सबसे मज़बूत व्यक्ति को दुनिया के सबसे चतुर व्यक्ति से मिलने का मौका मिला। महाशक्तिशाली परमाणु और आइंस्टीन एक दूसरे के चारों ओर लिपटे हथियार, एक महाकाव्य जुड़ाव मांसपेशियों और दिमाग से। मेरी मेज के ऊपर लटकने के लिए एक साफ़ सुथरी तस्वीर, कम से कम। मैं आश्चर्य है कि क्या इसे कभी लिया गया था। जब मैं घर गया तो मैंने थोड़ा किया। गूगलिंग। दुनिया का सबसे ताकतवर व्यक्ति ढूंढना बहुत आसान था। उसका नाम मारियस पोजियानोव्स्की थे। वह पोलैंड के बियाला रावस्का में रहता था और डेडलिफ्ट नौ सौ चौबीस पाउंड मेरी लगभग तीस भतीजी। दूसरी ओर, दुनिया का सबसे चतुर व्यक्ति इतनी आसानी से नहीं था पहचान की। मैंने उच्चतम एक खुफिया चैंपियन, इसमें सबसे चतुर, टाइप किया दुनिया। मुझे पता चला कि न्यूयॉर्क शहर में एक व्यक्ति था जिसका एक था दो सौ अट्ठाईस, और हंगरी में एक शतरंज खिलाड़ी जो एक बार बावन एक साथ खेलता था आँखों पर पट्टी वाला खेल। एक भारतीय महिला थी जो गणना कर सकती थी पचास सेकंड में उसके सिर में दो सौ अंकों की संख्या की तेईसवीं जड़, और कोई और जो रूबिक क्यूब को हल कर सकता है, जो कुछ भी है। और निश्चित रूप से बहुत अधिक स्पष्ट स्टीफन थे हॉकिंग प्रकार के उम्मीदवार। दिमाग को मापने के लिए कुख्यात रूप से मुश्किल है बड़बड़ा से। हालाँकि, मेरे गूगलिंग के दौरान, मैंने एक दिलचस्प खोज की थी उम्मीदवार जो दुनिया में सबसे चतुर व्यक्ति नहीं था, कम से कम कुछ एक प्रकार का सन की प्रतिभा। उसका नाम बेन प्रिडमोर था, और वह कर सकता था एक घंटे में एक हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस यादृच्छिक अंकों के सटीक क्रम को याद करें और हम में से उन लोगों को अधिक मानवतावादी झुकाव के साथ प्रभावित करें कोई भी कविता जो उन्हें सौंपी गई हो। वह राज करने वाला विश्व स्मृति चैंपियन था।
अगले कुछ दिनों में मेरा दिमाग बेन प्रिडमोर की ओर लौटता रहा। मेरे खुद की याददाश्त सबसे अच्छी थी। जिन चीज़ों को मैं नियमित रूप से भूल जाता था, जहाँ मैं अपनी कार की चाबियाँ रखता हूँ, जहाँ मैं अपनी कार रखता हूँ, उस मामले के लिए मैं खाना ओवन कि यह इसका है और यह नहीं है। मेरी प्रेमिका का जन्मदिन, हमारी सालगिरह, वैलेंटाइन दिवस, मेरे माता पिता के खाने आउच के द्वार की निकासी, मेरे दोस्तों के फ़ोन नंबर, मैंने अभी अभी फ्रिज क्यों खोला, मेरे सेल में प्लग करने के लिए फ़ोन, राष्ट्रपति बुश के चीफ ऑफ़ स्टाफ का नाम, न्यू का आदेश Jersey turnpike rest stop, Redskins ने आखिरी बार किस वर्ष सुपर जीता था, कटोरा, शौचालय की सीट नीचे करने के लिए। दूसरी ओर बेन प्रिडमोर फेरबदल के आदेश को याद कर सकते थे। बत्तीस सेकंड में ताश खेलने का डेक पाँच मिनट में वह कर सकता था। स्मृति के लिए स्थायी रूप से प्रतिबद्ध छब्बीस अलग पर क्या हुआ ऐतिहासिक तिथियाँ। वह आदमी पाई के पचास हजार अंक जानता था। क्या नहीं था ईर्ष्या। मैंने एक बार पढ़ा था कि औसत व्यक्ति लगभग चालीस दिन बर्बाद करता है एक साल उन चीज़ों की भरपाई करने के लिए जिसे वह भूल गया है। एक के लिए अलग रखना पल तथ्य यह है कि वह अस्थायी रूप से बेरोजगार था। कितना अधिक उत्पादक बेन प्रिडमोर होना चाहिए। ऐसा लगता है कि हर दिन याद रखने के लिए और भी बहुत कुछ है। अधिक नाम, अधिक पासवर्ड, अधिक नियुक्तियाँ। बेन प्रिडमोर की स्मृति के साथ आई कल्पना की गई है तो जीवन गुणात्मक रूप से भिन्न होगा और बेहतर होगा। हमारी संस्कृति लगातार हमें नई जानकारी से भर देता है और फिर भी हमारा दिमाग इसे पकड़ लेता है। इसमें से थोड़ा, ज़्यादातर सिर्फ एक कान में और दूसरे से बाहर चला जाता है। अगर पढ़ने की बात केवल ज्ञान बनाए रखने के लिए थे, यह शायद सबसे कम होगा कुशल गतिविधि जिसमें मैं संलग्न हूँ। मैं एक किताब पढ़ने में आधा दर्जन घंटे बिता सकता हूँ और उसके बाद केवल एक धुंधली धारणा है कि यह किस बारे में था। वे सभी तथ्य और उपाख्यानों, यहाँ तक कि दिलचस्प चीजें जो रेखांकित करने लायक हैं, है संक्षेप में मुझ पर प्रभाव डालने और फिर गायब होने की आदत कौन जानता है कि कहाँ। मेरे शेल्फ पर किताबें हैं जो मुझे याद भी नहीं हैं मैंने पढ़ा है या नहीं। मेरा पर अन्यथा खोया हुआ ज्ञान होने का क्या मतलब होगा। उंगलियां। मैं मदद नहीं कर सकता था लेकिन सोचता था कि यह मुझे और अधिक प्रेरक बना देगा, अधिक आत्मविश्वास और कुछ मौलिक अर्थों में होशियार। निश्चित रूप से मैं एक बेहतर पत्रकार, दोस्त और प्रेमी, लेकिन उससे भी ज्यादा मैंने इसकी कल्पना की थी। बेन प्रिडमोर जैसी स्मृति होने से मैं पूरी तरह से और अधिक हो जाएगा चौकस, शायद और भी समझदार व्यक्ति। उस हद तक अनुभव है हमारी यादों और ज्ञान का योग, अनुभव का योग। एक बेहतर होना स्मृति का अर्थ होगा न केवल दुनिया के बारे में अधिक जानना, बल्कि और भी अधिक मेरे बारे में। निश्चित रूप से कुछ ऐसी भूल है जो हमें परेशान करती है, स्वस्थ और आवश्यक।
अगर मैं बहुत सी ढूंगी चीज़ों को नहीं भूलता जो मेरे पास है हो गया, मैं शायद असहनीय रूप से विक्षिप्त हो जाऊँगा। लेकिन कितने सार्थक विचार मेरी याददाश्त के कारण बिना सोचे समझे चले गए और कनेक्शन अनमेल हो गए कमियाँ। बेन प्रिमोर ने एक अखबार में जो कुछ कहा, उस पर मैं लौटता रहा साक्षात्कार, जिसने मुझे यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि उसकी याददाश्त और मेरी कितनी अलग है वास्तव में अपना हो सकता है। यह सब तकनीक और समझने के बारे में है कि कैसे स्मृति काम करती है। उन्होंने रिपोर्टर से कहा, कोई भी ऐसा कर सकता है। वास्तव में वेटलिफ्टिंग हॉल ऑफ फेम की अपनी यात्रा के कुछ हफ़्ते बाद मैं अंदर खड़ा हो गया। कॉन एडिसन की 19वीं मंजिल पर एक सभागार के पीछे मैनहट्टन में यूनियन स्क्वायर के पास मुख्यालय 2005 में एक पर्यवेक्षक यूएस मेमोरी चैंपियनशिप बेनो के प्रति मेरे आकर्षण से प्रेरित प्रिमोर मैं स्लेट पत्रिका के लिए किस बारे में एक छोटा लेख लिखने के लिए वहाँ गया था। मैंने कल्पना की थी कि यह सेवकों का सुपर बाउल होगा। हालाँकि, जिस दृश्य पर मैं ठोकर खाई, वह किसी टकराव से कम नहीं था। टाइटन्स, लड़कों और कुछ महिलाओं का एक समूह, दोनों उम्र और में व्यापक रूप से भिन्न स्वच्छ रखरखाव, यादृच्छिक संख्याओं के पृष्ठों पर ध्यान देना और की लंबी सूची शब्दों। उन्होंने खुद को मानसिक एथलीट या सिर्फ़ एक मई के रूप में संदर्भित किया। कम पाँच कार्यक्रम हुए। पहले कंटेस्टेंट्स को दिल से सीखना पड़ा। पचास पंक्ति अप्रकाशित कविता जिसे द टेपेस्ट्री ऑफ़ मी कहा जाता है। तब वे थेपले के साथ निन्यानवे फोटोग्राफिक हेयर शॉट्स प्रदान किए गए और अंतिम नाम और उनमें से कई को याद करने के लिए पंद्रह मिनट का समय दिया मुमकिन। फिर उनके पास तीन की सूची याद करने के लिए और पंद्रह मिनट का समय था। सौ यादृच्छिक शब्द, एक हज़ार के एक पृष्ठ को याद करने के लिए पाँच मिनट यादृच्छिक अंक संख्याओं की पच्चीस पंक्तियाँ, एक पंक्ति में चालीस संख्याएँ और ताश खेलने के एक फेरबदल डेक के क्रम को जानने के लिए एक और पाँच मिनट। प्रतिस्पर्धियों में दुनिया के 36 ग्रैंड मास्टर्स में से दो थे स्मृति। एक हज़ार यादृच्छिक के अनुक्रम को याद करके प्राप्त की गई रैंक एक घंटे से कम समय में अंक, खेलने के दस फेरबदल डेक का सटीक क्रम एक ही समय में कार्ड, और एक फेरबदल डेक के क्रम में दो मिनट से भी कम। हालाँकि इसके चेहरे पर यह कारनामे कुछ ज़्यादा ही लग सकते हैं। गी की पार्टी ट्रिक्स अनिवार्य रूप से बेकार और शायद अस्पष्ट रूप से दयनीय भी। प्रतिस्पर्धियों से बात करते हुए मुझे जो पता चला वह कुछ और था गंभीर। एक कहानी जिसने मुझे अपने दिमाग की सीमाओं पर पुनर्विचार करने के लिए मजबूर किया और मेरी शिक्षा का बहुत सार। मैंने इंग्लैंड के एक युवा ग्रैंड मास्टर एड कुक से पूछा, जो आए थे उस ग्रीष्मकालीन विश्व चैंपियनशिप के लिए वसंत प्रशिक्षण के रूप में यूएस कार्यक्रम के लिए। चूँकि वह एक गैर अमेरिकी था, इसलिए उसके अंकों की गणना यूएस में नहीं की जा सकती थी। प्रतियोगिता जब उन्होंने पहली बार महसूस किया कि वह एक जानकार थे।
ओह, मैं कोई जानकार नहीं हूँ, उन्होंने हँसते हुए कहा। फ़ोटो स्मृति, मैंने पूछ लिया। उसने फिर चुटकी ली। फोटोग्राफिक मेमोरी एक घृणित मिथक है, वह कहा। मौजूद नहीं है। वास्तव में, मेरी याददाश्त काफ़ी औसत है। हम सब यहाँ औसत यादें हैं। यह इस तथ्य के साथ वर्गाकार करना कठिन लग रहा था कि मैंने अभी अभी उसे पढ़ते हुए देखा है। दो सौ बावन यादृच्छिक अंकों को आसानी से वापस करें जैसे कि वे उसका अपना टेलीफोन हो संख्या। आपको जो समझना है वह यह है कि औसत यादें भी हैं, उल्लेखनीय रूप से शक्तिशाली अगर ठीक से इस्तेमाल किया जाए, उन्होंने कहा। ईर का चेहरा अवरुद्ध था और एक घुंघराले भूरे बालों के कंधे लंबाई वाले पोछे, और उनमें गिना जा सकता है प्रतियोगी जो व्यक्तिगत रूप से संवारने की आदतों से कम से कम चिंतित थे। उसने एक ढीली टाई के साथ एक सूट पहना हुआ था और असंगत रूप से एक जोड़ी फ्लिप फ्लॉप यूनियन जैक के साथ अलंकृत। वह 24 साल का था लेकिन अपने शरीर को उस उम्र में तीन बार किसी की तरह डोया। वह के बारे में शौकीन था, उसके पक्ष में एक बेंत एक विजयी सहारा। उसने उसे बुलाया जिसकी आवश्यकता थी पुरानी किशोर गठिया के हाल ही में दर्दनाक विश्राम द्वारा। वह और अन्य सभी मैं जिन मानसिक एथलीटों से मिला, वे ज़ोर देकर कहते रहे, जैसा कि बेन प्रिडमोर ने अपने साक्षात्कार में किया था, कि कोई भी वह कर सकता है जो वे करते हैं। यह तो बस सीखने की बात थी, असाधारण रूप से सरल, का उपयोग करके अधिक यादगार तरीकों से सोचें। 2500 स्मृति महल के रूप में जानी जाने वाली वर्ष पुरानी स्मरणीय तकनीक माना जाता है कि सियोस के साइमनाइड्स ने महान के मलबे में आविष्कार किया था। बैंक्वेट हॉल पतन, मेमोरी पैलेस की तकनीक जिसे यात्रा के रूप में भी जाना जाता है, विधि या लोकी की विधि, और अधिक व्यापक रूप से आर्स मेमोरेटिवा के रूप में, या स्मृति की कला, नियमों के व्यापक सेट में परिष्कृत और संहिताबद्ध सिसेरो और क्विंटिलियन जैसे रोमनों द्वारा निर्देशित पुस्तिका, और में फूल मध्य युग पवित्र लोगों के लिए सब कुछ याद रखने का एक तरीका है, नरक में दुष्टों की प्रतीक्षा कर रहे दंड के लिए उपदेश और प्रार्थना। इन वही तरकीबें थी जो रोमन सीनेटरों ने याद करने के लिए इस्तेमाल की थी। भाषण कि एथेनियन राजनेता थेमिस्टोकल्स ने माना था बीस हजार एथेनियाई लोगों के नाम याद करते थे, और वह मध्यकालीन विद्वानों ने पूरी पुस्तकों को कंठस्थ कर लिया था। ईव ने मुझे समझाया कि प्रतियोगियों ने खुद को इस रूप में देखा, एक शौकिया अनुसंधान कार्यक्रम में भाग लेने वाले, जिसका उद्देश्य बचाव करना था स्मृति प्रशिक्षण की लंबे समय से चली आ रही परंपरा जो सदियों पहले गायब हो गई थी। एक बार की बात है, ईव ने जोर देकर कहा, याद रखना ही सब कुछ है। एक प्रशिक्षित स्मृति केवल एक उपयोगी उपकरण नहीं था, बल्कि किसी भी सांसारिक का एक मौलिक पहलू था। मन क्या अधिक है। स्मृति प्रशिक्षण को चरित्र का एक रूप माना जाता था, निर्माण, विवेक के मुख्य गुण को विकसित करने का एक तरीका और द्वारा विस्तार, नैतिकता। याद करने से ही सोच जाती थी, विचार हो सकते थे वास्तव में किसी के मानस में समाहित हो जाते हैं और उनके मूल्यों को अवशोषित कर लेते हैं।
तकनीकें न केवल बेकार सूचनाओं को याद रखने के लिए मौजूद थीं, जैसे कि ताश खेलना, लेकिन मस्तिष्क के मूलभूत ग्रंथों और विचारों को भी खोदना। लेकिन फिर पंद्रहवीं शताब्दी में गुटेनबर्ग साथ आए और बदल गए बड़े पैमाने पर उत्पादित वस्तुओं में किताबें। और अंततः यह अब नहीं थी, यह याद रखने के लिए महत्वपूर्ण है कि मुद्रित पृष्ठ किसके लिए याद रख सकता है। आप स्मृति तकनीकें जो कभी शास्त्रीय और मध्ययुगीन संस्कृति गूढ़ और गूढ़ हर्मेटिक के साथ लिपटी हुई है, पुनर्जागरण की परंपराएँ। और 19वीं शताब्दी तक वे थे कार्निवल साइड शो और स्वयं सहायता पुस्तकों से निपटने के लिए केवल होने के लिए इस विचित्र और के लिए 20वीं सदी के अंतिम दशकों में पुनर्जीवित एकल प्रतियोगिता। स्मृति प्रशिक्षण में इस पुनर्जागरण के नेता एक चालाक साठ सत्तर हैं टोनी बोजन नाम के वर्षीय ब्रिटिश शिक्षक और स्वयंभू गुरु, जो दुनिया में उच्चतम रचनात्मकता भागफल होने का दावा करता है। जब मैं उससे मिला, कॉन एडिसन भवन के कैफेटेरिया में, उन्होंने नेवी सूट पहना हुआ था, पाँच विशाल सोने के रिम वाले बटन और एक कॉलरलेस शर्ट, दूसरे के साथ उसके गले में बड़ा बटन था जिसने उसे एक पूर्वी पुजारी की हवा दी। इन न्यूरॉन के आकार का पिन उसके अंचल को सुशोभित करता है। उनके घड़ी के चेहरे ने एक पुनरुत्पादन किया, डाली की स्मृति की दृढ़ता टपकता हुआ घड़ी वाला चेहरा। वह प्रतियोगियों को दिमाग के योद्धा के रूप में संदर्भित किया गया। बोजान का भूरा चेहरा अपने साठ सत्तर साल से एक दशक बड़ा लग रहा था, परंतु उसका बाकी सब तीस वर्ष का था। वह छह के बीच पंक्तिबद्ध करता है और हर सुबह दस किलोमीटर टेम्स नदी पर, उसने मुझे बताया, और वह बहुत सारी मस्तिष्क स्वस्थ सब्जियाँ और मछली खाने का एक बिंदु बनाता है। जंक भोजन में, जंक ब्रेन, स्वस्थ भोजन में, स्वस्थ मस्तिष्क, उन्होंने कहा। जब वह चलता था तो भोजन हवा की तरह फर्श पर सरकता हुआ प्रतीत होता था। हॉकी पर परिणाम, उन्होंने बाद में मुझे बताया, मैं चालीस साल के प्रशिक्षण के बारे में अलेक्जेंडर तकनीक, जब वह बोला तो उसने एक पॉलिश के साथ इशारा किया, स्टकाटो परिशुद्धता जिसे केवल एक दर्पण के सामने सम्मानित किया जा सकता था। अक्सर वह अपनी उंगलियों के विस्फोट के साथ एक महत्वपूर्ण बिंदु को विराम देता है, बंद मुट्ठी। बोजान ने एक हज़ार नौ सौ इक्यानवे में वर्ल्ड मेमोरी चैंपियनशिप की स्थापना की और तब से है से एक दर्जन से अधिक देशों में राष्ट्रीय चैंपियनशिप की स्थापना की, चीन से दक्षिण अफ्रीका से मैक्सिको तक। उनका कहना है कि वह एक के साथ काम कर रहे हैं। इन स्मृति तकनीकों को प्राप्त करने के लिए एक हज़ार नौ सौ सत्तर के दशक से मिशनरी का उत्साह दुनिया भर के स्कूलों में लागू किया गया। वह इसे वैश्विक शिक्षा कहते हैं। सीखने के तरीके सीखने पर केंद्रित क्रांति।
और वह खनन कर रहा है खुद इस प्रक्रिया में एक गंभीर भाग्य। प्रेस रिपोर्टों के अनुसार, माइकल जैक्सन ने भोजन के दिमाग को बढ़ाने के लिए काबिल तैयार किया। उनकी मृत्यु से कुछ समय पहले सेवाएँ भोजन का मानना है कि स्कूल सभी गलत पढ़ाते हैं। वे विशाल डालना छात्रों के सिर में जानकारी की मात्रा, लेकिन उन्हें यह न सिखाएँ कि कैसे इसे बनाए रखें। कंठस्थ करने के नासमझ तरीके के रूप में याद रखना एक बुरा रैप बन गया है अगली परीक्षा पास करने के लिए पर्याप्त तथ्यों पर, लेकिन ऐसा नहीं है याद रखना की बुराई है। वे कहते हैं, यह बोरिंग रटने की परंपरा है। उनका मानना है कि पश्चिमी शिक्षा को भ्रष्ट कर दिया है। हम क्या रहे हैं पिछली शताब्दी में करना स्मृति को गलत तरीके से परिभाषित करना है, इसे समझना अपूर्ण रूप से, इसे अनुपयुक्त रूप से लागू करना और इसकी निंदा करना क्योंकि यह काम नहीं करता है और सुखद नहीं है। बोजान का तर्क है, अगर रटना याद है कि पार्श्विक शक्ति के माध्यम से हमारे दिमाग पर छापों को खरोंचने का तरीका दोहराव पुरानी ड्रिल एंड किल विधि तो स्मृति की कला अधिक है तकनीक के माध्यम से याद करने का सुंदर तरीका। यह तेज है, कम दर्दनाक है और लंबे समय तक चलने वाली यादें पैदा करता है। बोजान ने मुझे बताया, मस्तिष्क एक मांसपेशी की तरह है, उन्होंने कहा, और स्मृति प्रशिक्षण का एक रूप है मानसिक कसरत। समय के साथ, किसी भी प्रकार के व्यायाम की तरह, यह मस्तिष्क को बना देगा फिटर, तेज और अधिक फुर्तीला। यह एक विचार है जो बहुत पुराना है स्मृति प्रशिक्षण की उत्पत्ति। रोमन वक्ताओं ने तर्क दिया कि स्मृति की कला ज्ञान का उचित प्रतिधारण और क्रम एक महत्वपूर्ण साधन था नए विचारों का आविष्कार। आज मानसिक कसरत बहुत अच्छी हो गई है लोकप्रिय कल्पना में मुद्रा। ब्रेन जिम और मेमोरी बूट कैंप एक बढ़ती हुई सनक हैं और मस्तिष्क प्रशिक्षण सॉफ्टवेयर मिलियन का उद्योग था 2008 में। इसमें कोई संदेह नहीं है क्योंकि अनुसंधान के कारण यह पता चलता है कि वृद्ध लोग जो क्रॉसवर्ड पजल्स और शतरंज से अपने दिमाग को सक्रिय रखते हैं, वे बच सकते हैं अल्जाइमर और प्रगतिशील मनोभ्रंश से दूर, लेकिन ज्यादातर बच्चे के कारण अपने कंचे खोने के बारे में बूमेर पीढ़ी की तीव्र असुरक्षा। परंतु जबकि मनोभ्रंश विरोधी लाभों का समर्थन करने के लिए बहुत ठोस विज्ञान है एक सक्रिय मस्तिष्क का, बोजान का संपार्श्विक के बारे में सबसे अतिशयोक्तिपूर्ण दावा मस्तिष्क व्यायाम के प्रभावों को एक मापा खुराक कम से कम के लिए प्रेरित करना चाहिए। संशयवाद फिर भी परिणामों के साथ बहस करना कठिन था। मैं बस एक सैंतालीस वर्षीय प्रतियोगी को पढ़ते हुए देखा, क्रम में ए की एक सूची सौ यादृच्छिक शब्द उसने कुछ मिनट पहले सीखे थे। भोजन मुझे इस विचार पर बेचने के लिए उत्सुक था कि उसकी अपनी याददाश्त है। साल दर साल सुधार हो रहा है, यहाँ तक कि उम्र बढ़ने पर भी लोग उस स्मृति को मानते हैं। गिरावट मानव होने का एक कार्य है और इसलिए स्वाभाविक है, उन्होंने कहा। परंतु यह एक तार्किक त्रुटि है, क्योंकि सामान्य जरूरी नहीं कि स्वाभाविक हो।
एनएस मानव स्मृति प्रदर्शन में निगरानी में गिरावट का कारण है क्योंकि हम वास्तव में ओलंपिक विरोधी प्रशिक्षण करते हैं। हम मस्तिष्क के लिए क्या करते हैं? ओलंपिक के लिए प्रशिक्षित करने के लिए किसी को नीचे बैठने के बराबर और यह सुनिश्चित करना कि वह एक दिन में दस can beer पीता है, पचास सिगरेट पीता है, काम करने के लिए ड्राइव करता है और शायद महीने में एक बार कुछ व्यायाम करता है जो हिंसक है और नुकसान पहुंचाता है और बाकी समय टीवी देखने में बिताता है। और तब हमें आश्चर्य होता है कि वह व्यक्ति ओलंपिक में अच्छा प्रदर्शन क्यों नहीं करता है। वह है हम स्मृति के साथ क्या कर रहे हैं। मैंने बुजान को परेशान किया कि इन तकनीकों को सीखना कितना कठिन होगा। प्रतियोगियों ने कैसे प्रशिक्षण लिया? उनकी यादें कितनी जल्दी सुधर गई? क्या उन्होंने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इन तकनीकों का इस्तेमाल किया? अगर वे वास्तव में थे सरल और प्रभावी जैसा कि वह दावा कर रहा था, कैसे मैंने कभी नहीं सुना उन्हें पहले? हम सब उनका उपयोग क्यों नहीं कर रहे थे? आप जानते हैं, उन्होंने उत्तर दिया, मुझसे ये सभी प्रश्न पूछने के बजाय आप बस इसे अपने लिए आजमाना चाहिए। सैद्धांतिक रूप से मेरे जैसे किसी व्यक्ति के लिए प्रशिक्षण लेने में क्या लगेगा? यूएस मेमोरी चैंपियनशिप, मैंने उससे पूछा। यदि आप इसे यूएस चैंपियनशिप के शीर्ष तीन में बनाना चाहते हैं तो यह होगा, दिन में एक घंटा, सप्ताह में छह दिन बिताना एक अच्छा विचार है। यदि आपने वह खर्च किया है बहुत समय, आप बहुत अच्छा करेंगे। अगर आप दुनिया में प्रवेश करना चाहते हैं चैंपियनशिप फाइनल के लिए आपको दिन में तीन से चार घंटे बिताने होंगे। चैंपियनशिप के लिए अग्रणी छह महीने भारी हो जाता है। उस सुबह बाद में, जबकि प्रतियोगी द को याद करने की कोशिश कर रहे थे टेपेस्ट्री ऑफ मी, बुजान ने मुझे एक तरफ ले जाकर मेरे कंधे पर हाथ रखा। हमारी छोटी सी बात याद है, इसके बारे में सोचो। वह आप वहां पर हो सकता है मंच, अगला अमेरिकी स्मृति चैंपियन। कविता याद करने और नाम और के बीच एक विराम के दौरान फेस इवेंट, मैं कॉनेड बिल्डिंग के बाहर फुटपाथ की ओर चल पड़ा। लॉकर रूम की नमी से बचे। वहां मैं पोछा बालों वाली बेंत में भागा। अंग्रेजी निमोनिस्ट एड कुक और उनकी दुबली साइडकिक ऑस्ट्रियाई ग्रैंड मास्टर लुकास इम्सुस अपनी सिगरेट खुद चलाते हैं। एड ने ऑक्सफोर्ड से पिछले वसंत में प्रथम श्रेणी के साथ स्नातक किया था मनोविज्ञान और दर्शन शास्त्र में डिग्री, और मुझे बताया कि वह था एक साथ द आर्ट ऑफ इंट्रोस्पेक्शन नामक पुस्तक लिखने के साथ साथ कर रहे हैं और पेरिस विश्वविद्यालय में अपने संज्ञानात्मक विज्ञान पीएचडी की पढ़ाई कर रहे हैं, जहां उन्होंने लोगों को अपने जैसा महसूस कराने, के उद्देश्य से बाहरी शोध कर रहा था। शरीर अपने सामान्य आकार के दसवें हिस्से तक सिकुड़ गया है। वह भी काम कर रहा था एक नए रंग का आविष्कार, न केवल एक नया रंग, बल्कि देखने का एक नया तरीका, रंग। लुकास, वियना विश्वविद्यालय के कानून के छात्र, जिन्होंने खुद को के रूप में विज्ञापित किया how to be three times cleverer than शीर्षक से एक लघु पुस्तिका के लेखक आपका आईक्यू इमारत के खिलाफ झुक रहा था। ईर को सही ठहराने की कोशिश कर रहा था यादृच्छिक शब्दों की घटना में दुखी दिखाना। मैंने कभी भी नहीं सुना है यह अंग्रेज़ी शब्द यौन, अल्सर और आइल, प्ले। उन्होंने ज़ोर देकर कहा, ऑस्ट्रियाई उच्चारण, मुझे उन्हें याद करने की उम्मीद कैसे की जा सकती है? उस समय ईर और लुकास क्रमशः ग्यारहवें और नौवें सर्वश्रेष्ठ थे दुनिया में यादगार। आयोजन में एकमात्र ग्रैंड मास्टर्स और एकमात्र प्रतियोगी जो सूट और टाई में दिखाई दिए थे। वे साझा करने के लिए उत्सुक थे मेरे साथ या किसी को भी उनकी स्मारक प्रसिद्धि को भुनाने की उनकी योजना ऑक्सफोर्ड माइंड एकेडमी नामक स्मृति व्यायामशाला का निर्माण। उनका विचार यह था कि ग्राहक ज़्यादातर व्यावसायिक अधिकारी, उन्हें उम्मीद थी व्यक्तिगत मानसिक कसरत प्रशिक्षकों के लिए भुगतान करना होगा। एक बार दुनिया किसी की याददाश्त को प्रशिक्षित करने के लाभों को सीखा, उन्होंने कल्पना की कि नकद आसमान से गिर जाएगा। आखिरकार ईद ने मुझसे कहा, हम देख रहे हैं, पश्चिमी शिक्षा का पुनर्वास करें, जिसे हम पतित मानते हैं। लुकास ने कहा। ईद ने मुझे समझाया कि उन्होंने स्मृति में अपनी भागीदारी देखी मानव के रहस्यों को उजागर करने के उनके प्रयास के हिस्से के रूप में प्रतियोगिताएँ याद। मुझे लगता है कि यह पता लगाने के दो तरीके हैं कि मस्तिष्क कैसा है, काम करता है। उन्होंने कहा, पहला तरीका है कि अनुभवजन्य मनोविज्ञान इसे करता है, यानी आप बाहर से देखते हैं और माप का भार लेते हैं विभिन्न लोगों के भार पर। दूसरा तरीका इस तर्क से निकलता है कि सिस्टम का इष्टतम प्रदर्शन आपको इसके डिज़ाइन के बारे में कुछ बता सकता है। शायद मानव स्मृति को समझने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि इसके लिए बात प्रयास किया जाए, इसे अनुकूलित करें आदर्श रूप से उन परिस्थितियों में उज्जवल लोगों के भार के साथ जहाँ वे कठोर और वस्तुनिष्ठ प्रतिक्रिया प्राप्त करें। यही मेमोरी सर्किट है। प्रतियोगिता स्वयं सेट के पूरे उत्साह के साथ सामने आई। टेनिस प्रतियोगी टेबल पर चुपचाप बैठकर कागज़ की चादरों को घूरते रहे, फिर कुछ लिखा उत्तर जो उन्होंने न्यायाधीशों को सौंपे। प्रत्येक घटना के बाद स्कोर थे जल्दी से गणना की और कमरे के सामने एक स्क्रीन पर प्रदर्शित किया गया। परंतु राष्ट्रीय स्मृति के बारे में लिखने की कोशिश कर रहे पत्रकार की निराशा के लिए बात कुछ चैंपियनशिप खेल में बास्केटबॉल की कोई भी सार्वजनिक पीड़ा नहीं थी खेल या एक वर्तनी मधुमक्खी भी। कभी भी यह बताना मुश्किल होता था कि क्या प्रतियोगी विचार या नींद में घिरे थे।
बहुत कुछ हो सकता है नाटकीय मंदिर मालिश और घबराहट, पैर टैपिंग और कभी भी हार की खाली टकटकी, लेकिन ज़्यादातर ड्रामा प्रतिस्पर्धियों के अंदर था, सिर दर्शकों के लिए दुर्गम। मेरे दिमाग के सामने एक परेशान करने वाला विचार घूम रहा था जब मैं अंदर खड़ा था। कॉन एडिसन सभागार के पीछे इन्हें सामान्य माना जाता है, मनुष्य अपनी लगभग अथाह मानसिक कलाबाजी करते हैं। आई मुझे नहीं पता था कि मेरी अपनी याददाश्त कैसे काम करती है। क्या ऐसा भी था मेरे दिमाग के सामने के रूप में जगह? सवालों की एक धीमी लहर मुझ पर छा गई जिन चीज़ों के बारे में मैंने कभी सोचने की जहमत नहीं उठाई, लेकिन जो अचानक भरा दबाव लग रहा था। स्मृति वास्तव में क्या है? एक कैसा है बनाया था? और इसे कैसे स्टोर किया जाता है? मैंने पहले ढाई मेरे जीवन के दशकों एक स्मृति के साथ जो इतनी सहजता से संचालित होती है कि मैं कभी रुकने और इसके यांत्रिकी के बारे में पूछने का कारण नहीं था। और फिर भी, अब वह मैं इसके बारे में सोचने के लिए रुक रहा था। मुझे एहसास हुआ कि वास्तव में यह सब काम नहीं करता था निर्बाध रूप से। यह कुछ क्षेत्रों में पूरी तरह से विफल रहा और बहुत अच्छी तरह से काम किया अन्य, और इसमें बहुत सारी अकथनीय विचित्रताएँ थी। उसी सुबह मेरा दिमाग एक असहनीय ब्रिटनी स्पीयर्स गीत द्वारा बंधक बना लिया गया था, जिससे मुझे मजबूर होना पड़ा एक मेट्रो की सवारी के बेहतर हिस्से को हनुका जिंगल्स को गुनगुनाते हुए बिताने के लिए इसे हटाने का प्रयास करें। वह किसके बारे में था? कुछ दिन पहले मैं गया था, मैं एक लेखक के बारे में एक दोस्त को बताने की कोशिश कर रहा था जिसकी मैंने प्रशंसा की, केवल यह पता लगाने के लिए कि मैं अपने अंतिम नाम के पहले अक्षर को याद किया और कुछ नहीं। ऐसा कैसे क्या हुआ? और मेरी उम्र से पहले एक भी स्मृति क्यों नहीं थी? तीन। उस बात के लिए मुझे याद क्यों नहीं आया कि मैंने नाश्ते में क्या खाया था ठीक एक दिन पहले, भले ही मुझे ठीक ठीक याद था कि मैं क्या खा रहा था नाश्ते के लिए कॉर्न पॉप्स, कॉफ़ी और एक केला। चार साल पहले जब मैं को बताया गया था कि एक विमान अभी अभी ट्विन टावरों में से एक से टकराया था। और क्यों क्या मैं हमेशा भूल जाता हूँ कि मैंने रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा क्यों खोला? मैं यूएस मेमोरी चैंपियनशिप से यह जानने के लिए उत्सुक था कि कैसे एड और लुकास ने किया। क्या ये सिर्फ असाधारण व्यक्ति थे, कौतुक मानवता की घंटी वक्र की लंबी पूंछ से, या कुछ ऐसा था जो हम कर सकते थे? सभी अपनी प्रतिभा से सीखते हैं। मुझे उनके बारे में उसी कारण से संदेह था। मुझे टोनी बोजन पर संदेह था। कोई भी स्वयंभू गुरु जिसने कमाया हो आधुनिक स्व सहायता रैकेट में खुद को राजा की फिरौती के लिए बाध्य किया जाता है एक पत्रकार के बकवास डिटेक्टर को, और बोजान ने हर खतरे की घंटी बजा दी थी। मुझे मिल गया है।
मुझे अभी तक यह जानने के लिए पर्याप्त जानकारी नहीं थी कि क्या वह प्रचार बेच रहा था या विज्ञान, लेकिन उसकी ओवर टॉप पैकेजिंग एक वैश्विक शिक्षा क्रांति, निश्चित रूप से पूर्व की धुनाई। क्या यह सच में सच है कि कोई भी विशाल को जल्दी से याद करना सीख सकता है जानकारी की मात्रा? कोई भी। मैं बुजान पर विश्वास करने को तैयार था जब वह ने कहा कि ऐसी तकनीकें थी जिनसे कोई भी मामूली सुधार करना सीख सकता है किनारों के आसपास किसी की स्मृति, लेकिन मुझे उस पर या पूरी तरह से विश्वास नहीं हुआ जब उन्होंने कहा कि सड़क से दूर कोई भी विद्वान पूरे डेक को याद करना सीख सकता है ताश खेलने या हजारों द्विआधारी अंक। वैकल्पिक व्याख्या बस एक पूरी तरह से अधिक प्रशंसनीय लग रहा था। ईड और उनके सहयोगियों के पास था कुछ अजीब जन्मजात प्रतिभाएं जो आंद्रे द के मानसिक समकक्ष थी, जायंट की हाइट या उसैन बोल्ट की टांगें। वास्तव में स्मृति सुधार के बारे में जो कुछ भी लिखा गया है वह स्वयं मदद गुरुओं को हठधर्मिता से कलंकित किया जाता है। जब मैंने स्वयं सहायता गलियारे की जांच की अपने स्थानीय बार्न्स एंड नोबल में, मुझे ऐसी किताबों के ढेर मिले जो जबरदस्त दावे कर रही थी कि वे मुझे सिखा सकें कि कैसे टेलीफोन नंबर या तारीख को कभी न भूलें या तत्काल स्मरण विकसित करें। एक किताब ने यह भी कहा कि वह दिखा सकती है मुझे अपने मस्तिष्क के अन्य नब्बे प्रतिशत का उपयोग कैसे करना है, जो उनमें से एक है छद्म वैज्ञानिक ग्लिच जो आई अपने के बारे में ज्यादा समझ में आता है मेरे हाथ के अन्य नब्बे प्रतिशत का उपयोग करना सिखाया जा सकता है। लेकिन स्मृति सुधार की भी लंबे समय से लोगों द्वारा जांच की गई है जिनके विषय से संबंध कम स्पष्ट रूप से लाभदायक हैं और जिनके सहकर्मी समीक्षा द्वारा दावों का निरीक्षण किया जाता है। अकादमिक मनोवैज्ञानिक रहे हैं हरमन के बाद से हमारी मूल स्मृति क्षमताओं का विस्तार करने में रुचि है। एबिंगहॉस ने सबसे पहले स्मृति के अध्ययन को प्रयोगशाला में लाया था एक हज़ार आठ सौ सत्तर के दशक। यह पुस्तक उस वर्ष के बारे में है जिसे मैंने अपनी याददाश्त को प्रशिक्षित करने में बिताया, और यह भी इसे समझने की कोशिश कर रहा है इसकी आंतरिक कार्यप्रणाली, इसकी प्राकृतिक कमियां, इसकी छिपी क्षमता। यह इस बारे में है कि मैंने पहली बार कैसे सीखा कि हमारी यादें हैं वास्तव में सुधार योग्य, सीमा के भीतर, और ईड और लुकास के कौशल कर सकते हैं वास्तव में हम सभी द्वारा टैप किया जाए। यह वैज्ञानिक अध्ययन के बारे में भी है विशेषज्ञता और स्मृति चैंपियन का अध्ययन करने वाले शोधकर्ताओं के पास कैसे है कौशल अधिग्रहण के सामान्य सिद्धांतों की खोज की में सुधार करने के लिए रहस्य मानसिक एथलीट अपने दिमाग को कैसे प्रशिक्षित करते हैं, इसके बारे में कुछ भी। हालांकि यह एक स्वयं सहायता पुस्तक नहीं है, मुझे आशा है कि आप दूर आएंगे इस भावना के साथ कि कोई व्यक्ति अपनी स्मृति को कैसे प्रशिक्षित करता है और कैसे स्मृति तकनीकों का उपयोग दैनिक जीवन में किया जा सकता है। उन तकनीकों में आश्चर्यजनक रूप से समृद्ध और महत्वपूर्ण विरासत है। भूमिका पश्चिमी संस्कृति के विकास में उन्होंने जो भूमिका निभाई है, उनमें से एक है बौद्धिक इतिहास के महान विषय जिनकी कहानी बाहर व्यापक रूप से ज्ञात नहीं है, दुर्लभ शैक्षणिक कोनों का जिसमें इसका अध्ययन किया जाता है। निमोनिक सिस्टम साइमनाइड्स के स्मृति महल की तरह लोगों के तरीके को गहराई से आकार दिया, मध्य युग के माध्यम से पुरातनता के समय से दुनिया से संपर्क किया और पुनर्जागरण, और फिर वे सब गायब हो गए। शारीरिक रूप से हम वस्तुतः अपने पूर्वजों के समान हैं जिन्होंने चित्रित किया फ्रांस में लास्कॉक्स गुफा की दीवारों पर बाइसन की छवियां के बीच में प्राचीनतम सांस्कृतिक कलाकृतियां जो आज तक जीवित हैं। हमारे दिमाग हैं उनसे बड़ा या अधिक परिष्कृत नहीं। यदि उनके बच्चों में से एक को 21वीं सदी में एक दत्तक माता पिता की बाहों में गिरा दिया जाए न्यूयॉर्क, बच्चा संभवतः अपने साथियों से अप्रभेद्य रूप से बड़ा होगा। वह सब जो हमें उनसे अलग करता है वह है हमारी यादें। यादें नहीं जो हमारे अपने दिमाग में बसता है, क्योंकि आज जन्म लेने वाला बच्चा दुनिया में प्रवेश करता है तीस हजार साल पहले पैदा हुए बच्चे जितना खाली स्लेट, लेकिन बल्कि वह यादें जो खुद के बाहर जमा होती हैं किताबों में, तस्वीरें, संग्रहालय और इन दिनों डिजिटल मीडिया में। एक बार समय स्मृति सभी संस्कृति के मूल में थी, लेकिन पिछले तीस सहस्राब्दियों में जब से मानव ने गुफा की दीवारों पर अपनी यादों को चित्रित करना शुरू किया है, हमने की एक विशाल अधिरचना के साथ धीरे धीरे हमारी अपनी प्राकृतिक स्मृति को प्रतिस्थापित कर दिया। बाह्य मेमोरी एक प्रक्रिया जो हाल ही में तेजी से बढ़ी है वर्षों। कल जागने की कल्पना करें और दुनिया की सारी स्याही की खोज करें अदृश्य हो गया था और हमारे सभी बाइट्स गायब हो गए थे। हमारी दुनिया तुरंत उखड़ जाना। साहित्य, संगीत, कानून, राजनीति, विज्ञान, गणित, हमारा संस्कृति बाहरी यादों से बनी एक इमारत है। अगर स्मृति हमारे संरक्षण का साधन है जिसे हम सबसे अधिक मानते हैं मूल्यवान, यह हमारे अपने क्षणभंगुर से भी दर्द से जुड़ा हुआ है। जब हम मरते हैं, हमारा यादें हमारे साथ मर जाती हैं। एक अर्थ में बाह्यकरण की विस्तृत प्रणाली हमने जो स्मृति बनाई है वह मृत्यु दर को रोकने का एक तरीका है। यह विचारों को अनुमति देता है समय और स्थान के बीच कुशलतापूर्वक पारित किया जा सकता है, और एक विचार के निर्माण के लिए एक और हद तक संभव नहीं है जब एक विचार से पारित किया जाना है मस्तिष्क से मस्तिष्क को बनाए रखने के लिए। स्मृति के बाह्यकरण ने न केवल लोगों के सोचने के तरीके को बदल दिया, यह भी बुद्धिमान होने का अर्थ क्या है इसकी धारणा में गहरा बदलाव आया। आंतरिक स्मृति अवमूल्यन हो गई। धारण करने से विद्वता विकसित हुई आंतरिक रूप से यह जानने के लिए कि इसे भूल भुलैया में कैसे और कहाँ खोजा जाए बाहरी स्मृति की दुनिया। यह एक बयान देने वाला कथन है कि बहुत ही एकमात्र वह स्थान जहां आप पाएंगे कि लोग अभी भी अपनी यादों को प्रशिक्षित कर रहे हैं, वह विश्व में है मेमोरी चैंपियनशिप और दर्जन भर राष्ट्रीय स्मृति प्रतियोगिताएं आयोजित पूरे संसार में।
जो कभी पश्चिमी संस्कृति की आधारशिला थी वह अब है सबसे अच्छी जिज्ञासा। लेकिन जैसे जैसे हमारी संस्कृति उस संस्कृति से बदली है जो थी मूल रूप से आंतरिक यादों पर आधारित है, जो मूल रूप से है मस्तिष्क के बाहर संग्रहित स्मृतियों के आधार पर, इसके लिए क्या निहितार्थ हैं खुद के लिए और हमारे समाज के लिए? हमने जो हासिल किया है वह निर्विवाद है, पर क्या क्या हमने व्यापार किया है? इसका क्या मतलब है कि हमने अपनी याददाश्त खो दी है? दो, वह आदमी जिसने बात याद किया। मई एक हज़ार नौ सौ अट्ठाईस में युवा पत्रकार एस रूसी के कार्यालय में चले गए न्यूरोसाइकोलॉजिस्ट are Luria और विनम्रता से उनकी याददाश्त रखने के लिए कहा परीक्षण किया। उन्हें उनके बॉस अखबार के संपादक ने भेजा था, जहां उन्होंने काम किया था। हर सुबह दैनिक संपादकीय बैठक में उनके बॉस पत्रकारों के कमरे में तेजी से दिन के कार्य सौंपे तथ्यों, संपर्कों और पतों की धारा जिन्हें उन्हें दर्ज करने की आवश्यकता होगी कहानियों। एक को छोड़कर सभी पत्रकारों ने प्रचुर मात्रा में नोट लिए। इस बस देखा और सुना। एक सुबह रिपोर्टर की स्पष्ट असावधानी से तंग आकर संपादक ने एस को अपनी नौकरी को गंभीरता से लेने की आवश्यकता के बारे में व्याख्यान देने के लिए एक तरफ ले लिया। क्या उसने सोचा था कि वह सारी जानकारी हर सुबह पढ़ी जा रही थी? क्योंकि संपादक को अपनी ही आवाज सुनना अच्छा लगता था। क्या उसे लगा कि वह कर सकता है संपर्क के बिना उसकी कहानियों की रिपोर्ट करें कि वह आसानी से पहुंच सके लोग टेलीपैथिक रूप से उनके पते जाने बिना? अगर उसे उम्मीद है अखबार पत्रकारिता की दुनिया में कोई भी भविष्य, उसे भुगतान करना शुरू करना होगा ध्यान और संक्षेप में नोट्स, संपादक ने उसे बताया। एस अपनी डांट से संपादक की ओर खाली दृष्टि से देखता रहा और उसके आने का इंतजार करने लगा खत्म हो। फिर उन्होंने शांति से सुबह की बैठक के हर विवरण को दोहराया, शब्द के लिए शब्द। संपादक फर्श था, उसे नहीं पता था कि क्या कहना है, लेकिन बाद में दावा करेंगे कि उन्होंने इसने बड़ा झटका महसूस किया। उस क्षण तक, वह ने कहा, वह हमेशा यह मानता था कि किसी व्यक्ति के लिए यह बिल्कुल सामान्य है, हर चीज याद रखो। लूरिया के कार्यालय में पहुंचने पर एस अपने बारे में संशय में रहा विशिष्टता। वह अपने आप में किसी भी खासियत से अवगत नहीं था और नहीं कर सकता था। इस विचार की कल्पना करें कि उनकी स्मृति अन्य लोगों से भिन्न है। मनोवैज्ञानिक को याद किया, जिन्होंने उसे अपने मूल्यांकन के लिए परीक्षणों की एक श्रृंखला दी याद करने की शक्तियां। लूरिया ने इससे संख्याओं की एक सूची याद करने के लिए कर शुरुआत की और विस्मय से सुनता था क्योंकि उसके शर्मीले विषय ने सत्तर अंकों का पाठ किया था, पहले आगे और फिर पीछे। इसका उसके लिए कोई परिणाम नहीं था कि क्या मैंने उसे जो श्रृंखला दी उसमें अर्थपूर्ण शब्द या निरर्थक शब्दांश थे।
संख्या या ध्वनि, चाहे उन्हें मौखिक रूप से या लिखित रूप में प्रस्तुत किया गया हो, कहा लूरिया। उन्हें बस इतना चाहिए था कि तीन से चार सेकंड का विराम हो, श्रृंखला में प्रत्येक तत्व के बीच, और उसे पुनः पेश करने में कोई कठिनाई नहीं हुई जो कुछ मैंने उसे दिया। लुरिया ने परीक्षण के बाद इस परीक्षण दिया, और प्राप्त करता रहा वही परिणाम। आदमी अजेय था। प्रयोगकर्ता के रूप में, मैं जल्द ही खुद को पूरी तरह से भ्रम की स्थिति में पाया, लूरिया ने याद किया। मैं सामान्यत मुझे यह स्वीकार करना पड़ा कि मैं वह प्रदर्शन करने में असमर्थ था जो कोई सोचता था एक मनोवैज्ञानिक जो सबसे सरल कार्य कर सकता है। किसी की क्षमता को मापे व्यक्ति की स्मृति, लूरिया अगले तीस वर्षों तक इसका अध्ययन करती रहेगी। और अंत में उसके बारे में एक किताब लिखें, the mind of a mnemonist a little एक विशाल स्मृति के बारे में पुस्तक, जो सबसे स्थायी में से एक बन गई है। असामान्य मनोविज्ञान के साहित्य में क्लासिक्स। इस याद कर सकता है किसी भी गणित को जाने बिना जटिल गणितीय सूत्र, इतालवी कविता बिना इतालवी बोले, और यहाँ तक कि गाबलडीगु के वाक्यांश भी। लेकिन यहाँ तक सामग्री की चौड़ाई से अधिक उल्लेखनीय वह स्मृति के लिए प्रतिबद्ध हो सकता है। तथ्य यह था कि उनकी यादें कभी खराब नहीं होती थी। सामान्य मनुष्यों के लिए यादें धीरे धीरे समय के साथ क्षीण होती जाती हैं कि क्या है भूलने की वक्र के रूप में जाना जाता है। जिस क्षण से आप एक नया समझ लेते हैं जानकारी का टुकड़ा, उस पर आपकी स्मृति की पकड़ धीरे धीरे ढीली होने लगती है, जब तक अंत में यह पूरी तरह से जाने देता है। 19वीं सदी के अंतिम दशकों में जर्मन मनोवैज्ञानिक हरमन एबिंगहॉस ने इसकी मात्रा निर्धारित की भूलने की कठोर प्रक्रिया। हमारी यादें कैसी हैं, इसे समझने के लिए समय के साथ फीका पड़ गया। उन्होंने 2303 अक्षर की बकवास याद करते हुए वर्षों बिताए गफ, लर और नाक जैसे सिलेबल्स। निर्धारित अवधियों में वह खुद को परखता था, देखें कि वह कितने सिलेबल्स को भूल गया था और उसने कितने को मैनेज किया था बनाए रखने के लिए। जब उन्होंने परिणामों को रेखांकन किया तो उन्हें एक ऐसा वक्र मिला जो इस तरह दिखता था। कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसने कितनी बार खुद पर प्रयोग किया, परिणाम हमेशा मोटे तौर पर समान थे। का एक सेट सीखने के बाद पहले घंटे में बकवास शब्दांश उनमें से आधे से अधिक भुला दिए जाएंगे। के बाद पहले दिन एक और दस प्रतिशत गायब हो जाएगा। एक महीने के बाद एक और चौदह प्रतिशत। उसके बाद जो यादें रह गई वो कमोबेश स्थिर हो गई। वे दीर्घकालिक स्मृति में समेकित हो गए थे और गति एक कोमल रेंगने के लिए धीमी गति से भूल जाना। इसकी यादें भूलने की अवस्था का अनुसरण नहीं करती थी।
कोई बात नहीं, उसे कितना याद रखने के लिए कहा गया था या कितने समय पहले था। कुछ मामलों में 16 साल तक वह हमेशा जप करने में सक्षम थे। सामग्री को उसी सटीकता के साथ वापस करें जैसे कि उसने अभी अभी सीखा हो। वह आंखें बंद करके बैठेंगे, रुकेंगे, फिर कमेंट करेंगे। हाँ हाँ, यह था। श्रृंखला आपने मुझे एक बार दी थी जब हम आपके अपार्टमेंट में थे। आप थे मेज पर बैठे, तुमने ग्रे रंग का सूट पहना हुआ था, और इसके साथ ही उसने श्रृंखला को ठीक वैसे ही बंद कर दूंगा जैसा मैंने उसे पहले दिया था। सत्र, लुरिया ने लिखा। लुरिया के गीतात्मक खाते में इस कभी भी दूसरे के आगंतुक की तरह लगता है। ग्रह और असामान्य मनोविज्ञान के इतिहास में उनका मामला अक्सर रहा है। पूरी तरह से सुई जेनरिस के रूप में माना जाता है, लेकिन जैसा कि मैं सीखने वाला था, एक और है इसकी कहानी की कहीं अधिक रोमांचक व्याख्या कि दुर्लभ और विलक्षण के रूप में जैसा कि एस हो सकता है। हमारे बाकी सामान्य से बहुत कुछ है। दुर्बल, भुलक्कड़ दिमाग उससे सीख सकता था। वास्तव में उनका असाधारण कौशल हम सभी में निष्क्रिय हो सकता है। उस प्रतियोगिता पर अपनी रिपोर्टिंग समाप्त करने के बाद जो लाई थी मुझे न्यूयॉर्क जाने के लिए मानक पत्रकारिता प्रोटोकॉल का नेतृत्व करना होगा। घर वापस एक छोटा लेख लिखें और किसी अन्य कहानी पर आगे बढ़ें, परंतु ऐसा नहीं हुआ। वाशिंगटन आई के लिए ट्रेन में चढ़ने के बजाय खुद को एक और सभागार के पीछे खड़ा पाया। इस बार एक मैनहट्टन के अपर ईस्ट साइड पर पब्लिक हाई स्कूल, जहां कुछ सोलह साल के बच्चों के एक कमरे को पढ़ाना चाहिए था कि कैसे उपयोग करें उनकी परीक्षा में सफल होने के लिए मेमोरी तकनीक। मैंने अपनी योजनाओं को रद्द कर दिया था दिन और साथ में टैग किया क्योंकि उसने मुझसे वादा किया था कि अगर मैं साथ रहता हूं उसे काफ़ी देर तक वह मुझे विस्तार से समझाता था कि वह और लुकास कैसे थे खुद को एस की तरह याद रखना सिखाया। लेकिन इस तरह के किसी में जाने से पहले गूढ़ रहस्य, कुछ बुनियादी नींव रखी जानी थी। एड चाहता था मुझे और छात्रों को यह दिखाने के लिए कि हमारी यादें पहले से ही असाधारण थी, कम से कम जब कुछ खास तरह की जानकारी सीखने की बात आती है। वैसे करने के लिए वह एक स्मृति परीक्षण का एक संस्करण साथ लाया था जिसे दो के रूप में जाना जाता है, वैकल्पिक चित्र पहचान परीक्षा। कुछ आत्माविष्कार के साथ छात्रों को अपना परिचय देने के बाद हास्य मैं इंग्लैंड से हूँ, जहां हम अपना समय याद करने में बिताना पसंद करते हैं। पूर्ण सामाजिक जीवन विकसित करने के बजाय उन्होंने अपने स्मारक का प्रदर्शन किया। सत्तर अंकों की संख्या को केवल एक मिनट से अधिक समय में सीखकर सच हो जाता है। तीन एस को उसी करतब को करने में लगने वाले समय से कई गुना तेज और फिर आगे बढ़ा सीधे छात्रों की यादों की परीक्षा में। और मेरी, मैं आप लोगों को चित्रों का एक गुच्छा दिखाने जा रहा हूँ और मैं दिखाने जा रहा हूँ उन्हें वास्तव में, वास्तव में तेज। उन्होंने अपनी आवाज़ ऊपर उठाने की कोशिश करते हुए घोषणा की, दहाड़ते किशोर, मैं चाहता हूं कि आप उनमें से कई को याद करने की कोशिश करें जैसा भी आप कर सकें। उसने रिमोट कंट्रोल पर एक बटन दबाया और ओवरहेड रोशनी मंद।
एक प्रोजेक्शन स्क्रीन पर स्लाइड्स की एक श्रृंखला झपकने लगी कमरे के सामने, प्रत्येक आधे सेकंड से भी कम समय तक रहता है। वहाँ सन्नी लिस्टन पर विजयी रूप से खड़े मुहम्मद अली की एक स्लाइड थी, फिर बारबेल की एक स्लाइड, फिर चाँद पर नील आर्मस्ट्रांग के पदचिन्ह, फिर फ्रेडरिक नीत्शे के on the genealogy of moral का कवर, और एक लाल गुलाब। ऐसी तीस तस्वीरें थी, जिनमें से प्रत्येक दिखाई दे रही थी और गायब हो रही थी। जल्दी से यह कल्पना करना कठिन था कि हम उनमें से किसी को भी याद कर पाएँगे, उन सभी से बहुत कम। लेकिन मैंने कुछ विवरण प्राप्त करने की पूरी कोशिश की प्रत्येक, और जो मैं देख रहा था उसका एक त्वरित मानसिक नोट बनाने के लिए। के बाद आखिरी स्लाइड, एक बकरी की तस्वीर, दीवार खाली हो गई और रोशनी वापस आ गई। पर अब क्या आपको लगता है कि आप उन सभी तस्वीरों को याद रख पाएँगे? पीडी हमसे पूछो। मेरे सामने बैठी एक लड़की व्यंग्य से चिल्लाई, मौका नहीं। उसके कई सहयोगियों से उत्तेजक हँसी। यही हुई ना बात। एक वापस चिल्लाया और फिर अपनी घड़ी की ओर देखा, समय नोट करें। बेशक अभ्यास की बात उसके पास और क्यों होगा दिया, क्या हम उन सभी तस्वीरों को याद रख पाएँगे? पसंद मेरे सामने लड़की, मुझे विश्वास करना मुश्किल हो गया। हमें भूलने की अवस्था के लिए अपना काम करने के लिए 30 मिनट का समय देने के बाद उन छवियों पर अपरिहार्य विलोपन जिन्हें हमने इतनी जल्दी देखा था, ईर ने डाल दिया स्लाइड का नया सेट। इस बार स्क्रीन पर दो तस्वीरें थी, में से एक उन्हें हमने पहले देखा था और उनमें से एक हमारे पास नहीं था। मुहम्मद अली बाही ओर और दाही ओर एक अल्का सेल्टजर टैबलेट। उन्होंने हम सभी को उस तस्वीर की ओर इशारा करने के लिए कहा जिसे हमने पहचाना था। काफी आसान। हम सभी जानते थे कि हमने मुहम्मद अली को देखा होगा, लेकिन अल्का सेल्टजर टैबलेट को नहीं। है ना आश्चर्यजनक रूप से आपको वह कितनी आसानी से याद है। ईर ने कहा, टू के माध्यम से क्लिक करने से पहले एक और स्लाइड, बाही ओर एक हिरण और दाही ओर नीत्शे की किताब। हम सब उस एक को भी जानते थे। वास्तव में वह तीस स्लाइडों से गुजरा और कमरे में मौजूद सभी लोगों ने हमारे द्वारा देखी गई प्रत्येक फोटो को पहचान लिया इससे पहले। अब यहाँ आकर्षक बात है, ईर ने कहा, प्रोफेशनली पेसिंग करते हुए लिनोलियम टाइल वाले सभागार के सामने। हम इसे दस के साथ कर सकते थे, हजार स्लाइड, और आपने लगभग उतना ही अच्छा प्रदर्शन किया होगा। आपका छवियों के लिए स्मृति इतनी अच्छी है। वह अक्सर उद्धृत सेट का जिक्र कर रहे थे एक हजार नौ सौ सत्तर के दशक में ठीक उसी तस्वीर का उपयोग करके किए गए प्रयोगों की संख्या मान्यता परीक्षण जो हमने अभी लिया था, केवल तीस छवियों के बजाय शोधकर्ताओं ने अपने विषयों को दस हज़ार याद रखने को कहा। यह एक पूर्ण लिया। परीक्षण करने के लिए सप्ताह यह ध्यान रखने के लिए दिमाग के लिए बहुत सारी तस्वीरें हैं कि खासकर जब से विषय केवल प्रत्येक छवि को देखने में सक्षम थे एक बार। फिर भी, वैज्ञानिकों ने पाया कि लोग याद रखने में सक्षम थे उन्होंने जो देखा, उसके 80 प्रतिशत से अधिक। हाल ही के एक अध्ययन में 2500 छवियों के साथ एक ही परीक्षण किया गया था, लेकिन लोगों से पूछने के बजाय मुहम्मद अली की छवि और अल्का सेल्टजर टैबलेट के बीच चयन करने के लिए एक आसान विकल्प, कोई फर्क नहीं पड़ता कि कैसियस क्ले कितना शानदार हो सकता है किया गया उन्हें वैकल्पिक छवियों के बीच चयन करना था जो लगभग समान। पाँच डॉलर के बिलों का ढेर बनाम एक डॉलर के बिलों का ढेर, हरी ट्रेन कार बनाम एक लाल ट्रेन कार, एक संकीर्ण हैंडल वाली घंटी बनाम एक विस्तृत संभाल के साथ घंटी। यहाँ तक कि जब छवियाँ केवल एक छोटे से विवरण में भिन्न होती हैं, उनमें से नब्बे प्रतिशत लोगों को अभी भी ठीक से याद है। मैंने उन नंबरों को आश्चर्यजनक पाया, लेकिन मुझे एहसास हुआ कि वे केवल थे कुछ ऐसा परिमाणित करना जिसे मैं सहज रूप से जानता था कि हमारी यादें करती हैं यह बहुत अच्छा काम है। हमारे की रोजमर्रा की असफलताओं पर पकड़ बनाने के लिए यादें खोई हुई चाबियां, भूला हुआ नाम, फैक्टॉइड अटक गया जुबान की नोक उनकी सबसे बड़ी नाकामी यह हो सकती है कि हम भूल जाते हैं कि कितनी बार हम भूल गए। यहाँ परीक्षण के बारे में सबसे अविश्वसनीय बात है जो मैंने अभी आपको दी है। ईर घोषित किया, हम इस खेल को अब से कई साल बाद खेल सकते हैं और आपसे पूछ सकते हैं आपने इनमें से कौन सी तस्वीरें पहले देखी हैं, और आप वास्तव में कर पाएंगे अधिक से अधिक बार दाईं ओर इंगित करें। आपके दिमाग में कहीं है आपने जो कुछ भी देखा है उसका एक निशान। यह एक साहसिक और संभावित रूप से संदिग्ध दावे की तरह लग रहा था, जो कि मैं था देखने के लिए उत्सुक। हमारी यादें कितनी अच्छी हैं। मैं अचंभित हुआ। क्या यह क्या हमारे पास सब कुछ याद रखने की क्षमता है? यह धारणा कि हमारा दिमाग वास्तव में कभी नहीं भूलता निश्चित रूप से अंतर्निहित है जिस तरह से हम अपनी यादों के बारे में बात करते हैं। जिन रूपकों का हम अक्सर उपयोग करते हैं स्मृति का वर्णन करने के लिए फोटोग्राफ, टेप रिकॉर्डर, दर्पण, द कंप्यूटर्स भी यांत्रिक सटीकता का सुझाव देते हैं। मानो मन कुछ हो हमारे अनुभवों का सावधानी पूर्वक प्रतिलेखक। दरअसल मैंने सीखा है कि जब तक हाल ही में अधिकांश मनोवैज्ञानिकों को संदेह था कि हमारा दिमाग वास्तव में ऐसा करता है, सही रिकॉर्डर के रूप में कार्य करता है कि जीवन भर की यादें चकरा जाती हैं सेरेब्रल अटारी में कहीं दूर, और यदि वे नहीं मिल सकते हैं तो यह नहीं है क्योंकि वे गायब हो गए हैं, लेकिन केवल इसलिए कि हमने उन्हें खो दिया है।
एक में एक हज़ार नौ सौ अस्सी में प्रकाशित अक्सर उद्धृत पत्र, मनोवैज्ञानिक एलिजाबेथ लॉफ्टस ने मतदान किया। उसके सहयोगियों और पाया कि उनमें से चौरासी प्रतिशत पूरी तरह से इससे सहमत हैं। कथन, हम जो कुछ भी सीखते हैं वह स्थायी रूप से दिमाग में जमा हो जाता है। हालाँकि कभी भी विशेष विवरण उपलब्ध नहीं होते हैं। सम्मोहन के साथ या अन्य विशेष तकनीक या दुर्गम विवरण अंततः हो सकते हैं बरामद। लोफ्टस आगे कहता है कि इस दृढ़ विश्वास का आधुनिक मूल एक सेट में है। एक कनाडाई द्वारा एक हज़ार नौ सौ चौंतीस से एक हज़ार नौ सौ चौवन तक किए गए प्रयोगों की संख्या वाइल्डर पेनफील्ड नाम के न्यूरोसर्जन पेनफील्ड ने विद्युत जांच का इस्तेमाल किया मिर्गी के रोगियों के दिमाग को उत्तेजित करते हैं, जबकि वे होश में थे। उनकी खोपड़ी के साथ ऑपरेटिंग टेबल उजागर। वह इंगित करने की कोशिश कर रहा था उनके मिर्गी के स्रोत, और उम्मीद है कि इसका इलाज करेंगे। लेकिन उन्होंने पाया कि जब उनका जांच ने उनके रोगियों के टेम्पोरल लोब के कुछ हिस्सों को छुआ, कुछ बात अप्रत्याशित हुआ। रोगियों ने विशद, लंबा वर्णन करना शुरू कर दिया भूली हुई यादें। जब वह फिर से उसी स्थान को छूता था तो वह अक्सर उसी स्मृति को प्राप्त किया। उन प्रयोगों के आधार पर पेनफील्ड आया विश्वास करें कि मस्तिष्क वह सब कुछ रिकॉर्ड करता है जिसके लिए वह किसी भी डिग्री का भुगतान करता है। सचेत ध्यान, और यह कि यह रिकॉर्डिंग स्थायी है। डच मनोवैज्ञानिक विलेम वागेनार भी ऐसा ही मानते थे। चीज छह साल तक एक हज़ार नौ सौ अठहत्तर और एक हज़ार नौ सौ चौरासी के बीच उन्होंने एक क्या की एक डायरी रखी। हर दिन उनके साथ घटी दो सबसे उल्लेखनीय घटनाएं। प्रत्येक घटना के लिए उसने लिखा कि क्या हुआ, कौन शामिल था, यह कहाँ हुआ, और जब प्रत्येक एक अलग कार्ड पर। एक हज़ार नौ सौ चौरासी में उन्होंने देखने के लिए खुद को परखना शुरू किया वह उन छह वर्षों में से कितना याद कर पाएगा। वह बाहर खींच लेगा यादृच्छिक कार्ड और देखें कि क्या उसके पास वर्णित घटनाओं की कोई यादें हैं। दिन उसने पाया कि वह लगभग वह सब कुछ याद कर सकता है जो हुआ था, विशेष रूप से हाल की घटनाएं बस कुछ पुनर्प्राप्ति सुरागों के साथ, परंतु लगभग 20 प्रतिशत सबसे पुरानी यादें पूरी तरह से लगती थी गायब हो गया। उनकी अपनी डायरी में वर्णित ये घटनाएं पूरी तरह से विदेशी लगी, मानो वे किसी अजनबी के साथ हो गए हों। पर क्या सच में वो यादें चली गई? वेगेनार को यकीन नहीं हुआ थे। उन्होंने दस घटनाओं पर एक और नज़र डालने का फैसला किया जिनके बारे में उन्हें विश्वास था कि वह करेंगे पूरी तरह से भुला दिया गया, जिसमें उसकी डायरी ने सुझाव दिया कि किसी अन्य व्यक्ति ने उपस्थित रहे। वह वापस उन लोगों के पास गया और उनसे विवरण मांगा जो उसे उसकी खोई हुई यादों को याद करने में मदद कर सकता है। हर एक मामले में के साथ पर्याप्त उत्साह, कोई एक विवरण प्रदान करने में सक्षम था जिसने वागेनारी का नेतृत्व किया स्मृति के अन्य भागों को पुनः प्राप्त करने के लिए। उनकी यादों में से कोई भी वास्तव में नहीं था।
गायब हो गया। उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि इसके आलोक में कोई यह नहीं कह सकता कि कोई भी घटना को पूरी तरह भुला दिया गया। फिर भी, पिछले तीन दशकों में अधिकांश मनोवैज्ञानिक बढ़े हैं कम आशावादी कि हम वास्तव में अतीत की सही यादें रखते हैं। बस उजागर होने की प्रतीक्षा में, जैसा कि न्यूरोसाइंटिस्ट ने कुछ को उजागर करना शुरू कर दिया है, स्मृति वास्तव में क्या है? इसका रहस्य स्पष्ट हो गया है कि समय के साथ यादों का लुप्त होना, परिवर्तन करना और अंततः गायब होना एक है वास्तविक भौतिक घटना जो मस्तिष्क में सेलुलर स्तर पर होती है। और अब अधिकांश सहमत हैं कि पेनफील्ड के प्रयोगों ने मतिभ्रम उत्पन्न किया वास्तविक यादों की तुलना में डेजावू या एक सपने जैसा कुछ। फिर भी, से लंबे समय से खोए हुए एपिसोड का अचानक पुनः प्रकट होना किसी का अतीत एक परिचित पर्याप्त अनुभव है। और यह धारणा कि केवल सही संकेत, हम किसी भी तरह से हर एक बिट को बाहर निकालने में सक्षम हो सकते हैं, एक बार हमारे दिमाग में चली जाने वाली जानकारी बनी रहती है। वास्तव में, शायद मानव स्मृति के बारे में सबसे आम गलत धारणा वह है जो एक इतनी लापरवाही से हंसा था, क्या कुछ लोगों के पास फोटोग्राफिक है यादें। जब मैंने इस बारे में उनसे बात की तो उन्होंने बताया कि वह ठंडे पसीने में जागते थे इस चिंता में कि किसी दिन किसी के साथ photographic memory world memory championship के बारे में पढ़ेगी अखबार में, दिखाओ, और उसे और उसके सहयोगियों को बाहर उड़ाओ पानी। उन्हें यह जानने के लिए आश्वस्त किया गया कि अधिकांश वैज्ञानिक अब सहमत हैं कि यह है होने की संभावना नहीं है। हालाँकि बहुत से लोग फोटोग्राफिक होने का दावा करते हैं, स्मृति इस बात का कोई सबूत नहीं है कि कोई भी वास्तव में मानसिक रूप से स्टोर कर सकता है स्नैपशॉट लें और उन्हें पूरी निष्ठा के साथ याद करें। दरअसल, केवल एक मामला वैज्ञानिक साहित्य में कभी भी फोटोग्राफिक मेमोरी का वर्णन किया गया है। एक हज़ार नौ सौ सत्तर में चार्ल्स स्ट्रोमेयर आई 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 नामक एक हार्वर्ड दृष्टि वैज्ञानिक नेचर में एक पेपर प्रकाशित किया, जो दुनिया के सबसे सम्मानित वैज्ञानिक में से एक है। जर्नल एलिजाबेथ नाम की एक युवा महिला के बारे में, जो हार्वर्ड की छात्रा थी, जो हैरतअंगेज कारनामा कर सकते हैं। स्ट्रोमेयर ने एलिजाबेथ की दाहिनी आँख दिखाई दस हजार यादृच्छिक बिंदुओं का एक पैटर्न, और एक दिन बाद उसने उसे बाईं ओर दिखाया आँख एक और डॉट पैटर्न। आश्चर्यजनक रूप से, एलिजाबेथ मानसिक रूप से फ्यूज करने में सक्षम थी दो छवियां, जैसे कि वे उन मैजिक आई यादृच्छिक बिंदु में से एक थी स्टीरियोग्राम जो एक हज़ार नौ सौ नब्बे के दशक में एक सनक थे। जब उसने किया तो उसने दावा किया एक एकल नई छवि देखें जहां दो बिंदु पैटर्न ओवरलैप हो गए हैं। एलिजाबेथ पहला निर्णायक सबूत पेश करता प्रतीत होता है कि फोटोग्राफिक मेमोरी है मुमकिन, लेकिन फिर एक सोप ओपेरा ट्विस्ट में स्ट्रोमेयर ने उससे शादी कर ली और उसने आगे के परीक्षण का विषय कभी नहीं था।
एक हज़ार नौ सौ उनासी में जॉन मेरिट नाम के एक अन्य शोधकर्ता ने जाँच करने का फैसला किया स्ट्रोमेयर के दावे। उन्होंने पत्रिकाओं में एक फोटोग्राफिक स्मृति परीक्षण रखा और देश भर के समाचार पत्र। इसमें दो यादृच्छिक बिंदु शामिल थे चित्र। मेरिट को उम्मीद थी कि कोई इसी तरह की क्षमताओं के साथ आगे आ सकता है एलिजाबेथ के लिए और साबित करें कि उसका मामला अद्वितीय नहीं था। वह आंकता है कि लगभग 10 लाख लोगों ने परीक्षण में हाथ आजमाया। उस संख्या में से 30 सही उत्तर के साथ लिखा और 15 मेरिट द्वारा अध्ययन करने के लिए सहमत हुए। लेकिन वैज्ञानिकों ने अपने कंधों को देखा, उनमें से कोई भी दूर नहीं जा सका एलिजाबेथ की निफ्टी चाल। एलिजाबेथ के आसपास बहुत सी असंभावित परिस्थितियाँ हैं केस विषय और वैज्ञानिक के बीच विवाह, आगे की कमी परीक्षण, अपनी क्षमताओं के साथ किसी और को खोजने में असमर्थता की कुछ मनोवैज्ञानिकों ने निष्कर्ष निकाला है कि इसमें कुछ गड़बड़ है। स्ट्रोमेयर के निष्कर्ष, वह इससे इनकार करते हैं। हमें अपने बारे में कोई संदेह नहीं है। डेटा, उन्होंने मुझे फोन पर बताया। फिर भी उनका एक महिला अध्ययन, वह स्वीकार करते हैं। इस अन्य लोगों के पास फोटोग्राफिक मेमोरी होने के पुख्ता सबूत नहीं हैं। बड़े होकर मैं अतिरूढ़िवादी यहूदियों के बारे में कहानियों से मुग्ध हो गया था जिसने बेबीलोन के तलमूद के सभी 5422 पृष्ठ कंठस्थ कर लिए थे। अच्छी तरह से कि जब तलमूद के साथ में से किसी के माध्यम से एक पिन फंस गया था, तीन ट्रैक्टेट्स या किताबें, वे आपको बता सकते हैं कि यह किन शब्दों से गुजरा है प्रत्येक पृष्ठ पर। मैं हमेशा मानता था कि उन कहानियों को अपोक्रिफल होना चाहिए। अथोड़ा हिब्रू स्कूल विद्या जैसे उड़ती रब्बी या बटुआ सह सूटकेस चमड़ी से बना है। लेकिन जैसा कि यह पता चला है, पिनप्रिक तलमूडिस्ट इस प्रकार हैं शक्तिशाली परमाणु के रूप में यहूदी पंथ के वैध सदस्य। एक हज़ार नौ सौ सत्रह में जॉर्ज स्ट्रैटन नामक मनोवैज्ञानिक ने जर्नल में एक अध्ययन लिखा पोलिश तलमूडिक विद्वानों के एक समूह के बारे में मनोवैज्ञानिक समीक्षा ज्ञात शस्पोलक शाब्दिक रूप से तलमूड पोल के रूप में, जो उनके लिए रहते थे सटीक सटीकता की प्रतिष्ठा। लेकिन जैसा कि उन्होंने अपनी टिप्पणी में उल्लेख किया है, शासपोलाक की प्रभावशाली यादों के बावजूद उनमें से कोई भी कभी नहीं विद्वानों की दुनिया में कोई प्रमुखता प्राप्त की। शस्पोलाक ने नहीं किया एक दिमाग की दृढ़ता के रूप में फोटोग्राफिक यादें इतनी अधिक हैं उनकी पढ़ाई में। अगर औसत व्यक्ति ने फैसला किया कि वह समर्पित करने जा रहा है 5422 पृष्ठों के पाठ को याद करने के लिए अपना पूरा जीवन, वह भी अंततः प्राप्त करेगा, इसमें बहुत अच्छा हो। तो अगर फोटोग्राफिक मेमोरी सिर्फ एक मिथक है, तो रूसियों के बारे में क्या? पत्रकार इस, अगर वह अपने दिमाग में स्नैपशॉट नहीं ले रहा था, तो वह वास्तव में क्या था काम?
की असाधारण स्मृति उनके मस्तिष्क की एकमात्र अजीब विशेषता नहीं थी। वह सिंथेसिया नामक एक दुर्लभ अवधारणात्मक विकार से भी पीड़ित है, जो उसकी इंद्रियों को विचित्र रूप से आपस में जोड़ दिया। यह सुनी गई हर ध्वनि का था खुद का रंग, बनावट, और कभी भी स्वाद भी, और एक संपूर्ण भावनाओं का जटिल, कुछ शब्द चिकनी और सफ़ेद थे, अन्य नारंगी और तीर की तरह तेज, लुरिया के सहयोगी की आवाज़, प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक लेव वायगोत्स्की, कुरकुरे पीले थे। छायाकार सर्गेई आइसेनस्टीन की आवाज़ एक फाइबर से निकलने वाली लौ जैसी थी। यह शब्दों ने इसके दिमाग को मानसिक कल्पना से प्रज्वलित कर दिया। जब आप या मैं सुनते हैं कोई हाथी शब्द का उल्लेख करता है या इस पृष्ठ पर शब्द पढ़ता है, हम तुरंत समझें कि संदर्भ एक बड़ा ग्रे पैचीडर्म है, मोटे पैर और एक बड़ा सुअन। लेकिन ज्यादातर परिस्थितियों में हम वास्तव में हमारे दिमाग की आंखों में एक हाथी की छवि मत बनाओ। हम हो सकता है अगर हम चाहें, लेकिन इसके लिए थोड़ा अतिरिक्त प्रयास करना पड़ता है, और इस दौरान सामान्य बातचीत या पढ़ना आमतौर पर इसका कोई मतलब नहीं होता है। लेकिन है कि ठीक वही जो एस ने किया, स्वचालित रूप से और तुरंत उसके प्रत्येक शब्द के साथ सुना, वह इसकी मदद नहीं कर सका। जब मैं हरा शब्द सुनता हूँ, एक हरा फूलदान दिखाई पड़ना, मैं लाल कमीज पहने हुए एक पुरुष को अपनी ओर आते देखता हूँ, जैसा नीले रंग के लिए इसका अर्थ है, से एक छोटा नीला झंडा लहराते हुए किसी व्यक्ति की छवि खिड़की, उन्होंने लुरिया को बताया। क्योंकि हर शब्द एक को बुलाता है, सहवर्ती संश्लेषक छविक भी भी स्वाद या गंध भी एक तरह के जागृत स्वप्न में रहते थे, जो एक बार वास्तविकता से दूर हो गए थे, जबकि एक उसके चारों ओर ब्रह्मांड प्रकट हुआ, छवियों का एक और ब्रह्मांड खिल गया उसके मन की आंख। इसके सिर को आबाद करने वाली ये छवियां इतनी शक्तिशाली थी कि उन्हें महसूस हुआ वास्तविकता से अप्रभेद्य समय। वास्तव में यह इतना मुश्किल होगा जो उसके लिए अधिक वास्तविक था, कल्पना की दुनिया जिसमें वह रहता था, या वास्तविकता की दुनिया जिसमें वह एक अस्थायी अतिथि था। लूरिया ने लिखा, सभी इसको यह कल्पना करनी थी कि वह अपनी नब्ज बनाने के लिए ट्रेन के पीछे दौड़ रहा है और या अपना तापमान बनाने के लिए अपने हाथ को गर्म ओवन में चिपकाने की कल्पना करें। वृद्धि, उन्होंने अपनी छवियों के साथ दर्द को खत्म करने में सक्षम होने का दावा किया। चलो कहो मैं डेंटिस्ट के पास जा रहा हूँ, मैं वहां बैठता हूँ और जब दर्द शुरू होता है तो मुझे इसका एहसास होता है। यह एक छोटा नारंगी लाल धागा है। मैं परेशान हूँ क्योंकि मुझे पता है कि अगर यह जारी रहता है धागा तब तक चौड़ा होगा जब तक कि यह घने द्रव्यमान में न बदल जाए। इसलिए मैंने धागा काट दिया, इसे छोटा और छोटा करें जब तक कि यह केवल एक छोटा बिंदु न हो, और दर्द गायब हो जाता है। इसके लिए सम संख्याओं का अपना व्यक्तित्व था। नंबर एक लें। यह एक अभिमानी, अच्छी तरह से निर्मित व्यक्ति है।
दो एक उत्साही महिला है। तीन एक उदास व्यक्ति क्यों? मुझे नहीं पता। छह सूजे हुए पांव वाला मनुष्य। सात एक के साथ एक आदमी मूछ। आठ एक बात मोटी औरत एक बोरी के भीतर एक बोरी। संख्या के लिए सतासी, जो मैं देखता हूँ वह एक मोटी औरत और एक पुरुष है जो अपनी मूछों को घुमाता है, लेकिन जबकि नंबरों को इसके सिनेस्थेसिया द्वारा जीवन में लाया गया, उन्हें परेशानी हुई अमूर्त अवधारणाओं और रूपकों को समझना। मैं ही समझ सकता हूँ, मैं क्या कल्पना कर सकता हूँ, उन्होंने समझाया। अनंत और कुछ नहीं जैसे शब्द थे उसकी समझ से परे। उदाहरण के लिए कुछ शब्द लें। मेरे लिए यह एक है भाप का घना बादल जिसमें धुएं का रंग होता है। जब मैं शब्द सुनता हूँ कुछ नहीं, मुझे एक बादल भी दिखाई देता है, लेकिन वह एक पतला, पूरी तरह से पारदर्शी है। और जब मैं इस कुछ भी नहीं के एक कण को पकड़ने की कोशिश करता हूँ तो मुझे सबसे ज्यादा मिनट मिलता है कुछ भी नहीं के कण। एस लाक्षणिक रूप से सोचने में असमर्थ था। एक किसी के शब्दों को तौलना जैसी अभिव्यक्ति ने तराजू की छवियां पैदा की नहीं। विवेक कविता को पढ़ना लगभग असंभव था जब तक कि यह पूरी तरह से न हो शाब्दिक। साधारण कहानियों को भी समझना मुश्किल साबित हुआ क्योंकि उनका जब उसने कल्पना करने की कोशिश की तो अपरिवर्तनीय छवि निर्माण उसे नीचे गिरा देगा हर शब्द, या फिर उसके दिमाग को चोट पहुंचाने वाले किसी अन्य संबंध को भेजें छवि और कुछ अन्य स्मृति। हमारी सभी यादें इसकी तरह एक वेब में एक साथ बंधी हुई हैं संघ। यह केवल एक रूपक नहीं है, बल्कि मस्तिष्क का प्रतिबिंब है। भौतिक संरचना हमारी रीढ़ के ऊपर संतुलित तीन पौंड द्रव्यमान है, एक सौ अरब न्यूरॉन्स के पड़ोस में कहीं से बना है, प्रत्येक जिनमें से पाँच से दस हजार सिनेप्टिक कनेक्शन ऊपर की ओर बना सकते हैं अन्य न्यूरॉन्स के साथ। एक स्मृति सबसे मौलिक शारीरिक स्तर पर उन न्यूरॉन्स के बीच कनेक्शन का एक पैटर्न है। हर एहसास जो हमें याद है, हर विचार जो हम सोचते हैं, बदल कर हमारे दिमाग को बदल देता है उस विशाल नेटवर्क के भीतर कनेक्शन। जब तक आपके अंत तक पहुंचते हैं यह वाक्य, आपका दिमाग शारीरिक रूप से बदल गया होगा। यदि आप कॉफी शब्द के बारे में सोचते हैं तो आप काले रंग के बारे में सोचते हैं, और नाश्ते और कड़वाहट के स्वाद के बारे में भी। यह का एक कार्य है एक वास्तविक भौतिक मार्ग के चारों ओर घूमते हुए विद्युत आवेगों का झरना आपके मस्तिष्क के अंदर, जो न्यूरॉन्स के एक सेट को जोड़ता है जो कि अवधारणा को एनकोड करता है अन्य लोगों के साथ कॉफी जिसमें कालापन, नाश्ता और की अवधारणाएं शामिल हैं। कड़वाहट इतना तो वैज्ञानिक जानते हैं।
लेकिन वास्तव में कोशिकाओं का संग्रह कैसे होता है, एक स्मृति समाहित हो सकती है जो सबसे गहरी पहेली में से एक है। तंत्रिका विज्ञान हाल के दशकों में की गई सभी प्रगति के लिए यह अभी भी है मामला है कि किसी ने भी वास्तव में मानव मस्तिष्क में स्मृति नहीं देखी है। हालाँकि इमेजिंग तकनीक में प्रगति ने न्यूरोसाइंटिस्ट्स को अनुमति दी है मस्तिष्क की बुनियादी स्थलाकृति और न्यूरॉन्स के अध्ययन के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करें। हमें अंदर और बीच में क्या होता है इसकी एक स्पष्ट तस्वीर दी है। व्यक्तिगत मस्तिष्क कोशिकाएँ। विज्ञान अभी भी अपेक्षाकृत अनजान है कि क्या मस्तिष्क की झुर्रीदार बाहरी परत प्रांतस्था के परिपथ में ट्रांसपायर होता है जो हमें भविष्य की योजना बनाने, लंबा विभाजन करने और कविता लिखने की अनुमति देता है और जो हमारी ज्यादातर यादों को संजोए रखता है। मस्तिष्क के बारे में हमारे ज्ञान में हम जैसे कोई ऊंची उड़ान वाले हवाई जहाज से किसी शहर को नीचे देख रहा हो। वे कैन बताएं कि औद्योगिक और आवासीय पड़ोस कहाँ हैं, जहां हवाई अड्डा है, मुख्य यातायात धमनियों का स्थान जहां उपनगर शुरू। हम यह भी जानते हैं कि शहर की अलग अलग इकाइयां क्या हैं, नागरिक और इस रूपक में न्यूरॉन्स जैसे दिखते हैं। लेकिन अधिकांश भाग के लिए हम यह नहीं कह सकते कि भूख लगने पर लोग कहाँ जाते हैं, लोग कैसे बनाते हैं रह रहे हैं, या किसी दिए गए व्यक्ति का आवागमन कैसा दिखता है। दिमाग बनाता है करीब से और दूर से महसूस करो। यह बीच बीच में है विचार की सामग्री और स्मृति, मस्तिष्क की भाषा जो एक घन रहस्य बनी हुई है। हालांकि एक बात स्पष्ट है, हमारे की अरेखीय साहचर्य प्रकृति दिमाग हमारे लिए अपनी यादों को सचेत रूप से खोजना असंभव बना देता है। एक व्यवस्थित तरीका। एक स्मृति केवल सीधे चेतना में आती है यदि वह है किसी अन्य विचार या धारणा से संकेतित लगभग में कुछ अन्य नोड असीमित इंटरकनेक्टेड वेब। तो जब कोई स्मृति गुम हो जाती है या कोई नाम जीभ की नोक पर फंस जाता है, इसका शिकार करना निराशाजनक हो सकता है और अक्सर व्यर्थ। हमें अंधेरे में एक टॉर्च लेकर ठोकर खानी पड़ती है जो संकेतों के लिए होती है, हमें उस जानकारी के हिस्से पर वापस ले जा सकता है जिसकी हम तलाश कर रहे हैं। हीरो नाम एक एल से शुरू होता है। वह एक चित्रकार है। मैं उससे उस पार्टी में मिला था दो साल पहले, जब तक उन अन्य यादों में से कोई एक याद नहीं आती देख रहे हैं। आ हाँ, उसका नाम लिसा था। क्योंकि हमारी यादें किसी भी प्रकार के रैखिक तर्क का पालन न करें, हम न तो क्रमिक रूप से खोज सकते हैं उन्हें और न ही उन्हें ब्राउज करें। लेकिन एस कर सकता था। इसकी यादें एक कारण के रूप में रेजिमेंट रूप से आदेशित ही सूची उनके द्वारा कंठस्थ की गई प्रत्येक जानकारी को उसका अपना सौंपा गया था, उसके दिमाग के अंदर का पता। मान लीजिए कि मैंने आपको शब्दों की निम्नलिखित सूची याद रखने के लिए कहा है: भालू, ट्रक, कॉलेज, जूता, नाटक, कचरा और तरबूज। आप शायद उन सभी सात शब्दों को अच्छी तरह से याद करने में सक्षम हो, लेकिन इसकी संभावना कम है आप उन्हें क्रम से याद रखने में सक्षम होंगे। इसके साथ ऐसा नहीं है।
इसके लिए पहला एक सूची में जानकारी का टुकड़ा हमेशा और बिना असफलता के अटूट रूप से जुड़ा हुआ था सूचना के दूसरे भाग के लिए, जिसका केवल अनुसरण किया जा सकता है। तीसरा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता था कि वह दांते की डिवाइन कॉमेडी को याद कर रहे थे या गणितीय समीकरण, उनकी यादें हमेशा रेखीय में संग्रहित होती हैं। जंजीर। यही कारण है कि वे उतनी ही आसानी से पिछड़ी हुई कविताएँ भी पढ़ सकते थे, जितनी आसानी से आगे। उसने अपनी यादों को संरचनाओं पर मैप करके उन्हें कठोरता से व्यवस्थित रखा और ऐसे स्थान जिन्हें वह पहले से ही अच्छी तरह जानता था। जब हस्की एक लंबी श्रृंखला के माध्यम से पढ़ता है शब्द, प्रत्येक शब्द एक ग्राफिक छवि प्राप्त करेगा। और चूँकि श्रृंखला थी काफी लंबे समय तक, उन्हें अपनी इन छवियों को एक में वितरित करने का कोई तरीका खोजना पड़ा। मानसिक पंक्ति या क्रम, लुरिया ने लिखा। अक्सर वह वितरित करता था उन्हें किसी सड़क या सड़क के किनारे उसने अपने मन में कल्पना की थी। जब वह स्मृति के लिए कुछ करना चाहता था तो एस बस लेता था मास्को में गोरकी स्ट्रीट या टोरज़ोक में उनके घर के नीचे एक मानसिक चहलकदमी और किसी अन्य स्थान पर जहां वह एक बार गया था, और अपनी प्रत्येक छवि को ए पर स्थापित करें चलने के साथ अलग बिंदु। एक छवि द्वार पर रखी जा सकती है, एक घर का, दूसरा गली के लैंप के पास, दूसरा धरने की बाड़ के ऊपर, दूसरा बगीचे में, दूसरा स्टोर की खिड़की के किनारे पर। यह सब उसके दिमाग की आंखों में इतनी सहजता से हुआ जैसे कि वह असली रख रहा हो एक वास्तविक सड़क के साथ वस्तुओं। उन्हीं सात शब्दों को याद करने को कहा जाए तो भालू, ट्रक, कॉलेज, जूता, नाटक, कचरा और तरबूज, वह उनमें से प्रत्येक के साथ एक छवि को जोड़ देगा और बिखर जाएगा उनके कई मानसिक रास्तों में से एक के साथ। जब एस किसी दिन, महीने, साल या दशक में जानकारी को याद करना चाहता था बाद में, उसे केवल उस पथ पर फिर से चलना होगा जहां वह विशेष सेट है यादों का संग्रह किया गया था, और वह प्रत्येक छवि को सटीक स्थान पर देखेगा जहां उन्होंने इसे मूल रूप से छोड़ा था। जब इस किया, दुर्लभ अवसरों पर कुछ भूल जाते हैं। यह चूक स्मृति के दोष नहीं थे, लेकिन वास्तव में दोष थे धारणा की, लुरिया ने लिखा। एक उदाहरण में, इस बीच में पेंसिल शब्द भूल गया शब्दों की एक लंबी सूची जिसे उसे याद रखना चाहिए था। यह रहा उसका वह इसे कैसे भूल गया इसका अपना विवरण। मैंने पेंसिल की छवि को एक के पास रखा है, बाढ़, सड़क के नीचे एक, तुम्हें पता है। पर हुआ क्या था कि छवि बाढ़ के साथ जुड़ी हुई है और मैं बिना अतीत में चला गया इसे नोटिस कर रहा है। एक अन्य अवसर पर वह अंडा शब्द भूल गया।
मैंने इसे लगाया था एक सफ़ेद दीवार के खिलाफ और यह पृष्ठभूमि के साथ मिश्रित हो गया, उन्होंने समझाया। टेस की याददाश्त एक ऐसा जानवर था जिसने अंधाधुंध सब कुछ खा लिया खिलाया गया था, और जानकारी के उन टुकड़ों को मिटाने में परेशानी हुई जो थे रखने लायक होने के लिए बहुत तुच्छ। टेस के सामने सबसे बड़ी चुनौती थी लुरिया ने जिसे भूलने की कला कहा है, उसे सीखना। समृद्ध छवियाँ जो हर बनाई गई सनसनी निराशाजनक रूप से अमिट साबित हुई। उन्होंने प्रयोग किया अपने दिमाग से उन्हें मिटाने के लिए विभिन्न तकनीकें। उन्होंने चीज़ें लिखने की कोशिश की नीचे, इस आशा के साथ कि उसे अब याद रखने की आवश्यकता महसूस नहीं होगी उन्हें। जब वह काम नहीं किया तो उसने कागज़ के टुकड़ों को जलाने की कोशिश की, लेकिन वह अभी भी अंगारे के बीच मंडराते हुए नंबर देख सकते हैं। आखिरकार उन्होंने एक एहसास, एक शाम, एक चार्ट से विशेष रूप से परेशान महसूस करते हुए जिन नंबरों को उन्होंने पहले याद किया था, उन्हें भूलने का रहस्य पता चला। उसे बस इतना करना था कि वह खुद को आश्वस्त कर ले कि वह जो जानकारी चाहता है भूलना व्यर्थ था। अगर मैं नहीं चाहता कि चार्ट दिखाई दे तो यह नहीं होगा, वह चिल्लाया। और मुझे यह महसूस करने के लिए बस इतना ही लगा। कोई यह मान सकता है कि एस की वैक्यूम क्लीनर मेमोरी बनी होगी उन्हें एक दुर्जेय पत्रकार। मैंने सोचा कि अगर मैं केवल बिना नोट्स ले सकता हूँ, नोट्स लेना और मेरी उंगलियों पर हर तथ्य है जिसे मैंने कभी पचा लिया है। मैं होगा मेरे काम में बहुत बेहतर, मैं हर चीज़ में बेहतर होता, लेकिन पेशेवर रूप से इस असफल रहा। उनका अखबार टमटम लंबे समय तक नहीं चला, और वह कभी भी एक स्थिर नौकरी को बनाए रखने में सक्षम नहीं था। वह लूरिया के में था अनुमान, कुछ हद तक लंगरहीन व्यक्ति, इस उम्मीद के साथ जी रहा है कि किसी भी समय उसके रास्ते में कुछ विशेष रूप से अच्छा आना था। अंततः उनकी स्थिति ने उन्हें एक मंच के अलावा किसी भी चीज़ के रूप में बेरोजगार बना दिया। कलाकार अल्फ्रेड हिचकॉक के थियो के स्मृति शास्त्री की तरह एक नाटकीय क्यूरियो उनतालीस कदम, दुनिया में सबसे अच्छी याददाश्त वाला आदमी बस याद किया जाता है बहुत अधिक। जॉर्ज लुइस बोर्गेस ने अपनी लघु कहानी फ्यून्स द मेमोरियस में वर्णन किया है। इसका काल्पनिक संस्करण, एक अचूक स्मृति वाला एक व्यक्ति जो एक द्वारा अपंग है, भूलने में असमर्थता, वह तुच्छ और महत्वपूर्ण के बीच अंतर नहीं कर सकता। बोर्जेस का चरित्र फन प्राथमिकता नहीं दे सकता, सामान्यीकरण नहीं कर सकता। वह वस्तुतः है सामान्य, प्लेटोनिक विचारों में असमर्थ। इसकी तरह उसकी याददाश्त भी बहुत अच्छी थी। शायद, जैसा कि बोर्जेस ने अपनी कहानी में निष्कर्ष निकाला है, यह भूल रहा है। नहीं याद रखना, यही वह सार है जो हमें इंसान बनाता है। बनाना दुनिया की भावना, हमें इसे फिल्टर करना चाहिए। सोचने के लिए, बोर्गेस लिखते हैं, भूलना है, जबकि तथ्यों के लिए इसकी क्षमता लगभग अविश्वसनीय लगती है। वह वास्तव में हम सभी अच्छी तरह से विकसित स्थानिक स्मृति का लाभ उठा रहे थे काबू करना। यदि आप लंदन जाते हैं तो आप कभी भी युवाओं के साथ पथ पार करेंगे, पुरुष और कम अक्सर महिलाएँ मोटर स्कूटर पर धीरे धीरे अंदर और बाहर डार्टिंग करते हैं। नक्शों का अध्ययन करते समय उनके हैंडल बार्स पर चिपकाए गए ट्रैफ़िक की संख्या। यह अध्ययनशील साइकिल चालक लंदन कैब ड्राइवर बनने के लिए प्रशिक्षण ले रहे हैं। इससे पहले कि वे कर सकें लंदन के पब्लिक कैरिज ऑफ़िस से मान्यता प्राप्त करें। कैबी इन स्थानों और यातायात को याद रखने के लिए प्रशिक्षण में दो से चार साल का समय लगना चाहिए। विशाल और व्यापक रूप से भ्रमित करने वाले शहर में सभी पच्चीस हज़ार सड़कों के पैटर्न, साथ ही एक हज़ार चार सौ स्थलों के स्थानों के रूप में उनका प्रशिक्षण एक में समाप्त होता है। कुख्यात चुनौतीपूर्ण परीक्षा जिसे ज्ञान कहा जाता है, जिसमें वे न केवल महानगर में किन्हीं दो बिंदुओं के बीच सबसे छोटा मार्ग प्लॉट करना है क्षेत्र, लेकिन रास्ते में रुचि के महत्वपूर्ण स्थानों का नाम भी दें। केवल बारे में ज्ञान के लिए प्रशिक्षण लेने वाले दस में से तीन लोग प्रमाणन प्राप्त करते हैं। 2000 में यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन के एक न्यूरोसाइंटिस्ट ने एलेनोरो नाम दिया मगवायर यह पता लगाना चाहता था कि क्या प्रभाव, यदि कोई हो, जो चारों ओर चला रहा है लंदन की भूल भुलैया सड़कों पर कैदियों के दिमाग में हो सकता है। कब वह सोलह टैक्सी ड्राइवरों को अपनी प्रयोगशाला में ले आई और उनके दिमाग की जाँच की एमआरआई स्कैनर, उसने एक आश्चर्यजनक और महत्वपूर्ण अंतर पाया। सही पश्च हिप्पोकैम्पस, मस्तिष्क का एक हिस्सा जिसे स्थानिक में शामिल होने के लिए जाना जाता है नेविगेशन, कैबियों में सामान्य से सात प्रतिशत बड़ा था एक छोटा लेकिन बहुत महत्वपूर्ण अंतर। मगवायर ने निष्कर्ष निकाला कि सभी तरह से खोज लंदन के आसपास ने उनके दिमाग की स्थूल संरचना को शारीरिक रूप से बदल दिया था। जितने अधिक वर्षों से एक कैबी सड़क पर थी, उतनी ही अधिक स्पष्ट थी प्रभाव। मस्तिष्क एक परिवर्तनशील अंग है, जो सीमाओं के भीतर पुनर्गठन में सक्षम है स्वयं और नए प्रकार के संवेदी इनपुट के अनुकूल। एक ज्ञात घटना, न्यूरोप्लास्टी के रूप में। यह लंबे समय से सोचा गया था कि वयस्क मस्तिष्क था नए न्यूरॉन्स पैदा करने में असमर्थ कि सीखने के दौरान सिनेप्सिस होता है खुद को पुनर्व्यवस्थित करने के लिए और मस्तिष्क कोशिकाओं के बीच नए लिंक बनाने के लिए। मस्तिष्क की बुनियादी शारीरिक संरचना कमोबेश स्थिर थी। मैगुइरे का अध्ययन सुझाव दिया कि पुरानी विरासत में मिली बुद्धि सच नहीं थी। लंदन कैबियों के अपने अभूतपूर्व अध्ययन के बाद मैगुइरे ने फैसला किया उसका ध्यान मानसिक एथलीटों की ओर लगाएँ।
उसने एलिजाबेथ के साथ मिलकर काम किया वैलेंटाइन और जॉन वाइल्डिंग, अकादमिक मोनोग्राफ सुपीरियर के लेखक स्मृति, दस व्यक्तियों का अध्ययन करने के लिए जो शीर्ष के पास समाप्त हो गए थे वर्ल्ड मेमोरी चैंपियनशिप। वे यह पता लगाना चाहते थे कि क्या संस्मरणकर्ता दिमाग लंदन के कैदियों की तरह संरचनात्मक रूप से बाकी हिस्सों से अलग थे हमारे, या अगर वे किसी तरह सिर्फ स्मृति क्षमताओं का बेहतर उपयोग कर रहे थे जो हम सब के पास है। शोधकर्ताओं ने मानसिक एथलीटों और मिलान के एक समूह दोनों को रखा विषयों को मरीज स्कैनर में नियंत्रित करें और उन्हें तीन अंकों को याद करने के लिए कहें संख्याएं, लोगों के चेहरों की श्वेतश्याम तस्वीरें और आवर्धित बर्फ के टुकड़े की तस्वीरें, जबकि उनके दिमाग को स्कैन किया जा रहा था। मागुइरे और उनकी टीम ने सोचा कि यह संभव है कि वे शारीरिक रचना की खोज कर सकें मेमोरी चैंपियन के दिमाग में अंतर। सबूत है कि उनके दिमाग यह सब करने की प्रक्रिया में किसी तरह खुद को पुनर्गठित किया था घन स्मरण। लेकिन जब शोधकर्ताओं ने इमेजिंग की समीक्षा की डेटा, एक भी महत्वपूर्ण संरचनात्मक अंतर नहीं निकला। के दिमाग मानसिक एथलीट उन लोगों से अप्रभेद्य प्रतीत होते हैं विषयों को नियंत्रित करें। इसके अलावा सामान्य संज्ञानात्मक के हर एक परीक्षण पर क्षमता, मानसिक एथलीटों के स्कोर सामान्य सीमा के भीतर अच्छी तरह से वापस आ गए। मेमोरी चैंपियन ज़्यादा स्मार्ट नहीं थे और उनके पास विशेष दिमाग नहीं था। जब ईड और लुकास ने मुझे बताया कि वे औसत से औसत लड़के थे यादें, वे सिर्फ विनम्र नहीं थे, लेकिन मानसिक मस्तिष्क के बीच एक स्पष्ट अंतर था एथलीट और नियंत्रण विषय। जब शोधकर्ताओं ने देखा कि किसमें जब मानसिक एथलीट थे तब मस्तिष्क के कुछ हिस्से प्रकाश कर रहे थे याद करते हुए, उन्होंने पाया कि वे पूरी तरह से अलग सर्किटरी को सक्रिय कर रहे थे। कार्यात्मक एमआरआई के अनुसार मस्तिष्क के ऐसे क्षेत्र जो कम सक्रिय थे नियंत्रण विषयों में मानसिक के लिए ओवरड्राइव में काम कर रहे लग रहे थे एथलीट। हैरानी की बात यह है कि जब मानसिक एथलीट नई जानकारी सीख रहे थे, वे मस्तिष्क के कई क्षेत्रों को शामिल कर रहे थे जिन्हें इसमें शामिल होने के लिए जाना जाता है दो विशिष्ट कार्य, दृश्य स्मृति और स्थानिक नेविगेशन, जिसमें शामिल हैं वही दाहिना पिछला हिप्पोकैम्पस क्षेत्र जो लंदन के कैदियों के पास था उनके सभी दैनिक मार्ग खोज के साथ बढ़े हुए। पहली नज़र में ऐसा नहीं लगेगा कोई मतलब निकालने के लिए। मानसिक एथलीट छवियों को क्यों जोड़ रहे होंगे जब वे तीन अंकों की संख्या सीखने की कोशिश कर रहे थे तो उनके दिमाग की आंख क्यों क्या उन्हें लंदन के कैदियों की तरह नेविगेट करना चाहिए जब उन्हें माना जाता है बर्फ के टुकड़े के आकार याद हो। मैगुइरे और उनकी टीम ने मानसिक एथलीटों से सटीक वर्णन करने के लिए कहा याद करते समय उनके दिमाग में क्या चल रहा था। मानसिक एथलीटों ने एक ऐसी रणनीति के बारे में बताया जो लगभग एस की तरह ही लग रही थी। दावा किया गया था कि उसके दिमाग में हो रहा था।
भले ही वे नहीं थे इस जैसे जन्मजात सिनस्थेट, मानसिक एथलीटों ने कहा कि वे होशपूर्वक थे उन सूचनाओं को परिवर्तित करना जिन्हें उन्हें याद करने के लिए कहा जा रहा था छवियों और परिचित स्थानिक यात्राओं के साथ उन छवियों को वितरित करना। इसके विपरीत, वे इसे स्वचालित रूप से नहीं कर रहे थे, या क्योंकि यह एक जन्मजात था प्रतिभा जो उन्होंने बचपन से पोषित की थी, बल्कि के अप्रत्याशित पैटर्न में गुरे के एफ ने जो तंत्रिका गतिविधि दिखाई, वह प्रशिक्षण का परिणाम थी और अभ्यास। मानसिक एथलीटों ने खुद को इसकी तरह याद रखना सिखाया था। मैंने खुद को एड और उसके शांत दोस्त लुकास पर मोहित पाया, और यह उनकी यादों को कठिन और रूप में धकेलने के लिए उनकी दुर्जय ध्वनि वाली परियोजना जहां तक वे कर सकते थे। और वे वैसे ही मोहित लग रहे थे। मैं, लगभग उसी उम्र का पत्रकार, जो अपनी कहानी साझा कर सकता है कुछ पत्रिकाएं जिनके बारे में उन्होंने कभी नहीं सुना होगा, और शायद अपनी शुरुआत करें स्मृति चिन्ह हस्तियों के रूप में करियर। हाई स्कूल में एड के व्याख्यान के बाद, उन्होंने मुझे उसके और लुकास का अनुसरण करने के लिए पास के एक बार में आमंत्रित किया, जहां हम मिले एक महत्वाकांक्षी फिल्म निर्माता और एड के पुराने बोर्डिंग स्कूल दोस्त, जिनके पास था आठ मिमी वीडियो कैमरा के साथ न्यूयॉर्क के आसपास उनका पीछा कर रहा था। लुकास के प्रयास सहित उनके हर साहसिक साहसिक कार्य का दस्तावेजीकरण तिरपन सेकंड की लिफ्ट की सवारी पर ताश खेलने के एक डेक को याद करने के लिए एम्पायर स्टेट बिल्डिंग का अवलोकन डेक। हम देखना चाहते थे कि क्या दुनिया में सबसे तेज लिफ्ट ऑस्ट्रियाई स्पीड कार चैंपियन से तेज थी। ईद मर गया। यह नहीं था। कुछ ड्रिंक्स के बाद ईद मुझे अस्पष्ट में गहराई तक ले जाने के लिए उत्सुक था मानसिक एथलेटिक रहस्यों का अंडरवर्ल्ड। उन्होंने मुझे से मिलवाने की पेशकश की के एल सेवन के अनुष्ठान, याद रखने वालों का एक गुप्त समाज, कि वह और लुकासो 2003 में कुआलालंपुर चैंपियनशिप में सह स्थापना की, और जो, जाहिर है, इतना गुप्त नहीं था। के एल जैसा कि कुआलालंपुर में है। मैंने पूछ लिया। नहीं, के एल जैसा कि नाइट्स ऑफ लर्निंग में है। और सात इसलिए है क्योंकि यह शुरू हुआ था हम में से सात के साथ, लुकास ने समझाया, जबकि तीन में से एक को मुफ्त बियर उसने वेट्रेस के लिए ताश के पत्तों का एक डेक याद करके जीती थी। इसका शिक्षा के विकास के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय समाज, हमारे समाज में सदस्यता एक असाधारण उच्च सम्मान है, ईर ने कहा। हालांकि क्लब की एक हजार डॉलर से अधिक की बंदोबस्ती लुकास के बैंक खाते में पड़ा है। ईर ने स्वीकार किया कि के एल सेवन कभी नहीं है वास्तव में बहुत कुछ किया, सिवाय इसके कि शाम के बाद एक साथ पिए स्मृति प्रतियोगिताएं कभी भी एक परिष्कृत दबावयुक्त कैग द्वारा सहायता प्राप्त लुकास द्वारा डिजाइन किया गया अटैचमेंट जो एक सूटकेस में तब्दील हो जाता है। जब मैं अधिक जानकारी के लिए एड को दबाया, उन्होंने समाज का प्रदर्शन करने की पेशकश की एकल पोषित समारोह।
बस इसे एक शैतानी अनुष्ठान कहें, उसने कहा, और फिर जॉनी से पूछा, उसका वृत्तचित्र, अपनी कलाई घड़ी पर एक टाइमर सेट करने के लिए। हम में से प्रत्येक के पास ठीक पाँच हैं। मिनट दो बियर पीने के लिए, तीन महिलाओं चुंबन, और याद उनचास यादृच्छिक अंक, उनतालीस अंक क्यों? यह सात वर्ग है। मुझे यह जानकर आश्चर्य हुआ कि यह वास्तव में काफ़ी कठिन है, ने कहा लुकास। उसने एक चमकदार चारकोल सूट और एक चमकदार टाई पहन रखी थी, और उसके पास नहीं था वेट्रेस को समझाने में परेशानी, जिसे वह पहले ही जीत चुका था, उसे देने के लिए गाल पर तीन चोंच। तकनीकी रूप से यह असंतोषजनक है, लेकिन हम इसे गिनेंगे, ईर ने घोषणा की। अब उसकी ठुड्डी के नीचे से बियर की धारा बह रही है। उसने अपनी जेब से एक पन्ना निकाला मुद्रित संख्याओं की और इसे खंडों में फाड़ दिया। उसकी उंगली के पार दौड़ गई तब तक स्क्रैप करें जब तक कि वह उनतालीसवें अंक तक न पहुँच जाए, जिस बिंदु पर वह खड़ा हो गया और थूक दिया, लगभग हो गया, और फिर लंगड़ा कर पास के एक बूथ पर पहुँच गया, जहाँ उसने चांदी के बालों वाली तीन महिलाओं को अपनी दुर्दशा समझाने की कोशिश की। इस लाउड बार का आनंद लेने के लिए बहुत पुराना लग रहा था। समय समाप्त होने के साथ, और इससे पहले कि वे उसकी दलील का जवाब दे पाते, वह मेज पर झुक गया था और अपने होंठों को उनके धनसा फूले हुए गालों में से प्रत्येक पर लगाया। एक विजयी होकर लौटा, अपनी मुट्ठी पंप करके और उच्च फाइव की याचना। हम सब। उसने मेज के लिए एक और दौर का आदेश दिया। मुझे नहीं पता था कि इनका क्या करना है। वो था, मैं धीरे धीरे खोज, एक सौंदर्य, सच्चे ऑस्कर वाइल्ड अर्थ में। बाकी सबसे ज्यादा मैं कभी मिला था, वह जीवन में भाग लेता था जैसे कि यह कला थी, और करने के लिए एक अध्ययन, सावधान लापरवाही का अभ्यास करें। उसकी समझ क्या योग्य है, उपयोगी क्या है, कि किसी भी पारंपरिक अर्थ के साथ बहुत कम ओवरलैप करना प्रतीत होता है। और यदि कोई एक उपदेश था जो उसके जीवन को नियंत्रित करने के लिए कहा जा सकता है, तो वह यह है कि हर मोड़ पर पलायन को समृद्ध करने में संलग्न होना किसी की सर्वोच्च कॉलिंग है। वह एक वास्तविक बोन विवेंट थे, और फिर भी उन्होंने अपने पीएचडी के विषय से संपर्क किया अनुसंधान, स्मृति और धारणा के बीच संबंध। एक कठोरता के साथ और गंभीरता ने सुझाव दिया कि वह बड़ी चीजों को पूरा करने का इरादा रखता है। वह पारंपरिक अर्थों में सुंदर नहीं था, और फिर भी उस रात बाद में मैंने देखा वह गली में एक महिला के पास जाता है, सिगरेट माँगता है, और कुछ मिनट बाद में उसका फोन नंबर पढ़कर दूर चले गए। उनकी सामान्य बार चाल, उन्होंने बताया मुझे, एक युवा महिला को झकझोरना और उसे एक बनाने के लिए आमंत्रित करना शामिल है मनमाने ढंग से लंबी संख्या, और फिर उसे एक बोतल खरीदने का वादा किया शैंपेन। क्या उसे इसे सफलतापूर्वक याद रखना चाहिए? शाम के दौरान ईड ने मुझे कहानी के बाद कहानी के साथ रीगल किया उनके कारनामों और शिक्षाप्रद दुस्साहस।
एक समय था जब उसने फेंका था न्यूजीलैंड में एक बार की खिड़की के माध्यम से अपने निर्लज्ज स्व के क्रम में एक बाउंसर को दरकिनार, जिस समय उन्होंने एक सुपर मॉडल की पार्टी को क्रैश किया लंदन, तब यह आसान था, मैं व्हील चेयर में था, और मैं एक कर सकता था सुपीरियर व्हीली। जिस समय उन्होंने ब्रिटिश दूतावास में एक पार्टी को दुर्घटनाग्रस्त किया था पेरिस, मैंने देखा कि राजदूत मेरे गंदे जूतों का हर समय पीछा करता रहा है पूरे कमरे में, और वह अपने द्वारा बिताए बारह घंटे कैसे भूल सकता है लॉस एंजल्स शहर में बस किराए के लिए पैन हैंडलिंग। उस समय मैंने इन स्वयं के बारे में संदेह का एक नोट सुना होगा पौराणिक कहानियाँ, लेकिन ऐसा केवल इसलिए था क्योंकि मैं अभी तक एक को अच्छी तरह से नहीं जानता था। यह पहचानने के लिए पर्याप्त है कि वह बहुत अच्छी तरह से उन्हें समझ सकता था। अपमान, शाम को कुछ और पेय, यह मुझ पर छा गया कि मैंने दिन का बेहतर हिस्सा और लुकास के साथ बिताया और उनमें से कोई भी नहीं एक बार मुझे मेरे नाम से पुकारा था। हालाँकि मुझे यकीन था कि जब मैं पहले अपना परिचय दिया, ईद ने मुझे वेट्रेस के सामने इस तरह रेफर किया था हमारे पत्रकार मित्र, और लुकास ने अभी मुझे संदर्भित नहीं किया था। वे थे चोरी मैं अच्छी तरह से जानता था, लेकिन ईद ने मुझे पहले ही दिन में आश्वासन दिया था कि वह वह हर उस लड़की का नाम और फ़ोन नंबर याद कर सकता था जिससे वह कभी मिला था। मैं सोचा था कि उस तरह के प्रभावशाली कौशल की तरह लग रहा था जो जीवन में एक दूर ले लो। माना जाता है कि बिल क्लिंटन को कभी भी एक नाम नहीं भूलना चाहिए और अच्छा देखो वह उसे कहाँ मिला। लेकिन अब मेरे साथ ऐसा हुआ कि एक का हो सकता है थोड़ा अस्पष्ट था, और हो सकता है कि हे के समान प्रकृति का हो एक लाख से पीछे की गिनती कर सकता है जैसे, हाँ, अगर वह वास्तव में चाहता था। मैं एक से पूछा कि क्या उसे मेरा नाम याद है। बेशक, यह जोश है। मेरा उपनाम, मल, क्या तुमने मुझे बताया? हाँ, फ्लोर, जोश फ्लोर। आखिर तुम इंसान हो। ठीक है। मैंने सोचा था कि आपके पास एक फैंसी तकनीक होनी चाहिए लोगों के नाम याद रखना। सिद्धांत रूप में मैं करता हूँ, लेकिन इसकी उपयोगिता की मात्रा के व्युत्क्रमानुपाती होती है। मैंने शराब पी है। ईद ने मुझे नाम को यादगार बनाने की अपनी प्रक्रिया के बारे में बताया, जिसका इस्तेमाल उन्होंने प्रतियोगिता में पहले और अंतिम नामों को याद करने के लिए किया था। में निन्यानवे विभिन्न फोटोग्राफिक हेयर शॉट्स के साथ जुड़ा हुआ है नाम और चेहरे की घटना। यह एक ऐसी तकनीक थी जिसका उन्होंने वादा किया था कि मैं इसका उपयोग कर सकता हूँ पार्टियों और बैठकों में लोगों के नाम याद रखें। चाल वास्तव में है भ्रामक रूप से सरल, उन्होंने कहा। यह हमेशा की ध्वनि को जोड़ने के लिए होता है किसी ऐसी चीज के साथ व्यक्ति का नाम जिसकी आप स्पष्ट रूप से कल्पना कर सकते हैं। यह इस बारे में है अपने दिमाग में एक विशद छवि बनाना जो आपकी दृश्य स्मृति को लंगर डालती है। व्यक्ति के नाम से जुड़ी एक दृश्य स्मृति के लिए व्यक्ति का चेहरा। कब आपको बाद में वापस पहुंचना होगा और उस व्यक्ति का नाम याद रखना होगा। तिथि, आपके द्वारा बनाई गई छवि बस आपके दिमाग में वापस आ जाएगी। तो हम, आपने कहा था कि आपका नाम जोश फ्लोर था। ए, उसने एक उठाई और उसकी ठुड्डी को एक मेलोड्रामेटिक स्ट्रोक दिया। ठीक है, मुझे लगता है कि आप मुझे जोश कर रहे हैं। जहां हम पहली बार मिले थे, प्रतियोगिता हॉल के बाहर, और मैं खुद की कल्पना करूंगा प्रतिक्रिया में चार टुकड़ों में टूटना। फोर फ्लोर, समझे। वह छोटी छवि है, अधिक मनोरंजक मेरे लिए, कम से कम आपके मात्र नाम से, और चाहिए मन में अच्छी तरह से रहो। मेरे साथ ऐसा हुआ कि यह एक तरह का था निर्मित सिनेस्थेसिया। यह समझने के लिए कि इस प्रकार की स्मारक चाल क्यों काम करती है, आपको यह जानने की जरूरत है एक अजीब तरह की विस्मृति के बारे में कुछ जो मनोवैज्ञानिकों के पास है। बेकर बेकर विरोधाभास करार दिया। विरोधाभास इस प्रकार है। शोधकर्ता दो लोगों को एक ही चेहरे की तस्वीर दिखाता है और एक को बताता है उनमें से कि लड़का एक बेकर है और दूसरा उसका अंतिम नाम बेकर है। ए दो दिन बाद शोधकर्ता उन्हीं दो लोगों को एक जैसा दिखाता है फोटोग्राफ और साथ के शब्द के लिए पूछता है। वह व्यक्ति जो था बताया कि आदमी का पेशा इसे याद रखने की तुलना में बहुत अधिक है वह व्यक्ति जिसे उसका उपनाम दिया गया था। ऐसा क्यों होना चाहिए? वैसा ही फोटोग्राफ, वही शब्द, याद रखने की अलग राशि। जब आप सुनते हैं कि फोटो में दिख रहा आदमी एक बेकर है, तो यह तथ्य सामने आता है एक बेकर होने का क्या अर्थ है। इसके बारे में विचारों के पूरे नेटवर्क में अंतर्निहित है। वह रोटी पकाता है। वह एक बड़ी सफेद टोपी पहनता है। जब वह आता है तो अच्छी खुशबू आती है काम से घर। दूसरी ओर, बेकर नाम केवल से जुड़ा है व्यक्ति के चेहरे की स्मृति। वह कड़ी कमजोर है। और क्या इसे भंग कर देना चाहिए? खोई हुई यादों की दुनिया में नाम अपरिवर्तनीय रूप से तैर जाएगा। जब कोई शब्द ऐसा लगता है कि यह जीभ की नोक पर फंस गया है, तो इसकी संभावना है क्योंकि हम तंत्रिका नेटवर्क के केवल उस हिस्से तक पहुंच प्राप्त कर रहे हैं जिसमें शामिल है विचार, लेकिन यह सब नहीं। लेकिन जब आदमी के पेशे की बात आती है तो वहां है मेमोरी को वापस रील करने के लिए कई स्ट्रिंग्स। भले ही आप पहली बार में न हो, याद रखें कि आदमी एक बेकर है। शायद आपको कुछ अस्पष्ट समझ में आता है उसके बारे में कोमलता या उसके चेहरे और के बीच कुछ जुड़ाव देखें बड़ी सफेद टोपी, या हो सकता है कि आप अपनी खुद की स्मृति को जोड़ लें पड़ोस की बेकरी। उस उलझन में कितनी भी गांठें हैं, संघों को उनके पेशे में वापस खोजा जा सकता है। करने के लिए रहस्य नाम और चेहरे की घटना में सफलता और लोगों को याद करने के लिए वास्तविक दुनिया में नाम बस बेकर्स को बेकर्स में बदलने के लिए है या फ्लॉर्स चौकों में या रेगन में रीगन। यह एक सरल चाल है, लेकिन अत्यधिक प्रभावी है। मैंने स्वयं तकनीक का उपयोग करके उसका नाम याद रखने की कोशिश की। वृत्तचित्र फिल्म निर्माता जो शहर के चारों ओर एड और लुकास को पीछे छोड़ रहा था पूरा सप्ताह। उन्होंने अपना परिचय जॉनी लोनडेस के रूप में दिया। हम उसे पाउन कहते हैं।
लोनेस, ईर ने हस्तक्षेप किया। वह हाई स्कूल में भारी हुआ करता था। तब से मेरे बड़े भाई का बचपन का उपनाम जॉनी था। मैंने अपनी आँखें बंद कर लीं और उन दोनों को एक साथ चित्रित किया। हाथ में हाथ डाले, एक पाउंड केक खा रहा था। आप जानते हैं कि हम आपको इस तरह के और गुर सिखा सकते हैं, ईर ने कहा। वाई पलटा लुकास को उत्साहपूर्वक। मैं यह सोचने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या रात के अंत तक हम कर सकते हैं। क्या उसने अमेरिकी चैंपियनशिप जीती है? मैं समझता हूँ कि आप अमेरिकियों को कम सम्मान देते हैं, मैंने कहा। इसके विपरीत, उनके पास सही कोच नहीं था, उन्होंने कहा, मुड़ते हुए। मेरे पास वापस आ जाओ। मुझे लगता है कि आप अगले साल चैंपियनशिप जीत सकते हैं। एक घंटे का अभ्यास एक दिन। उसने लुकास की ओर देखा। क्या आपको नहीं लगता कि यह सही है? लुकास ने सिर हिलाया। आप और टोनी बुजान दोनों, मैंने कहा। आ, हाँ, अनुमानित टोनी बुजान, ईर ने उपहास किया। क्या उसने आपको बेचने की कोशिश की? मस्तिष्क के मांसपेशी होने के बारे में वह बकवास। उम, हाँ, उसने किया। कोई भी जो संबंधित विशेषताओं के बारे में सबसे पहले जानता है, दिमाग और मांसपेशियाँ जानती हैं कि सादृश्य कितना खतरनाक है। यह मेरा पहला संकेत था इनका बुजान के साथ प्रताड़ित संबंध। देखो, तुम्हें वास्तव में क्या करने की जरूरत है मुझे अपने कोच, प्रशिक्षक और प्रबंधक के रूप में और उन आध्यात्मिक योगी के रूप में लाओ। और आप इस रिश्ते से क्या हासिल करेंगे? मैंने पूछ लिया। मुझे खुशी होगी, उसने एक मुस्कान के साथ जवाब दिया। इसके अलावा, आप एक होने के नाते पत्रकार, मुझे कोई आपत्ति नहीं होगी अगर इस बारे में आपके लेखन के दौरान अनुभव, आप यह आभास देने में कामयाब रहे कि मैं एक हैम्पटन में अपनी बेटी को पढ़ाने के लिए उत्कृष्ट व्यक्ति, जैसे अस्क्वीलियन क्विन एक घंटा। मैं हंसा और एड से कहा कि मैं इस पर कुछ विचार करूँगा। मैं ईमानदारी से वह नहीं था ताश खेलने के माध्यम से प्रतिदिन एक घंटा बिताने में रुचि रखते हैं, या यादृच्छिक संख्याओं के पृष्ठों को याद रखना, या कोई अन्य मानसिक कार्य करना कैलिस्थेनिक्स जो मानसिक एथलीट बनने में शामिल लग रहा था। मैं मैंने हमेशा अपनी मूर्खता को अपनाया है। मैं अपने उच्च का कप्तान था स्कूल प्रश्नोत्तरी कटोरा टीम और लंबे समय से कैलकुलेटर कार्यों के साथ एक घड़ी पहनी है, लेकिन यह मेरे लिए भी थोड़ा बग था। और फिर भी मैं काफ़ी उत्सुक था सीखना जहाँ मेरी याददाश्त की सीमाएँ हैं और एक द्वारा पर्याप्त रूप से उत्सुक हैं। टू इस अभ्यास पर विचार करें। मैं जितने भी मानसिक एथलीटों से मिला, उन्होंने जोर देकर कहा था कि कोई भी अपनी याददाश्त में सुधार करने में सक्षम था कि अप्रयुक्त की शक्तियाँ हम सभी के अंदर हैं। मैंने फैसला किया कि मैं यह पता लगाने की कोशिश करने जा रहा हूँ कि क्या यह वास्तव में सच था। उस रात जब मैं घर पहुँचा तो एक छोटा सा ईमेल था इनसे मेरे इनबॉक्स में प्रतीक्षा कर रहा है। तो वैसे भी क्या मैं आपका कोच बन सकता हूँ?
तीन, विशेषज्ञ विशेषज्ञ। हालाँकि मुर्गे का पैदा न होना ही सबसे अच्छा है, लेकिन यह विशेष रूप से दुर्भाग्य की बात है, एक कॉकरेल पैदा हो। मुर्गी पालन करने वाले की नज़र से नर मुर्गियाँ बेकार हैं, वे अंडे नहीं दे सकते, उनका मांस रेशेदार होता है, और वे मुर्गियों के लिए अलंकृत होते हैं, हमारे टेबल पर खाना रखने की सारी मेहनत करते हैं। वाणिज्यिक हैचरी नरचूजों को कपड़े के कट ऑफ़ या स्क्रैप धातु की तरह व्यवहार करते हैं। बेकार लेकिन एक औद्योगिक प्रक्रिया का आवश्यक उप उत्पाद जितनी जल्दी वे हो सकते हैं निपटाया जाता है। अक्सर वे पशु चारा में ज़मीन पर होते हैं बेहतर, लेकिन एक महँगी समस्या ने सहस्राब्दियों से अंडा किसानों को परेशान किया है। यह लगभग असंभव है नर और मादा मुर्गियों के बीच अंतर बताने के लिए जब तक कि वे चार साल के न हो जाएँ छह सप्ताह की उम्र में, जब वे विशिष्ट पंख और द्वितीयक बढ़ने लगते हैं मुर्गा की कंघी जैसी यौन विशेषताएँ। तब तक वे सभी न्यायसंगत हैं, अप्रभेद्य फुलाना गेंदें जिन्हें रखना और खिलाना होता है काफ़ी खर्च। किसी तरह इसका समाधान निकालने में एक हज़ार नौ सौ बीस के दशक तक का समय लग गया। यह महँगी दुविधा महत्वपूर्ण खोज के एक समूह द्वारा की गई थी। जापानी पशु चिकित्सा वैज्ञानिक, जिन्होंने महसूस किया कि चूजे के अंदर ही पीछे के छोर पर सिलवटों, निशानों, धब्बों और धक्कों का एक तारामंडल है जो कि अप्रशिक्षित आँख मनमाना प्रतीत होता है, लेकिन जब ठीक से पढ़ा जाता है तो यह प्रकट कर सकता है एक दिन के पक्षी का लिंग। जब इस खोज का अनावरण एक हज़ार नौ सौ सत्ताईस वर्ल्ड में किया गया था ओटावा में पोल्ट्री कांग्रेस, इसने वैश्विक हैचरी उद्योग में क्रांति ला दी और अंततः दुनिया भर में अंडे की कीमत कम कर दी। पेशेवर चिकन सिक्सर एक कौशल से लैस है जिसे मास्टर करने में वर्षों लग गए। एक बन गया कृषि में सबसे मूल्यवान श्रमिकों में से सबसे अच्छे में से सबसे अच्छे थे दो वर्षीय जेनिपटॉन चिक सिक्सिंग स्कूल के स्नातक, जिनके मानक इतने कठोर थे कि केवल पाँच से दस प्रतिशत छात्र ही प्राप्त करते थे मान्यता, लेकिन स्नातक करने वालों ने पाँच सौ तक कमाया डॉलर एक दिन और दुनिया भर में हैचरी से हैचरी में बंद कर दिए गए थे शीर्ष उड़ान व्यापार सलाहकारों की तरह। जापानी चिकन का एक प्रवासी दुनिया भर में फैले सिक्सर्स। चिकन सिक्सिंग एक नाजुक कला है जिसमें जेन जैसी एकाग्रता और की आवश्यकता होती है। मस्तिष्क सर्जन की निपुणता। पक्षी को बाएँ हाथ में पाला जाता है और दिया जाता है कोमल निचोड़ जो इसे अपनी आंतों को खाली करने का कारण बनता है। बाग तंग और आंतें अंदर बाहर निकल जाएँगी। पक्षी को मारकर उसके लिंग का प्रतिपादन करेंगी। अप्रासंगिक अपने अंगूठे और तर्जनी के साथ सिक्सर पक्षी को पलटता है और क्लोअका एक छोटे से वेंट को बेनकाब करने के लिए अपने मुख्यालय पर एक छोटा सा फ्लैट भाग जहाँ जननांग और गुदा दोनों स्थित होते हैं।
और अंदर घरे होते हैं। प्रति इसे ठीक से करें, उसके नाखूनों को ठीक से ट्रिम करना होगा। सरल में मामले वे मामले जिन्हें सिक्सर वास्तव में समझा सकता है, वह ढूंढ रहा है। अब मुश्किल बोधगम्य उभार, जिसे मन का कहा जाता है, के आकार के बारे में अपिन्हित। यदि मन का उत्तल है तो पक्षी लड़का है और बाही ओर फेंका जाता है। अवतल या सपाट और यह एक लड़की है। दाही ओर एक ढलान नीचे भेजी गई है। वे मामले काफ़ी आसान हैं। वास्तव में एक अध्ययन से पता चला है कि शौकीनों को सिखाया जा सकता है केवल कुछ मिनटों के प्रशिक्षण के साथ मनका की पहचान करें, लेकिन लगभग 80 में चूजों का प्रतिशत मन का स्पष्ट नहीं है और एक भी नहीं है विशिष्ट विशेषता जिसे सिक्सर इंगित कर सकता है। कुछ अनुमानों के अनुसार एक हज़ार अलग अलग वेरिएंट हैं विन्यास जो एक सिक्सर को सक्षम बनने के लिए सीखना होता है। काम है इस तथ्य से और भी कठिन बना दिया है कि सिक्सर को पक्षी का निदान करना पड़ता है सिर्फ़ एक नज़र के साथ, सचेत तर्क के लिए समय नहीं है। अगर वह हिचकिचाता है एक दो सेकंड के लिए भी, पक्षी पर उसकी पकड़ के कारण फुफ्फुस वेरिएंट हो सकता है कॉकरेल की तरह निर्विवाद रूप से दिखने के लिए प्रफुल्लित, गलतियाँ महँगी हैं। में एक हज़ार नौ सौ साठ के दशक में एक हैचरी ने अपने सिक्सर्स को सही ढंग से सेक्स करने वाले प्रत्येक चूजे के लिए एक पैसा दिया और हर एक के लिए 35 सेंट की कटौती की जो उन्होंने गलत किया। में सबसे अच्छा व्यवसाय अट्ठानबे से निन्यानवे प्रतिशत सटीकता के साथ एक घंटे में एक हज़ार दो सौ चूजों का सेक्स कर सकता है। में जापान उद्योग के कुछ सुपर हीरो ने डबल करना सीख लिया है चूजों को पकड़ें और उन्हें एक बार में एक हज़ार सात सौ प्रति घंटे की दर से दो सेक्स करें। क्या चिकन सेक्सिंग को इतना लुभावना विषय बनाता है कारण कि अकादमिक दार्शनिकों और संज्ञानात्मक मनोवैज्ञानिकों ने लिखा है इसके बारे में शोध प्रबंध, और कारण है कि स्मृति में मेरा अपना शोध मुझे इस रहस्यमय कौशल में लाया था। क्या यह सबसे अच्छा पेशेवर भी है? सिक्सर्स यह वर्णन नहीं कर सकते हैं कि वे सबसे कठिन तरीके से लिंग का निर्धारण कैसे करते हैं। अस्पष्ट मामले। उनकी कला अकथनीय है। वे कहते हैं कि तीन के भीतर सेकंड वे सिर्फ़ जानते हैं कि पक्षी लड़का है या लड़की, लेकिन वे यह नहीं कह सकते हैं वे कैसे जानते हैं। शोधकर्ताओं द्वारा सावधानीपूर्वक जिरह करने पर भी वे एक पक्षी नर और दूसरा मादा क्यों है, इसका कारण नहीं बता सकता। क्या वो है? वे कहते हैं, अंतर्ज्ञान है। कुछ मौलिक अर्थों में विशेषज्ञ चिकन सिक्सर दुनिया को समझता है, कम से कम चिकन प्राइवेट की दुनिया एक तरह से जो आपसे या मुझसे बिल्कुल अलग है। जब वे एक चूजे को देखते हैं नीचे, वे ऐसी चीज़ें देखते हैं जो एक सामान्य व्यक्ति बस नहीं देखता है। क्या क्या चिकन सेक्सिंग का मेरी याददाश्त से कोई लेना देना है? हर चीज़। मैंने फैसला किया कि इसमें गोता लगाना बेली फ्लॉप वास्तव में एक अच्छा विचार होगा। वैज्ञानिक साहित्य मैं कुछ ठोस सबूत ढूंढ रहा था कि हमारा यादें वास्तव में नाटकीय तरीके से सुधारी जा सकती हैं कि बुज़ान और मानसिक एथलीटों ने वादा किया था। मुझे बहुत कठिन खोज नहीं करनी पड़ी। मैं के रूप में वैज्ञानिक साहित्य को खंगाल रहा था। एक नाम मेरे में आता रहा स्मृति सुधार के बारे में अनुसंधान के एंडर्स एरिक्सन। वो था एक फ्लोरिडा स्टेट यूनिवर्सिटी में मनोविज्ञान के प्रोफेसर और एक के लेखक असाधारण संस्मरणकर्ता। मेड नॉट बॉर्न शीर्षक वाला लेख। इससे पहले कि टोनी बुज़ान ने अपने संपूर्ण का उपयोग करने के विचार का बड़े पैमाने पर विपणन किया। स्मृति एरिक्सन जो ज्ञात है उसके लिए वैज्ञानिक आधार तैयार कर रहा था कुशल स्मृति सिद्धांत के रूप में, जो बताता है कि हमारी स्मृति कैसे और क्यों है सुधार योग्य। एक हज़ार नौ सौ इक्यासी में उन्होंने और साथ ही मनोवैज्ञानिक बिल चेस ने एक आयोजित किया एक कार्नेगी मेलन स्नातक पर अब क्लासिक प्रयोग, जिसके पास है उनके आद्याक्षर एसएफ द्वारा साहित्य में अमर हो गए हैं। चेस और एरिक्सन एक साधारण लेने के लिए अपनी प्रयोगशाला में सप्ताह में कई घंटे बिताने के लिए एसएफ को भुगतान किया। बार बार स्मृति परीक्षण। यह परीक्षण के समान था कि लूरिया ने एस को दिया था जब वह पहली बार अपने कार्यालय में चला गया था। एसएफ एक कुर्सी पर बैठ गया और जितनी संभव हो उतनी संख्याएँ याद रखने की कोशिश की, जिन्हें पढ़कर सुनाया गया था एक प्रति सेकंड की दर से। शुरुआत में वह केवल सात के बारे में पकड़ सकता था एक समय में उसके सिर में अंक। प्रयोग समाप्त होने तक दो साल और 250 दिमाग सुन्न करने के घंटे बाद सैफ ने अपनी क्षमता का विस्तार किया था। संख्याओं को 10 के गुणनखंड से याद रखें। प्रयोग ने पुराने को चकनाचूर कर दिया। धारणा है कि हमारी स्मृति क्षमता निश्चित है। एसैफ ने यह कैसे किया? एरिक्सन विश्वास करता है। बुनियादी संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं को समझने की कुंजी रखता है। सभी प्रकार की विशेषज्ञता अंतर्निहित है। मानसिक एथलीट यादगारों से लेकर शतरंज तक चिकन सिक्सर्स के लिए ग्रैंड मास्टर्स। हर किसी के पास किसी न किसी चीज के लिए बहुत अच्छी याददाश्त होती है। हम पहले ही देख चुके हैं लंदन के कैदियों के स्मरणीय उपहार और वैज्ञानिक साहित्य भरा हुआ है वेटर्स की बेहतर यादें के बारे में कागजात की विशाल क्षमता अभिनेताओं को लाइनों को याद रखने के लिए और विशेषज्ञों के पास स्मृति कौशल अन्य क्षेत्रों की एक विस्तृत विविधता। शोधकर्ताओं ने असाधारण का अध्ययन किया है डॉक्टरों की यादें, बेसबॉल प्रशंसक, वायलिन वादक, सॉकर खिलाड़ी, स्नूकर खिलाड़ी, बैले डांसर, अबेकस रैंगलर, क्रॉसवर्ड पजलर्स और वॉलीबॉल रक्षक। कोई भी मानवीय प्रयास चुने जिसमें लोग उत्कृष्टता प्राप्त करें। और मैं आपको और भी ऑड्स दूँगा कि किसी मनोवैज्ञानिक ने कहीं लिखा है उस क्षेत्र के विशेषज्ञों के पास मौजूद असाधारण यादों के बारे में पेपर। ऐसा क्यों है कि अनुभवी वेटरों को ऑर्डर लिखने की ज़रूरत नहीं है? क्यों है दुनिया के सर्वश्रेष्ठ वायलिन वादक नए संगीत स्कोर याद करने में इतने अच्छे हैं? कैसे? जैसा कि एक अध्ययन ने साबित किया है।
कुलीन फुटबॉल खिलाड़ी एक पर नज़र डाल सकते हैं टीवी पर फुटबॉल मैच और लगभग ठीक वैसा ही पुनर्निर्माण करें जैसा इसमें हो रहा था खेल। एक संभावित व्याख्या यह हो सकती है कि अच्छे लोगों के साथ रात के खाने के आदेशों की यादें खाद्य सेवा उद्योग में प्रसारित हो जाती हैं, या खिलाड़ियों की व्यवस्था के लिए सबसे अच्छी याददाश्त वाले सॉकर खिलाड़ी प्रीमियर लीग, या उस लोगों तक अपना रास्ता बनाने के लिए एक आदत है चिकन गधे के लिए एक महानांक के साथ स्वाभाविक रूप से जेनिपटॉन चिकी के लिए गुरुत्वाकर्षण सिक्सिंग स्कूल, लेकिन ऐसा संभव नहीं लगता। यह बहुत अधिक समझ में आता है, विश्वास करें कि कार्यकारण विपरीत दिशा में काम करता है। वहाँ कुछ है एक विशिष्ट क्षेत्र में महारत हासिल करने के बारे में जो विवरण के लिए बेहतर स्मृति पैदा करता है उस क्षेत्र का, लेकिन वह कुछ क्या है और क्या वह किसी तरह कुछ कर सकता है, सामान्यीकृत किया जा सकता है ताकि कोई भी इसे प्राप्त कर सके। ह्यूमन परफॉर्मेंस लैब, जिसे एरिक्सन अन्य लोगों के समूह के साथ चलाता है, एफएसयू शोधकर्ता, वह जगह है जहां विशेषज्ञ अपनी यादें रखने आते हैं और बहुत कुछ परीक्षण किया। एरिक्सन संभवतः दुनिया का अग्रणी विशेषज्ञ है। विशेषज्ञ वास्तव में उन्होंने हाल के वर्षों में लोकप्रिय प्रसिद्धि की एक डिग्री हासिल की है। उनके शोध के लिए धन्यवाद कि विशेषज्ञों को कम से कम दस की आवश्यकता होती है विश्व स्तर का दर्जा हासिल करने के लिए हजार घंटे का प्रशिक्षण। जब मैंने फोन किया, उसे ऊपर उठाया और उससे कहा कि मैं खुद को प्रशिक्षित करने की कोशिश करने के बारे में सोच रहा था स्मृति, वह जानना चाहता था कि क्या मैंने अभी तक शुरुआत की थी। मैंने कहा कि मैं वास्तव में नहीं था शुरू हो गया। वह रोमांचित था। उसने मुझसे कहा कि उसे लगभग कभी मौका नहीं मिलता एक विशेषज्ञ बनने की प्रक्रिया में एक नौसिखिया का अध्ययन करें। अगर मैं गंभीर होता तो वह ने कहा, वह मुझे अपना शोध विषय बनाना चाहते हैं। उसने मुझे नीचे आमंत्रित किया कुछ परीक्षण करने के लिए कुछ दिनों के लिए फ्लोरिडा। वह कुछ प्राप्त करना चाहता था। इससे पहले कि मैं इसे सुधारने की कोशिश करूं, मेरी याददाश्त का आधारभूत माप। ह्यूमन परफॉर्मेंस लैब में एक आलीशान कार्यालय परिसर है तलहासी के बाहरी इलाके। बुक शेल्फ जो दीवारों को लाइन करते हैं, उनके साथ ओवरफ्लो करते हैं शीर्षकों की एक उदार सूची जो एरिक्सन के शोध के लिए प्रासंगिक रही है। द म्यूजिकल टेम्परामेंट, पैर की surgery, how to be a star at कार्य, आधुनिक शतरंज रणनीति का रहस्य, दौड़ने की विद्या, द विशेषज्ञ चिकित्सक डेविड रॉड्रिक, लैब में एक युवा शोध सहयोगी, उल्लासपूर्वक इस जगह को हमारा खिलौना महल के रूप में वर्णित किया। जब मैं कुछ हफ्ते आया एरिक्सन के साथ मेरे शुरुआती फोन कॉल के बाद, एक मंजिल से छत तक नौथे प्रदर्शित करने वाले कमरों में से एक के बीच में स्थापित बारह चौदह फुट की स्क्रीन ट्रैफिक स्टॉप का आदमकद वीडियो फुटेज, इसे के नजरिए से शूट किया गया था रुकी हुई कार तक चलते हुए पुलिस अधिकारी। पिछले कुछ हफ्तों से एरिक्सन और उनके सहयोगी तलहासी स्वाट टीम के सदस्यों और हाल के स्नातकों को लाना पुलिस अकादमी को अपनी प्रयोगशाला में और उन्हें बड़े पर्दे के सामने रखकर एक बेरेटा हैंडगन के साथ उनके बेल्ट पर होल्स्टर किए गए रिक्त स्थान के साथ लोड किया गया। वे एक के बाद एक बाल उगाने वाले परिदृश्यों के साथ अधिकारियों पर बमबारी की और देखा कि उन्होंने कैसे प्रतिक्रिया दी। एक परिदृश्य में अधिकारी ने एक आदमी को चलते हुए देखा एक स्कूल के सामने के दरवाजे की ओर एक संदिग्ध उभार के साथ जो दिखता था उसके सीने में बांधा बम। शोधकर्ता जानना चाहते थे कि अधिकारी कैसे अनुभव के विभिन्न स्तरों के साथ प्रतिक्रिया करेगा। परिणाम चौंकाने वाले थे। अनुभवी स्वाट अधिकारी तुरंत अपनी बंदूकें खींच लीं और संदिग्ध को रोकने के लिए बार बार चिल्लाया। जब वह नहीं, स्कूल में आने से पहले उन्होंने लगभग हमेशा उसे गोली मार दी। परंतु अकादमी के हाल के स्नातकों ने उस व्यक्ति को बम ठीक सीढ़ियों और इमारत में ढलते हैं। उनके पास बस कमी थी स्थिति का निदान करने और ठीक से प्रतिक्रिया करने का अनुभव, कम से कम सतही व्याख्या हो। लेकिन वास्तव में अनुभव का क्या अर्थ है? अधिक वरिष्ठ अधिकारियों ने वास्तव में क्या देखा कि छोटी भर्तियाँ नहीं किया? वे अपनी आँखों से क्या कर रहे थे? उनके माध्यम से क्या चल रहा था दिमाग? वे स्थिति को अलग तरीके से कैसे संसाधित कर रहे थे? वे क्या कर रहे थे उनकी यादों से खींच रहे हैं। पेशेवर चिकन सिक्सर्स की तरह, वरिष्ठ स्वाट अधिकारियों के पास एक ऐसा कौशल था जिसे शब्दों में बयां करना मुश्किल था। एरिक्सन के शोध कार्यक्रम को अलग करने के प्रयास के रूप में संक्षेपित किया जा सकता है वह चीज जिसे हम विशेषज्ञता कहते हैं, ताकि वह उसे विच्छेदित कर सके और उसकी पहचान कर सके संज्ञानात्मक आधार। ऐसा करने के लिए एरिक्सन और उनके सहयोगियों ने अधिकारियों से बात करने के लिए कहा। जैसे ही परिदृश्य सामने आया, उनके दिमाग में क्या चल रहा था इस बारे में जोर से। एरिक्सन ने इन खातों से जो सीखने की अपेक्षा की थी वही बात थी उन्होंने विशेषज्ञता के हर दूसरे क्षेत्र में पाया है जिसका उन्होंने अध्ययन किया है। विशेषज्ञ देखते हैं दुनिया अलग, वे उन चीजों को नोटिस करते हैं जो कोई भी विशेषज्ञ नहीं देखता है। वे घर में उस जानकारी पर जो सबसे ज्यादा मायने रखती है और लगभग एक है इसके साथ क्या करना है इसकी स्वचालित समझ। और सबसे महत्वपूर्ण, विशेषज्ञ प्रक्रिया करते हैं उनकी इंद्रियों के माध्यम से बहने वाली भारी मात्रा में जानकारी अधिक परिष्कृत तरीके। वे मस्तिष्क के सबसे अधिक में से एक को दूर कर सकते हैं मौलिक बाधाएँ। जादुई संख्या सात। एक हजार नौ सौ छप्पन में जॉर्ज मिलर नाम के एक हार्वर्ड मनोवैज्ञानिक ने प्रकाशित किया था स्मृति अनुसंधान के इतिहास में एक क्लासिक पेपर बन जाएगा। यह शुरू किया एक यादगार परिचय के साथ।
मेरी समस्या यह है कि मुझे एक पूर्णांक द्वारा सताया गया है। सात के लिए वर्षों से इस संख्या ने मेरा पीछा किया है। मेरे सबसे अधिक घुसपैठ की है निजी डेटा, और हमारे अधिकांश के पन्नों से मुझ पर हमला किया है सार्वजनिक पत्रिकाएँ। यह संख्या कई प्रकार के भेष धारण करती है। होने के नाते कभी थोड़ा बड़ा तो कभी सामान्य से थोड़ा छोटा, लेकिन कभी भी इतना नहीं बदलना कि पहचानने योग्य न हो। एनएस जिस दृढ़ता से यह संख्या मुझे परेशान करती है, वह से कहीं अधिक है आकस्मिक दुर्घटना। एक प्रसिद्ध सीनेटर को उद्धृत करने के लिए एक डिज़ाइन है इसके पीछे, इसके दिखावे को नियंत्रित करने वाले कुछ पैटर्न। या तो वहाँ वास्तव में संख्या के बारे में कुछ असामान्य है वरना मैं पीड़ित हूँ उत्पीड़न के भ्रम से। वास्तव में हम सभी उस पूर्णांक द्वारा सताए जाते हैं जिसका मिलर ज़िक्र कर रहा था। उनके पेपर का शीर्षक था the magical number seven, plus या माइनस टू, सम, सूचना को संसाधित करने की हमारी क्षमता पर सीमाएँ। मिलर ने खोजा था। जानकारी को संसाधित करने और दुनिया में निर्णय लेने की हमारी क्षमता है एक मूलभूत बाधा द्वारा सीमित। हम केवल लगभग सात के बारे में सोच सकते हैं एक समय में चीज़ें। जब कोई नया विचार या धारणा हमारे दिमाग में प्रवेश करती है तो वह नहीं होता तुरंत लंबी अवधि की स्मृति में जमा हो जाते हैं, बल्कि यह एक में मौजूद है अस्थायी अंग, जिसे कार्यशील स्मृति के रूप में जाना जाता है। मस्तिष्क का संग्रह हमारी चेतना में जो कुछ भी हो रहा है, उसे पकड़ने वाली प्रणालियाँ वर्तमान क्षण, बिना पीछे देखे और इसे दोबारा पढ़े, पहले तीन शब्दों को दोहराने की कोशिश करें इस वाक्य के बारे में अपने आप को बिना पीछे देखे काफ़ी आसान। अब पीछे मुड़कर देखे बिना के पहले तीन शब्दों को दोहराने का प्रयास करें उससे पहले का वाक्य। यदि आपको यह थोड़ा कठिन लगता है तो ऐसा इसलिए है क्योंकि आपकी कार्यशील स्मृति द्वारा वाक्य को पहले ही हटा दिया गया है। हमारी कामकाजी यादें हमारे बीच एक फिल्टर के रूप में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं दुनिया की धारणा और इसके बारे में हमारी दीर्घकालिक स्मृति। अगर हर एहसास या सोचा था कि तुरंत विशाल डेटाबेस में दर्ज किया गया था हमारी दीर्घकालिक स्मृति, हम डूब रहे होंगे, जैसे एस और फ्यून्स, अप्रासंगिक में जानकारी। ज़्यादातर चीज़ें जो हमारे दिमाग से गुजरती हैं, उन्हें होने की ज़रूरत नहीं है। हम जिस क्षण या दो को समझने में खर्च करते हैं, उससे अधिक समय तक याद किया जाता है और यदि आवश्यक हो तो उन पर प्रतिक्रिया दें। वास्तव में स्मृति को बीच में बांटना शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म स्टोर प्रबंधन का एक ऐसा समझदार तरीका है। जानकारी है कि अधिकांश कंप्यूटर एक ही मॉडल के आसपास बनाए जाते हैं। वे हार्ड ड्राइव के साथ साथ काम करने के रूप में दीर्घकालिक यादें हैं। सीपीयू में मेमोरी कैश जो कि जो भी प्रोसेसर है उसे स्टोर करता है। इस समय कंप्यूटिंग कंप्यूटर की तरह दुनिया में काम करने की हमारी क्षमता किसके द्वारा सीमित है?
जानकारी की मात्रा जिसे हम एक बार में जोड़ सकते हैं। जब तक हम चीज़ों को न दोहराएँ बार बार, वे हमारी पकड़ से फिसल जाते हैं। सब जानते हैं हमारा कामकाजी स्मृति बदबू आ रही है। मिलर के पेपर ने समझाया कि यह बहुत ही बदबूदार है विशिष्ट पैरामीटर। कुछ लोग अपने में कम से कम पाँच चीज़ें रख सकते हैं किसी भी समय सिर, कुछ लोग नौ तक पकड़ सकते हैं। लेकिन जादुई संख्या सात, हमारी सार्वभौमिक वहन क्षमता प्रतीत होती है अल्पकालिक कार्यशील स्मृति। मामले को बदतर बनाने के लिए वो सात बातें केवल कुछ सेकंड के लिए इधर उधर रहें, और यदि हम विचलित होते हैं तो अक्सर बिल्कुल नहीं। यह मौलिक सीमा, जिसे हम सभी साझा करते हैं, वह है जो हमें खोजती है। स्मृति गुरुओं के करतब इतने अद्भुत ह्यूमन परफॉर्मेंस के सामने मेरा खुद का मेमोरी टेस्ट नहीं हुआ। लैब की फर्श से छत तक प्रोजेक्शन स्क्रीन, कोई बंदूक नहीं थी मेरी बेल्ट, मेरे सिर से कोई आंख ट्रैकिंग उपकरण नहीं जुड़ा है। मेरा विनम्र मानव ज्ञान में योगदान एफएसयू के कक्ष दो सौ अठारह में निकाला गया था। मनोविज्ञान विभाग, सना हुआ कालीन के साथ एक छोटा खिड़की रहित कार्यालय और पुराने आईक्यू परीक्षण पूरे फर्श पर बिखरे पड़े हैं। अनजाने में यह हो सकता है भंडारण कोठरी के रूप में वर्णित है। मेरे परीक्षणों को प्रशासित करने वाला व्यक्ति में तीसरे वर्ष का पीएचडी छात्र था। एरिक्सन की लैब का नाम ट्रेस रोरिंग है। हालाँकि उनके फ्लिप फ्लॉप और गोरा सर्फर एमओपी इसका सुझाव नहीं दे सकता है। ट्रेस दक्षिणी के एक छोटे से शहर में पले बढ़े हैं, ओक्लाहोमा, जहाँ उनके पिता एक तेल व्यक्ति हैं। सोलह साल की उम्र में वह था ओक्लाहोमा स्टेट जूनियर शतरंज चैंपियन। उनका पूरा नाम रॉय रोरिंग आई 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 है, इसलिए ट्रेस ट्रेस और मैंने पूरे तीन दिन रूम दो सौ अठारह में मेमोरी टेस्ट लेने के बाद बिताए। मेमोरी टेस्ट मुझे एक लंकी माइक्रोफोन हेडसेट पहना हुआ है जो से जुड़ा हुआ है पुराना टेप रिकॉर्डर। मेरे पीछे बैठे ट्रेस एक स्टॉप वॉच के साथ पैर पार कर गए उसकी गोद में नोट्स लेते हुए। संख्याओं आगे और पीछे के लिए मेरी याददाश्त के परीक्षण थे, शब्दों के लिए मेरी याददाश्त की परीक्षा, लोगों के चेहरों के लिए मेरी याददाश्त की परीक्षा, और सभी प्रकार की चीज़ों के परीक्षण जिनका इससे कोई लेना देना नहीं था। मेरी याददाश्त जैसे कि क्या मैं अपने दिमाग में घूमने वाले क्यूब्स की कल्पना कर सकता हूँ अंक, और क्या मैं जोकोस, लिसोम और की परिभाषाओं को जानता था जिज्ञासु। एक और बहुविकल्पीय परीक्षा जिसे बहुआयामी कहा जाता है, एप्टीट्यूड बैटरी इंफॉर्मेशन टेस्ट ने मेरे तुच्छ पीछा कौशल का आकलन किया जैसे प्रश्न, कन्फ्यूशियस कब रहते थे? ए एक हजार छह सौ पचासी, बी एक हजार दो सौ, सी पाँच सौ, डी पाँच सौ पू।
ए चालीस ईपू तथा गैसोलीन इंजन में कार्बोरेटर का मुख्य उद्देश्य होता है। गैसोलीन और हवा मिलाएँ बी। बैटरी चार्ज रखें सी। ईंधन प्रज्वलित करें डी। पिस्टन होते हैं ए। इंजन में ईंधन पंप करें ट्रेस द्वारा प्रशासित कई परीक्षण सीधे यूएस मेमोरी चैंपियनशिप इवेंट जैसे 15 मिनट की कविता, नाम और चेहरे, यादृच्छिक शब्द, गति संख्या और गति कारण। वह चाहता था कि इससे पहले कि मैं अपनी याददाश्त में सुधार करने की कोशिश करूँ, देखें कि मैं उन पर कैसे काम करूँगा। वह मुझे उन कुछ घटनाओं पर भी परीक्षण करना चाहता था जो केवल में उपयोग की जाती हैं अंतर्राष्ट्रीय स्मृति प्रतियोगिताएँ, जैसे बाइनरी अंक, ऐतिहासिक तिथियाँ और बोली जाने वाली संख्या। तलहासी में मेरे तीन दिनों के अंत तक ट्रेस था एरिक्सन और उसके ग्रेड के लिए सात घंटे का ऑडियो टेप डेटा एकत्र किया गया छात्रों को बाद में विश्लेषण करने के लिए। वो भाग्यशाली हैं। और फिर दूसरे द्वारा आयोजित व्यापक साक्षात्कार थे स्नातक छात्र कैटी नंदगोपाल। क्या आपको लगता है कि आपके पास अच्छा है प्राकृतिक स्मृति? बहुत अच्छा, लेकिन कुछ खास नहीं किया आपने कभी खेला। स्मृति खेल बढ़ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि मैं सोच सकता हूँ बोर्ड गेम। केवल मेरी दादी के साथ क्या आप पहेलियों का आनंद लेते हैं? कौन नहीं करता? क्या आप कर सकते हैं रूबिक क्यूब हल करें? नहीं क्या आप गाते हैं? केवल शॉवर में नृत्य। डिटो क्या आप वर्कआउट करते हैं? पीड़ादायक विषय क्या आप कसरत टेप का उपयोग करते हैं? आप यह जानने की ज़रूरत है। क्या आपके पास विद्युत तारों की विशेषज्ञता है? सचमुच, किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जो जानना चाहता है कि उसके साथ क्या किया जा रहा है ताकि वह एक वैज्ञानिक का विषय होने के कारण किसी दिन अन्य लोगों को इसके बारे में बता सकता है, अध्ययन अत्यधिक प्रयास कर सकता है। हम वास्तव में ऐसा क्यों कर रहे हैं? मैं ट्रेस पूछूँगा। मैं आपको अभी सब कुछ नहीं बताऊँगा। अगर कुछ था तो मैं था बाद में परीक्षण किया जा रहा है और जैसा कि यह निकला, वहाँ था वह नहीं चाहता था मुझे पता है मैंने उस आखिरी परीक्षा में कैसे किया। जब यह सब हो जाएगा तो हम आपको बताएँगे। क्या आप कम से कम मुझे अपनी परिकल्पना के बारे में बता सकते हैं? अभी नहीं। मेरा आईक्यू क्या है? मुझे नहीं पता। उच्च, हालाँकि, दिमाग सुन करने वाली स्मृति परीक्षा है कि एसेफ कार्नेगी मेलन स्नातक, दो साल के लिए 250 घंटे के लिए बार बार लिया है। अंक अवधि परीक्षण के रूप में जाना जाता है। यह किसी व्यक्ति के का एक मानक उपाय है संख्याओं के लिए कार्य स्मृति क्षमता। ज़्यादातर लोग जिन्हें टेस्ट दिया जाता है एसएफ की तरह हैं जब उन्होंने शुरू किया, वे केवल सात प्लस या याद रखने में सक्षम हैं शून्य से दो अंक। ज़्यादातर लोग उन सात प्लस या माइनस दो को याद करते हैं में उन्हें बार बार दोहराकर संख्याएँ फोनोलॉजिकल लूप, जो कि उस छोटी सी आवाज़ के लिए सिर्फ़ एक फैंसी नाम है जिसे हम जब हम खुद से बात करते हैं तो हमारे सिर के अंदर सुन सकते हैं। ध्वन्यात्मक लूप एक प्रतिध्वनि के रूप में कार्य करता है।
एक अल्पकालिक मेमोरी बफर का उत्पादन करता है जो स्टोर कर सकता है अगर हम उनका पूर्वाभ्यास नहीं कर रहे हैं तो बस कुछ सेकंड लगते हैं। जब वह चेस और एरिक्सन के प्रयोग में भाग लेना शुरू किया, एसएफ ने भी अपने प्रयोग किया जानकारी संग्रहित करने के लिए ध्वन्यात्मक लूप, और लंबे समय तक उनका स्कोर परीक्षण में सुधार नहीं हुआ, लेकिन फिर कुछ हुआ। घंटों के बाद परीक्षण, एसएफ के स्कोर बढ़ने लगे। एक दिन उसे दस याद आया अंक। अगले दिन ग्यारह बज रहे थे। वह जितने अंक याद रख सकता था, उसे रखा गया लगातार बढ़ रहा है। उन्होंने एक खोज की थी। भले ही उनकी अल्पकालिक स्मृति सीमित था, उसने सीधे लंबी अवधि में जानकारी संग्रहित करने का एक तरीका निकाला था याद। इसमें चंकिंग नामक एक तकनीक शामिल थी। चंकिंग आपके पास आवश्यक वस्तुओं की संख्या को कम करने का एक तरीका है। प्रत्येक वस्तु का आकार बढ़ाकर याद रखें। चंकिंग यही कारण है कि फ़ोन नंबरों को दो भागों में विभाजित किया गया है और साथ ही एक क्षेत्र कोड और वह क्रेडिट कार्ड नंबर चार के समूहों में विभाजित हैं। और चंकिंग बेहद है इस सवाल के लिए प्रासंगिक है कि विशेषज्ञों के पास अक्सर ऐसा असाधारण क्यों होता है यादें। चंकिंग की क्लासिक व्याख्या में भाषा शामिल है। अगर तुम थे बाईस अक्षरों को याद करने के लिए कहा नेस्टोज, और आपने ध्यान नहीं दिया कि उन्होंने क्या लिखा है, आप लगभग निश्चित रूप से इसके साथ कठिन समय है, लेकिन उन 22 अक्षरों को तोड़ दो। चार भागों में सिर, कंधे, घुटने और पैर की उंगलियाँ और कार्य बहुत आसान हो जाता है। और अगर आपको पूरी नर्सरी पता है कविता, रेखा सिर, कंधे, घुटने और पैर की उंगलियाँ प्रभावी रूप से हो सकती हैं एक ही टुकड़े की तरह व्यवहार किया। संख्याओं के साथ भी ऐसा ही किया जा सकता है। एन एस बारह अंकों की संख्यात्मक स्ट्रिंग एक दो शून्य सात चार एक शून्य नौ एक एक शून्य एक याद रखना काफ़ी कठिन है। इसे चार भागों में तोड़ लें, सात सौ इकतालीस, इक्यानवे, एक सौ एक और यह थोड़ा सा हो जाएगा आसान। इसे दो भागों में बदल दें, बारह सात इकतालीस और नौ ग्यारह एक, और वे लगभग भुलाना असंभव है। आप उन तारीखों को के एक हिस्से में भी बदल सकते हैं। इसे दो बड़े आश्चर्यजनक हमले के रूप में याद करके जानकारी अमेरिकी मिट्टी। ध्यान दें कि चंकिंग की प्रक्रिया अर्थहीन लगती है जानकारी और पहले से संग्रहित जानकारी के आलोक में इसकी पुनर्व्याख्या करता है हमारी दीर्घकालिक स्मृति में कहीं दूर। अगर आपको की तारीखें नहीं पता है पर्ल हार्बर या 11 सितंबर, आप कभी भी उस बारह को नहीं तोड़ पाएँगे अंक संख्यात्मक स्ट्रिंग। यदि आप अंग्रेजी नहीं बल्कि स्वाहिली बोलते हैं तो नर्सरी तुकबंदी अक्षरों की गड़गड़ाहट बनी रहेगी। दूसरे शब्दों में, जब बात आती है चंकिंग और हमारी स्मृति में अधिक व्यापक रूप से जो हम पहले से ही जानते हैं निर्धारित करता है कि हम क्या सीखने में सक्षम हैं। हालाँकि उन्हें कभी भी चंकिंग की तकनीक ठीक से नहीं सिखाई गई थी, एस एफ से अपने आप समझ लिया।
एक उत्साही धावक, वह तारों के बारे में सोचने लगा चलने के समय के रूप में यादृच्छिक संख्या। उदाहरण के लिए तीन हज़ार चार सौ बानवे को तीन में बदल दिया गया था मिनट और उनचास पॉइंट दो सेकंड, विश्व रिकॉर्ड मील के समय के करीब, और चार हज़ार एक सौ इकतीस चार मिनट, तेरह पॉइंट एक सेकंड, एक मील का समय बन गया। एसएफ को पता नहीं था यादृच्छिक संख्याओं के बारे में कुछ भी उसे याद रखना था, लेकिन वह जानता था दौड़ने के बारे में। उसने पाया कि वह अर्थहीन बिट्स ले सकता है जानकारी, उन्हें एक फिल्टर के माध्यम से चलाएं जो उन पर अर्थ लागू करता है, और उस जानकारी को अधिक चिपचिपा बनाए। उन्होंने अपने पिछले अनुभवों को लिया था और उन्हें यह आकार देने के लिए इस्तेमाल किया कि वह वर्तमान को कैसे समझता है। वह इस्तेमाल कर रहा था संख्याओं को अलग अलग देखने के लिए उनकी दीर्घकालिक स्मृति में संघ। बेशक सभी विशेषज्ञ यही करते हैं। वे देखने के लिए अपनी यादों का उपयोग करते हैं दुनिया अलग। कई वर्षों में वे अनुभव का एक बैंक बनाते हैं। यह आकार देता है कि वे नई जानकारी को कैसे समझते हैं। अनुभवी स्वात अधिकारी सिर्फ एक आदमी को स्कूल के सामने की सीढ़ियों पर चलते हुए नहीं देखता, वह आदमी की बांध में एक नर्वस चिकोटी देखता है जो उसके साथ संबंध बनाता है। अपने वर्षों की पुलिसिंग में उसने दर्जनों अन्य नर्वस ट्विच देखे। वह संदिग्ध को हर दूसरे संदिग्ध व्यक्ति के संदर्भ में देखता है जो वह कभी भी है। संयोग से मिल जाना। वह वर्तमान मुठभेड़ को अतीत के आलोक में देखता है की तरह मिलता है। जब जेनिप टॉनचिक सिक्सिंग स्कूल का एक स्नातक एक को देखता है चूजे के तलवे, सूक्ष्मता से सम्मानित अवधारणात्मक कौशल सिक्सर को जल्दी और स्वचालित रूप से चूजों में एम्बेडेड जानकारी का एक स्टॉक इकट्ठा करें शरीर रचना विज्ञान, और इससे पहले कि कोई सचेत विचार उसके सिर में प्रवेश कर सके, सिक्सर जानता है कि लड़की लड़का है या लड़की, लेकिन जैसा कि वरिष्ठ के साथ है स्वाट अधिकारी, जो प्रतीत होता है कि स्वचालित ज्ञान कड़ी मेहनत से अर्जित किया जाता है। यह है ने कहा कि सेक्स करने वाले छात्र को कम से कम दो लाख पचास हजार चूजों के माध्यम से काम करना चाहिए प्रवीणता की किसी भी डिग्री को प्राप्त करने से पहले। भले ही सिक्सर इसे कौन करे अंतर्ज्ञान, इसे वर्षों के अनुभव से आकार दिया गया है। यह है विशाल स्मृति चिक बॉटम्स का बैंक जो उसे या उसके पैटर्न को पहचानने की अनुमति देता है। वेंट्स ने इतनी जल्दी देखा। ज्यादातर मामलों में कौशल का परिणाम नहीं है सचेत तर्क, लेकिन पैटर्न मान्यता। यह धारणा की एक उपलब्धि है और स्मृति विश्लेषण नहीं। यादें कैसे विशेषज्ञों की धारणा को आकार देती हैं, इसका उत्कृष्ट उदाहरण जो क्षेत्र के कम से कम सहज ज्ञान युक्त प्रतीत होता है उससे आता है। शतरंज। व्यावहारिक रूप से पंद्रहवीं शताब्दी में आधुनिक खेल की उत्पत्ति के बाद से शतरंज को संज्ञानात्मक क्षमता की अंतिम परीक्षा माना गया है।
में एक हज़ार नौ सौ बीस के दशक में रूसी वैज्ञानिकों के एक समूह ने बुद्धिजीवियों को मापने के लिए निर्धारित किया दुनिया के सर्वश्रेष्ठ शतरंज खिलाड़ियों में से आठ को एक देकर उनके फायदे बुनियादी संज्ञानात्मक और अवधारणात्मक परीक्षणों की बैटरी। उनके आश्चर्य के लिए शोधकर्ताओं ने पाया कि ग्रैंड मास्टर्स ने बेहतर प्रदर्शन नहीं किया उनके किसी भी परीक्षण पर औसत से अधिक। दुनिया के सबसे महान शतरंज खिलाड़ी एक भी प्रमुख संज्ञानात्मक लाभ के अधिकारी नहीं लगते थे। लेकिन अगर शतरंज के स्वामी समग्र रूप से कम शतरंज से ज़्यादा चालाक नहीं हैं खिलाड़ी, तो वे क्या हैं? एक हज़ार नौ सौ चालीस के दशक में एक डच मनोवैज्ञानिक और शतरंज एड्रियान डी ग्रोट नाम के प्रशंसक ने पूछा कि एक साधारण जैसा क्या लगता है? प्रश्न, क्या केवल अच्छे शतरंज खिलाड़ियों को उन लोगों से अलग करता है जो हैं विश्वस्तरीय? क्या सर्वश्रेष्ठ श्रेणी के खिलाड़ियों ने और अधिक चालें देखी? क्या वे अधिक संभावित चालों पर विचार करें? क्या उनके पास विश्लेषण करने के लिए बेहतर उपकरण थे वो चाल? क्या उनके पास गतिकी की बेहतर सहज ज्ञान युक्त समझ थी गेम का? एक कारण शतरंज खेलने और अध्ययन करने के लिए इतना संतोषजनक खेल है यह है कि आपके औसत शतरंज के शौकीन एक मास्टर द्वारा पूरी तरह से भ्रमित हो सकते हैं। कदम अक्सर सबसे अच्छा कदम पूरी तरह से उल्टा लगता है। यह एहसास डी ग्रोट ने शतरंज के उस्तादों के बीच पुराने खेलों को देखा और चुना मुट्ठी भर बोर्ड पद जहाँ निश्चित रूप से एक सही था, लेकिन नहीं ज़ाहिर है, करने के लिए कदम। फिर उन्होंने के एक समूह को बोर्ड प्रस्तुत किए अंतर्राष्ट्रीय शतरंज मास्टर्स और शीर्ष क्लब खिलाड़ी। उसने उन्हें सोचने के लिए कहा ज़ोर से, जबकि वे उचित कदम पर चिंतित थे। डी ग्रोट ने जो खुलासा किया वह उससे भी बड़ा आश्चर्य था रूसी पूर्ववर्तियों ने पाया था। अधिकांश भाग के लिए शतरंज विशेषज्ञ अधिक कदम आगे नहीं देखा, कम से कम पहले तो नहीं। उन्होंने भी नहीं किया अधिक संभावित चालों पर विचार करें, बल्कि उन्होंने एक तरीके से व्यवहार किया आश्चर्यजनक रूप से चिकन सिक्सर्स के समान। वे सही देखने की प्रवृत्ति रखते थे चलता है, और वे उन्हें लगभग तुरंत ही देखने की प्रवृत्ति रखते हैं। यह ऐसा था जैसे शतरंज के विशेषज्ञ प्रतिक्रिया देने के बारे में इतना नहीं सोच रहे थे। जब डी ग्रोट ने उनकी मौखिक रिपोर्टें सुनी, तो उन्होंने देखा कि वे कम अनुभवी शतरंज की तुलना में अलग भाषा में अपने विचारों का वर्णन किया खिलाड़ियों। उन्होंने मोहरे की संरचना, जैसे टुकड़ों के विन्यास के बारे में बात की और तुरंत उन चीज़ों पर ध्यान दिया, जो बेतुकी थी, जैसे उजागर किश्ती। वे बोर्ड को बत्तीस टुकड़ों के रूप में नहीं देख रहे थे, वे इसे इस रूप में देख रहे थे टुकड़ों के टुकड़े और तनाव की प्रणाली। ग्रैंड मास्टर्स सचमुच एक अलग बोर्ड देखते हैं। उनकी आँखों का अध्ययन आंदोलनों ने पाया है कि वे वर्गों के किनारों को अधिक से अधिक देखते हैं। अनुभवहीन खिलाड़ी यह सुझाव देते हैं कि वे इससे जानकारी प्राप्त कर रहे हैं एक साथ कई वर्ग। उनकी आँखें भी अधिक दूर तक जाती हैं।
और कम समय के लिए किसी एक स्थान पर रुकें। वे कम अलग पर ध्यान केंद्रित करते हैं बोर्ड पर स्पॉट, और वे स्पॉट के लिए प्रासंगिक होने की अधिक संभावना है सही चाल का पता लगाना। लेकिन शतरंज के इन शुरुआती अध्ययनों से सबसे चौंकाने वाली खोज विशेषज्ञ उनकी विस्मयकारी यादें थी। विशेषज्ञ याद कर सकते हैं बस एक संक्षिप्त नज़र के बाद पूरे बोर्ड, और वे लांगों का पुनर्निर्माण कर सकते थे स्मृति से खेल। वास्तव में, बाद के अध्ययनों ने पुष्टि की कि करने की क्षमता याद रखना बोर्ड की स्थिति कितनी अच्छी है। इसके सर्वोत्तम समग्र संकेतकों में से एक है, एक शतरंज खिलाड़ी कोई है। और ये शतरंज की स्थिति बस नहीं है, क्षणिक अल्पकालिक स्मृति में इनकोडेड शतरंज के विशेषज्ञ याद रख सकते हैं घंटों, हफ्तों, यहाँ तक कि सालों बाद भी खेलों से पोजीशन। दरअसल, ए पर प्रत्येक शतरंज मास्टर के विकास में निश्चित बिंदु, मानसिक ट्रैक रखते हुए बोर्ड के टुकड़े इतने तुच्छ कौशल बन जाते हैं कि वे इसे ले सकते हैं एक साथ कई विरोधी, पूरी तरह से उनके सिर में। शतरंज के मास्टर्स की यादें शतरंज के खेल के लिए जितनी प्रभावशाली थी, बाकी सब चीज़ों के लिए उनकी यादें विशेष रूप से अप्रभावी थी। जब शतरंज के विशेषज्ञों को शतरंज के टुकड़ों की यादृच्छिक व्यवस्था दिखाई गई वाले जो संभवत एक वास्तविक खेल के माध्यम से नहीं पहुँचा जा सकता था, उनका बोर्ड के लिए स्मृति शतरंज के नौसिखियों की तुलना में थोड़ी ही बेहतर थी। वे सात से अधिक टुकड़ों की स्थिति शायद ही कभी याद हो। इन वही शतरंज के टुकड़े थे और वही बिसात तो क्यों थे वे अचानक जादुई संख्या सात से सीमित हो गए? शतरंज के प्रयोग स्मृति के बारे में एक तथ्यपूर्ण तथ्य प्रकट करते हैं और इसके बारे में सामान्य तौर पर विशेषज्ञता। हमें अलग अलग तथ्य याद नहीं हैं, हम याद रखते हैं संदर्भ में चीजें। बेतरतीब ढंग से व्यवस्थित शतरंज के टुकड़ों के एक बोर्ड में नहीं है संदर्भ, इसकी तुलना करने के लिए कोई समान बोर्ड नहीं है, कोई पिछला खेल नहीं है, यह जैसा दिखता है इसे सार्थक रूप से खंडित करने का कोई तरीका नहीं है। यहाँ तक कि दुनिया के सर्वश्रेष्ठ तक शतरंज का खिलाड़ी संक्षेप में शोर है। ठीक उसी तरह जैसे कुछ पन्ने पहले हमने ऐतिहासिक के अपने ज्ञान का इस्तेमाल किया था बारह अंकों की संख्या को विभाजित करने की तारीखें। शतरंज के स्वामी विशाल पुस्तकालय का उपयोग करते हैं शतरंज के पैटर्न के बारे में जिसे उन्होंने लंबी अवधि की स्मृति में चंक करने के लिए कैश किया है। बोर्ड शतरंज मास्टर के कौशल के मूल में यह है कि वह बस पहचानने के लिए विखंडू की एक समृद्ध शब्दावली है। यही कारण है कि यह इतना दुर्लभ है शतरंज में या किसी अन्य क्षेत्र में विश्व स्तरीय स्थिति हासिल करने के लिए किसी के लिए वर्षों के अनुभव के बिना। यहाँ तक कि बॉबी फिशर, शायद सबसे महान सर्वकालिक शतरंज कौतुक, नौ साल पहले से जमकर खेल रहा था। पंद्रह साल की उम्र में उन्हें एक भव्य गुरु के रूप में पहचाना गया। सभी पुराने ज्ञान के विपरीत की शतरंज एक बौद्धिक गतिविधि आधारित है विश्लेषण पर। शतरंज मास्टर के कई महत्वपूर्ण निर्णय जिनके बारे में बोर्ड को मानने के तत्काल कार्य में होने के लिए कदम।
पसंद चिकन सिक्सर जो चूजे को देखता है और बस उसका लिंक देखता है या स्वाट अधिकारी जो तुरंत बम को नोटिस करता है। शतरंज मास्टर दिखता है बोर्ड में और बस सबसे आशाजनक कदम देखता है। प्रक्रिया आमतौर पर पाँच सेकंड के भीतर होता है और आप वास्तव में इसे ट्रांसपायरिंग देख सकते हैं मस्तिष्क में। मैग्नेटोएन्सेफलोग्राफी का उपयोग करना एक ऐसी तकनीक जो मापती है एक विचारशील मस्तिष्क द्वारा दिए गए कमजोर चुंबकीय क्षेत्र। शोधकर्ताओं के पास है पाया गया कि उच्च श्रेणी के शतरंज खिलाड़ियों के ललाट में शामिल होने की अधिक संभावना है और मस्तिष्क के पार्श्विका प्रांतस्था जब वे बोर्ड को देखते हैं, जो पता चलता है कि वे लंबी अवधि की स्मृति से जानकारी याद कर रहे हैं। निचले क्रम के खिलाड़ियों के औसत दर्जे के लौकिक में संलग्न होने की अधिक संभावना है। लोब, जो बताता है कि वे नई जानकारी को कूटबद्ध कर रहे हैं। विशेषज्ञ अपने व्यापक ज्ञान के संदर्भ में वर्तमान बोर्ड की व्याख्या कर रहे हैं। पिछले वाले निचले क्रम के खिलाड़ी बोर्ड को कुछ इस तरह देख रहे हैं नया। हालाँकि एक मनोवैज्ञानिक के अध्ययन के लिए शतरंज एक तुच्छ विषय की तरह लग सकता है। आखिरकार यह केवल एक खेल है। डी ग्रोट का मानना था कि इसके साथ उनके प्रयोग शतरंज के मास्टर्स के बहुत बड़े निहितार्थ थे। उन्होंने तर्क दिया कि विशेषज्ञता शू मेकिंग, पेंटिंग, बिल्डिंग या मिष्ठान का क्षेत्र परिणाम है अनुभवात्मक लिंकिंग के समान संचय के। एरिक्सन के अनुसार, जिसे हम विशेषज्ञता कहते हैं, वह वास्तव में विशाल मात्रा में ज्ञान, पैटर्न आधारित पुनर्प्राप्ति और योजना तंत्र कई वर्षों में हासिल किए गए संबंधित डोमेन में अनुभव। दूसरे शब्दों में, एक महान स्मृति नहीं है विशेषज्ञता का सिर्फ एक उप उत्पाद, यह विशेषज्ञता का सार है। हमें इसका एहसास हो या न हो, हम सब उन शतरंज के उस्तादों की तरह हैं और चिकन सिक्सर्स जो हमने सीखा है उसके प्रकाश में वर्तमान की व्याख्या करना अतीत और हमारे पिछले अनुभवों को न केवल हम कैसे देखते हैं, आकार देते हैं हमारी दुनिया, लेकिन यह भी कि हम इसमें जो चालें चलते हैं। बहुत बार हम अपनी यादों के बारे में बात करते हैं जैसे कि वे बैंक हों जिनमें हम नई जानकारी आने पर जमा करते हैं और जिससे हम वापस लेते हैं पुरानी जानकारी जब हमें इसकी आवश्यकता होती है। लेकिन वह रूपक रास्ता नहीं दर्शाता हमारी यादें सच में काम करती हैं। हमारी यादें हमेशा हमारे साथ हैं, आकार दे रही हैं और हमारी इंद्रियों के माध्यम से बहने वाली जानकारी द्वारा आकार दिया जा रहा है। अनिरंतर प्रतिक्रिया पाश, हम जो कुछ भी देखते हैं, सुनते हैं और सूंघते हैं वह बदल जाता है उन सभी चीज़ों से जो हमने अतीत में देखी, सुनी और सूंघी हैं। मुर्गियों को सेक्स करने के रूप में अस्पष्ट और निदान के रूप में घृणा के रूप में एक बीमारी। हम कौन हैं और हम क्या करते हैं, यह मूल रूप से किसका एक कार्य है हम याद रखते हैं। लेकिन अगर दुनिया की व्याख्या करना और उसमें अभिनय करना शामिल है याद रखने की क्रिया, ईड और लुकास और अन्य मानसिक के बारे में क्या, जिन एथलीटों से मैं मिला हूँ, यह माना जाता है कि सरल तकनीक को कैसे कहा जाता है। मेमोरी पैलेस उन्हें विशेषज्ञ होने के बिना विशेषज्ञ यादें प्रदान करता है कुछ भी। भले ही एरिक्सन और उसके स्नातक छात्र मुझे सभी के परिणाम नहीं देंगे जिन परीक्षणों पर मैंने तीन दिन मेहनत की, मैंने अपने पर पर्याप्त नोट्स लिए मेरी आधारभूत क्षमताओं के बारे में कुछ समझ से बचने के लिए प्रदर्शन खड़ा होना। मेरे अंकों की अवधि लगभग नौ थी, औसत से ऊपर, लेकिन कुछ भी नहीं असाधारण कविता को याद करने की मेरी क्षमता बहुत कम थी, और मेरे पास नहीं था। सुराग जब कन्फ्यूशियस रहता था, हालाँकि मुझे पता था कि कार्बोरेटर क्या था। जब मैं तलहासी से वापस आया तो मेरे अंदर एक ईमेल प्रतीक्षारत थी एक से बॉक्स। अरे वहाँ स्टार छात्र, मुझे पता है कि आप प्रशिक्षण दे रहे हैं, कम से कम जब तक फ्लोरिडा के लोगों ने आपको अपने माध्यम से नहीं रखा है गति। बहुत अच्छा किया, यह कम से कम इस अर्थ में प्रशंसनीय है कि यह विज्ञान को बेहतर बनाएँगे। लेकिन अगली चैंपियनशिप नहीं है मिलियन मील दूर, तो आपको तैयारी शुरू करनी होगी अपने आप को। बेहतर होगा कि अब मुझसे कुछ उत्साह प्राप्त करें। आपको प्राप्त करने की आवश्यकता है अपने सिर को ग्राइंडस्टोन की ओर ले जाएँ और इसे वहीं छोड़ने का आनंद लें। चार, दुनिया का सबसे भुलक्कड़ आदमी। दुनिया की कुछ बेहतरीन यादों से मिलने के बाद मैंने तय किया कि मेरा अगला कदम सबसे खराब खोजने की कोशिश करना होगा। शुरू करने का प्रयास करने का इससे बेहतर तरीका और क्या हो सकता है जांच करने की तुलना में मानव स्मृति की प्रकृति और अर्थ को समझें इसकी अनुपस्थिति। मैं बेन प्रिमोर की खोज में गूगल पर वापस गया भूलने की रिकॉर्ड किताबों में समकक्ष, और मैं एक लेख खोला एक चौरासी वर्षीय सेवानिवृत्त प्रयोगशाला के बारे में जर्नल ऑफ न्यूरोसाइंस तकनीशियन ने एपी को बुलाया, जिसकी याददाश्त केवल उसके जितनी दूर तक बढ़ी थी नवीनतम विचार। उन्हें भूलने की बीमारी के सबसे गंभीर मामलों में से एक था कभी प्रलेखित। तलहासी से लौटने के कुछ हफ्ते बाद मैंने एक न्यूरोसाइंटिस्ट को फोन किया और कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में लैरी स्क्वायर नाम के स्मृति शोधकर्ता, सैन डिएगो और San Diego VA medical centre Squire गया था। एक दशक से अधिक समय तक ईपी का अध्ययन किया और मुझे अपने साथ लाने के लिए सहमत हुए उपनगरीय सैन डिएगो में उज्ज्वल बंगले का दौरा जहां ईपी रहता है उसकी पत्नी। हमने वहां के शोध समन्वयक जेन फ्रेसिनो के साथ यात्रा की स्क्वायर की प्रयोगशाला जो संज्ञानात्मक परीक्षणों को संचालित करने के लिए नियमित रूप से ईपी का दौरा करती है। यहाँ तक कि हालांकि फ्रेसिनो लगभग 200 बार ईपी के घर जा चुके हैं, वह हर बार कुल अजनबी के रूप में उसका स्वागत करता है। छह फुट दो है, जिसमें पूरी तरह से अलग सफेद बाल हैं और असामान्य रूप से लंबे हैं कान। वह मिलनसार, मिलनसार, शालीन है। वह बहुत हंसता है। वह भले लगता है अपने औसत दादाजी की तरह।
फ्रेसिनो, एक लंबा, पुष्ट गोरा, बैठता है मेरे साथ और स्क्वायर ईपी के सामने अपने भोजन कक्ष की मेज पर और पूछता है प्रश्नों की श्रृंखला जो उसके बुनियादी ज्ञान को मापने के लिए हैं और व्यावहारिक बुद्धि। वह उससे पूछती है कि ब्राजील किस महाद्वीप पर है। एक वर्ष में हफ्तों की संख्या, पानी का उबलता तापमान। वह यह करना चाहती है प्रदर्शित करें कि संज्ञानात्मक परीक्षणों की एक बैटरी पहले ही क्या साबित कर चुकी है। पीपी ने दुनिया का एक कामकाजी ज्ञान, उनका I Q एक सौ तीन है और उनका शॉर्ट टर्म स्मृति पूरी तरह से अप्रभावित है। वह धैर्यपूर्वक सवालों का जवाब देता है भी सही ढंग से लगभग उसी तरह के मनोरंजन के साथ मैं कल्पना करता हूँ कि मैं करूँगा। क्या कोई अजनबी मेरे घर में आया और ईमानदारी से मुझसे पूछा कि क्या मैं पानी का क्वथनांक जानता था? अगर आपको गली में एक लिफाफा मिल जाए तो क्या करना है? मुहर बंद, संबोधित, और उस पर मुहर है। फ्रेसिनो पूछता है, ठीक है, आप इसे मेल बॉक्स में डाल देंगे। और क्या? वह हंसता है और गोली मारता है मुझे एक जानने वाली, एक तरफा नज़र, मानो के लिए। क्या ये लोग सोचते हैं कि मैं एक हूँ मंदबुद्धि आदमी? लेकिन यह महसूस करते हुए कि स्थिति विनम्रता की मांग करती है, वह वापस मुड़ता है फ्रेसिनो और कहते हैं, लेकिन यह वास्तव में एक दिलचस्प सवाल है जो आपके पास है वहाँ। बहुत दिलचस्प। उसे पता नहीं है कि उसने इसे पहले भी कई बार सुना है। हम खाना क्यों बनाते हैं? क्योंकि यह कच्चा है। कच्चे शब्द में उनकी आवाज़ स्पष्ट होती है, तान वाला रजिस्टर, उसका मनोरंजन अविश्वसनीयता को रास्ता दे रहा है। मैं ईपी से पूछता हूँ कि क्या वह अंतिम राष्ट्रपति का नाम जानता है। मुझे डर है कि यह मेरा दिमाग फिसल गया है। कितनी अजीब बात है। क्या बिल क्लिंटन का नाम जाना पहचाना लगता है? बेशक मैं क्लिंटन को जानता हूँ। वह मेरा एक पुराना दोस्त है, एक वैज्ञानिक, एक अच्छा लोग। मैंने उनके साथ काम किया है। आप जानते हैं। वह देखता है कि मेरी आंखें अविश्वास में चौड़ी हो गई हैं और खुद को रोक लेता है। जब तक, यानी, एक और क्लिंटन है जिसके बारे में आप सोच रहे हैं। ठीक है, आप जानते हैं, अंतिम राष्ट्रपति का नाम बिल क्लिंटन भी था। वह था। मैं हूँ। वह अपनी जांघ पर थप्पड़ मारता है और हंसता है, लेकिन सब कुछ नहीं लगता कि शर्मिंदा। आपको याद करने वाला आखिरी राष्ट्रपति कौन है? उसे अपना दिमाग खोजने में कुछ समय लगता है। आइए देखते हैं। फ्रैंकलिन था रूजवेल्ट। कभी जॉन एफ कैनेडी के बारे में सुना है? कैनेडी, हम, मुझे डर है कि मैं उसे नहीं जानता। फ्रेसिनो एक अन्य प्रश्न के साथ हस्तक्षेप करता है। हम इतिहास का अध्ययन क्यों करते हैं? ठीक है, हम इतिहास का अध्ययन यह जानने के लिए करते हैं कि अतीत में क्या हुआ था, लेकिन हम क्यों जानना चाहते हैं कि अतीत में क्या हुआ था? क्योंकि यह सिर्फ दिलचस्प है। स्पष्ट रूप से नवंबर एक हज़ार नौ सौ बानवे में टेप नीचे आया जो एक हल्के मामले की तरह लग रहा था फ्लू। पाँच दिनों तक वह बिस्तर पर लेटा रहा, बुखार और सुस्ती से, किस बात को लेकर अनिश्चित था, गलत था, जबकि उसके सिर के अंदर एक शातिर वायरस था जिसे हर्पीज सिम्प्लेक्स कहा जाता था, अपने मस्तिष्क के माध्यम से अपना रास्ता चबा रहा था, एक सेब की तरह। जब तक वायरस ने अपना पाठ्यक्रम चलाया था, में मस्तिष्क पदार्थ के अखरोट के आकार के दो टुकड़े औसत दर्जे का लौकिक लोब गायब हो गया था, और उनके साथ उनके अधिकांश याद। वायरस अजीब सटीकता के साथ मारा गया। औसत दर्जे का लौकिक लोब मस्तिष्क के हर तरफ एक है हिप्पोकैम्पस और कई आसपास के क्षेत्र जो एक साथ मुड़ने का जादुई कारनामा करते हैं। लंबी अवधि की यादों में हमारी धारणाएं यादें वास्तव में संग्रहित नहीं होती हैं। हिप्पोकैम्पस में वे मस्तिष्क के नालीदार में कहीं और रहते हैं, बाहरी परतें नियोकोर्टेक्स, लेकिन हिप्पोकैम्पस क्षेत्र उन्हें चिपका देता है। टेप का हिप्पोकैम्पस नष्ट हो गया था और इसके बिना वह एक कैमकॉर्डर की तरह है, एक काम कर टेप सिर के बिना। वह देखता है, लेकिन वह रिकॉर्ड नहीं करता है। पीपी में दो प्रकार के भूलने की बीमारी होती है, एंटेरोग्रेड, जिसका अर्थ है कि वह नहीं बना सकता है नई यादें, और प्रतिगामी, जिसका अर्थ है कि वह पुरानी यादों को याद नहीं कर सकता, या तो कम से कम एक हज़ार नौ सौ पचास के बाद से नहीं। उनका बचपन में उनकी सेवा मर्चेंट मरीन, द्वितीय विश्व युद्ध, वह सब जो पूरी तरह से ज्वलंत है, लेकिन जहां तक वह जानता है, गैस की कीमत एक चौथाई गैलन है, और आदमी ने कभी वह छोटा कदम नहीं उठाया चांद पर। भले ही ईपी डेढ़ दशक से एक भूलने की बीमारी है, और उसका हालत न तो खराब हुई और न ही सुधरी। अभी बात कुछ है स्क्वायर और उनकी टीम उनसे सीखने की उम्मीद करती है। उनके जैसा मामला, जिसमें प्रकृति एक क्रूर लेकिन सही प्रयोग करता है, इसे बेरहमी से रखना एक बड़ा वरदान है विज्ञान को। एक ऐसे क्षेत्र में जिसमें इतने सारे बुनियादी प्रश्न अभी भी बाकी हैं अनुत्तरित, ऐसे परीक्षणों की एक असीमित संख्या है जिन्हें किया जा सकता है। ईपी की तरह एक दिमाग। वास्तव में इसमें कुछ ही अन्य व्यक्ति हैं दुनिया जिसमें हिप्पोकैम्पसी और प्रमुख आसन संरचनाएं दोनों रही हैं, एक अन्यथा अक्षुण्ण मस्तिष्क से इतना सटीक रूप से निकला हुआ। एक और गंभीर स्मृतिलोप का मामला बीबीसी के पूर्व संगीत निर्माता क्लाइव वेरिंग का है, जिन्होंने एक हज़ार नौ सौ पचासी में हर्पीज एन्सेफलाइटिस से पीड़ित था। पीपी की तरह उसके दिमाग में है एक चलनी बनो। हर बार जब वह अपनी पत्नी का अभिवादन करता है तो ऐसा लगता है जैसे उसने नहीं किया है बीस साल में उसे देखा। वह उसे परेशान करने वाले फोन संदेश छोड़ देता है। वह जिस नर्सिंग होम में रहता है वहाँ से भीख माँगता है। वह भी एक संपूर्ण डायरी रखता है जो उसके दैनिक का एक ठोस रिकॉर्ड बन गया है। पीड़ा, लेकिन जिस डायरी पर भी उन्हें भरोसा करना मुश्किल लगता है, हर दूसरे की तरह उसके जीवन में वस्तु यह पूरी तरह से अपरिचित है। हर बार जब वह इसे खोलता है तो यह अवश्य होता है। पिछले जीवन का सामना करने जैसा महसूस होता है। यह इस तरह की प्रविष्टियों से भरा है। नौ नाइन थर्टी फोर पूर्वाह्न। अब मैं अतिशयोक्तिपूर्ण हूँ, वास्तव में जाग रहा हूँ। उन खरोंच वाली प्रविष्टियों से उनकी स्थिति के बारे में जागरूकता का पता चलता है कि ईपी शायद आनंदित अभाव है। मेज के उस पार से स्क्वायर ईपी से पूछता है कि कैसे उनकी याद इन दिनों कर रही है। यह उचित है। यह कहना मुश्किल है कि यह वास्तव में अच्छा है या बुरा। टेप अपनी बाही कलाई के चारों ओर एक मेटल मेडिकल अलर्ट ब्रेसलेट पहनता है। यहाँ तक कि हालाँकि यह स्पष्ट है कि यह किस लिए है, मैं वैसे भी उससे पूछता हूँ। वह अपनी कलाई घुमाता है और लापरवाही से इसे पढ़ता है। हम, यह स्मृति हानि कहता है। पीपी को यह भी याद नहीं रहता कि उसे याददाश्त की समस्या है, अर्थात वह हर पल कुछ नया खोजता है। और जब से वह भूल जाता है कि वह हमेशा भूल जाता है, हर खोया हुआ विचार बस एक आकस्मिक पर्ची की तरह लगता है, एक झुंझलाहट और कुछ नहीं। वैसे ही यह आपके या मेरे लिए होगा। उसके दिमाग में कुछ भी गलत नहीं है। यह एक आशीर्वाद है। उनकी पत्नी बेवर्ली मुझे बाद में बताता है, जबकि ईपी एयर शॉप से बाहर सोफे पर बैठता है। मैं मान लीजिए उसे पता होना चाहिए कि कुछ गलत है, लेकिन यह सामने नहीं आता है बातचीत या उसके जीवन के तरीके में, लेकिन नीचे उसे पता होना चाहिए। वह बस अवश्य। जब मैं उन शब्दों को सुनता हूँ तो मुझे इस बात का एहसास होता है कि और क्या है, बस यादें खो गई हैं। पीपी की अपनी पत्नी भी नहीं रह सकती उसकी सबसे बुनियादी भावनाओं और विचारों तक पहुँचे। यह इतना नहीं है कि वह भावनाएँ या विचार नहीं हैं। पल पल वह निश्चित रूप से करता है। पोते पोतियों के जन्म की खबर मिलते ही ईपी की आँखें नम हो गई हर बार, और फिर वह तुरंत भूल गया कि वे मौजूद हैं। लेकिन बिना आज की भावनाओं की कल की भावनाओं से तुलना करने की क्षमता, वह किसी को नहीं बता सकता अपने बारे में या अपने आसपास के लोगों के बारे में समेकित कथा जो बनाता है। वह सबसे बुनियादी मनोवैज्ञानिक जीविका भी प्रदान करने में असमर्थ है उसके परिवार और दोस्तों को। आखिरकार ईपी केवल वास्तव में दिलचस्पी रख सकता है कोई भी या कुछ भी जब तक वह अपना ध्यान बनाए रख सकता है। कोई बदमाश सोचा कि उसे विचलित करता है, प्रभावी ढंग से बातचीत को रीसेट करता है।
एक सार्थक दो लोगों के बीच संबंध केवल वर्तमान में ही टिके नहीं रह सकते। तनावपूर्ण, उनकी बीमारी के बाद से ईपी के लिए जगह केवल उतनी ही मौजूद है, जहाँ तक वह कर सकते हैं इसे देखें। उसका सामाजिक ब्रह्मांड उतना ही बड़ा है जितना कि कमरे में लोग, वह अंधेरे से घिरे एक संकीर्ण स्पॉटलाइट के नीचे रहता है। एक ठेठ पर सुबह ईपी उठता है, नाश्ता करता है और सुनने के लिए बिस्तर पर लौटता है रेडियो, लेकिन वापस बिस्तर पर यह हमेशा स्पष्ट नहीं होता है कि क्या उसने अभी नाश्ता किया है या बस जाग गया। अक्सर वह फिर से नाश्ता करेगा और बिस्तर पर वापस आ जाएगा कुछ और रेडियो सुने। कुछ सुबह वह एक तिहाई के लिए नाश्ता करेंगे समय वह टीवी देखता है, जो दूसरे से दूसरे तक बहुत रोमांचक हो सकता है। हालाँकि स्पष्ट शुरुआत, मध्य और अंत के साथ शो एक समस्या पैदा कर सकता है। वह हिस्ट्री चैनल या द्वितीय विश्व युद्ध के बारे में कुछ भी पसंद करते हैं। वह लेता है पड़ोस में घूमता है, आमतौर पर दोपहर के भोजन से पहले कई बार, और कभी भी एक घंटे के तीन चौथाई तक वह यार्ड में बैठता है। वह अखबार पढ़ता है, जिसे टाइम मशीन से बाहर निकलने जैसा महसूस होना चाहिए। इराक, इंटरनेट, जब तक ऐप किसी शीर्षक के अंत तक पहुँचता है, तब तक वह आमतौर पर होता है भूल गए कि यह कैसे शुरू हुआ। ज़्यादातर समय मौसम को पढ़ने के बाद वह बस कागज पर डूडल, तस्वीरों पर मूंछें खींचना या ट्रेस करना उसका चम्मच। जब वह अचल संपत्ति अनुभाग में घर की कीमतें देखता है, तो वह हमेशा अपने सदमे की घोषणा करता है। स्मृति के बिना वह पूरी तरह से समय से बाहर हो गया है। वह नहीं रखता चेतना की धारा, बस बूंदें जो तुरंत वाष्पित हो जाती हैं। अगर तुम अपनी कलाई से घड़ी उतारनी थी या अधिक क्रूरता से समय बदलो, वह पूरी तरह से खो जाएगा। एक शाश्वत वर्तमान के इस बंधन में फंसा, एक ऐसे अतीत के बीच जिसे वह याद नहीं रख सकता और एक ऐसे भविष्य के बारे में जिसके बारे में वह सोच भी नहीं सकता, वह एक गतिहीन जीवन जीता है, पूरी तरह से चिंता से मुक्त। वह हर समय खुश रहता है, बहुत खुश। मुझे लगता है कि ऐसा इसलिए है क्योंकि उसके जीवन में कोई तनाव नहीं है। उसकी बेटी कैरल कहती है, जो पास में ही रहती है। अपनी पुरानी भूलने की बीमारी में एक प्रकार का रोग संबंधी ज्ञान प्राप्त कर लिया है। एक विकृत दृष्टि पूरी तरह से वर्तमान में जीने का बौद्ध आदर्श। अब आपकी उम्र कितनी है? स्क्वायर उससे पूछता है। आइए देखते हैं। उनतालीस या साठ। तुम मुझे मिल गए, वह कहते हैं, अपनी भौं को ऊपर उठाते हुए मनन पूर्वक, जैसे कि वह कोई गणना कर रहा हो, न कि अनुमान लगा रहा हो। मेरे स्मृति इतनी परिपूर्ण नहीं है। यह बहुत अच्छा है, लेकिन कभी भी लोग मुझसे पूछते हैं प्रश्न जो मुझे अभी नहीं मिलते हैं। मुझे यकीन है कि आपके पास कभी भी ऐसा होता है। ज़रूर मैं करता हूँ, स्क्वायर कृपया कहते हैं।
भले ही ईपी का लगभग एक चौथाई एक शतक बंद, समय के बिना स्मृति की कोई आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन बिना स्मृति, क्या समय जैसी कोई चीज़ होगी? मेरा मतलब समय में नहीं है, समझ में आता है कि, कहते हैं, भौतिक विज्ञानी इसके बारे में बात करते हैं। चौथा आयाम, स्वतंत्र चर, वह मात्रा जो आपके पास आने पर संकुचित हो जाती है, प्रकाश की गति। मेरा मतलब है मनोवैज्ञानिक समय, जिस गति से हम जीवन के मार्ग का अनुभव करें। मानसिक निर्माण के रूप में समय। पीपी देखना अपनी खुद की उम्र बताने के लिए संघर्ष। मुझे एक की कहानियों में से एक याद आया, मुझे पेरिस विश्वविद्यालय में उनके शोध के बारे में बताया जब हम वहाँ मिले यूएस मेमोरी चैंपियनशिप। मैं व्यक्तिपरक समय के विस्तार पर काम कर रहा हूँ ताकि ऐसा महसूस हो कि मैं जी रहा हूँ लंबे समय तक। ईर ने मुझे कॉनेर के बाहर फुटपाथ पर बुदबुदाया था मुख्यालय। उसके मुँह से लटकती एक सिगरेट। विचार टालना है जब आप साल के अंत तक पहुँचते हैं और आपको ऐसा महसूस होता है, वह नरक कहाँ गया? और आप यह कैसे करने जा रहे हैं? मैंने पूछ लिया। अधिक याद करके, मेरे जीवन को और अधिक कालानुक्रमिक प्रदान करके स्थल चिन्ह, समय बीतने के बारे में खुद को और अधिक जागरूक बनाकर, मैंने उससे कहा कि उसकी योजना ने मुझे जोसेफ में पायलट डनबर की याद दिला दी। हेलर का कैच बाईस जो कारण बताता है कि जब आप मज़े कर रहे होते हैं तो समय उड़ जाता है। जीवन के मार्ग को धीमा करने का सबसे पक्का तरीका है कि इसे यथासंभव उबाऊ बना दिया जाए। ईर ने कमर कस ली। काफ़ी विपरीत, जितना अधिक हम अपने जीवन को पैक करते हैं यादें, धीमा समय उड़ने लगता है। समय का हमारा व्यक्तिपरक अनुभव अत्यधिक परिवर्तनशील है। हम सब जानते हैं कि दिन सप्ताहों की तरह बीत सकते हैं और महीने वर्षों की तरह महसूस कर सकते हैं, और यह कि विपरीत उतना ही सत्य हो सकता है। एक महीना या वर्ष जो महसूस होता है उसमें जूम कर सकता है जैसे बिल्कुल समय नहीं। हमारे जीवन की संरचना हमारी घटनाओं की यादों से होती है। घटना एक हुआ पेरिस की बड़ी छुट्टी से ठीक पहले मैं आई के बाद पहली गर्मियों में वाई कर रहा था, चलाना सीखा। मेरी पहली नौकरी में उतरने के बाद जी सप्ताहांत हुआ। हम घटनाओं को अन्य घटनाओं के सापेक्ष समय पर रखकर याद रखें। अभी अभी जैसे ही हम तथ्यों की यादों को एक नेटवर्क में एकीकृत करके जमा करते हैं, हम जीवन के अनुभवों को दूसरों के जाल में एकीकृत करके संचित करते हैं। कालानुक्रमिक यादें। वेब जितना सघन होगा, अनुभव उतना ही सघन होगा। समय की यह एक फ्रांसीसी क्रोनोबायोलॉजिस्ट मिशेल सिफ्रे द्वारा अच्छी तरह से चित्रित एक बिंदु है। है समय और जीवित जीवों के बीच संबंधों का अध्ययन करता है, जो मैं आत्मप्रयोग के सबसे असाधारण कृत्यों में से एक का आयोजन किया। विज्ञान का इतिहास।
एक हज़ार नौ सौ बासठ में सिफरे ने कुल अलगाव में दो महीने बिताए एक भूमिगत गुफा में, घड़ी, कैलेंडर या सूर्य तक पहुँच के बिना सोया हुआ और जब उसके शरीर ने उसे बताया, तब ही खा रहा था। उसने यह पता लगाने की कोशिश की कि कैसे मानव जीवन की प्राकृतिक लय समय से परे जीने से प्रभावित होगी। बहुत जल्दी सिफरे की याददाश्त खराब हो गई। भीषण अंधेरे में उसका दिन एक दूसरे में मिल गए और एक निरंतर हो गए, अप्रभेद्य बूंद। चूँकि वहाँ बात करने के लिए कोई नहीं था और न ही ज़्यादा उनकी स्मृति पर खुद को प्रभावित करने के लिए कुछ भी नया नहीं था। वहाँ थे कोई कालानुक्रमिक स्थल चिन्ह नहीं जिसके द्वारा वह के मार्ग को माप सके समय। कुछ बिंदु पर उसने याद रखना बंद कर दिया कि क्या हुआ था एक दिन पहले भी। अलगाव में उनके अनुभव ने उन्हें ईपी में बदल दिया था। जैसे जैसे समय धुंधलाने लगा, वह प्रभावी रूप से स्मृतिलोप हो गया। जल्द ही उसकी नींद पैटर्न विघटित। कुछ दिन वह सीधे छत्तीस के लिए जागता रहता घंटे, अन्य दिन आठ के लिए अंतर बताने में सक्षम हुए बिना। कब सतह पर उनकी सहायता टीम ने आखिरकार उन्हें सितंबर में बुलाया चौदह, जिस दिन उनका प्रयोग समाप्त होने वाला था, वह केवल अगस्त था अपनी पत्रिका में बीस। उसे लगा कि अभी एक महीना ही हुआ है। उनका अनुभव समय का मार्ग दो के कारक से संकुचित हो गया था। एक रास्ता समय को ध्वस्त कर देती है, नवीनता उसे प्रकट करती है। आप रोजाना व्यायाम कर सकते हैं और स्वस्थ भोजन करें और एक छोटा जीवन अनुभव करते हुए एक लंबा जीवन जिए। अगर तुम अपना जीवन एक क्यूबिकल में बैठकर और पेपर पास करते हुए बिताएँ, एक दिन के लिए बाध्य है अगले में अनजाने में मिश्रण करें और गायब हो जाएँ। इसलिए यह महत्वपूर्ण है नियमित रूप से दिनचर्या बदलने के लिए और विदेशी स्थानों पर छुट्टियाँ मनाने के लिए, और है जितना संभव हो उतने नए अनुभव जो हमारे लंगर का काम कर सकते हैं। यादें, नई यादें बनाने से मनोवैज्ञानिक समय बढ़ता है और हमारे जीवन के बारे में हमारी धारणा को लंबा करता है। विलियम जेम्स ने सबसे पहले जिज्ञासु युद्ध और पूर्वाभास के बारे में लिखा था। 1890 में मनोविज्ञान के अपने सिद्धांतों में मनोवैज्ञानिक समय युवाओं में हम हर घंटे एक बिल्कुल नया अनुभव व्यक्ति प्रत्या उद्देश्य हो सकता है। दिन का आशंका ज्वलंत है, प्रतिधारण मजबूत है और हमारा उस समय की यादें जैसे तेजी से और दिलचस्प में बिताए समय की तरह यात्रा कुछ जटिल, बहुसंख्यक और लंबे समय से खींची गई है। है लिखा था। लेकिन जैसे जैसे हर बीतता साल इस अनुभव में से कुछ को बदल देता है, स्वचालित दिनचर्या जिसे हम शायद ही कभी नोट करते हैं, दिन और सप्ताह सामग्रीहीन इकाइयों और वर्षों की याद में खुद को सुचारू करें, खोखला हो जाना और ढह जाना। जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं जीवन तेज होता जाता है, क्योंकि जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं जीवन कम यादगार होता जाता है।
अगर याद रखना है तो मानव, फिर अधिक याद रखने का अर्थ है अधिक मानव होना, ईर ने कहा। ईर के जीवन को बनाने की खोज में पीटर पैन के लिए शायद थोड़ा सा है अधिकतम यादगार, लेकिन सभी चीज़ों के बारे में जुनूनी हो सकता है संग्रह करना। स्वयं के जीवन की यादें सबसे अच्छी नहीं लगती अनुचित। इसके बारे में कुछ अजीब तरह से तर्कसंगत भी है। वहाँ है एक पुरानी दार्शनिक पहेली जो अक्सर बंधी हो जाती है परिचयात्मक दर्शन पाठ्यक्रम। 19वीं सदी में डॉक्टरों ने शुरू किया आश्चर्य करने के लिए कि क्या वे सामान्य संवेदनाहारी का प्रबंध कर रहे थे। हो सकता है कि मरीज वास्तव में मरीजों को इतना सुला न दें जितना कि उन्हें फ्रीज कर देना चाहिए मांसपेशियों और सर्जरी की उनकी यादों को मिटा दें। अगर ऐसा होता, क्या कहा जा सकता है कि डॉक्टरों ने कुछ गलत किया है? की तरह कहावत का पेड़ जो बिना सुने ही गिर जाता है। क्या ऐसा अनुभव हो सकता है? याद नहीं किया जाता है कि अर्थपूर्ण रूप से कहा गया है कि हुआ है। सुकरात सोचा था कि अपरिचित जीवन जीने लायक नहीं था, और कितना याद नहीं जीवन। स्मृति के बारे में विज्ञान जो कुछ जानता है, उसमें से अधिकांश एक से सीखा गया था। क्षतिग्रस्त मस्तिष्क उल्लेखनीय रूप से ईपी के समान है। यह एक और भूलने की बीमारी से संबंधित था। हेनरी मोलाइसन नामित, जो प्रारंभिक एचएम द्वारा चला गया और अपना अधिकांश खर्च किया। 2008 में मरने से पहले कनेक्टिकट में एक नर्सिंग होम में जीवन। व्यक्तियों में चिकित्सा साहित्य हमेशा उनकी पहचान की रक्षा के लिए आद्याक्षर द्वारा जाता है। एचएम के नाम उनकी मृत्यु के बाद पता चला था एक बच्चे के रूप में। एचएम मिर्गी से पीड़ित थे, जो नौ साल की उम्र में एक बाइक दुर्घटना के बाद शुरू हुआ था। जब तक वह बीस सात, वह सप्ताह में कई बार ब्लैक आउट कर रहा था और बात कुछ करने में असमर्थ था कुछ भी। विलियम स्कोविल नामक एक न्यूरोसर्जन ने सोचा कि वह राहत दे सकता है एक प्रयोगात्मक सर्जरी के साथ एचएम के लक्षण जो कि के हिस्से को एक्साइज करेंगे जिस मस्तिष्क पर उसे संदेह था वह समस्या पैदा कर रहा था। एक हजार नौ सौ तिरपन में जब एचएम ऑपरेटिंग टेबल पर जाग रहा था, उसकी खोपड़ी संवेदनाहारी स्कोविल ने रोगी की आंखों के ठीक ऊपर छेद की एक जोड़ी ड्रिल की। सर्जन ने एचएम के मस्तिष्क के सामने के हिस्से को एक छोटे धातु के स्पैटुला के साथ उठा लिया, जबकि अधातु के भूसे ने अधिकांश हिप्पोकैम्पस को चूस लिया, साथ ही उनमें से अधिकांश आसपास के औसत दर्जे का लौकिक लोब। सर्जरी ने की संख्या को कम कर दिया एचएम के दौरे, लेकिन एक दुखद दुष्प्रभाव था। यह जल्द ही स्पष्ट हो गया कि उसकी याददाश्त भी छीन ली गई थी। अगले पांच दशकों में एचएम अनगिनत का विषय था प्रयोग और मस्तिष्क के इतिहास में सबसे अधिक अध्ययन किए गए रोगी बन गए विज्ञान। स्कोविल की सर्जरी के भयानक परिणाम को देखते हुए हर कोई मान लिया गया कि एचएम एक विलक्षण केस स्टडी होगा। पीपी ने उस धारणा को तोड़ दिया। स्कोविल ने एचएम के साथ धातु के साथ क्या किया स्ट्रॉ प्रकृति ने ईपी को हर्पीज सिम्प्लेक्स के साथ किया।
अगल बगल दानेदार काला और उनके दिमाग के सफ़ेद एमआरआई अस्वाभाविक रूप से समान हैं। हालाँकि ईपी की क्षति थोड़ा अधिक विस्तृत है। भले ही आपको पता न हो कि एक सामान्य मस्तिष्क को क्या करना चाहिए देखने के लिए, दो अंतर सम्मित छेद एक जोड़ी की तरह आपको वापस घूरते हैं अंधेरी आँखों से। पीपी की तरह एच सोचने के लिए काफ़ी देर तक यादों को पकड़ने में सक्षम था उनके बारे में, लेकिन एक बार जब उसका दिमाग किसी और चीज़ पर चला गया तो वह कभी नहीं कर सकता था उन्हें वापस ले आओ। कनाडाई द्वारा किए गए एक प्रसिद्ध प्रयोग में न्यूरोसाइंटिस्ट ब्रेंडा मिलनर एच को पाँच सौ चौरासी नंबर याद रखने के लिए कहा गया था यथासंभव लंबे समय के लिए। जब वह यह कर रहा था तो वह ज़ोर से बोला, यह आसान है। आपको बस आठ याद है। आप देखते हैं, पाँच, आठ और चार को सत्रह में जोड़ते हैं। आप आठ याद रखें, इसे सत्रह से घटाएँ और यह नौ छोड़ दें। नौ को आधा में विभाजित करें और आपको पाँच और चार मिलते हैं और वहाँ आप हैं। पाँच सौ चौरासी। आसान। उन्होंने इस विस्तृत मंत्र पर कई मिनट तक ध्यान केंद्रित किया, लेकिन जैसे जैसे ही वह विचलित हुआ, संख्या भंग हो गई। वह भी नहीं कर सका याद रखें कि उसे कुछ याद रखने के लिए कहा गया था। हालाँकि वैज्ञानिकों को पता था कि लंबे और छोटे में अंतर होता है 19वीं सदी के उत्तरार्ध से स्मृति शब्द। अब उनके पास सबूत थे एचएम की दो प्रकार की मेमोरी प्रक्रियाएँ के विभिन्न भागों में हुई मस्तिष्क और अधिकांश हिप्पोकैम्पस क्षेत्र के बिना एचएम मुड़ नहीं सकता एक अल्पकालिक स्मृति एक दीर्घकालिक एक में। शोधकर्ताओं ने एक अन्य प्रकार के स्मरण के बारे में और भी सीखा एचएम से भले ही वह यह नहीं बता सका कि उसे नाश्ते या नाम के लिए क्या लेना चाहिए। वर्तमान राष्ट्रपति, कुछ चीज़ें थीं जिन्हें वे याद कर सकते थे। मिलनर उसने पाया कि वह जटिल कार्यों को बिना साकार किए भी सीख सकता है। एक में, एक हज़ार नौ सौ बासठ में ऐतिहासिक अध्ययन, उसने दिखाया कि एच सीख सकता है कि कैसे पता लगाया जाए कागज़ के एक टुकड़े पर पाँच नुकीले तारे के अंदर अपने प्रतिबिंब को देखते हुए एक दर्पण में। हर बार जब मिलनर ने एच को यह कार्य दिया तो उन्होंने दावा किया कि कभी नहीं होगा पहले कोशिश की। और फिर भी, हर दिन उसका दिमाग उसके हाथ को मार्गदर्शन करने में बेहतर होता गया उल्टा काम करना। भूलने की बीमारी के बावजूद वह याद कर रहा था। पीपी पर किए गए परीक्षणों सहित भूलने की बीमारी के बाद के अध्ययनों में है पाया कि जो लोग अपनी यादों को खो देते हैं, वे अभी भी दूसरों के लिए सक्षम हैं याद न किए गए सीखने के प्रकार। एक प्रयोग में, स्क्वायर ने ऐप को एक सूची दी 24 शब्दों को याद करने के लिए, जैसी कि अपेक्षित थी। कुछ ही मिनटों में, ऐप किसी भी शब्द का कोई स्मरण नहीं था, या यहाँ तक कि अभ्यास में था बिल्कुल हुआ। यह पूछे जाने पर कि क्या उन्होंने किसी दिए गए शब्द को पहले देखा है।
उन्होंने केवल आधा समय सही उत्तर दिया, लेकिन फिर स्क्वायर ईपी के सामने बैठ गया कंप्यूटर मॉनिटर और उसे एक अलग परीक्षण दिया। इस बार 48 शब्द 25 मिली सेकंड के लिए स्क्रीन पर फ्लैश किए गए थे। बस लंबे समय तक आंख के लिए कुछ को पकड़ने के लिए पर्याप्त है, लेकिन सभी को नहीं। एक आंख झपकना बाय तुलना 100 से 150 मिली सेकंड में होती है। आधे शब्द थे उस सूची में से जिसे ईपी ने पढ़ा और भुला दिया, और आधे नए थे। स्क्रीन पर फ्लैश होने के बाद स्क्वायर ने ईपी से प्रत्येक शब्द को पढ़ने के लिए कहा। हैरानी की बात यह है कि ईपी पहले देखे गए शब्दों को पढ़ने में कहीं बेहतर था जो नए थे। भले ही उन्हें इस बारे में कोई सचेत स्मृति न हो, उन्हें कहीं न कहीं उनके मस्तिष्क के रिक्त स्थान में उन्होंने एक छाप छोड़ी थी। अचेतन स्मरण की यह घटना, जिसे प्राइमिंग के रूप में जाना जाता है, है नीचे छिपी यादों की एक पूरी छायादार अंडरवर्ल्ड का सबूत हमारी सचेत गणना की सतह। हालांकि असहमति है लगभग कितने मेमोरी सिस्टम हैं। वैज्ञानिक आमतौर पर विभाजित करते हैं यादें मोटे तौर पर दो प्रकार की होती हैं, घोषणात्मक और गैर घोषणात्मक, कभी भी स्पष्ट और निहित के रूप में संदर्भित। घोषणात्मक यादें हैं जिन चीज़ों को आप जानते हैं वे आपको याद हैं, जैसे आपकी कार का रंग या क्या कल दोपहर हुआ। एफ और एच एम ने बनाने की क्षमता खो दी थी नई घोषणात्मक यादें। गैर घोषणात्मक यादें वे चीजें हैं जो आप अनजाने में जानते हैं, जैसे बाइक की सवारी कैसे करें या आकार कैसे बनाएं, इसे एक दर्पण में देख रहे हैं या कंप्यूटर पर कोई शब्द तेजी से चमक रहा है, स्क्रीन का अर्थ है। वो अचेतन यादें गुजरती नहीं हैं एक ही अल्पकालिक स्मृति बफर घोषणात्मक यादों के रूप में, न ही वे हिप्पोकैम्पस क्षेत्र को समेकित और संग्रहीत करने पर निर्भर करता है। वे मुख्य रूप से मस्तिष्क के विभिन्न भागों पर निर्भर करते हैं। मोटर कौशल सीखना होता है, मोटे तौर पर सेरिबेलम में, नियोकोर्टेक्स में अवधारणात्मक शिक्षा, आदत बेसल गैंग्लिया में सीखना, जैसा कि ईपी और एचएम ने बहुत ही आश्चर्यजनक रूप से किया है, दिखाया गया है। आप मस्तिष्क के एक हिस्से को नुकसान पहुंचा सकते हैं और बाकी को नुकसान पहुंचा सकते हैं, काम करते रहें। वास्तव में हम कौन हैं और हम कैसे सोचते हैं, मूल हमारे व्यक्तित्व की सामग्री अंतर्निहित यादों में बंधी हुई है जो बंद हैं चेतन मस्तिष्क की सीमा। घोषणात्मक यादों की श्रेणी के भीतर मनोवैज्ञानिक एक बनाते हैं सिमेंटिक यादों या तथ्यों के लिए यादों के बीच और अंतर और अवधारणाएं, और प्रासंगिक यादें या हमारे अनुभवों की यादें खुद का जीवन। यह याद करते हुए कि मैंने आज सुबह नाश्ते में अंडे लिए थे, एक प्रासंगिक स्मृति। यह जानते हुए कि नाश्ता दिन का पहला भोजन है, एक शब्दार्थ वैज्ञानिक स्मृति। एपिसोडिक यादें समय और स्थान में स्थित होती हैं। उनके पास एक कहाँ और कब जुड़ा हुआ है।
अर्थपूर्ण यादें हैं ज्ञान के मुक्त अस्थायी टुकड़ों के रूप में, समय और स्थान के बाहर स्थित है। याद रखने के ये दो अलग अलग प्रकार अलग अलग उपयोग करते प्रतीत होते हैं तंत्रिका पथ और मस्तिष्क के विभिन्न क्षेत्रों पर भरोसा करते हैं। हालाँकि दोनों हैं हिप्पोकैम्पस और अन्य संरचनाओं पर गंभीर रूप से निर्भर औसत दर्जे का लौकिक लोब। अपने दोनों प्रकार की मेमोरी को बराबर में खो दिया है उपाय, लेकिन उत्सुकता से उसकी विस्मृति केवल पिछले साठ के लिए ही फैली हुई है या इतने साल। उनकी यादें एक ढाल के साथ फीकी पड़ गई हैं। स्मृति के कई रहस्यों में से एक यह है कि ईपी जैसे भूलने की बीमारी को क्यों होना चाहिए याद करने में सक्षम हो जब परमाणु बम हिरोशिमा पर गिरा, लेकिन नहीं हाल ही में बर्लिन की दीवार का गिरना। किसी अज्ञात कारण से, यह है सबसे हाल की यादें जो सबसे भूलने की बीमारी में सबसे पहले धुंधली होती हैं, जबकि दूर यादें अपनी स्पष्टता बरकरार रखती हैं। इस घटना को रिबोट्स लॉ के रूप में जाना जाता है। 19वीं सदी के फ्रांसीसी मनोवैज्ञानिक के बाद जिन्होंने पहली बार इसे नोट किया, और यह है अल्जाइमर रोगियों में भी एक पैटर्न पाया गया। यह कुछ सुझाता है घरा कि हमारी यादें स्थिर नहीं हैं। किसी तरह, यादों की उम्र के रूप में, उनका रंग बदल जाता है। हर बार जब हम किसी स्मृति के बारे में सोचते हैं तो हम अन्य यादों के हमारे वेब में इसे और अधिक गहराई से एकीकृत करें। और इसलिए इसे और अधिक स्थिर बनाएँ और इसके विस्थापित होने की संभावना कम हो। लेकिन इस प्रक्रिया में हम मेमोरी को भी बदल देते हैं और उसे नया आकार देते हैं। कभी भी इस हद तक की घटनाओं की हमारी यादें केवल एक गुजरती हैं, वास्तव में जो हुआ उससे मिलता जुलता। न्यूरोसाइंटिस्ट्स ने हाल ही में मस्तिष्क के अंदर हो रही इस प्रक्रिया को देखना शुरू किया, लेकिन मनोवैज्ञानिक लंबे समय से समझ रहे हैं कि गुणात्मक हैं पुरानी और नई यादों के बीच अंतर। सिगमंड फ्रायड ने सबसे पहले नोट किया था, जिज्ञासु तथ्य यह है कि पुरानी यादें अक्सर याद की जाती हैं, जैसे कि एक द्वारा कब्जा कर लिया गया हो, तीसरा व्यक्ति कैमरा पकड़े हुए है, जबकि अधिक हाल की घटनाओं की प्रवृत्ति होती है, भले व्यक्ति में याद किया जाता है, जैसे कि अपनी ही आँखों से। यह ऐसा है जैसे जो चीजें हमारे साथ घटी हैं, वे बस चीजें हो जाती हैं। या मानो, समय के साथ मस्तिष्क स्वाभाविक रूप से एपिसोड को तथ्यों में बदल देता है। यह प्रक्रिया न्यूरॉन्स के स्तर पर कैसे काम करती है, यह अभी भी एक पहेली बनी हुई है। एक अच्छी तरह से समर्थित परिकल्पना यह मानती है कि हमारी यादें खानाबदोश हैं, जबकि हिप्पोकैम्पस उनके प्रारंभिक गठन में शामिल है। उनकी सामग्री है अंततः नियोकॉर्टेक्स में दीर्घकालिक भंडारण में आयोजित किया गया। समय के साथ, जैसे वे हैं पुनरीक्षित और प्रबलित, यादों को इस तरह से समेकित किया जाता है जो बनाता है उन्हें मिटाने के लिए अभेद्य। वे के एक नेटवर्क में फंस जाते हैं कॉर्टिकल कनेक्शन जो उन्हें स्वतंत्र रूप से मौजूद रहने की अनुमति देता है। हिप्पोकैम्पस यह सब एक तांत्रिक प्रश्न उठाता है।
क्या ईपी की यादें थीं एक हज़ार नौ सौ पचास के बाद से पूरी तरह से समाप्त हो गया जब वायरस ने उसके माध्यम से अपना रास्ता खा लिया, औसत दर्जे का लौकिक लोब, या क्या वे यादें बस दुर्गम हो गई? क्या वायरस ने आधा घर जला दिया, या उसने चाबी फेंक दी? हम नहीं जानते। ऐसा माना जाता है कि नींद इस समेकन की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, हमारी यादें और उनमें से अर्थ निकालना। जिन चूहों ने एक खर्च किया है, एक ट्रैक के चारों ओर दौड़ते हुए घंटे जाहिरा तौर पर उसी ट्रैक के माध्यम से चलते हैं, सोते हैं और अपनी आँखें बंद करके तंत्रिका फायरिंग के समान पैटर्न प्रदर्शित करते हैं जब वे पहली बार में भूल भूलैया सीख रहे थे। यह किया गया है, सुझाव दिया है कि कारण हमारे अपने सपने अक्सर एक असली की तरह महसूस करते हैं। वास्तविक जीवन से निकाले गए तत्वों का पुनर्संयोजन यह है कि वे केवल उप अनुभवों का उत्पाद धीरे धीरे लंबी अवधि की यादों में सख्त होता जा रहा है। पीपी के साथ अपने रहने वाले कमरे में सोफे पर बैठे, मुझे आश्चर्य है कि क्या वह अभी भी सपने देखता है। बेशक वह नहीं बता सकता, लेकिन मैं उससे वैसे भी पूछता हूँ, बस यह देखने के लिए कि वह क्या कहेगा। समय समय पर वह मुझे वास्तव में बताता है, हालाँकि उसकी प्रतिक्रिया है सबसे निश्चित रूप से एक उलझन, लेकिन सपनों को याद रखना मुश्किल है। हम सभी दुनिया में भूलने की बीमारी के रूप में आते हैं और हम में से बहुत से लोग बाहर निकलते हैं वैसा ही। दूसरे दिन मैं अपने तीन साल के भतीजे से उसके बारे में पूछ रहा था दूसरे जन्मदिन की पार्टी। हालाँकि घटना एक तिहाई से अधिक हुई। जीवन काल पहले उनकी यादें आश्चर्यजनक रूप से सटीक थीं। उसे याद आया उस युवा गिटार वादक का नाम जिसने उसका और उसके दोस्तों का मनोरंजन किया था और उनके द्वारा गाए गए कुछ गीतों का पाठ कर सकते हैं। उसे याद आया लघु ड्रम सेट मैंने उसे उपहार के रूप में दिया था। उसे बर्फ खाने की याद आई केक के साथ क्रीम। और फिर भी अब से दस साल बाद यह लगभग तय है कि वह इसमें से कुछ भी याद नहीं रहेगा। तीन या चार साल की उम्र तक हमारे साथ जो कुछ भी होता है वह लगभग कुछ भी नहीं छोड़ता है, एक प्रकार की स्थायी छाप जिसे होशपूर्वक एक वयस्क के रूप में याद किया जा सकता है। लोगों की प्रारंभिक स्मृति होने की औसत आयु तीन है डेढ़, और वे केवल धुंधले, खंडित स्नैपशॉट होते हैं जो हैं अक्सर झूठा। कितना अजीब है कि उस दौर में जब इंसान सीख रहा होता है अपने जीवन के किसी भी अन्य बिंदु की तुलना में अधिक तेजी से जब कोई सीखना सीख रहा हो चलना और बात करना और दुनिया को समझना इतना कम है कि सीखने का है वह प्रकार जो स्पष्ट रूप से यादगार है। फ्रायर ने सोचा कि शिशु भूलने की बीमारी वयस्कों के दमन का मामला है, बचपन की हाइपरसेक्सुअलाइज्ड कल्पनाएँ जो केवल बन जाती हैं बाद के जीवन में शर्मनाक। मुझे यकीन नहीं है कि आपको बहुत सारे मनोवैज्ञानिक मिल सकते हैं जो अभी भी उस व्याख्या से चिपके हुए हैं।
इसके लिए अधिक संभावित स्पष्टीकरण अजीब जल्दी भूल जाना इस तथ्य में निहित है कि हमारा दिमाग तेजी से परिपक्व हो रहा है। जीवन के पहले कुछ वर्षों के दौरान अप्रयुक्त तंत्रिका कनेक्शन मिलने के साथ वापस काट दिया और नए कनेक्शन लगातार बन रहे हैं। नियोकोर्टेक्स है लगभग तीसरे या चौथे वर्ष तक पूरी तरह से विकसित नहीं हुआ। उस समय के आसपास बच्चे स्थायी यादें रखना शुरू कर देते हैं। एनाटॉमी, हालांकि, मैं केवल कहानी का हिस्सा बताओ। शिशुओं के रूप में हमारे पास व्याख्या करने के लिए स्कीमा का भी अभाव है। दुनिया और वर्तमान को अतीत से जोड़ना, अनुभव के बिना और शायद सबसे महत्वपूर्ण, भाषा के आवश्यक आयोजन उपकरण के बिना शिशुओं में अपनी यादों को अर्थ के जाल में एम्बेड करने की क्षमता नहीं होती है जो उन्हें बाद में जीवन में सुलभ बना देगा। वे संरचनाएं ही विकसित होती हैं समय के साथ, दुनिया के संपर्क के माध्यम से। महत्वपूर्ण शिक्षा जो हम करते हैं जीवन के पहले वर्षों के दौरान वस्तुतः पूरी तरह से निहित, गैर घोषणात्मक है। प्रकार, दूसरे शब्दों में, पृथ्वी पर हर किसी को एप्स का कुछ न कुछ स्वाद मिला है शर्त। और ईपी की तरह, हम सब भूल गए हैं कि यह कैसा है। मैं काम पर ईपी की अचेतन, गैर घोषणात्मक स्मृति को देखने के लिए उत्सुक हूँ, इसलिए मैं उससे पूछता हूँ कि क्या वह मुझे अपने आसपास घूमने के लिए ले जाने में दिलचस्पी रखता है। अड़ोस पड़ोस, वह कहता है, वास्तव में नहीं, इसलिए मैं प्रतीक्षा करता हूँ और उससे फिर से एक जोड़े को पूछता हूँ कुछ क्षण पश्चात। इस बार वह सहमत हैं। हम सामने के दरवाजे से ऊंचे स्थान पर चलते हैं। दोपहर का सूरज और दाएं मुड़े उसका फैसला, मेरा नहीं। मैं ईपी से पूछता हूँ कि हम क्यों हैं इसके बजाय बाईं ओर मुड़ना नहीं। मैं बस उस तरह से नहीं जाऊंगा। मेरे जाने का यही तरीका है। मुझे नहीं पता क्यों, वह कहते हैं। अगर मैंने उससे उस मार्ग का नक्शा बनाने को कहा जो वह कम से कम तीन बार लेता है दिन, वह ऐसा कभी नहीं कर पाएगा। वह अपना पता भी नहीं जानता, या लगभग सैन डिएगो के किसी व्यक्ति के लिए जितना संभव हो उतना असंभव जिस तरह से महासागर है। लेकिन इतने सालों तक वही सैर करने के बाद, यात्रा ने खुद को उकेरा है अपने अचेतन पर ही। उसकी पत्नी, बेवर्ली, अब उसे अकेले बाहर जाने देती है। यहाँ तक कि हालांकि एक भी गलत मोड़ उसे पूरी तरह से खो देगा। कभी कभी वह वह रास्ते में उठाई गई वस्तुओं के साथ अपने चलने से वापस आता है। अगोल पत्थरों का ढेर, एक पिल्ला, किसी का बटुआ, वो कभी समझा नहीं सकता वे उसके अधिकार में कैसे आए। हमारे पड़ोसी उससे प्यार करते हैं क्योंकि वह उनके पास आएगा और बस शुरू करेगा उनसे बात कर रहे हैं। बेवर्ली मुझसे कहता है, भले ही उसे लगता है कि वह उनसे मिल रहा है पहली बार, उसने आदत के बल पर सीखा है कि ये लोग हैं उसे सहज महसूस करना चाहिए।
और वह बेहोश लोगों की व्याख्या करता है। आराम की भावना रुकने और नमस्ते कहने का एक अच्छा कारण है। उस ईपी ने अपने पड़ोसियों को पसंद करना सीख लिया है। बिना यह जाने कि वे कौन हैं, यह इस बात की ओर इशारा करता है कि हमारे दिन प्रतिदिन के कितने बुनियादी कार्य किसके द्वारा निर्देशित होते हैं। निहित मूल्य और निर्णय, घोषणात्मक स्मृति से स्वतंत्र। मैं आश्चर्य है कि ईपी ने आदत के बल पर और क्या सीखा है। क्या अन्य गैर घोषणात्मक यादों ने उसे आकार देना जारी रखा है? डेढ़ दशक के बाद से उन्होंने अपनी घोषणात्मक स्मृति खो दी है। अवश्य ही उसे अभी भी इच्छाएँ और भय, भावनाएँ और तृष्णाएँ हैं, भले ही वह सचेत हो। उन भावनाओं का स्मरण इतना क्षणभंगुर है कि वह उन्हें पहचान नहीं सकता। लंबे समय तक उन्हें मौखिक रूप देने के लिए मैंने पंद्रह साल पहले अपने बारे में सोचा था और मैं कितना बदल गया हूँ। एक ही अवधि, वो मैं जो आज भी मौजूद है और वो मैं जो तब मौजूद था, अगर कंधे से कंधा मिलाकर रखना अस्पष्ट रूप से समान से अधिक दिखाई देगा। लेकिन हम एक अणुओं का पूरी तरह से अलग संग्रह, अलग अलग सिरों के साथ और कमर, और कभी भी ऐसा लगता है हमारे नामों के अलावा आमतौर पर बहुत कम है। मुझे इससे क्या बांधता है और मुझे इस भ्रम को बनाए रखने की अनुमति देता है कि पल पल और साल दर साल निरंतरता है। कुछ है मेरे अस्तित्व के केंद्र में अपेक्षाकृत स्थिर लेकिन धीरे धीरे विकसित होने वाली चीज। बुलाना यह एक आत्मा या स्वयं या तंत्रिका नेटवर्क का एक आकस्मिक उपोत्पाद है, लेकिन आप इसे जो भी कहना चाहें, निरंतरता का वह तत्व पूरी तरह से निर्भर है स्मृति पर। लेकिन भले ही हम अपने को स्थापित करने में अपनी यादों की दया पर हों पहचान, यह स्पष्ट है कि ईपी सिर्फ एक स्मृतिहीन गोलेम से कहीं अधिक है। में सब कुछ खो जाने के बावजूद वहाँ अभी भी एक व्यक्ति है और एक व्यक्तित्व है, एक आकर्षक व्यक्तित्व, वास्तव में दुनिया पर एक अद्वितीय दृष्टिकोण के साथ। भले ही एक वायरस ने उसकी यादों को मिटा दिया हो, लेकिन वह पूरी तरह से साफ नहीं हुआ उसका व्यक्तित्व। इसने सिर्फ एक खोखला, स्थिर आत्म छोड़ दिया है जो कभी विकसित नहीं हो सकता है और नहीं कर सकता। कभी मत बदलो। हम सड़क पार करते हैं और मुझे छोड़कर बेवर्ली और कैरल से दूर चले जाते हैं, पहली बार ईपी के साथ अकेले। वह नहीं जानता कि मैं कौन हूँ या मैं क्या हूँ, उसके पक्ष में कर रहा है। हालाँकि उसे लगता है कि मैं कुछ अच्छे के लिए हूँ, कारण वह मुझे देखता है और अपने होठों को शुद्ध करता है, और मैं देख सकता हूँ कि वह है कुछ करने के लिए खोज रहे हैं। खाली सन्नाटे को भरने की कोशिश करने के बजाय मैंने जाने दिया यह देखने के लिए एक पल के लिए रुकता है कि असुविधा कहाँ ले जा सकती है। मुझे लगता है कि मैं हूँ, यह सब कितना अजीब होना चाहिए। इस दृश्य के बारे में कुछ क्षणभंगुर पहचान की उम्मीद है प्रस्तावना के बिना, लेकिन ऐसी कोई मान्यता नहीं आती है, या अगर आती है तो ईपी कभी नहीं सतह पर आने देता है। वह फंस गया है, मुझे पता है। परम अस्तित्वगत दुह स्वप्न में वह जिस वास्तविकता में रहता है उसके प्रति पूरी तरह से अंधा है। आवेग मुझे मदद करने के लिए मारता है, वह बच निकला, कम से कम एक सेकंड के लिए। मैं उसे हाथ से पकड़कर हिलाना चाहता हूँ, उसे। आपके पास एक दुर्लभ और दुर्बल स्मृति विकार है, मैं उसे बताना चाहता हूँ। पिछले पचास साल आपके लिए खो गए हैं। एक मिनट से भी कम समय में आप यह भूलने जा रहा हूँ कि यह बातचीत कभी हुई भी थी। मैं कल्पना करता हूँ डरावनी जो उस पर उतरेगी। क्षणिक स्पष्टता, अंतराल खालीपन जो उसके सामने खुल जाएगा और जल्दी से जल्दी बंद हो जाएगा। और फिर गुजरती कार या गायन पक्षी जो उसे वापस अपने में ले जाएगा, अनजान बुलबुला। लेकिन निश्चित रूप से मैं ऐसा नहीं करता। हम काफी दूर चले गए हैं। मैं उसे बताता हूँ और उसे दिशा में इंगित करता हूँ जो हम आए। हम घूमते हैं और वापस उस गली में चलते हैं जिसका नाम वह भूल गया है। लहराते पड़ोसियों को वह नहीं पहचानता है। घर वह नहीं जानता। घर के सामने रंगी हुई खिड़कियों वाली एक कार बैठती है। हम अपने प्रतिबिंबों को देखने के लिए मुड़ते हैं। मैं ईपी से पूछता हूँ कि वह क्या देखता है। एक बूढ़ा आदमी, वे कहते हैं। बस इतना ही। पंच स्मृति महल। ईर के जाने से पहले मैंने एक आखिरी बार उनके साथ मिलने की व्यवस्था की थी वापस यूरोप के लिए। वह सेंट्रल पार्क में मुझसे मिलना चाहता था, जो उसके पास था पहले कभी नहीं देखा, और जिस पर उन्होंने जोर दिया, वह उनके दौरे का एक महत्वपूर्ण पड़ाव था अमेरिका। देर से सर्दियों के नंगे पेड़ों को लेने और धावकों को देखने के बाद जलाशय के चारों ओर उनकी दोपहर की गोद करो। हम दक्षिणी पर समाप्त हुए पार्क के अंत में, सीधे रिट्ज कार्लटन होटल से सड़क के पार। वह था एक ठंडी और बेरहमी से हवा भरी दोपहर सोचने के लिए आदर्श परिस्थितियों से कम किसी भी प्रकार का बात कम याद रखने वाला। फिर भी ईर ने जोर देकर कहा कि हम बाहर रहना। उसने मुझे अपना बेंत थमा दिया और खेलकर एक पर चढ़ गया पार्क के किनारे के पास बड़े बड़े शिलाखंड जो दिखाई दे रहे थे उनके पुराने गठिया जोड़ों में कुछ दर्द। क्षितिज को स्कैन करने के बाद और मौके की पूर्ण उदात्तता पर टिप्पणी करते हुए उन्होंने मुझे अपने साथ शामिल होने के लिए आमंत्रित किया चट्टान के ऊपर। उसने वादा किया था कि वह मुझे कुछ बुनियादी बातें सिखा सकता है एक घंटे से भी कम समय में मेमोरी तकनीक। यह कल्पना करना कठिन था कि हम कर सकते हैं किसी भी अधिक समय के लिए मौसम को बहादुरी दें। मुझे आपको चेतावनी देनी है, ईर ने कहा, जैसा कि वह खुद को नाजुक रूप से बैठा था क्रॉसलेग। आप जल्द ही एक विस्मयकारी सम्मान से जाने वाले हैं। अच्छी याददाश्त वाले लोग, ओह, यह सब एक बेवकूफ़ी भरी चाल है। रुक गया और अपना सिर उठा लिया, मानो यह देखने के लिए कि क्या यह वास्तव में मेरा होगा प्रतिक्रिया। और आप गलत होंगे। यह एक दुर्भाग्यपूर्ण चरण है कि आप सही हैं से गुजरना होगा। उन्होंने अपने पाठ की शुरुआत सभी निमोनिक्स के सबसे बुनियादी सिद्धांत के साथ की, विस्तृत इनकोडिंग। हमारी यादें आधुनिक दुनिया के लिए नहीं बनी हैं।
उन्होंने समझाया, हमारी दृष्टि की तरह भाषा के लिए हमारी क्षमता, चलने की हमारी क्षमता ईमानदार, और हमारे हर दूसरे जैविक संकाय, हमारी यादें एक ऐसे वातावरण में प्राकृतिक चयन की प्रक्रिया के माध्यम से विकसित हुआ जो था आज हम जिसमें रहते हैं उससे काफ़ी अलग। अधिकांश विकास जिसने हमारे मानव पूर्व के आदिम मस्तिष्कों को आकार दिया पूर्वजों को भाषाई, प्रतीकात्मक, विक्षिप्त आधुनिक दिमाग में जो हमारी सेवा करते हैं। कभी भी खराब आज प्लेस्टोसिन के दौरान हुआ, एक युग जो लगभग एक आठ मिलियन वर्ष पहले शुरू हुआ और केवल दस हजार साल पहले। उस अवधि के दौरान और कुछ अलग अलग स्थानों में आज भी हमारी प्रजातियों ने शिकारी के रूप में अपना जीवन यापन किया, और यह मांग थी उस जीवन शैली के बारे में जिसने आज हमारे दिमाग को गढ़ा है। चीनी और वसा के लिए हमारे स्वाद ने हमें की दुनिया में अच्छी तरह से सेवा दी हो सकती है दुर्लभ पोषण, लेकिन अब सर्वव्यापी फास्ट फूड की दुनिया में दुर्भावनापूर्ण है। जोड़, हमारी यादें हमारे समकालीन के लिए पूरी तरह से अनुकूलित नहीं हैं। जानकारिक उम्र, जिन कार्यों पर हम अक्सर आज के लिए अपनी यादों पर भरोसा करते हैं बस उस वातावरण में प्रासंगिक नहीं थे जिसमें मानव मस्तिष्क विकसित। हमारे पूर्वजों को फोन नंबर या शब्द के लिए याद करने की आवश्यकता नहीं थी, उनके मालिकों से शब्द निर्देश या उन्नत प्लेसमेंट यूएस इतिहास पाठ्यक्रम, या क्योंकि वे अपेक्षाकृत छोटे स्थिर समूहों में रहते थे एक कॉकटेल पार्टी में दर्जनों अजनबियों के नाम। हमारे प्रारंभिक मानव और होमिनिड पूर्वजों को क्या याद रखना चाहिए, भोजन और संसाधनों को कहाँ खोजना है, और घर का रास्ता कहाँ है, और कौन सा पौधे खाने योग्य थे और जो जहरीले थे। वे महत्वपूर्ण प्रकार के हैं स्मृति कौशल जिस पर वे हर दिन निर्भर करते थे, और यह था कम से कम आंशिक रूप से उन मांगों को पूरा करने के लिए जो मानव स्मृति विकसित हुई जैसे उसने किया। सभी स्मृति तकनीकों में अंतर्निहित सिद्धांत यह है कि हमारा दिमाग नहीं करता है सभी प्रकार की सूचनाओं को समान रूप से अच्छी तरह याद रखें। हम जितने असाधारण हैं दृश्य इमेजरी को याद रखना, दो चित्र पहचान परीक्षण के बारे में सोचें, हम अन्य प्रकार की जानकारी को याद रखने में भयानक हैं, जैसे शब्दों की सूची या संख्याएं। स्मृति तकनीकों की बात यह है कि साइनेस्थीट क्या करना है इसने सहज रूप से किया। यादों के प्रकार लेने के लिए हमारा दिमाग अच्छा नहीं है, उन्हें संभाल कर रखना और उन्हें हमारे दिमाग की तरह की यादों में बदलना के लिए बनाए गए थे। अधिकांश मेमोरी तकनीकों के साथ सामान्य विचार यह है कि जो कुछ भी बदल दिया जाए आपकी याददाश्त में उबाऊ चीज डाली जा रही है जो कुछ ऐसा है रंगीन, इतना रोमांचक, और इससे पहले आपने जो कुछ भी देखा है उससे बहुत अलग, आप इसे संभवतः नहीं भूल सकते। ईर ने मुझे अपनी सांसों के बीच समझाया क्लेंचेड फिस्ट्स। यही विस्तृत एनकोडिंग है।
एक पल में हम शब्दों की एक सूची के साथ ऐसा करने जा रहे हैं, जो कि एक प्रकार का सामान्य अभ्यास है तकनीकों को पकड़ने के लिए। तब आप स्थानांतरित करने में सक्षम होने जा रहे हैं संख्याओं पर ताश खेलना, और फिर वहाँ से जटिल अवधारणाओं पर। मूल रूप से जब हम आपके साथ काम कर लेंगे तो आप सीखने में सक्षम होंगे। आप जो कुछ भी चाहते हैं। वास्तव में ईव ने बताया कि कैसे हाल ही में वियना की यात्रा पर उन्होंने और लुकास ने भाग लिया था। लुकास की साल की सबसे बड़ी परीक्षा से एक रात पहले तक, और केवल सूर्योदय से ठीक पहले घर ठोकर खाई। लुकास दोपहर को उठा, सीखा एक मेमोरी ब्लिट्ज में परीक्षा के लिए सब कुछ, और फिर इसे पास कर दिया। ईव ने कहा, जब आप सीखने में इतने प्रभावी होते हैं तो यह न करने का प्रलोभन होता है। आखिरी संभव तक अकादमिक अपराध की भावनाओं से खुद को परेशान करें पल। लुकास ने पाया है कि प्रयास एक बहुत ही अश्लील अभ्यास है। ईव ने अपने कर्ल अपने कानों के पीछे रखे और मुझसे पूछा कि मैं क्या चाहता हूँ। भले याद करो, हम कुछ उपयोगी सीख कर शुरू कर सकते हैं, जैसे मिस्र के फिरौन या अमेरिकी राष्ट्रपतियों की शर्तें, उन्होंने पेशकश की, या शायद एक रोमांटिक कविता। हम भूवैज्ञानिक क्यों कर सकते हैं, अगर आपको पसंद आएगा। मैं हंसा। यह सब बहुत उपयोगी लगता है। हम आखिरी के लिए सभी अमेरिकी फुटबॉल विजेताओं को जल्दी से सीख सकते हैं। सदी या तो, या शीर्ष बेसबॉल सितारों का बिंदु औसत, यदि आप चाहें। क्या आप जानते हैं वास्तव में सुपर बाउल के सभी विजेताओं को जानते हैं? मैं पूछा। ठीक है। नहीं, मैं नहीं करता। मुझे क्रिकेट पसंद है, लेकिन मुझे उन्हें आपको सिखाने में खुशी होगी। यही बात है। हम इन तकनीकों से जल्दी से कुछ भी सीख सकते हैं। देखो, तुमने परीक्षा दी या नहीं, मैं कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है। मुझे लगता है कि इस तकनीक का सबसे स्पष्ट, व्यावहारिक उपयोग है किसी की टू do सूची की महारत। क्या आप एक टू do list रखते हैं? घर पर, हाँ। की तरह, समय समय पर, समझा। खैर, मैं हर समय एक टू do list अपनी याद में रखता हूँ। हम उपयोग करेंगे मेरा। ईव ने कागज का एक टुकड़ा मांगा, जिस पर उसने कुछ शब्द लिखे। उसने एक शरारती मुस्कान के साथ इसे मुझे वापस सौंप दिया। यह पंद्रह की सूची थी आइटम, सिर्फ कुछ चीजें जो मुझे शहर में जाने से पहले पूरी करनी है। एक पार्टी के लिए मेरा एक दोस्त फेंक रहा है, उन्होंने कहा। मैंने सूची को जोर से पढ़ा। मसालेदार लहसुन छाना सामन पीट स्मोक, यदि संभव हो तो सफेद शराब की छह बोतलें, जुराबें एक्स थ्री तीन हुला हुप्स अतिरिक्त, स्नोर्कल सूखी बर्फ machine email Sophia skin tone cat suit Paul Newman की फिल्म खोजें somebody up there like me elk sausage megaphone और निर्देशक की कुर्सी हार्नेस और रस्सियां बैरोमीटर। यह सूची आपकी स्मृति से है। मैंने अविश्वसनीय रूप से पूछा। मेरी याद से यह आया। यह आपकी स्मृति में चला जाएगा, ईव ने कहा।
और यह गंभीर है। ठीक है, मुझे यकीन नहीं है कि मैं इस पर सब कुछ ढूंढ पाऊँगा। क्या आपके पास है न्यूयॉर्क में पनीर? मैं एल्क सॉसेज और स्किन टोन के बारे में थोड़ा अधिक चिंतित हूँ। बिल्ली सूट, मैंने उससे कहा। और इसके अलावा, क्या आप वापस जाने के लिए शहर नहीं छोड़ रहे हैं कल इंग्लैंड? हाँ, ठीक है। मैं यह स्वीकार करने के लिए तैयार हूँ कि इनमें से कई आइटम नहीं हैं बिल्कुल जरूरी। वह झूम उठा। हालाँकि, इस अभ्यास का मुद्दा है कि आप इस सूची को स्मृति में रखने जा रहे हैं। ईद ने मुझे बताया कि वह जिस तकनीक को सिखाने वाला था, उसे सीखकर मैं खुद को स्मृतिवादियों की गौरवशाली परंपरा में स्थापित करना। वह गर्व परंपरा शुरू हुई, कम से कम किंवदंती के अनुसार, ईसा पूर्व पांचवीं शताब्दी में। साथ महान भोज के मलबे में खड़े कवि साइमनाइड्स ऑफ सीओस थिस्सली में हॉल पतन। जैसे ही कवि ने अपनी आँखें बंद की और पुनर्निर्माण किया उसकी कल्पना में टूटी हुई इमारत, उसके पास एक असाधारण था एहसास। उन्होंने याद किया कि दुर्भाग्यपूर्ण रात्रि भोज में प्रत्येक अतिथि कहाँ था बैठे थे। भले ही उन्होंने कोई सचेत प्रयास नहीं किया था कमरे के लेआउट को याद रखें, फिर भी यह एक टिकाऊ छोड़ दिया था उसकी स्मृति पर प्रभाव। उस साधारण अवलोकन से साइमनाइड्स प्रतिष्ठित रूप से एक ऐसी तकनीक का आविष्कार किया जो कि जो आया उसका आधार बनेगी स्मृति की कला के रूप में जाना जाता है। उन्होंने महसूस किया कि अगर यह मेहमान नहीं थे भोज की मेज पर बैठे, बल्कि कुछ और हो, हर महान यूनानी नाटककार अपनी जन्मतिथि के क्रम में बैठा उसके पास होता इसके बजाय याद किया। या क्या हुआ अगर दावत के मेहमानों के बजाय उसने देखा उनकी एक कविता का प्रत्येक शब्द मेज के चारों ओर रखा गया है। या हर उस दिन पूरा करने के लिए उसे जिस कार्य की आवश्यकता थी, लगभग कुछ भी जो हो सकता है कल्पना की, उन्होंने माना, किसी की स्मृति पर अंकित किया जा सकता है और रखा जा सकता है अच्छे क्रम में, बस के कार्य में किसी की स्थानिक स्मृति को शामिल करके याद आती। साइमनाइड्स की तकनीक का उपयोग करने के लिए केवल रूपांतरण करना होता है, कुछ यादगार नहीं है। जैसे संख्याओं की एक स्ट्रिंग या ताश के पत्तों का डेक या खरीदारी की सूची या पैराडाइज लॉस्ट, मनोरंजक दृश्य छवियों की एक श्रृंखला में और मानसिक रूप से उन्हें एक कल्पित स्थान के भीतर व्यवस्थित करें और अचानक वे भूलने योग्य वस्तुएँ अविस्मरणीय हो जाती हैं। शास्त्रीय स्मृति के बारे में हमारे पास लगभग सभी बारीक बारीक विवरण हैं। प्रशिक्षण वास्तव में मानसिक एथलीट में लगभग सभी मेमोरी ट्रिक्स शस्त्रागार को पहली बार एक संक्षिप्त गुमनाम रूप से लिखे गए लैटिन में वर्णित किया गया था। बयानबाजी की पाठ्यपुस्तक जिसे रेटोरिका इर्हेरेनियम कहा जाता है, जिसे कभी भी लिखा जाता है छियासी और बयासी ईपू के बीच यह की एकमात्र सही मायने में पूर्ण चर्चा है। साइमनाइड्स द्वारा आविष्कार की गई स्मृति तकनीकों में जीवित रहने के लिए मध्य युग, हालाँकि बीच के 2000 वर्षों ने काफी देखा है। स्मृति की कला में कुछ नवाचार बुनियादी तकनीकें हैं।
में वर्णित लोगों से मूल रूप से अपरिवर्तित रहे हेरेनियम। यह पुस्तक हमारी बाइबल है, ईर ने मुझे बताया। ईर लैटिन और प्राचीन यूनानी साथ ही साथ फ्रेंच और दोनों बोल रहा है, पढ़ता है जर्मन धारा प्रवाह और खुद को एक शौकिया क्लासिकिस्ट मानता है। आदि हेरेनियम कई प्राचीन ग्रंथों में से फला था, जिस पर उन्होंने ज़ोर दिया था मुझे। इससे पहले कि मैं टोनी बुजान के विशाल जलोदर का नमूना लेता वह लेखक हैं या 120 से अधिक पुस्तकों के लेखक या शीर्ष द्वारा दी गई स्वयं सहायता पुस्तकों में से कोई भी मानसिक एथलीट एर चाहता था कि मैं क्लासिक्स के साथ अपनी जाँच शुरू करूँ। मैं विज्ञापन हेरेनियम के अलावा के कुछ अंशों का अनुवाद किया जाएगा मेरे पढ़ने के लिए क्विंटिलियन का इंस्टीट्यूटियो ओरेटोरिया और सिसरो का ओराटोर। इसके बाद थॉमस द्वारा स्मृति पर मध्यकालीन लेखन का एक संग्रह है Aquinas, Albertus Magnus, Saint Victor के ह्यूग और रेवेना के पीटर। विज्ञापन हेरेनियम में शुरू की गई तकनीकों का व्यापक रूप से अभ्यास किया गया था प्राचीन दुनिया में। वास्तव में स्मृति की कला पर अपने स्वयं के लेखन में सिसरो कहते हैं कि तकनीकें इतनी प्रसिद्ध हैं कि उन्हें लगा कि उन्हें इसकी आवश्यकता नहीं है। बेकार स्याही उनका विस्तार से वर्णन करती है, इसलिए विज्ञापन पर हमारी निर्भरता हेरेनियम। एक समय की बात है, प्रत्येक साक्षर व्यक्ति में पारंगत था। तकनीक एक मुझे सिखाने वाला था। स्मृति प्रशिक्षण एक माना जाता था भाषा कला में शास्त्रीय शिक्षा का केंद्र बिंदु, समूल्य पर व्याकरण, तर्क और लफाजी। छात्रों को सिर्फ़ क्या नहीं सिखाया जाता था याद रखें, लेकिन इसे कैसे याद रखें। कुछ किताबों वाली दुनिया में स्मृति पवित्र थी। जरा प्लिनी को देखिए, एल्डर्स नेचुरल हिस्ट्री, पहली सदी का विश्वकोश जिसने सभी को क्रॉनिकल किया शास्त्रीय दुनिया में बारबेट जीतने के लिए चमत्कारिक और उपयोगी चीज़ें, इतिहास के लिए ज्ञात सबसे असाधारण यादों सहित। राजा साइरस अपनी सेना के सभी सैनिकों के नाम बता सकता था, प्लिनी रिपोर्ट करता है। लुसियस स्किपियो पूरे रोमन लोगों के नाम जानता था। राजा पाइरहस के दूत सिनेस रोम में सीनेट और नाइटहुड के बारे में जानते थे। उनके आगमन के अगले दिन ग्रीस में चारमदास नाम के एक व्यक्ति ने पाठ किया पुस्तकालयों में किसी भी खंड की सामग्री जिसे किसी ने उसे उद्धृत करने के लिए कहा था, मानो वह उन्हें पढ़ रहा हो न लेने के बहुत सारे कारण हैं। सब कुछ प्लिनी अंकित मूल्य पर कहता है। उसने एक अस्तित्व की भी सूचना दी भारत में कुत्ते के सिर वाले लोगों की दौड़, लेकिन उपाख्यानों की विशाल मात्रा शास्त्रीय दुनिया में असाधारण यादों के बारे में खुद बता रहा है। सेनेका एल्डर दो हज़ार नामों को उसी क्रम में दोहरा सकते थे जिस क्रम में उन्हें दिया गया था उसे। सेंट ऑगस्टीन एक दोस्त सिम्पलिसियस के बारे में बताता है, जो वर्जिल का पाठ कर सकता था हृदय पिछड़ा। ऐसा लगता है कि वह इसे आगे पढ़ सकता है। अचूक एक मज़बूत स्मृति को इसके बाद से सबसे बड़ा गुण माना जाता था। बाहरी ज्ञान के ब्रह्मांड के आंतरिकरण का प्रतिनिधित्व किया। प्राचीन और मध्ययुगीन लोगों ने स्मृति के लिए अपना भय सुरक्षित रखा। उनका महानतम प्रतिभाओं को वे बेहतर यादों वाले लोगों के रूप में वर्णित करते हैं।
लिखते हैं स्मृति के इतिहास पर दो पुस्तकों की लेखिका मैरी कारुथर्स तकनीक। वास्तव में, के जीवन में एकमात्र सबसे आम विषय संत उनकी अलौकिक अच्छाई के अलावा उनके अक्सर असाधारण होते हैं यादें। हेरेनियम की स्मृति की चर्चा वह खजाना घर, आविष्कार और बयानबाजी के सभी हिस्सों के संरक्षक वास्तव में काफ़ी छोटा है। बयानबाजी और भाषण पर अब तक के एक लंबे ग्रंथ में लगभग दस पृष्ठ सन्निहित हैं। इसकी शुरुआत प्राकृतिक स्मृति और कृत्रिम स्मृति के बीच अंतर करने से होती है। स्मृति, प्राकृतिक स्मृति वह स्मृति है जो हमारे में अंतर्निहित है। मन, एक साथ विचार के साथ पैदा हुए। कृत्रिम स्मृति वह है स्मृति जो एक प्रकार के प्रशिक्षण और प्रणाली द्वारा मज़बूत होती है। अनुशासन, दूसरे शब्दों में, प्राकृतिक स्मृति वह हार्डवेयर है जिसका आप जन्म लेते हैं। साथ, आर्टिफिशियल मेमोरी वह सॉफ्टवेयर है जिसे आप अपने हार्डवेयर पर चलाते हैं। अनाम लेखक जारी है। कृत्रिम स्मृति दो बुनियादी हैं घटक, चित्र और स्थान। छवियाँ क्या की सामग्री का प्रतिनिधित्व करती हैं एक याद रखना चाहता है। स्थानीय लोकी, जैसा कि उन्हें मूल में कहा जाता है, लैटिन वे हैं जहाँ उन छवियों को संग्रहित किया जाता है। विचार मन की आँखों में एक जगह बनाने का है। एक ऐसी जगह जिसे आप जानते हैं अच्छी तरह से और आसानी से कल्पना कर सकते हैं और फिर उस कल्पित स्थान को आबाद कर सकते हैं। आप जो कुछ भी याद रखना चाहते हैं उसका प्रतिनिधित्व करने वाली छवियाँ के रूप में जाना रोमियो द्वारा लोकी की विधि, ऐसी इमारत बाद में बन जाएगी एक स्मृति महल कहा जाता है। स्मृति महलों का महलनुमा होना आवश्यक नहीं है या यहाँ तक कि इमारतें वे एक शहर के माध्यम से मार्ग हो सकते हैं जैसे वे के लिए थे रेलवे के साथ स्टेशन रुकता है, या राशि चक्र के संकेत, या यहाँ तक कि पौराणिक जीव वे बड़े या छोटे, घर के अंदर या बाहर, वास्तविक या काल्पनिक हो सकते हैं। जब तक आदेश की कुछ समानता है जो एक स्थान को एक से जोड़ती है अगला, और जब तक वे घनिष्ठ रूप से परिचित हैं। चार बार की US memory champion Scott Hagwood वास्तुकला में चित्रित लग्जरी घरों का उपयोग करता है उसकी यादों को संजोने के लिए डाइजेस्ट। डॉ। येप स्वी दीप्तिमान मलेशियाई स्मृति विजेता, ने उसकी मदद करने के लिए अपने शरीर के अंगों को लोकी के रूप में इस्तेमाल किया। पूरे छप्पन हज़ार शब्द, एक हज़ार सात सौ चौहत्तर पृष्ठ ऑक्सफोर्ड चीनी अंग्रेज़ी को याद करें शब्दकोश। एक में दर्जनों, सैकड़ों, शायद हज़ारों भी हो सकते हैं स्मृति महल, प्रत्येक को यादों का एक अलग सेट रखने के लिए बनाया गया है। ऑस्ट्रेलिया और अमेरिकी दक्षिण पश्चिम में आदिवासी और अपाचे भारतीयों ने स्वतंत्र रूप से लोकी पद्धति के रूपों का आविष्कार किया, लेकिन इसके बजाय इमारतों का उपयोग करते हुए उन्होंने अपने आख्यानों को साकार करने के लिए स्थानीय स्थलाकृति पर भरोसा किया और उन्हें पूरे परिदृश्य में गाया। प्रत्येक पहाड़ी, शिलाखंड और धारा कहानी का एक हिस्सा रखा।
मिथक और नक्शा संयोग बन गए। जॉन कहते हैं फोले, मिसौरी विश्वविद्यालय में एक भाषाई मानव विज्ञानी जो अध्ययन करते हैं स्मृति और मौखिक परंपराएँ। एम्बेडिंग के दुखद परिणामों में से एक परिदृश्य में कथा यह है कि जब मूल अमेरिकियों ने भूमि ली थी यूएस सरकार द्वारा उनसे, उन्होंने न केवल अपना घर खोया बल्कि उनका पौराणिक कथा भी। जोश, समझने वाली बात यह है कि मनुष्य बहुत बहुत अच्छे हैं सीखने की जगह। ईर ने बोल्डर पर अपने पर्च से टिप्पणी की। बस देने के लिए, उदाहरण के लिए, यदि आप किसी और के घर में पाँच मिनट के लिए अकेले रह जाते हैं, आप पहले कभी नहीं गए हैं और आप ऊर्जावान और नासमझ महसूस कर रहे हैं। सोचें, उस संक्षिप्त में उस घर का कितना हिस्सा आपकी स्मृति में तय किया जा सकता है। अवधि, आप न केवल यह जानने में सक्षम होंगे कि सभी अलग अलग कमरे कहाँ हैं और वे एक दूसरे से कैसे जुड़ते हैं, लेकिन उनके आयाम और सजावट, उनकी सामग्री की व्यवस्था और खिड़कियाँ कहाँ हैं। वास्तव में बिना इसे देखते हुए आपको सैकड़ों वस्तुओं का ठिकाना याद होगा और सभी ऐसे आयाम जिन्हें आपने खुद नोटिस भी नहीं किया होगा। अगर तुम वास्तव में वह सारी जानकारी जोड़ें, यह एक लघु उपन्यास के बराबर है, लेकिन हम इसे स्मृति उपलब्धि के रूप में कभी दर्ज नहीं करते हैं। इंसानों बस स्थानिक जानकारी को टटोलें। स्मृति महल का सिद्धांत उन्होंने जारी रखा, किसी के का उपयोग करना है जानकारी की संरचना और भंडारण के लिए उत्तम स्थानिक स्मृति जिसका क्रम स्वाभाविक रूप से कम आता है। इस मामले में ईर की टू do सूची, आप क्या करने जा रहे हैं? खोज यह है कि उसी तरह से भ्रमित होना असंभव है। उस घर में कमरों का क्रम, यह समान रूप से स्पष्ट होगा कि तुरंत तीन हुला हुप्स, एक स्नोर्कल और एक सूखी बर्फ मशीन खोजने के बाद मेरा अगला कार्य मेरी मित्र सोफिया को ईमेल करना होगा। महत्वपूर्ण बात एक स्मृति महल चुनना था जिसके साथ मैं था घनिष्ठ रूप से परिचित। आपके पहले स्मृति महल के लिए मैं चाहूंगा कि आप इसका उपयोग करें जिस घर में आप पले बढ़े हैं, क्योंकि वह एक ऐसा स्थान है जिसके बारे में आप अच्छी तरह से जानते होंगे। ईव ने कहा, हम अपनी टू do सूची के आइटमों को एक एक करके व्यवस्थित करने जा रहे हैं, एक मार्ग जो आपके बचपन के घर के चारों ओर घूमेगा। जब समय आता है सूची को याद करें। आपको बस इतना करना होगा कि हम जो कदम उठाने जा रहे हैं उन्हें दोबारा दोहराएं आपकी कल्पना में। आशा है कि आप जिन सभी वस्तुओं के बारे में हैं याद वापस दिमाग में आ जाएगा। अब बताओ, क्या तुम्हारा बचपन का घर है बंगला? एक दो मंजिला ईंट का घर, मैंने कहा। क्या इसमें ड्राइववे के अंत में एक प्यारा पोस्ट बॉक्स है? नहीं। क्यों?
शर्म। यह एक उत्कृष्ट पहला स्थान होगा जिस पर जमा करने के लिए हमारी टू do सूची में पहले आइटम की छवि। पर यह ठीक है, हमसे शुरू कर सकते हैं सड़क का पैर। मैं चाहता हूँ कि आप अपनी आँखें बंद करें और इस रूप में कल्पना करने का प्रयास करें जितना संभव हो उतना विवरण। मसालेदार लहसुन की एक बड़ी बोतल वहीं खड़ी है, कार खड़ी की जानी चाहिए। मुझे पूरी तरह से यकीन नहीं था कि मुझे क्या देखना चाहिए था। क्या है मसालेदार लहसुन? क्या यह एक अंग्रेजी व्यंजन की तरह है? मैंने पूछ लिया। उम, नहीं, यह सिर्फ एक प्रकार का नाश्ता है जो एक सप्ताहांत के लिए साथ लाता है। पहाड़ों। उसने एक और भद्दी मुस्कान बिखेरी। अब यह बहुत महत्वपूर्ण है, इस छवि को बहुसंवेदी रूप से याद रखने का प्रयास करें। अधिक सहयोगी होकर नई जानकारी में जितनी अधिक सुरक्षित रूप से यह अंतर्निहित होती है उन चीज़ों का नेटवर्क जो आप पहले से जानते हैं, और इसके बने रहने की अधिक संभावना है याद। जैसे इसने अनायास और अनायास ही हर ध्वनि को बदल दिया कि उसके कानों के माध्यम से रंगों और गंधों के कोरस में चला गया। के लेखक विज्ञापन हेरेनियम ने अपने पाठकों से हर छवि के साथ ऐसा ही करने का आग्रह किया वे याद करना चाहते थे। यह महत्वपूर्ण है कि आप उस छवि को गहराई से संसाधित करें ताकि आप उसे उतना ही दें संभव के रूप में ध्यान एक जारी रखा। चीजें जो हमारा ध्यान खींचती हैं वे हैं अधिक यादगार, और ध्यान कुछ ऐसा नहीं है जिसे आप आसानी से कर सकते हैं। यह है विवरण द्वारा खींचा जाना है। विस्तृत, आकर्षक, विशद आपके दिमाग में छवियां। यह कमोबेश इस बात की गारंटी देती है कि आपका दिमाग जा रहा है एक मजबूत, भरोसेमंद मेमोरी को स्टोर करना। तो कल्पना करने की कोशिश करो मसालेदार लहसुन की सुखद गंध और इसके अनुपात को बढ़ा चढ़ाकर पेश करें। इसे चखने की कल्पना करो, वास्तव में स्वाद को अपनी जीभ पर घूमने दें और बनाओ। सुनिश्चित करें कि आप अपने आप को अपने ड्राइववे के नीचे ऐसा करते हुए देखते हैं। अगर मुझे नहीं पता मसालेदार लहसुन क्या था, मुझे यह भी पता नहीं था कि इसका स्वाद कैसा है। फिर भी मैंने कल्पना की कि सामान की एक बड़ी बोतल गर्व से खड़ी है मेरे माता पिता के ड्राइववे के पैर। मैं आपको प्रोत्साहित करता हूँ पाठक, मेरे साथ भी ऐसा ही करने के लिए। कोशिश करें अपने स्वयं के ड्राइववे के तल पर मसालेदार लहसुन की एक बोतल की कल्पना करना, या यदि आपके पास सड़क मार्ग नहीं है, आपके घर के बाहर कहीं और है। सच में कोशिश करो इसे देखने के लिए। अब जब आपने अचार की पूरी बाहु संवेदी तस्वीर स्थापित कर ली है लहसुन, हम आपके घर के रास्ते पर चलेंगे और अगले की कल्पना करेंगे सामने वाले दरवाजे पर हमारी टू do सूची में आइटम। यह पनीर है। मैं चाहता हूं कि आप अपनी आँखें बंद करो और कुटीर का एक विशाल वेडिंग पूल आकार का टब देखें। पनीर। क्या तुम समझ गए? मुझे ऐसा लगता है। क्या तुम? अब मैं चाहता हूं कि आप क्लाउडिया शिफर के इस टब में तैरने की कल्पना करें। कॉटेज चीज। मैं चाहता हूं कि आप कल्पना करें कि वह शौकीन में तैर रही है।
और डेयरी के साथ टपकना। क्या आप इसे चित्रित कर रहे हैं? मैं नहीं चाहता कि आप इनमें से किसी को भी मिस करें। विवरण यहाँ। विज्ञापन हेरेनियम पाठकों को चित्र बनाने के बारे में विस्तार से सलाह देता है। किसी के स्मृति महल के लिए मजेदार, भद्दा और अधिक विचित्र, बेहतर। जब हम रोजमर्रा की जिंदगी में छोटी, साधारण और साधारण चीजों को देखते हैं तो हम आमतौर पर उन्हें याद करने में असफल होते हैं, क्योंकि मन को उत्तेजित नहीं किया जा रहा है कुछ भी नया या अद्भुत। लेकिन अगर हम कुछ असाधारण रूप से देखते या सुनते हैं, आधार, अपमानजनक, असाधारण, महान, अविश्वसनीय या हंसने योग्य, कि हमें लंबे समय तक याद रखने की संभावना है। छवि जितनी अधिक उज्ज्वल होगी, उतनी ही अधिक संभावना है कि वह अपने ठिकाने से चिपकेगी। क्या एक महान निमोनिस्ट को अलग करता है? मैं सीख रहा था, बनाने की क्षमता है मन में एक दृश्य को चित्रित करने के लिए। मक्खी पर इस तरह के भव्य चित्र किसी के विपरीत जो पहले देखा गया है उसे भुलाया नहीं जा सकता। और करने के लिए यह जल्दी। यही कारण है कि टोनी बोजन किसी को भी बताता है जो सुनेगा कि विश्व स्मृति चैंपियनशिप रचनात्मकता की तुलना में स्मृति की परीक्षा से कम नहीं है। चित्र बनाते समय यह गंदा दिमाग रखने में मदद करता है। विकास है दो चीजों को विशेष रूप से दिलचस्प खोजने के लिए हमारे दिमाग को क्रमादेशित किया, और इसलिए यादगार चुटकुले और सेक्स, और विशेष रूप से ऐसा लगता है चुटकुले सेक्स के बारे में। क्या आपको याद है कि रिया पर्लमैन और मन्यूट बोल क्या थे? इस पुस्तक के पहले पन्ने पर कर रहे हैं। यहाँ तक कि स्मृति ग्रंथ भी तुलनात्मक रूप से विवेकपूर्ण युग इस बात को कहते हैं। रवेना के पीटर के लेखक पंद्रहवीं शताब्दी की सबसे प्रसिद्ध स्मृति पाठ्य पुस्तक सबसे पहले पूछती है, एक रहस्य जो मेरे पास है, प्रकट करने से पहले पवित्र और धार्मिक पुरुषों की क्षमा विनम्रता के माध्यम से लंबे समय तक चुप रहा। यदि आप याद रखना चाहते हैं जल्दी से सबसे खूबसूरत कुंवारियों की छवियों को स्मृति में विसर्जित करें। स्थान स्मृति महिलाओं की छवियों से आश्चर्यजनक रूप से उत्साहित है। मुझे क्लाउडिया शिफर और उसके बारे में उत्साहित होना थोड़ा मुश्किल लग रहा था, हालांकि पनीर का टब मेरे नाक कान चुभ रहे थे, बर्फीली हवा। उम, एक, क्या हमें शायद इस पाठ को कहीं अंदर ले जाना चाहिए? मैं पूछा। यहाँ एक स्टारबक्स होना चाहिए। नहीं, नहीं, यह ठंडी हवा दिमाग के लिए अच्छी होती है। अब ध्यान दो, हम अभी आपके घर के दरवाजे के अंदर चले हैं। मैं चाहता हूं कि आपकी ओर मुड़े अपने मन की आंखों में छोड़ दिया। आप किस अगले कमरे में प्रवेश करते हैं? उसने पूछा। बैठक कक्ष। इसमें एक पियानो है। उत्तम। हमारा तीसरा आइटम पीट स्मोक्ड सैल्मन है। तो चलिए कल्पना करते हैं कि इस पियानो के तार के नीचे बहुत अधिक धूम्रपान पीट है और झूठ बोलना पियानो स्ट्रिंग्स के शीर्ष पर एक हेब्रिडियन सैल्मन है।
उह, क्या आप कर सकते हैं वह गंध? वह ठंडी हवा में फुसफुसाया। फिर, मैं निश्चित नहीं था कि पीट स्मोक्ड सैल्मन क्या था, लेकिन यह लग रहा था लॉक्स की तरह, तो यही मैंने कल्पना की थी। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, मैंने कहा, मेरी आंखें अभी भी बंद है। यदि आपके घर में पियानो नहीं है तो बस पीट स्मोक्ड लगाएं आपके सामने वाले दरवाजे के बाईं ओर कहीं सामान सूची में अगला आइटम व्हाइट वाइन की छह बोतलें थी, जो हमने तय की थी पियानो के बगल में सना हुआ सफ़ेद सोफे पर रखने के लिए। अब शराब की बोतलों को एंथ्रोपोमोर्फाइज करना काफ़ी अच्छा विचार है, एडो सुझाव दिया। चेतन छवियां निर्जीव की तुलना में अधिक यादगार होती हैं। इमेजेस, वह सलाह भी एडहेरेनियम से आई थी। लेखक अपने पाठकों को असाधारण सौंदर्य या विलक्षण की छवियां बनाने का निर्देश देता है, कुरूपता, उन्हें गति में लाने के लिए और उन्हें इस तरह से अलंकृत करने के लिए कि उन्हें और अधिक विशिष्ट बनाए। कोई उन्हें विकृत कर सकता है, जैसे कि परिचय देकर, एक खून से सना हुआ या कीचड़ से सना हुआ या लाल रंग से सना हुआ, या अन्यथा हमारी छवियों के लिए कुछ हास्य प्रभाव निर्दिष्ट करके। आगे बढ़ें। शायद आपको अपने सापेक्ष गुणों पर चर्चा करने वाली मदिरा की कल्पना करनी चाहिए। आपस में, ईर ने सुझाव दिया। तो, जैसे मिस्टर मरलोट कह रहे हैं, मरलोट एक सफ़ेद शराब नहीं है। जोश, उसने बाधित किया, एक अजीब तीखापन के साथ, बल्कि आइए कल्पना करें कि चार्दोनय मिट्टी का अपमान कर रहा है सॉविग्नन ब्लैंक की गुणवत्ता, जबकि ग्वेर्सट्रामिनर हंस रहा है रिस्लीन की कीमत पर पास। उस तरह की चीज। मुझे लगा कि यह एक मज़ेदार छवि है, और मेरे दिमाग में यह निश्चित रूप से बनी रहेगी। परंतु क्यों? क्या छह स्नूटी एंथ्रोपोमोर्फाइज्ड वाइन की बोतलें और अधिक बनाता है शराब की छह बोतलें, शब्दों से यादगार? खैर, एक बात के लिए, ऐसी विचित्र छवि की कल्पना करने से अधिक मानसिक भोग की आवश्यकता होती है केवल चार शब्दों को पढ़ने से। वह सब मानसिक खर्च करने की प्रक्रिया में प्रयास, मैं न्यूरॉन्स के बीच अधिक टिकाऊ कनेक्शन बना रहा था कि उस स्मृति को एनकोड करेगा। लेकिन इससे भी महत्वपूर्ण, यादगार शराब की बोतलों की बात करने वालों में उनकी नवीनता का एक कार्य है। जबकि मैंने देखा है मेरे दिन में कई शराब की बोतलें, मैंने पहले कभी ऐसा नहीं देखा जो बात करता हो। थे मैं बस छह बोतल शराब शब्दों को याद करने की कोशिश करता हूँ। वह स्मृति जल्द ही शराब की बोतलों की मेरी अन्य सभी यादों के साथ मिल जाएगा। विचार करें, पिछले सप्ताह में आपने कितने लंच खाए? तुम्हें याद है? क्या आपको याद है कि आपने आज क्या खाया? मुझे आशा है। बीता हुआ कल, मैं शर्त लगा लो यह एक पल का प्रयास लेता है। और कल से एक दिन पहले का क्या?
एक हफ़्ते पहले का क्या? यह इतना नहीं है कि पिछले सप्ताह की आपकी स्मृति दोपहर का भोजन गायब हो गया है। यदि सही संकेत दिया गया हो, जैसे कि आपने इसे कहाँ खाया है, या आपने इसे किसके साथ खाया है, आपको शायद याद होगा कि आपकी थाली में क्या था। बल्कि पिछले हफ़्ते के लंच को याद रखना मुश्किल है क्योंकि आपके दिमाग में है। इसे अन्य सभी लंचों के साथ दर्ज करें जिन्हें आपने कभी दूसरे के रूप में खाया है। दोपहर का भोजन, जब हम किसी श्रेणी से कुछ याद करने की कोशिश करते हैं जिसमें शामिल है कई उदाहरण दोपहर का भोजन या शराब के रूप में, कई यादें हमारे लिए प्रतिस्पर्धा करती हैं। ध्यान, पिछले बुधवार के दोपहर के भोजन की स्मृति ज़रूरी नहीं है। यह है कि आपके पास लंच टाइम यादों के समुद्र से इसे बाहर निकालने के लिए सही हुक की कमी है, लेकिन एक शराब जो बात करती है वह अनोखी है। यह प्रतिद्वंद्वियों के बिना एक स्मृति है। हमारी सूची में अगला हमारे पास तीन जोड़ी मोजे हैं। ईर ने जारी रखा। शायद कोई दीपक है जिसे आप उन्हें पास में लटका सकते हैं। हाँ, सोफे के ठीक बगल में एक दीपक है, मैंने कहा। यदि आप अभी भी साथ चल रहे हैं तो आपको उन छह बोतलों को डाल देना चाहिए शराब और तीन जोड़ी जुराबें तुम्हारे घर के भले कमरे में कहीं उत्कृष्ट। अब मुझे मोजे पर ध्यान आकर्षित करने के ठीक दो तरीके पता हैं हथियाना। उनमें से एक यह है कि वे भयानक रूप से बूढ़े और बदबूदार हों। दूसरा है उन्हें अच्छे रंगों में कपास से बने हुए अविश्वसनीय मोजे बनाने के लिए जो आप वास्तव में कभी नहीं मिल सकता। आइए इन मोजे को बाद वाला बनाएँ। तो मैं चाहूँगा कि आप बस उन्हें दीपक पर वहीं लटकते हुए देखें। और चूँकि यह अक्सर अच्छा होता है, थोड़ा सा अलौकिक बकवास भी चल रहा है। शायद आप सोच सकते हैं कि मोजे के अंदर एक सुंदर भूत है जो खींच रहा है और खींच रहा है उन्हें। वास्तव में इसे देखने का प्रयास करें। उन मुलायम सूती मोजे की भावना की कल्पना कीजिए, अपने माथे पर आराम से ब्रश करना। मैंने अपने बचपन के घर के आसपास इस तरह हेड का अनुसरण किया, छवियों को छोड़ते हुए रास्ते में जैसे ही मैं अपनी कल्पना में एक कमरे से दूसरे कमरे में घूमता रहा। मैं भोजन कक्ष, मैंने मेज के ऊपर तीन हुला हुपिंग महिलाओं की कल्पना की। रसोई में कदम रखते हुए मैंने देखा कि एक आदमी स्नोरकल पहने हुए गोता लगा रहा है सिंक, और एक सूखी बर्फ मशीन काउंटर पर धुआँ उड़ा रही है। क्या आप रख रहा हूँ? वहां से मैं मांद में चला गया। सूची में अगला आइटम था ईमेल सोफिया। मैंने एड से मदद मांगने के लिए अपनी आँखें खोली और उसे चाटते हुए देखा एक ताज़ा सिगरेट के लिए रोलिंग पेपर के किनारे। क्या चाहिए ईमेल सोफिया, हम शक्ल? मैंने पूछ लिया। ओह, यह एक कठिन है, उसने अपनी सिगरेट डालते हुए कहा।
आप समझ सकते हैं, ईमेल अपने आप में बहुत यादगार नहीं है। शब्द जितना अधिक सारगर्भित होगा, उतना ही कम यादगार है। हमें किसी तरह ईमेल को ठोस बनाना होगा। ई रुक गया और एक पल के लिए उस पर सोचा। मैं जो प्रस्ताव देना चाहता हूँ वह यह है कि आप कल्पना कीजिए कि कोई पुरुष ईमेल भेज रहा है। क्या आप यह कर सकते हैं? और आपको आवश्यकता होगी उस पुरुष को सोफिया के साथ जोड़ने के लिए। प्रवेश करने वाली पहली छवि क्या है आपका मन जब मैं सोफिया शब्द कहता हूँ? यह बुल्गारिया की राजधानी है, मैंने कहा। यह आपके बारे में बहुत शिक्षित है। जोश, वाहवाही, लेकिन अफसोस, बहुत नहीं यादगार। इसके बजाय इसे सोफिया लोरेन बनाते हैं। और चलो उसे बैठाते हैं कंप्यूटर पर टाइप करते समय पुरुष की गोद में। क्या तुम इसकी कल्पना की? क्या आप इस छवि से पर्याप्त रूप से जुड़े हुए हैं? उत्कृष्ट। छवि निर्माण की गति अब तेज हो गई है। मैंने मांद छोड़ दी और कल्पना की एक त्वचा टोन बिल्ली सूट में सुंदर महिला दालान में। मैंने पॉल को रखा न्यूमैन पास के एक अल्कोव में और सीढ़ियों के शीर्ष पर एक एल्क खाना। मैं सीढ़ियों से नीचे चला गया और गैरेज में चला गया, जहां मैं पीछे छूट गया था। एक निर्देशक की कुर्सी पर बैठे एर की एक छवि एक विशाल के माध्यम से भौंकने के आदेश मेगाफोन। तब मैंने कल्पना की कि मैं उस क्लिकर को दबा रहा हूं जो ऊपर उठाता है गैराज दरवाजा और पिछवाड़े में घूमना, जहां एक दोहन किया गया पर्वतारोही एक बड़े ओक के पेड़ पर चढ़ने के लिए रस्सियों का उपयोग कर रहा था। और अंतिम छवि, एक बैरोमीटर पिछवाड़े की बाड़ के साथ स्थापित किया गया था, तुम्हें याद दिलाने के लिए कि यह एक बारमीटर है। आपको एक थर्मामीटर जैसा स्तंभ दिखाई देना चाहिए, पोर्क स्क्रैचिंग और अन्य बार स्नैक्स का एक बिस्तर। ईर ने मदद की। घर का सर्किट पूरा करने के बाद मैंने अपनी आंखें खोली। अच्छा किया, ईर ने धीमी और जानबूझकर तालियों के साथ कहा। अब मुझे लगता है आप पाएंगे कि इन यादों को याद करने की प्रक्रिया है अविश्वसनीय रूप से सहज। देखिए, आमतौर पर यादें कमोबेश यहाँ संग्रहित की जाती हैं सिमेंटिक नेटवर्क में यादृच्छिक या एसोसिएशन के जाले, लेकिन आपके पास अभी है बात नियंत्रित संदर्भ में बड़ी संख्या में स्मृतियों को संग्रहित किया। चूंकि स्थानिक अनुभूति के काम करने के तरीके के बारे में आपको बस इतना करना है कि आप अपने कदमों को फिर से ट्रेस करें अपने स्मृति महल के माध्यम से, और उम्मीद है कि हर बिंदु पर आप छवियों जैसे ही आप उनके पास से गुजरेंगे, आपके दिमाग में वापस आ जाएगा। आपके पास सब होगा करने के लिए उन छवियों को वापस उन चीज़ों में अनुवाद करना है जिन्हें आप सीखने की कोशिश कर रहे थे पहली जगह में। मैंने फिर से अपनी आंखें बंद की और खुद को अपने माता पिता के चरणों में वापस देखा। ड्राइववे मसालेदार लहसुन का विशाल जार वही था जहां मैंने इसे छोड़ा था। मैं सामने के दरवाजे के रास्ते पर चला गया। क्लाउडिया शिफर थी, पनीर के एक टब में स्पंज से खुद को आकर्षक ढंग से रगड़ते हुए। मैं दरवाजा खोला और बाईं ओर मुड़ गया और मछली की एक नाक में दम कर दिया कि अभी भी पियानो के तारों के पार पीट के धुएँ में इलाज किया गया था। मुझे लगा मेरी जीभ पर इसका स्वाद। मैं उन लोगों की ऊँची ऊँची बकवास सुन सकता था सोफे पर शराब की घिनौनी बोतलें और तीन जोड़ी आलीशान महसूस करें दीपक पर सूती मोजे मेरे माथे पर धीरे से ब्रश करते हुए। मैं नहीं कर सका विश्वास है कि यह वास्तव में काम कर रहा था। मैंने टू do सूची के पहले पाँच आइटमों को बुलाया इनकी पुष्टि करने के लिए। मसालेदार लहसुन, चना, पीट स्मोक्ड सामन, छह बोतल शराब, तीन जोड़ी मोजे असाधारण, एक ठंडी हवा में चिल्लाया। असाधारण, द मेकिंग्स यहाँ के एल सेवन सामग्री की। खैर, मुझे पता था कि मेरा प्रदर्शन इतना असाधारण नहीं हो सकता था। यह देखते हुए अधिक प्रभावशाली कारनामे जो मैंने एक दिन पहले देखे थे। फिर भी, मैं था मेरी उपलब्धि के बारे में बहुत अच्छा महसूस कर रहा है। मैंने चलना जारी रखा घर, मेरे द्वारा जमा की गई विदेशी छवियों के ब्रेड क्रम्ब्स उठाकर पूर्व डाइनिंग रूम टेबल पर तीन हुला हुप्स, सिंक में स्नोरकल, काउंटर पर ड्राई आइस मशीन। मेरे आश्चर्य और प्रसन्नता के लिए सभी पंद्रह छवियाँ ठीक वहीं थी जहाँ मैंने उन्हें छोड़ा था। पर क्या वो यादें सच में छड़ी? मैंने सोचा। अब से एक हफ़्ते बाद, क्या मुझे एक की टू do सूची अब भी याद होगी? द्विघातुमान पीने या आपके पक्ष में एक दीवार के एक प्रकरण को छोड़कर सिर, आप पाएँगे कि वे छवियाँ आपके दिमाग में बहुत दूर तक रहेंगी आपकी अपेक्षा से अधिक समय तक, ईर ने मुझसे वादा किया था। और यदि आप फिर से जाते हैं आज शाम बाद में अपने स्मृति महल के माध्यम से यात्रा करें, और फिर से कल दोपहर, और शायद अब से एक सप्ताह बाद, यह सूची होगी वास्तव में एक स्थायी छाप छोड़ो। और अब पंद्रह के साथ ऐसा करने के बाद शब्द, हम इसे आसानी से पंद्रह सौ के साथ कर सकते हैं। बशर्ते आपके पास एक उन्हें स्टोर करने के लिए उचित रूप से बड़ा मेमोरी पैलेस, और फिर होना यादृच्छिक शब्दों में महारत हासिल है। हम वास्तव में मज़ेदार चीज़ों पर आगे बढ़ सकते हैं, जैसे खेलना कार्ड और हाइडेगर का बीइंग एंड टाइम। छह एक कविता को कैसे याद करें? मेरा पहला काम वास्तुकला का संग्रह शुरू करना था। इससे पहले कि मैं कर पाता स्मृति प्रशिक्षण के किसी भी गंभीर स्तर को शुरू करें, मुझे सबसे पहले इसकी आवश्यकता थी मेरे निपटान में स्मृति महलों का भंडार। मैं घूमने गया था अड़ोस पड़ोस। मैंने दोस्तों के घर, स्थानीय खेल के मैदान, ओरियोल पार्क का दौरा किया बाल्टीमोर में कैमडेन यार्ड में, नेशनल गैलरी ऑफ़ आर्ट का पूर्वी विंग, और मैंने समय पर वापस यात्रा की। मेरे हाई स्कूल में, मेरे प्राथमिक विद्यालय में, करने के लिए रेनो रोड पर वह घर जहाँ मेरा परिवार चार साल की उम्र तक रहा करता था। मैं वॉलपेपर और फर्नीचर की व्यवस्था पर ध्यान केंद्रित किया। मैंने महसूस करने की कोशिश की मेरे पैरों के नीचे फर्श। मैंने खुद को भावनात्मक रूप से गूंजने वाली घटनाओं की याद दिला दी जो हर कमरे में हुआ।
और फिर मैंने प्रत्येक इमारत को लोकी में उकेरा जो मेरी यादों के लिए घोंघे का काम करेगा। लक्ष्य एक दो के रूप में इसकी व्याख्या की। इन इमारतों को इतनी अच्छी तरह से जानना था ऐसा करने के लिए हर कमरे के हर कोने के साथ जुड़ावों का समृद्ध और बनावट वाला सेट। वह जब कुछ नई जानकारी सीखने का समय आया तो मैं गति कर सकता था मेरे महलों के माध्यम से। जितनी जल्दी मैं उन्हें स्केच कर सकता था, छवियों को बिखेर रहा था मेरी कल्पना। जितना बेहतर मैं इमारतों को जानता था, और उतना ही प्रत्येक को ऐसा लगा घर, मेरी छवियाँ जितनी अधिक चिपचिपी होंगी, उतनी ही आसान होंगी बाद में उनका पुनर्निर्माण करें। ईर को लगा कि मुझे लगभग एक दर्जन मेमोरी पैलेस चाहिए बस मेरा प्रशिक्षण शुरू करने के लिए। उसके पास कई सौ हैं। मानसिक का एक महानगर भंडार गृह इस बिंदु पर, पूर्ण प्रकटीकरण में से, मुझे अपने बारे में एक या दो शब्द कहना चाहिए। उस समय के रहने की व्यवस्था की मैंने स्मृति के साथ अपना दुलार शुरू किया। प्रशिक्षण मैं हाल ही में एक कॉलेज स्नातक था जो इसे एक पत्रकार के रूप में बनाने की कोशिश कर रहा था। वाशिंगटन, डीसी में अपने माता पिता को घर में बिठाना, जहां मैं बड़ा हुआ था। यूपी मैं अपने बचपन के बेडरूम में बाल्टीमोर की एक जोड़ी के साथ सो रहा था। खिड़की के ऊपर ओरियोल्स पेनेंट्स और शेल सिल्वरस्टीन की एक किताब शेल्फ पर कविताएं और बेसमेंट में एक अस्थायी कार्यालय में काम करना। एक डेस्क मैंने अपने पिता के नॉर्डिक ट्रैक और बक्सों के ढेर के बीच स्थापित की थी, पुरानी पारिवारिक तस्वीरों से भरा हुआ। मेरे कार्यालय में पोस्ट it notes और उन वस्तुओं की लंबी सूची थी जिनकी मुझे आवश्यकता थी पकड़ने के लिए, कॉल वापस करने के लिए। लेख विचारों की जांच की जानी चाहिए, व्यक्तिगत और पेशेवर काम पूरे होंगे। से विश्वास के साथ दृढ़ सेंट्रल पार्क में मेरी सफलता। मैंने सबसे जरूरी में से कुछ को तोड़ दिया आइटम, उन्हें छवियों में परिवर्तित किया और लगन से उन्हें एक में दर्ज किया। स्मृति महल का निर्माण मैंने अपनी दादी के उपनगरीय खेत से किया था। घर, कार का निरीक्षण करवाएं, चक्कर लगाने वाले इंस्पेक्टर गैजेट की छवि बन गई। उसके ड्राइववे में पुराना ब्यूक। अफ्रीकी राजाओं पर पुस्तक खोजें। एक था यह कल्पना करने का अवसर है कि शाका जुलू अपने सामने के दरवाजे पर भाला फेंक रही है। पुस्तक फीनिक्स टिकट ने मुझे उसके लिविंग रूम को के परिदृश्य में बदलने के लिए प्रेरित किया। रेगिस्तान और घाटी और उसकी राख से उठती एक फीनिक्स को चित्रित करने के लिए प्राचीन साख। यह सब अच्छा और अच्छा था और यहाँ तक कि मज़ेदार भी था, लेकिन यह भी थका देने वाला था। मैंने देखा मेरी पोस्टेट के दस या उससे अधिक को याद करने पर नोट कि मैं शारीरिक रूप से थका हुआ महसूस कर रहा था, जैसे मेरे दिमाग की आंख में खून आ रहा था। यह जितना लग रहा था उससे कहीं अधिक कठिन काम था, और जितना मैंने किया था उससे बहुत कम कुशल था। कल्पना की और दीवार पर अभी भी कुछ चीज़ें थी। मुझे नहीं पता था कि क्या करना है के साथ करते हैं। मुझे टेलीफोन नंबरों को छवियों में कैसे बदलना चाहिए था। मुझे ईमेल पतों के साथ क्या करना चाहिए था। मैं अपने में वापस गिर गया कार्यालय की कुर्सी मुट्ठी भर पोस्ट अपनी हथेली से चिपकी हुई और ऊपर की ओर देखा मेरी दीवार, जिसका ऑफ़ वाइट पेंट अब कुछ अतिरिक्त में दिखाया गया है पैच। और आश्चर्य हुआ कि वास्तव में इस सब का क्या मतलब था। सच में, उन नोट मेरी दीवार से चिपके हुए ठीक काम कर रहे थे। निश्चित रूप से स्मृति की कला अधिक मूल्यवान अनुप्रयोग थे। मैं खड़ा हुआ और Norton anthology of modern poetry की एक प्रति खींची मेरे बुक शेल्फ से बाहर। यह एक किताब की एक हज़ार आठ सौ पन्नों की ईंट थी जो मेरे पास थी। एक बार इस्तेमाल की गई किताबों की दुकान पर खरीदा और नहीं खोला था के बाद से दो बार से अधिक। अगर स्मृति की प्राचीन कला किसी भी चीज़ के लिए अच्छी होती तो आई लगा, निश्चित रूप से यह दिल से कविता सीख रहा था। साइमनाइड्स, मुझे पता था, वह नहीं था याद करने का एक चतुर तरीका खोजने के लिए प्राचीन दुनिया के नायक उसकी टू do सूची। उनकी खोज मानवीकरण के एजेंडे को पूरा करने के लिए थी। और स्मृति को कविता करने से ज़्यादा मानवीय क्या हो सकता है? एक, मैंने पहले ही खोज लिया था, हमेशा कुछ याद कर रहा था। वह बात पहले दिल से खोए हुए स्वर्ग का बड़ा हिस्सा सीखा था दो की दर से प्रति घंटे सौ लाइनें। उसने मुझे बताया और धीरे धीरे अपने रास्ते पर नारे लगा रहा था शेक्सपियर के माध्यम से। मेरे जीवन का दर्शन यह है कि एक वीर व्यक्ति को बिना प्राप्त किए एकांत कारावास में लगभग दस वर्षों का सामना करने में सक्षम हो। बहुत नाराज़, उन्होंने कहा। यह देखते हुए कि एक घंटे की याद के बारे में पैदावार होती है बोली जाने वाली कविता के दस ठोस मिनट, और वे दस मिनट काफ़ी हैं आपको पूरे दिन व्यस्त रखने के लिए सामग्री। मुझे लगता है कि आप कम से कम एक याद रखने के हर घंटे में से दिन का मज़ा अगर आपको कभी ऐसा करना चाहिए अपने आप को एकांत कारावास में पाओ। यह विश्व दृष्टि प्राचीन और मध्यकालीन ग्रंथों के संग्रह के लिए बात कुछ है। याद है कि एक ने मुझ पर थोपने की अथक कोशिश की थी। जल्दी करने वालों के लिए, लेखकों के लिए एक प्रशिक्षित स्मृति केवल आसान पहुँच प्राप्त करने के बारे में नहीं थी जानकारी। यह किसी की व्यक्तिगत नैतिकता को मज़बूत करने के बारे में था और एक अधिक पूर्ण व्यक्ति बनना। एक प्रशिक्षित स्मृति कुंजी थी निर्णय, नागरिकता और धर्मपरायणता की खेती करना। जो याद किया उसने मदद की किसी के चरित्र को आकार देना। ठीक वैसे ही जैसे शतरंज के ग्रैंड बनने का राज गुरु को सीखना था, पुराने खेल के ग्रैंड मास्टर बनने का राज जीवन पुराने ग्रंथों को सीखना था। एक तंग जगह में कोई मार्गदर्शन के लिए कहाँ देख सकता है? अगर स्मृति की गहराई नहीं तो कैसे कार्य करें? केवल पढ़ना नहीं है, अनिवार्य रूप से सीखना एक ऐसा तथ्य जिसका मैं व्यक्तिगत रूप से हर बार सामना करता हूँ। मैं एक किताब की सामग्री को याद करने की कोशिश करता हूँ जिसे मैंने अभी नीचे रखा है। वास्तव में सीखने के लिए पाठ, किसी को इसे याद रखना था।
अठारहवीं सदी के शुरुआती डच कवि के रूप में जान लुयकेन ने कहा, एक किताब हार्ट के अपने मोम में छपी है, एक लायक है। ढेर में हजार। पढ़ने का प्राचीन और मध्यकालीन तरीका इससे बिल्कुल अलग था हम आज पढ़ते हैं। किसी ने सिर्फ ग्रंथों को याद नहीं किया, एक ने उन पर विचार किया, उन्हें चबाया और उन्हें पाग की तरह फिर से जीवित कर दिया और इस प्रक्रिया में उनके साथ इस तरह से अंतरंग हो गए जिससे वे अपना बन गए। जैसा पेट्रार्क ने एक मित्र को लिखे पत्र में कहा, सुबह मैंने वही खाया जो मैं पचा सकता था, शाम को मैंने एक लड़के के रूप में निगल लिया जो मैं एक के रूप में सोचूंगा वृद्ध आदमी। मैंने इन लेखों को अच्छी तरह से आत्मसात कर लिया है, उन्हें आरोपित नहीं किया है केवल मेरी स्मृति में लेकिन मेरे मज्जा में। ऑगस्टाइन को ऐसा कहा गया था, स्तोत्रों में डूबा हुआ है कि वे जितना कि स्वयं लैटिन में शामिल हैं, सिद्धांत भाषा जिसमें उन्होंने लिखा था, यह एक आकर्षक फंतासी थी। मैंने कल्पना की थी कि अगर मैं केवल करना सीख सकता हूँ, साइमनाइड्स की तरह याद करते हैं, मैं कविता के रिम्स को करने में सक्षम होता दिल। मैं सबसे अच्छी कविता के माध्यम से सफाई कर सकता था और वास्तव में इसे अवशोषित करें। मैंने उन प्रशंसनीय में से एक बनने की कल्पना की यदि कभी भी असह्य ऐसे व्यक्ति जिनके पास हमेशा एक उपयुक्त उद्धरण होता है बातचीत में उतरना। मैंने पद्य का एक चलने वाला भंडार बनने की कल्पना की। मैंने याद करने को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाने का फैसला किया, फ्लॉसिंग की तरह, सिवाय मैं वास्तव में ऐसा करने जा रहा था। हर सुबह जागने के बाद और कॉफ़ी पी रहा हूँ, लेकिन अखबार पढ़ने या नहाने से पहले या यहाँ तक कि मैं उचित कपड़े पहनकर अपनी मेज के पीछे बैठ गया और खर्च करने की कोशिश की 10 से 15 मिनट एक कविता के माध्यम से काम करना। समस्या यह थी कि मैं इसमें अच्छा नहीं था। जब मैं बैठ गया और कोशिश की लुइस कैरोल के जैबरवॉकी के साथ एक स्मृति महल को भरने के लिए, एक 28 पंक्ति कविता लगभग पूरी तरह से बकवास शब्दों से बनी है। मैं समझ नहीं पाया कैसे शानदार और स्लिथी टोव्स को छवियों में बदलना है, और समाप्त हो गया। बस रटकर कविता को याद कर रहा था, जो ठीक वैसा ही था जैसा मैं नहीं था कर रहा होगा। इसके बाद मैंने टी एस एलियट के the love song of J Alfred को आजमाया। प्रूफ रॉक, एक कविता जिसे मैं हमेशा पसंद करता था और जिसे मैं पहले से ही बिट्स में जानता था और टुकड़े। कमरे में महिलाएं आती हैं और चली जाती हैं, माइकल एंजेलो की बात कर रही हैं। मैं इसे कैसे भूल सकता था, या यूं कहें मुझे इसे कैसे याद रखना चाहिए था। क्या मेरा मतलब महिलाओं की छवि आने और जाने की बात करना था मेरे चाचा के बाथरूम में माइकल एंजेलो, और क्या होना चाहिए था हम शक्ल, या मैं महिलाओं की एक छवि बनाने वाला था। एक छवि आ रहा है, जाने की एक छवि, और माइकल एंजेलो की एक छवि। इवास अस्पष्ट, और यह हमेशा के लिए ले रहा था। यह स्मृति तकनीक, जो मैं बहुत आशाजनक लग रहा था, जबकि मैं इनके साथ स्तब्ध हो गया था सेंट्रल पार्क में बोल्डर, अब लगभग इतनी अच्छी तरह से काम नहीं कर रहे थे कि मैं था मेरे माता पिता के खाने में अकेला। मुझे लगा जैसे मैंने की एक चालाक जोड़ी पर कोशिश की थी दुकान पर स्नीकर्स, और अब जब मैंने उन्हें घर पर पहना था तो मेरे फफोले थे। स्पष्ट रूप से मुझे कुछ याद आ रहा था। मैंने रिटोरिका विज्ञापन हेरेनियम की अपनी नई अधिग्रहित प्रति की ओर रुख किया और उस खंड के लिए खोला गया है जो शब्दों के याद रखने पर चर्चा करता है। वास उम्मीद है कि यह कुछ संकेत दे सकता है कि मैं इतनी बुरी तरह असफल क्यों हो रहा था, लेकिन सभी 2000 साल पुरानी किताब सांत्वना दे सकती थी। याद रखना कविता और गद्य असाधारण रूप से कठिन है। लेखक स्वेच्छा से स्वीकार करते हैं, लेकिन ठीक यही बात है। वह बताते हैं कि पाठ सीखना करने योग्य है इसलिए नहीं कि यह आसान है, बल्कि इसलिए कि यह कठिन है। मेरा मानना है कि वे जो चाहते हैं बिना किसी परेशानी और परिश्रम के आसान काम करना पहले से ही प्रशिक्षित होना चाहिए अधिक कठिन चीजें, वह लिखते हैं। स्मृति तकनीकों के साथ घूमना शुरू करने के बाद मेरे पास अभी तक नहीं था जिस उद्यम को मैं शुरू कर रहा था उसके वास्तविक दायरे का कोई बोध। मैं अभी भी मेरी परियोजना को एक हानिरहित आकस्मिक प्रयोग के रूप में सोचा। सब मैं चाहता था पता था कि क्या मैं वास्तव में अपनी याददाश्त में सुधार कर सकता हूँ, और यदि हाँ, तो कैसे बहुत। मैंने निश्चित रूप से टोनी बोजान की चुनौती में प्रतिस्पर्धा करने की कोशिश नहीं की थी। यूएस मेमोरी चैंपियनशिप गंभीरता से। सबके बाद वहां से अधिक थे तीन दर्जन अमेरिकी मानसिक एथलीट जिन्होंने हर साल इस आयोजन के लिए प्रशिक्षण लिया, जो न्यूयॉर्क शहर में हर मार्च में होता है। कोई कारण नहीं था एक पत्रकार के बारे में सोचें जो कभी भी अपना सामाजिक सुरक्षा नंबर भूल जाता है, अमेरिका के शीर्ष मेमोरी गीक्स के खिलाफ प्रतिस्पर्धा कर सकता है। लेकिन जैसा कि मैं जल्द ही जाने, अंतर्राष्ट्रीय मेमोरी सर्किट पर अमेरिकी जमैका के लोगों की तरह है अंतर्राष्ट्रीय बोबस्लेडिंग सर्किट आसानी से सबसे शांतचित्त व्यक्ति प्रतियोगिता और संभवतः सबसे स्टाइलिश भी, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मंच हम तकनीक और प्रशिक्षण दोनों के मामले में वक्र के पीछे हैं। भले ही सर्वश्रेष्ठ अमेरिकी निमोनिस्ट सैकड़ों को याद कर सकते हैं एक घंटे में यादृच्छिक अंक, यूएस रिकॉर्ड अभी भी की तुलना में फीके हैं यूरोपीय। आमतौर पर उत्तरी अमेरिका में कोई भी मेमोरी स्पोर्ट नहीं लेता है गंभीरता से दुनिया से तीन महीने पहले शराब पीना बंद करने के लिए पर्याप्त चैंपियनशिप आठ बार के विश्व स्मृति विजेता डोमिनिक ओब्रायन की तरह करते थे, और इसके स्वरूप से कुछ प्रतियोगी इसमें संलग्न होते हैं कठोर शारीरिक प्रशिक्षण व्यवस्था जो बोजान अनुशंसा करती है।
एक अपने सबसे पहले मेरे लिए अवांछित सलाह आकार में आने की थी, कोई नहीं कॉड लिवर तेल के दैनिक गिलास नीचे करें या ओमेगा तीन की खुराक लें। केवल एक अमेरिकी चार बार के राष्ट्रीय चैंपियन स्कॉट हैगवुड ने कभी के एल सेवन में शामिल किया गया। भले ही अमेरिका ने अपनी राष्ट्रीय स्मृति चैंपियनशिप को के लिए चलाया हो, जब तक दुनिया के किसी भी देश में सर्वश्रेष्ठ अमेरिकी संस्मरणकर्ता के पास केवल एक हजार नौ सौ निन्यानवे में एक बार विश्व चैंपियनशिप के शीर्ष पांच में समाप्त हुआ। शायद यह हमारे राष्ट्रीय चरित्र के बारे में कुछ कहता है जो अमेरिका ने बनाया है। दुनिया के सबसे अच्छे प्रतिस्पर्धी संस्मरणकर्ताओं में से कोई भी नहीं कि हम उतने विस्तार से नहीं हैं जर्मनों के रूप में जुनूनी, ब्रिट्स के रूप में पाबंद या के रूप में प्रेरित के रूप में मलेशियाई। या हो सकता है जैसा कि एक यूरोपीय ने बड़ी विनम्रता से मुझे सुझाया था, अमेरिकियों ने यादों को खराब कर दिया है क्योंकि हम व्यस्त हैं भविष्य के साथ, जबकि अटलांटिक के दूसरी ओर के लोग अधिक हैं अतीत से संबंधित। कारण जो भी हो, यह स्पष्ट हो गया कि यदि मैं स्मृति की कला के बारे में अधिक जानना चाहता था, अगर मैं इसके साथ अध्ययन करना चाहता था, दुनिया में सबसे अच्छा मुझे यूरोप जाना था। माई फर्निश को प्रस्तुत करने के लिए मिश्रित सफलता के साथ संघर्ष करते हुए कई सप्ताह बिताए कविता के साथ स्मृति महल। मैंने सोचा कि कुछ मदद लेने का समय आ गया है, मेरे प्रयासों को अगले स्तर पर ले जाओ। साल भर की घटनाओं के दादा international memory circuit world memory championship जा रहा था। गर्मियों के अंत में ऑक्सफोर्ड, इंग्लैंड में आयोजित किया जाएगा। मैंने तय किया कि मुझे चाहिए जाने के लिए और डिस्कवर पत्रिका को मुझे एक लेख लिखने के लिए भेजने के लिए राजी किया प्रतियोगिता के बारे में। मैंने एक को फोन करके पूछा कि क्या मैं उसकी जगह पर दुर्घटनाग्रस्त हो सकता हूँ। ऑक्सफोर्ड उनका घरेलू मैदान था जहां वे बड़े हुए, कॉलेज गए और अब अपने माता पिता के साथ शहर में स्थित अपने देश की संपत्ति पर घर पर रहता था। बाहरी इलाके में एक सत्रहवीं शताब्दी के पत्थर के घर में जिसे मिल फार्म कहा जाता है। जब मैं मिल फार्म या बस द मिल्फ एर के रूप में कभी भी पहुंचा, इसे संदर्भित दुनिया से कुछ दिन पहले एक धूप गर्मी की दोपहर में मेमोरी चैंपियनशिप एर ने मुझे बधाई दी और मेरे बैग को उनके पास ले गए शयन कक्ष, वही जिसमें वह पला बढ़ा है। चारों ओर बिखरे हुए कपड़े के साथ फर्श और नौ दशकों के क्रिकेट पंचांग उनके बुक शेल्फ पर। फिर वह मुझे घर के सबसे पुराने विंग में ले गया, एक 400 वर्षीय परिवर्तित रसोई से जुड़ा हुआ पत्थर का खलिहान। कोने में एक पियानो था और छत से लिपटी रंग बिरंगे कपड़े, सालों से चली आ रही पार्टी के अवशेष ले जो कभी नीचे नहीं ले गए थे। कमरे के एक छोर पर एक लंबा था ताश के पत्तों के आठ डेक के साथ लकड़ी की मेज सिर पर व्यवस्थित। यह वह जगह है जहां मैं अभ्यास करता हूँ, ईर ने कहा, और एक बालकनी की ओर इशारा किया जो झुकी हुई थी खलिहान के ऊपरी भाग में।
द्विआधारी अंकों की छवियाँ नीचे आती हैं, वे सीढ़ियाँ वहाँ पर, ठीक पूरे कमरे में। यह ठीक वही है जहाँ आप व्यायाम करने के लिए एक स्मृति विजेता की अपेक्षा करें, है ना? रात के खाने से पहले ईर के नाम का एक पुराना बचपन का दोस्त टिम्मी रुक गया है लौटने के लिए। ईर और मैं उसके साथ बातचीत करने वाली मेज पर उसे खोजने के लिए नीचे आए। ईर के माता और पिता, टीन और रॉड, जबकि उनकी सबसे छोटी बहन फोबे, रसोई द्वीप पर बगीचे से कटी हुई सब्जियाँ। टिम्मी अब भाग गया एक ऑनलाइन आवेदन विकास कंपनी। वह एक में चला गया था बीएमडब्ल्यू, एक कुरकुरा पोलो शर्ट पहनी थी और एक गर्म तन था। टीन ने मेरा परिचय कराया और हँसी के साथ समझाया कि एड मेरा था स्मृति प्रशिक्षक। टिम्मी को विश्वास नहीं हो रहा था कि एड अभी भी खेल रहा है यह सब स्मृति सामान। उसे लेते हुए काफी समय नहीं हुआ था कुआलालंपुर के लिए पागल यात्रा। एडवर्ड, क्या आप बिल्कुल घबराए हुए हैं कि आपका नया छात्र आपसे आगे निकल जाएगा? टीन से पूछा। ज्यादातर यह उसके बेटे को काटने के लिए लग रहा था। मुझे नहीं लगता कि किसी को इसके बारे में बहुत चिंतित होने की जरूरत है, मैंने कहा। ठीक है, मुझे लगता है कि यह शिक्षा के लिए एक जबरदस्त झटका होगा, एडो ने कहा गर्व से। क्या आपको लगता है कि आप एड को नौ से पाँच की नौकरी दे सकते हैं? रॉब ने टिम्मी से पूछा। एड हंसे। हाँ, आप जानते हैं, शायद मैं स्मृति प्रशिक्षण दे सकता हूँ अपने कर्मचारियों के लिए पाठ्यक्रम। आप प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, टीन ने पेशकश की। मुझे नहीं पता कि कैसे प्रोग्राम करना है। आपके पिता आपको पढ़ा सकते हैं। रॉब ने एक हज़ार नौ सौ नब्बे के दशक में कंप्यूटर सॉफ्टवेयर डिजाइन करके एक छोटा सा भाग्य बनाया और कम उम्र में अवकाश और विलक्षण गतिविधियों के जीवन के लिए सेवानिवृत्त हुए। वह है एक अभ्यास करने वाला, मधुमक्खी पालन करने वाला और माली और मिल फर्म को बंद करना चाहता है अपने प्राचीन जल अधिकारों का प्रयोग करके और स्थापित करके विद्युत ग्रिड घर से चलने वाली नाले में जल विद्युत जनरेटर। टीन सिखाता है एक स्थानीय स्कूल में विकासात्मक रूप से विकलांग बच्चे और एक उत्साही पाठक हैं और टेनिस खिलाड़ी। वह ज्यादातर एड की सनक के प्रति सहनशील है, लेकिन यह भी पूरी तरह से उम्मीद है कि एड किसी दिन अपनी काफी प्रतिभाओं को निर्देशित कर सकता है एक अधिक केंद्रित और शायद सामाजिक रूप से उपयोगी दिशा भी। कानून के बारे में क्या, एडवर्ड? उसने पूछा। मैं कानून को एक शून्य राशि का खेल मानता हूँ और इसलिए एक व्यर्थ उपयोग एक जीवन का, ईर ने कहा। वकील होने में अच्छा होने का मतलब केवल पर औसत अधिकतम अन्याय। ईर मेरे पास झुक गया। मैं काफी हुआ करता था जब मैं 18 वर्ष का था तब होनहार युवक। इसने फोबे को झंकार करने के लिए प्रेरित किया। तेरह की तरह अधिक। जब ईद बाथरूम में था, मैंने रॉब से पूछा कि क्या वह निराश होगा।
अगर उनका बेटा अगला टोनी बोजान बन गया, जो एक काल्पनिक रूप से धनी था स्वयं सहायता गुरु। रॉब ने कुछ सेकंड के लिए सवाल पर विचार किया और स्ट्रोक किया उसकी थोड़ी। मुझे लगता है कि अगर वह बैरिस्टर बन जाता है तो मैं उसे पसंद करूँगा। अगली सुबह, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के परीक्षा हॉल में, जो था दुनिया के बेहतरीन स्मृतिकारों की मेजबानी करते हुए, ईर को पूरे देश में फैलाया गया था चमड़े का सोफा, चमकीले पीले रंग की टोपी और शब्दों वाली टी शर्ट पहने हुए। किक्स असर, उसके सीने पर बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है। ऊपर खुद की खतरनाक लोहे की तस्वीर, कराटे किक का एक कार्टून और पेटी महिला मुख्यालय की एक तस्वीर। निम्न के अलावा अपने विरोधियों के साथ एक डराने धमकाने वाली बकवास बात करते हुए वह समझाया गया है। वे तीन शब्द, एक किक्सेस, एक स्मारक हैं जो मदद करता है उसे 220 नंबर याद है वह सिगरेट पी रहा था वह नहीं करता खेल के शारीरिक प्रशिक्षण भाग को बहुत गंभीरता से लें और गर्मजोशी से प्रत्येक प्रतियोगी का अभिवादन करते हुए वे दरवाजे पर ढल रहे थे। वह मुझे सूचित किया कि चूँकि हमने आखिरी बार एक दूसरे को देखा था, इसलिए उन्होंने अनिश्चित काल के लिए लिया था अन्य परियोजनाओं को आगे बढ़ाने के लिए पेरिस में अपने पीएचडी कार्यक्रम से अनुपस्थिति की छुट्टी। उन्होंने मुझे यह भी बताया कि ऑक्सफोर्ड माइंड के लिए उनकी और लुकास की बड़ी योजनाएँ हैं। अकादमी अस्थायी रूप से तब पटरी से उतर गई थी, जब यूएस चैंपियनशिप में लुकास ने आग से सांस लेने वाले स्टंट में अपने फेफड़ों को बुरी तरह से खराब कर दिया। गलत मेमोरी चैंपियनशिप पैथोलॉजिकल रूप से प्रतिस्पर्धी घटनाएँ हो सकती हैं। और एक ने अपनी वैनिटी टी शर्ट को डोंग के अभियान के हिस्से के रूप में वर्णित किया। डराने धमकाने के उद्देश्य से आमतौर पर बीच में भोज की गुणवत्ता को ऊपर उठाना, प्रतियोगियों विशेषकर जर्मनों के साथ। इसके लिए उन्होंने दिखाया था एक चुटीले एक पेज के आंकड़े पत्र की प्रतियों के साथ चैंपियनशिप में ऊपर की वह प्रेस और साथी प्रतिस्पर्धियों को सौंप रहा था। यह वर्णित है उनका चरित्र तीसरे व्यक्ति में अपरिवर्तनीय, तेज तर्रार के लिए तैयार, कुछ भी विशेष कर कल और उसका प्रशिक्षण शासन अर्ली राइज, योग, स्किपिंग, सुपरफूड ब्लूबेरी और कॉडलिवर ऑयल सहित चार घंटे का प्रशिक्षण, प्रतिदिन दो गिलास वाइन पोटेशियम से भरपूर मिट्टी से दक्षिणी फ्रांस में लैंगेडोक रूसिलन तीस मिनट का प्रतिबिंब हर शाम सूर्यास्त के समय, एक पत्रिका ऑनलाइन रखते हुए। यह नोट किया गया कि उसका अद्वितीय क्षमताओं में स्पष्ट सपने देखना और तांत्रिक सेक्स शामिल हैं। यह भी वर्णित है टोनी बुजन एक चैंपियन बॉलरूम डांसर और मेरे लिए एक संरक्षक के रूप में पूरे यौवन के दौरान और प्रतिस्पर्धी स्मृति के भविष्य पर उनके विचार। उम्मीद है कि यह 2020 से पहले एक ओलंपिक खेल होगा, जब वह योजना बना रहा है।
सिनेस्थीशिया और बुढ़ापा के जीवन के लिए सेवानिवृत्त। उसके बाद के लिए उसकी योजनाएँ चैंपियनशिप, पश्चिमी शिक्षा में क्रांति। उनके बगल में सोफे पर बैठना विश्व की महान स्मृति थी चैंपियन बेन प्रिमोर, एक ऐसा व्यक्ति जिसे उस क्षण तक मैं केवल जानता था गूगल और मिथक के माध्यम से। मैंने सुना था कि वह ताश खेलना याद कर सकता है जितनी तेज़ी से वह उन्हें पलट सकता था। बेन ने पहना हुआ पहना हुआ एक मछली, दो, fish, red fish, blue fish dog, सीस टी शर्ट बुरी तरह से खिंचे हुए कॉलर के साथ, और एक फैनी पैक। वह एक विशाल चौड़े किनारे वाला काला भी खेल रहा था। ऑस्ट्रेलियाई स्टीयर हाइड अंडरटेकर की टोपी जिसे उसने पहनने का दावा किया था पिछले छह वर्षों से हर दिन। यह मेरी नौटंकी है, उन्होंने धीरे से कहा। यह का हिस्सा है, मेरी आत्मा। उनके चरणों में शब्दों के साथ एक गुलाबी और काले रंग का बैग बैठा था। पंप it up, पीठ पर भित्ति चित्रित। उन्होंने हमें सूचित किया कि बीस अंदर ताश खेलने के दो डेक, जिसे वह अगले को याद करने का इरादा रखता था एक घंटे में दिन। अपने गंजे सिर के साथ, घड़ी दाढ़ी, चेहरा निगलने वाला चश्मा और चौड़ा आँखें खोजते हुए बेन लगभग एक आर क्रम के बाहर एक आकृति की तरह लग रहा था कार्टून। यहाँ तक कि उसके पास वही कंधे और लूपी अकड़ भी थे। टेनिस उसके फटे हुए चमड़े के जूतों के तलवों को फ्लिप फ्लॉप की तरह उसके पैरों के नीचे थप्पड़ मार दिया। वह एक सौम्य, थोड़े नाक वाले यॉर्कशायर लहजे के साथ बोला, जिसने मेरे को में बदल दिया मुझे। मुझे अपनी आवाज़ से नफरत है। उन्होंने यह बताते हुए कहा कि वह इतने पिंजरे में क्यों थे। पिछले हफ्तों के दौरान मेरे फ़ोन कॉल वापस करने के बारे में सबसे पहले में से एक अपने बारे में कुछ जानकारी जो उन्होंने मेरे साथ साझा की वह यह थी कि माना जाता है कि वह इंग्लैंड का सबसे कम उम्र का कॉलेज ड्रॉप आउट था। मुझे भर्ती कराया गया था टेम्स विश्वविद्यालय में किंगस्टन जब मैं सत्रह वर्ष का था, लेकिन मैं बाहर हो गया छह महीने के बाद। अब मैं अट्ठाईस का हूँ, जो थोड़ा निराशाजनक है। मैं हूँ स्मृति खेलों के बूढ़े आदमी की तरह महसूस करना शुरू कर दिया। तुम्हें पता है, मैं उनमें से एक था गर्म नवागंतुक एक बार। दुर्भाग्य बेन का पीछा करने लगता है। उसका वहाँ होने का कोई इरादा नहीं था वर्ल्ड मेमोरी चैंपियनशिप। इसके बजाय उन्होंने पिछले छह महीने समर्पित किए थे गणितीय स्थिरांक पाई के पहले पचास हजार अंक याद करने के लिए, जो उन्होंने माइंड स्पोर्ट्स ओलंपियाड में एक सप्ताह तक चलने वाले उत्सव में पाठ करने की योजना बनाई। वर्ल्ड मेमोरी चैंपियनशिप के एक हफ्ते बाद होने वाले बोर्ड गेम्स। यह एक नया विश्व रिकॉर्ड होता, लेकिन एक अस्पष्ट जापानी अकीरा हारागुची नाम का स्मारक कहीं से भी उभरा था। एक महीने पहले ही तिरासी हजार चार सौ इकतीस अंक याद कर लें।
उसे 16 घंटे लगे और 28 मिनट उन्हें सुनाने के लिए। बेन ने उपलब्धि के बारे में पढ़ा इंटरनेट पर और अपनी योजनाओं का पुनर्मूल्यांकन करने के लिए मजबूर किया गया। कोशिश करने के बजाय एक और तैंतीस हज़ार चार सौ बत्तीस अंक सीखे। उन्होंने हार मान ली और खुद को फिर से समर्पित कर दिया विश्व स्मृति चैंपियन के रूप में अपने खिताब का बचाव। उन्होंने लगभग हर खर्च किया था स्मृति महलों की सफ़ाई के लिए पिछले छह सप्ताह का खाली समय पीआई को समर्पित किया गया है। कड़ी मेहनत के महीनों को पूर्ववत कर दिया ताकि वह पुनः उपयोग कर सके स्मृति चैंपियनशिप में महलों। मेमोरी सर्किट पर अधिकांश मानसिक एथलीट खेल में आए थे, उसी तरह मैंने किया। उन्होंने एक बार किसी को अपमानजनक स्मृति करते देखा था स्टंट, सोचा कि यह अच्छा है, इसके पीछे की चाल सीखी और फिर घर चला गया और खुद इसे आजमाया। लेकिन बेन एक महत्वपूर्ण कदम चूक गया। उसने देखा किसी ने ताश खेलना याद किया और सोचा कि यह अच्छा है और चला गया घर और खुद कोशिश की, लेकिन किसी ने उसे कभी नहीं बताया कि यह कैसे किया गया। किसी भी तकनीक का उपयोग किए बिना वह बस ताश के पत्तों को देखता रहा और फिर से जब तक वे उसके मस्तिष्क पर अंकित नहीं हो जाते। और अद्भुत बात यह है कि वह अपने खाली समय में कई महीनों तक ऐसा करता रहा, जिसके तहत यह धारणा कि अंततः वह निश्चित रूप से इसमें अच्छा होगा। उसे आखिरकार अपना समय मिल गया पंद्रह मिनट तक शुद्ध रटना याद रखना। कई मायनों में एक उपलब्धि बत्तीस सेकंड के अपने विश्व रिकॉर्ड समय की तुलना में अधिक प्रभावशाली तकनीक। यह तब तक नहीं था जब तक वह अपनी पहली विश्व स्मृति में नहीं दिखा था चैंपियनशिप 2000 में कि उन्हें मेमोरी पैलेस के बारे में पता चला। बाद में घटनाओं का पहला दिन समाप्त हो गया, वह अंतिम स्थान के निकट समाप्त हो गया। वह गया एक किताबों की दुकान, टोनी भोजन की किताबों में से एक खरीदी, तय किया कि यह था कुछ ऐसा जिसके लिए उसके पास एक प्रतिभा थी, और अपने सभी के बारे में भूल गया पाठ्येतर रुचियां, जिनमें से प्रत्येक को देखने की उनकी आजीवन खोज शामिल है। वार्नर ब्रदर्स के बीच बने एक हज़ार एक नाटकीय रूप से जारी कार्टून एक हज़ार नौ सौ तीस और एक हज़ार नौ सौ अड़सठ Ben how to be clever नामक पुस्तक पर काम कर रहे थे, जो पाठकों को सिखाता है कि किसी भी तारीख के लिए सप्ताह के दिन की गणना कैसे करें, इतिहास, ताश के पत्तों के डेक को कैसे याद किया जाए और आईक्यू टेस्ट को कैसे घोटाला किया जाए। पुस्तक लोगों को यह सोचने के बारे में है कि आप वास्तव में बिना दिमागी हैं, अपनी बुद्धि बढ़ाओ, उन्होंने मुझसे कहा। समस्या यह है कि मैंने लिखा नहीं है बहुत अधिक, क्योंकि मेरे पास करने के लिए हमेशा अधिक महत्वपूर्ण चीजें होती हैं, जैसे घड़ी कार्टून। अगर मैंने आपके जीवन को बेहतर बनाने के बारे में एक गंभीर किताब लिखने की कोशिश की तो मैं इस पर बकवास करें, क्योंकि मुझे इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं है कि मैं अपने को कैसे सुधारूं। जिंदगी। विश्व चैंपियनशिप में बेन का खिताब लेने के लिए पसंदीदा रॉक।
गुंथर कार्स्टन, गंजा, कोणीय तैंतालीस वर्षीय गॉडफादर जर्मन मेमोरी स्पोर्ट, जिसने तब से हर जर्मन राष्ट्रीय प्रतियोगिता जीती थी एक हज़ार नौ सौ अट्ठानबे। गुंथर ने जो सीखा वह उसकी मानक वर्दी पहने हुए दिखाई दिया। काले ईयरमफ और धातु के धूप के चश्मे की एक आकर्षक जोड़ी जिसका अंदरूनी भाग दो छोटे पिन होलों को छोड़कर पूरी तरह से टेप कर दिया गया है। बाहरी उत्तेजनाएँ, जैसा कि गंथर उन्हें कहते हैं, याद रखने वाले के बाइट नॉयर हैं। एक सेवानिवृत्त डेनिश निमोनिस्ट हॉर्स ब्लाइंडर्स पहनकर प्रतिस्पर्धा करते थे ही उन्होंने एक सोने की बेल्ट बक्सुआ भी पहनी थी, जिस पर उनके आद्याक्षर, एक सोने की चेन थी, उसकी तंग सफ़ेद टी शर्ट और काली नाविक पैंट जो नीचे की तरफ़ भड़की हुई थी। गुंथर ने मुझे बताया कि कॉलेज में वह निसान कारों के लिए एक फ़ोटो मॉडल था, और इस पर निर्भर करते हुए कि आपने किस तरह से देखा, वह एक जेम्स में खलनायक की तरह लग रहा था बॉन्ड मूवी या एजिंग फिगर स्केटर। वह भयानक शारीरिक आकार में था, और था, मैं जल्द ही सीखूँगा, एक भयंकर प्रतियोगी। इस तथ्य के बावजूद कि एक उसके पैर दूसरे से थोड़े छोटे हैं, बचपन की हड्डी से रोग वह नियमित रूप से दौड़ता है और जीतता है। मध्यम आयु वर्ग के लिए घटनाओं को ट्रैक करता है। पुरुष, वह अपने साथ एक बंद, चमकदार धातु का सूटकेस भरा हुआ था ताश के पत्तों के 20 से 30 डेक के बीच, जिसकी उसने योजना बनाई थी। याद रखना वह मुझे ठीक ठीक संख्या नहीं बताएगा, डर है कि यह वापस मिल जाएगा बेन प्रिडमोर को। वास्तविक प्रतियोगिता में से एक में एक बड़े ओक पैनल वाले कमरे में हुई थी। लंबी गॉथिक खिड़कियों और बड़े आकार वाली ऑक्सफोर्ड की पुरानी इमारतें, लिचफील्ड के तीसरे अर्ल और डर्बी के चौदहवें अर्ल के चित्र। टेनिस कमरे को स्कूल वर्ष के दौरान की तुलना में अलग तरीके से व्यवस्थित नहीं किया गया था, जब इसका उपयोग ऑक्सफोर्ड के स्नातक छात्रों को परीक्षा देने के लिए किया जाता था। वहाँ चार दर्जन डेस्क थे, जिनमें से प्रत्येक में छह इंच लंबी डिजिटल स्टॉप वॉच थी, इसके साथ जुड़ा हुआ है, जिसका उपयोग के अंतिम और सबसे रोमांचक कार्यक्रम के लिए किया जाएगा। प्रतियोगिता स्पीड कार्ड, जब प्रतियोगी एकल करने के लिए दौड़ लगाते हैं जितनी जल्दी हो सके स्मृति में ताश खेलने का डेक। यूएस चैंपियनशिप के विपरीत, जिसमें केवल पाँच इवेंट होते हैं, कोई भी स्थायी नहीं। पंद्रह मिनट से अधिक लंबी विश्व स्मृति चैंपियनशिप अक्सर होती है, एक मानसिक डिकैथलॉन के रूप में जाना जाता है। इसकी दस घटनाएँ, जिन्हें विषय कहा जाता है, स्पैन तीन भीषण दिन और प्रत्येक प्रतियोगियों की यादों का थोड़ा परीक्षण करता है। अलग तरीका, प्रतियोगियों को पहले अप्रकाशित को याद रखना होगा। कई पृष्ठों में फैली कविता, यादृच्छिक शब्दों के पृष्ठ रिकॉर्ड, 280 इंच 15 मिनट द्विआधारी अंकों की सूची रिकॉर्ड, 30 मिनट में एक सौ चालीस ताश के पत्तों का फेरबदल, ऐतिहासिक तिथियों की सूची और नाम और चेहरे के कुछ विषयों, जिन्हें स्पीड इवेंट कहा जाता है, परीक्षण करते हैं कि कितना प्रतियोगी पाँच मिनट में याद कर सकते हैं। रिकॉर्ड चार सौ पाँच अंक। दो मैराथन अनुशासन परीक्षण करते हैं कि कार्ड के कितने डेक और यादृच्छिक अंक हैं। एक घंटे में याद कर सकते हैं। रिकॉर्ड 2080 अंक और कार्ड के 27 डेक। पहली वर्ल्ड मेमोरी चैंपियनशिप पॉश एथेनियम में आयोजित की गई थी एक हज़ार नौ सौ इक्यानवे में लंदन में क्लब। टोनी बोजन याद करते हैं, मैंने सोचा, यह पागल है। हम क्रॉसवर्ड चैंपियनशिप हैं। हमारे पास स्क्रैबल चैंपियनशिप है। हम शतरंज, ब्रिज, पोकर, ड्राफ्ट, कैनास्टा और गो चैंपियनशिप हैं। हम विज्ञान मेला चैंपियनशिप हो। और सबसे बड़े के लिए, सबसे सभी मानव संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं का मूल, स्मृति, कोई नहीं है चैंपियनशिप। वह यह भी जानता था कि विश्व स्मृति चैंपियन का विचार मीडिया के लिए एक अनूठा आकर्षण होगा और प्रचार करने का एक समझदार तरीका होगा दिमागी प्रशिक्षण पर उनकी किताबें। अपने दोस्त रेमंड कीने की मदद से, एक ब्रिटिश शतरंज ग्रैंड मास्टर जो द टाइम्स लंदन बोजान के लिए दैनिक शतरंज कॉलम लिखता है, कुछ मुट्ठी भर लोगों को पत्र भेजे जिन्हें वह जानता था कि इसमें शामिल थे स्मृति प्रशिक्षण और प्रतियोगिता के विज्ञापन में द टाइम्स में एक विज्ञापन चलाया। क्रिएटन नाम की एक मनोरोग नर्स सहित सात लोगों ने दिखाया कार्वेलो जिन्होंने हर स्मिथ के टेलीफोन नंबर को याद किया था। मिडिल सबरा फोन बुक और ब्रूस बामर नाम का एक अन्य व्यक्ति जो एक बार में 2000 विदेशी शब्दों को याद करने का रिकॉर्ड बनाया था। दिन कई प्रतियोगियों ने टक्सीडो पहन रखा था। प्रतियोगी अब इतने सख्त ड्रेस कोड का पालन नहीं करते हैं, लेकिन चैंपियनशिप के बारे में बाकी सब कुछ तब से कहीं अधिक गंभीर हो गया है। एक हज़ार नौ सौ इक्यानवे एक दिवसीय प्रतियोगिता के रूप में जो शुरू हुआ था, वह अब पूरे में फैल गया है। सप्ताहांत तीन दिवसीय स्मृति डेकाथलॉन में सभी विषयों में से पहले दिन में से एक कविता सबसे सार्वभौमिक रूप से खूंखार है। वजह से कविता याद करने के मेरे अपने लड़खड़ाते प्रयास, यह एक ऐसी घटना थी जिसे मैंने सबसे करीब से देखना चाहता था। हर साल गुंथर की लॉबी होती है प्रतियोगिता से त्रस्त घटना, या कम से कम नियमों के साथ प्रतिस्थापित किया गया है अधिक जैसा कि वह कहते हैं उद्देश्य, लेकिन कविता वह जगह है जहां याद शुरू हुई और इसे चैंपियनशिप से काटने के लिए क्योंकि कुछ प्रतियोगियों को लगता है यह मुश्किल प्रतियोगिता के अंतर्निहित आधार के विपरीत चल सकता है कि याद रखना एक रचनात्मक और मानवीय प्रयास है। तो हर साल एक नई पहले अप्रकाशित कविता दुनिया के लिए कमीशन की गई है। चैंपियनशिप प्रतियोगिता के पहले कुछ वर्षों के लिए शुरुआत में नब्बे के दशक में यह कविता ब्रिटिश कवि पुरस्कार विजेता टेड ह्यूजेस द्वारा लिखी गई थी, जिसे टोनी बोजन एक पुराने दोस्त के रूप में वर्णित करते हैं। ह्यूज की मृत्यु के बाद से एक हज़ार नौ सौ अट्ठानवे कविता खुद बोजान ने लिखी है।
इस वर्ष की 108 पंक्ति मुक्त कविता भेंट, जिसका शीर्षक मिसरारे है, शीर्षक संग्रह से आया है टेर के लिए यह शुरू किया। ब्रह्मांड में अधिकांश चीजों के साथ मैं खुश हूँ। सुपरनोवा हॉर्स हेड नेबुला केकड़ा प्रकाश वर्षा बड़े बादल वो हैं सितारों का गर्भ। यह उन कई चीजों को सूचीबद्ध करने के लिए चला गया जिनके बारे में टोनी बोजन खुश थे, जिनमें शामिल हैं भगवान की जमने वाली गेंदें, और समाप्त हुई। मैं खुश नहीं हूँ, वह टेडो मारा हुआ। प्रतिस्पर्धियों के पास उतनी ही पंक्तियों को याद करने के लिए पंद्रह मिनट का समय था संभव है, और फिर उन्हें कागज की एक खाली शीट पर लिखने के लिए आधा घंटा। में एक लाइन के लिए पूर्ण क्रेडिट प्राप्त करने के लिए इसे पूरी तरह से नीचे तक प्रस्तुत किया जाना था, प्रत्येक बड़े अक्षर और विराम चिन्ह। प्रतियोगी जो विफल रहे इस बात को रेखांकित करें कि लेखक कितना खुश नहीं था या जिसने गलती से सोचा था कि टेर पूंजी के बिना मृत थाड़ी को कुल अंक का केवल आधा मिलेगा उस लाइन के लिए। पाठ या भाषण के एक टुकड़े को याद करने का सबसे अच्छा सवाल है सहस्राब्दियों से परेशान स्मृति चिन्ह। प्राचीनतम स्मृति ग्रंथों का वर्णन किया गया है दो प्रकार के स्मरण, मेमोरिया रेरम और मेमोरिया वर्बोरम, चीजों के लिए स्मृति और शब्दों के लिए स्मृति। किसी पाठ या के पास आने पर भाषण कोई सार को याद करने की कोशिश कर सकता है या कोई याद रखने की कोशिश कर सकता है शब्दशः। रोमन लफाजी शिक्षक क्विंटिलियन ने यादों को देखा वर्बोरम इस आधार पर कि इतनी बड़ी संख्या में चित्र बनाना था न केवल अक्षम, क्योंकि इसके लिए एक विशाल स्मृति महल की आवश्यकता होगी, लेकिन अस्थिर भी। अगर भाषण के लिए आपकी याददाश्त हर शब्द को जानने पर टिकी है, तब न केवल आपके पास याद रखने के लिए बहुत कुछ था, बल्कि यदि आप एक भी भूल गए शब्द, आप अंत में अपनी स्मृति महल के एक कमरे में फंस सकते हैं जो घूर रहा है एक खाली दीवार पर, खो गया और आगे बढ़ने में असमर्थ। सिसेरो ने सहमति व्यक्त की कि भाषण को याद रखने का सबसे अच्छा तरीका बिंदु दर बिंदु है, मेमोरिया रेरम का उपयोग करके शब्द दर शब्द नहीं। अपने डी ओराटोर में उन्होंने सुझाव देता है कि भाषण देने वाले एक वक्ता को इसके लिए एक छवि बनानी चाहिए, प्रत्येक प्रमुख विषय को वह कवर करना चाहता है और उन छवियों में से प्रत्येक को एक पर रखें। ठिकाना दरअसल शब्द विषय ग्रीक शब्द टोपोस या जगह से आया है। वाक्यांश पहले स्थान पर स्मृति की कला से एक अवशेष है। शब्दों का सही स्मरण कुछ ऐसा है जो हमारे दिमाग में बहुत अच्छा नहीं है, पर कांग्रेस की वाटरगेट सुनवाई में प्रसिद्ध एक तथ्य एक हजार नौ सौ तिहत्तर सीनेट वाटरगेट इन्वेस्टिगेशन के समक्ष अपनी गवाही में समिति अध्यक्ष रिचर्ड निक्सन के वकील जॉन डीन ने रिपोर्ट की आवरण से संबंधित दर्जनों सभाओं की सामग्री पर कांग्रेसी ब्रेक-इन के ऊपर राष्ट्रपति की चिंता और समिति की खुशी के लिए डीन शब्दशः दोहराए गए कई वार्तालापों को दोहराने में सक्षम थे। ओवल ऑफिस में जगह।
उनकी यादें इतनी विस्तृत और प्रतीत होती हैं, इतना सटीक कि पत्रकार उन्हें मानव टेप रिकॉर्डर कहने लगे। पर उस समय यह अभी तक सामने नहीं आया था कि एक वास्तविक टेप था। ओवल ऑफिस में डीन की बातचीत को रिकॉर्ड करने वाला रिकॉर्डर स्मृति से पुनर्निर्मित, जबकि देश के बाकी हिस्सों ने इसके राजनीतिक निहितार्थों पर ध्यान दिया। उन टेप रिकॉर्डिंग मनोवैज्ञानिक उलरिक नीसर ने उन्हें एक के रूप में देखा मूल्यवान डेटा ट्रोव। नीसर ने रिकॉर्डिंग के टेप की तुलना की डीन की गवाही के साथ और विश्लेषण किया कि डीन की याददाश्त सही क्या है और यह क्या गलत हुआ। इतना ही नहीं, डीन को विशिष्ट उद्धरण याद नहीं थे सही ढंग से, अर्थात वर्बोरम वह अक्सर ठीक से भी नहीं करता था जो चर्चा की गई थी उसका सार याद रखें रेरम। लेकिन तब भी जब उसका अलग अलग एपिसोड में यादें गलत थीं। नीसर ने नोट किया, एक है जिस अर्थ में वह बिल्कुल सही था। उनकी गवाही के प्रमुख विषय सभी सटीक थे। निक्सन चाहते थे कि कवर अप सफल हो। वह प्रसन्न हुआ जब यह ठीक हो गया। जब वह सुलझने लगा तो वह परेशान हो गया। वह था अवैध गतिविधियों पर विचार करने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं यदि वे अपनी शक्ति का विस्तार करेंगे या उसके शत्रुओं को चकमा दे। जॉन डीन ने गलत तरीके से पेश नहीं किया, तर्क दिया नीसर। उन्होंने विवरण गलत पाया, लेकिन उन्होंने महत्वपूर्ण चीजें सही पाई। जब हम बातचीत को फिर से गिनने की कोशिश करते हैं तो हम सभी ऐसा ही करते हैं, क्योंकि विशेष प्रशिक्षण के बिना हमारी यादें केवल बड़े पर ध्यान देती हैं। चित्र, यह समझ में आता है कि हमारा दिमाग उसी तरह काम करेगा। दिमाग महंगा है अंग, यद्यपि यह शरीर के द्रव्यमान का केवल दो प्रतिशत भाग लेता है। यह आपका उपयोग करता है हम जितनी ऑक्सीजन सांस लेते हैं उसका पांचवां हिस्सा, और यहीं पर हमारे सभी ऑक्सीजन का एक चौथाई हिस्सा होता है ग्लूकोज जल जाता है। मस्तिष्क सबसे ऊर्जावान रूप से महंगा टुकड़ा है हमारे शरीर में उपकरणों की, और प्राकृतिक द्वारा बेरहमी से सम्मानित किया गया है उन कार्यों में कुशल होने के लिए चयन जिनके लिए यह विकसित हुआ। कोई कह सकता है कि हमारे तंत्रिका तंत्र के पूरे बिंदु संवेदी अंगों से जो खिलाते हैं न्यूरॉन्स के ग्लोब की जानकारी जो इसकी व्याख्या करती है की भावना विकसित करना है वर्तमान में क्या हो रहा है और भविष्य में क्या होगा, ताकि हम सर्वोत्तम संभव तरीके से प्रतिक्रिया दे सकते हैं। भावनाओं को दूर भगाओ, दार्शनिक, न्यूरोसिस और सपने, और हमारे दिमाग सबसे अधिक रिडक्टिव सेंस, मौलिक रूप से भविष्यवाणी और नियोजन मशीन है, और कुशलता से काम करने के लिए उन्हें संभव की अराजकता में व्यवस्था ढूंढनी होगी। यादें इंद्रियों के माध्यम से बड़ी मात्रा में डेटा डालने से हमारे दिमाग को शीघ्रता से छानबीन करनी चाहिए कि कौन सी जानकारी में कुछ होने की संभावना है भविष्य को प्रभावित करते हुए उस पर ध्यान दें और शोर को अनदेखा करें। बहुत सारे अराजकता जिसे हमारा दिमाग फिल्टर करता है वह शब्द है क्योंकि अधिक बार नहीं, द वास्तविक भाषा जो एक विचार व्यक्त करती है वह सिर्फ खिड़की की रेसिंग है। क्या मायने रखता है रेस, उन शब्दों का अर्थ। और यही हमारा दिमाग है, याद करने में बहुत अच्छे हैं। वास्तविक जीवन में ऐसा बहुत कम होता है कि किसी से पूछा जाता है कांग्रेस के बयानों और कविता के बाहर विज्ञापन क्रिया को याद करें। एक अंतर्राष्ट्रीय स्मृति प्रतियोगिता में कार्यक्रम इतिहास की घड़ी की आखिरी टिक तक सांस्कृतिक प्रसारण का मतलब मौखिक था प्रसारण और कविता मुंह से कान तक सिद्धांत था सूचना को अंतरिक्ष में और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ले जाने का माध्यम। अगला मौखिक कविता केवल सुंदर या महत्वपूर्ण बताने का एक तरीका नहीं थी, कहानियां या कल्पना को फ्लेक्स करने की। यह था क्लासिक एरिक का तर्क है हैवलॉक, उपयोगी ज्ञान का एक विशाल भंडार, एक प्रकार का नैतिकता, राजनीति, इतिहास और प्रौद्योगिकी का विश्वकोश जो प्रभावी नागरिक को अपने शैक्षिक उपकरण के मूल के रूप में सीखने की आवश्यकता थी। महान मौखिक कार्यों ने एक साझा सांस्कृतिक विरासत को प्रसारित किया, जिसे में आयोजित किया गया था बुक शेल्फ पर नहीं, बल्कि दिमाग में आम है। मौखिक संस्कृतियों में व्यावसायिक संस्मरण मौजूद रहे हैं पीढ़ियों के माध्यम से उस विरासत को प्रसारित करने के लिए। दुनिया भारत में एक संपूर्ण पुजारियों के वर्ग पर वेदों को पूर्ण रूप से याद करने का आरोप लगाया गया था। सत्य के प्रति निष्ठा। पूर्व इस्लामिक अरब में रविस के नाम से जाने जाने वाले लोगों को अक्सर जोड़ा जाता था आधिकारिक यादगार के रूप में कवियों के लिए। बुद्ध की शिक्षाओं को पारित किया गया मौखिक परंपरा की एक अटूट श्रृंखला में चार शताब्दियों तक नीचे रहे जब तक कि वे थे पहली शताब्दी ईसा पूर्व में श्रीलंका में लेखन के लिए प्रतिबद्ध और सदियों से किराए के टेप रिकॉर्डर का एक समूह जिसे तन्नईम कहा जाता है शाब्दिक रूप से पाठक यहूदी समुदाय की ओर से मौखिक कानून को याद किया। पश्चिमी परंपरा के मौखिक कार्यों में सबसे प्रसिद्ध और सबसे पहले व्यवस्थित रूप से अध्ययन किया गया है होमर ओडिसी और इलियड थे। इन दो कविताएं संभवतः पहली यूनानी भाषा में लिखी गई हैं। वर्णमाला लंबे समय से साहित्यिक कट्टरपंथियों के रूप में आयोजित की गई थी। हालांकि यहाँ तक कि उन्हें उन मौलों के रूप में मनाया जाता था जिनकी सभी साहित्य को आकांक्षा करनी चाहिए। होमर की उत्कृष्ट कृतियां भी लंबे समय से विद्वानों की बेचैनी का स्रोत रही हैं। शुरुआती आधुनिक आलोचकों ने महसूस किया कि वे किसी तरह गुणात्मक थे, उसके बाद आने वाली हर चीज से अलग, थोड़ा अजीब भी। एक के लिए बात यह है कि दोनों कविताओं को जिस तरह से संदर्भित किया गया था उसमें अजीब तरह से दोहराव था। पात्र ओडिसियस हमेशा चतुर ओडिसियस था, भोर हमेशा था गुलाबी उंगलियों। कोई ऐसा क्यों लिखेगा? कभी कभी विशेषण पूरी तरह से ऑफ की लग रहे थे। अगमेमनन के हत्यारे को क्यों बुलाते हैं दोषरहित एजिस्थोस?
तेज पैरों वाले अकिलीज का संदर्भ क्यों लें, तब भी जब वह नीचे बैठा था, या हंसते हुए एफ्रोडाइट के लिए भी जब वह आँसू में थी। संरचना और विषय दोनों के संदर्भ में ओडिसी और इलियड भी थे अजीब तरह से सूत्रबद्ध, पूर्वानुमेयता के बिंदु तक। वही कथा इकाइयाँ सेनाओं को इकट्ठा करना, वीर ढालें, प्रतिद्वंद्वियों के बीच चुनौतियाँ फिर से पॉप अप और फिर केवल विभिन्न पात्रों और विभिन्न परिस्थितियों के साथ। में इस तरह की बारीक कताई जानबूझकर उत्कृष्ट कृतियों के संदर्भ में यह विचित्रताएँ लग रही थी समझाना मुश्किल। साहित्य के इन शुरुआती कार्यों के बारे में बेचैनी के केंद्र में थे दो बुनियादी सवाल। पहला, यूनानी साहित्य कैसे हो सकता था दो उत्कृष्ट कृतियों के साथ पूर्व निहिलों का जन्म? निश्चित रूप से कुछ कम उत्तम कहानियाँ अवश्य पहले आए होंगे, और फिर भी ये दोनों रिकॉर्ड में सबसे पहले थे। और दूसरा, वास्तव में उनका लेखक कौन था? या यह लेखक थे? वहाँ थे होमर का कोई ऐतिहासिक रिकॉर्ड नहीं है, और आदमी की कोई भरोसेमंद जीवनी नहीं है। ग्रंथों में सन्निहित कुछ स्वसंदर्भित संकेतों से परे मौजूद है। खुद जीन जैक्स रूसो सुझाव देने वाले पहले आधुनिक आलोचकों में से एक थे। होमर समकालीन अर्थों में एक लेखक नहीं हो सकता है, एक अकेला व्यक्ति जो बैठ गया और एक कहानी लिखी और फिर इसे प्रकाशित किया दूसरों को पढ़ने के लिए। भाषाओं की उत्पत्ति पर अपने एक हज़ार सात सौ इक्यासी के निबंध में स्विस दार्शनिक ने सुझाव दिया कि ओडिसी और इलियड हो सकते हैं केवल पुरुषों की यादों में लिखा है। कुछ देर बाद वे श्रम साध्य थे लिखित रूप में एकत्र किया गया, हालाँकि यह उनकी पूछताछ के बारे में था। मामला चला गया। अठारहवीं शताब्दी में भी लेखन, एक अंग्रेजी राजनयिक और रॉबर्ट वुड नामक पुरातत्वविद ने सुझाव दिया कि होमर निरक्षर था और यह कि उनके कार्यों को स्मृति के लिए प्रतिबद्ध होना चाहिए था। वह एक था क्रांतिकारी सिद्धांत, लेकिन वह इस परिकल्पना के साथ इसका समर्थन नहीं कर सके कि समझाया कि कैसे होमर ने इस तरह के एक आश्चर्यजनक स्मारक को खींच लिया होगा करतब। एक हज़ार सात सौ पचानबे में जर्मन भाषा शास्त्री फ्रेडरिक ऑगस्ट वुल्फ ने पहली बार तर्क दिया वह समय जब होमर द्वारा न केवल होमर के कार्यों को लिखा गया था, बल्कि उन्होंने होमर द्वारा भी नहीं थे, बल्कि वे गीतों का एक ढीला संग्रह थे ग्रीक बार्ड्स की पीढ़ियों द्वारा प्रेषित, और केवल उनके में संपादित किया गया कुछ बाद की तारीख में लिखित रूप प्रस्तुत करें। एक हज़ार नौ सौ बीस में मिलमैन पेरी नाम के एक 18 वर्षीय विद्वान ने इसे अपनाया विश्वविद्यालय में अपने मास्टर की थीसिस के रूप में होमेरिक लेखकत्व का प्रश्न कैलिफोर्निया, बर्कले। उन्होंने सुझाव दिया कि होमर के महाकाव्यों का कारण प्रतीत होता है अन्य साहित्य के विपरीत इसलिए था क्योंकि वे अन्य साहित्य के विपरीत थे। बचाव पता चला था कि वुड और वुल्फ ने क्या याद किया था। सबूत है कि कविताओं को मौखिक रूप से प्रेषित किया गया था, वही पाठ में ही था। सभी उन शैलीगत विचित्रताओं जिनमें सूत्रबद्ध और आवर्ती कथानक तत्व शामिल हैं और विचित्र रूप से दोहराए जाने वाले प्रसंग चतुर ओडिसियस और ग्रे आइड एथेना जो हमेशा हैरान करती थी, पाठक वास्तव में अंगूठे के निशान की तरह थे, एक कुम्हार द्वारा छोड़ा गया। कविताओं को कैसे गढ़ा गया था, इसका भौतिक प्रमाण। वे स्मारक सहायक थे जो बार्डों को मीटर और पैटर्न में फिट करने में मदद करते थे। पंक्ति का और कविताओं का सार याद रखें। सबसे महान लेखक वास्तव में, पेरी ने तर्क दिया, मौखिक की एक लंबी परंपरा में से एक, कवियों की पूरी तरह से लेखन की सहायता के बिना रचना की। पेरी ने महसूस किया कि यदि आप यादगार कविताएँ बनाने जा रहे हैं, ओडिसी और इलियड ठीक उसी तरह की कविताएँ थीं जिन्हें आप रचेंगे। ऐसा कहा जाता है कि क्लिच सबसे बुरा पाप है जो एक लेखक कर सकता है, लेकिन एक मौखिक के लिए बार वे आवश्यक थे। यही कारण है कि क्लिच इतनी आसानी से रिश्ता है हमारे भाषण और लेखन उनकी कपटी यादगार। बिल्कुल यही कारण है कि वे मौखिक कहानी लिखने में इतनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और ओडिसी और इलियड क्लिच का बहाना उनके साथ उलझा हुआ है। एक संस्कृति पर निर्भर स्मृति, यह महत्वपूर्ण है। वाल्टर ओंग के शब्दों में कि लोग सोचते हैं, यादगार विचार, मस्तिष्क उन चीजों को सबसे अच्छी तरह याद रखता है जो दोहराई जाती हैं, लयबद्ध, तुकबंदी, संरचित और सबसे ऊपर आसानी से देखे जाने वाले। इन सिद्धांतों को मौखिक बार्ड ने खोजा, क्योंकि उन्होंने अपनी कहानियों को तेज किया बताने और फिर से कहने के माध्यम से। वही मूल स्मरणीय सिद्धांत थे जो मनोवैज्ञानिकों ने फिर से खोज की जब उन्होंने अपना पहला संचालन शुरू किया बीसवीं सदी के अंत में स्मृति पर वैज्ञानिक प्रयोग। जो शब्द तुकबंदी करते हैं, वे उन शब्दों की तुलना में बहुत अधिक यादगार होते हैं जो नहीं करते हैं। अमूर्त संज्ञाओं की तुलना में ठोस संज्ञाओं को याद रखना आसान होता है। गतिशील स्थिर छवियों की तुलना में छवियां अधिक यादगार होती हैं। अनुप्रास स्मृति सहायता करता है। एक धारीदार बदमाश एक स्लैम डंक बनाना एक पैटर्न की तुलना में एक चिपचिपा विचार है। एथलेटिक गतिविधि में संलग्न होना चाहिए। बार्डों द्वारा नियोजित सभी स्मारक तरकीबों में सबसे उपयोगी थी गाना। किसी के रूप में जिसने कभी खुद को मेनन द्वारा जप करते हुए पाया हो, कर सकते हैं। प्रमाणित करें, यदि आप शब्दों के समूह को जिंगल में बदल सकते हैं तो वे बन सकते हैं। अपने सिर से बाहर निकलना बहुत मुश्किल है। जानकारी में पैटर्न और संरचना ढूंढना हमारा दिमाग कैसे निकालता है दुनिया से अर्थ, और शब्दों को संगीत और तुकबंदी में डालना एक तरीका है भाषा में पैटर्न और संरचना के अतिरिक्त स्तरों को जोड़ने का। यही कारण है होमरिक बार्ड्स ने अपनी महाकाव्य मौखिक कविताओं को गाया। यही कारण है कि टोरा है छोटे संगीत नोटेशन के साथ चिन्हित, और इसका कारण हम बच्चों को पढ़ाते हैं एक गीत में वर्णमाला और 26 व्यक्तिगत अक्षरों के रूप में नहीं।
गाना है भाषा के लिए अंतिम संरचना उपकरण। हार्वर्ड जाने और सहायक प्रोफेसर बनने के बाद पेरी अपने काम में एक अपरंपरागत मोड़ लिया। साथ नीचे हंक करने के बजाय पुराने ग्रीक ग्रंथ, युवा क्लासिकिस्ट ने की तलाश में यूगोस्लाविया के लिए उड़ान भरी अंतिम बार्ड्स जो अभी भी होमरिक जैसी मौखिक कविता के एक रूप का अभ्यास करते थे कला। वह हज़ारों रिकॉर्डिंग के साथ कैम्ब्रिज लौट आया, जिसने बनाई मौखिक परंपराओं में अकादमिक अनुसंधान की एक नई शाखा का आधार। अपने फील्डवर्क में पेरी ने पाया कि पाठ को स्वयं प्रसारित करने के बजाय बार्ड से बार्ड और पीढ़ी दर पीढ़ी, समकालीन बाल्कन रैप्सोडिस्ट संभवतः उनके प्राचीन होमेरिक पूर्ववर्तियों की तरह सूत्रबद्ध नियमों और बाधाओं का एक सेट प्रदान करें जिसने बार्ड को अनुमति दी कोई भी बार्ड कविता को हर बार पढ़ने के बाद उसका पुनर्निर्माण करने के लिए कि प्रत्येक रीटेलिंग कहानी बिल्कुल प्ले जैसी नहीं थी, बल्कि करीब थी। जब स्लाव बार्ड से पूछा गया कि क्या उन्होंने अपने गाने दोहराए हैं, बिल्कुल, उन्होंने जवाब दिया, शब्द के लिए शब्द और पंक्ति के लिए पंक्ति। और फिर भी जब दो प्रदर्शनों की रिकॉर्डिंग एक दूसरे के खिलाफ रोकी गई थी, वे स्पष्ट रूप से भिन्न थे। शब्द बदल गए, रेखाएँ इधर उधर हो गईं, पैसेज गायब हो गया। स्लाव बार्ड्स अति आत्मविश्वासी नहीं थे, वे बस शब्दशः स्मरण की कोई अवधारणा नहीं थी। ऐसा नहीं है कि यह होना चाहिए था चौंका देने वाला। लिखे बिना यह जांचने का कोई तरीका नहीं है कि क्या कुछ है बिल्कुल दोहराया गया है। मौखिक परंपराओं की कविता में निर्मित परिवर्तनशीलता बार्ड को अनुमति देती है दर्शकों के लिए सामग्री को अनुकूलित करने के लिए, लेकिन यह अधिक यादगार भी बनाता है कविता के संस्करण उत्पन्न होने वाले हैं। लोकगीतों ने मौखिक कविताओं की तुलना से की है पानी से घिसे कंकड़, वे बाहुतों के ऊपर चिकने बने हैं याद रखने में मुश्किल टुकड़ों के रूप में रिटेलिंग दूर हो जाती है या बन जाती है बनाए रखने और दोहराने में आसान। अप्रासंगिक विषयों को भुला दिया जाता है, लंबा या दुर्लभ शब्दों से बचा जाता है। इमेजरी, अनुप्रास और फिट होने के बीच लाइन का मीटर महाकाव्य बार्ड में आमतौर पर इतने संभव नहीं होते हैं चुनने के लिए शब्द। रचना कविता लिखती है। वास्तव में द्वारा काम पैरी के उत्तराधिकारियों ने पाया है कि ओडिसी में लगभग हर शब्द और इलियड किसी प्रकार की स्कीमा या पैटर्न में फिट बैठता है, जिससे कविताएँ बनती हैं याद रखने में आसान। यह कोई संयोग नहीं है कि स्मृति की कला का आविष्कार माना जाता था साइमनाइड्स ठीक उसी समय जब लेखन का उपयोग बढ़ रहा था प्राचीन ग्रीस, लगभग पांचवीं शताब्दी ईपू। स्मृति अब नहीं थी कुछ ऐसा जिसे हल्के में लिया जा सकता था, जैसा कि यूनान के दौरान हुआ करता था प्रारंभिक यहूद होमेरिक बार्ड्स की पुरानी तकनीक, ताल की और सूत्र अब नए और जटिल को ध्यान में रखने के लिए पर्याप्त नहीं थे विचार जो लोग सोचने लगे थे। मूल मौखिक इसकी कविता के साथ प्रदर्शन कार्यात्मक उद्देश्य से छीन लिया गया था और मनोरंजन की गौण भूमिका में चला गया, जो कि उसके पास हमेशा था लेकिन जो अब इसका एकमात्र उद्देश्य बन गया है। हैवलॉक लिखते हैं, अब और नहीं मौखिक प्रसारण की आवश्यकताओं के बोझ तले दबी कविता स्वतंत्र थी कला बनो। जब तक विज्ञापन हेरेनियम के लेखक अपनी रचना करने बैठे पहली शताब्दी ईसा पूर्व में भाषण पर हैंडबुक, लेखन पहले से ही एक था सदियों पुराने शिल्प, रोमन दुनिया के मौलिक हिस्से के रूप में कंप्यूटर हमारा अपना एक हिस्सा है। उनके द्वारा निर्मित कविताएँ समसामयिक वर्जिल, होरेस और ओविड सभी ने अपनी उत्कृष्ट कृतियाँ लिखी। विज्ञापन हेरेनियम की एक सदी के भीतर पृष्ठ पर रहता था। हर शब्द था श्रम साध्य रूप से चुना गया। एक एकल कलाकार का उत्पाद जो अपनी विलक्षणता को व्यक्त करता है दृष्टि, और एक बार निर्धारित किए जाने के बाद उन शब्दों को अहिंसक माना जाता था। अगर तुम स्मृति के लिए ऐसी कविता करने की कोशिश करने जा रहे थे, मेमोरी वर्बोरम जिसके लिए कहा गया था, रेरम बस नहीं करेगा। हेरेनियम के अनाम लेखक का सुझाव है कि सबसे अच्छा कविता विज्ञापन क्रिया को याद करने की विधि एक पंक्ति दो या तीन को दोहराना है। इससे छवियों की एक श्रृंखला के रूप में देखने की कोशिश करने से पहले कई बार यह कमोबेश यही है। कविता प्रतियोगिता में गुंथर कार्स्टन जिस पद्धति का उपयोग करते हैं, वह असाइन करता है एक मार्ग बिंदु के लिए हर एक शब्द, लेकिन इस विधि में एक स्पष्ट समस्या है। ऐसे बहुत से शब्द हैं जिनकी कल्पना ही नहीं की जा सकती है। एक और क्या करता है हम शक्ल या एक द. कोई दो हज़ार साल पहले मेट्रोडोरस अब सिसेरो के यूनानी समकालीन सेप्सिस ने इसका समाधान प्रस्तुत किया। अदृश्य को कैसे देखा जाए, इस बारे में दुविधा। मेट्रोडोरस ने की एक प्रणाली विकसित की शॉर्ट हैंड छवियां जो संयोजनों, लेखों और अन्य के लिए खड़ी होंगी वाक्यात्मक कनेक्टर्स। इसने उसे जो कुछ भी पढ़ा उसे याद करने की अनुमति दी या शब्दशः सुना। दरअसल मेट्रोडोरस के प्रतीकों के पुस्तकालय में ऐसा लगता है प्राचीन ग्रीस में व्यापक रूप से उपयोग किया गया था। विज्ञापन हेरेनियम में उल्लेख किया गया है कि ज्यादातर यूनानियों ने, जिन्होंने स्मृति पर लिखा है, ने इसका मार्ग अपनाया है छवियों को सूचीबद्ध करना जो बहुत सारे शब्दों के अनुरूप हैं, ताकि जो व्यक्ति इन छवियों को दिल से सीखना चाहता था, उन्हें बिना तैयार किया होगा उनकी तलाश में प्रयास खर्च करना। हालाँकि गंथर उपयोग नहीं करता मेट्रोडोरस के प्रतीक, जो दुर्भाग्य से इतिहास में खो गए हैं। उनके पास है दो सौ सर्वाधिक में से प्रत्येक के लिए छवियों का अपना शब्दकोश बनाया सामान्य शब्द जो आसानी से देखे नहीं जा सकते। और एक वृत्त है और रण के साथ तुकबंदी, जिसका अर्थ जर्मन में गोल है। द कोई है। अपने घुटनों पर चलना मरना द के लिए एक जर्मन शब्द नी के साथ गाया जाता है। द घुटने के लिए जर्मन शब्द जब कविता एक दौर में पहुँचती है तो वह हथौड़े से वार करता है उस स्थान में एक कील। गंथर आसानी से वीसीआर मरम्मत मैनुअल को एक के रूप में याद कर सकता है शेक्सपियरियन सोनेट। वास्तव में एक वीसीआर मरम्मत मैनुअल शायद एक होगा अच्छा सौदा आसान है।
क्योंकि यह ठोस, आसानी से देखे जाने वाले शब्दों से भरा है जैसे बटन, टेलीविज़न और प्लग। कविता याद करने की चुनौती है इसकी अमूर्तता। आप क्षणिक या स्व जैसे शब्दों के साथ क्या करते हैं कि देखना असंभव है। गैर छवि के लिए एक छवि बनाने की गंथर की विधि बहुत ही है पुराना वाला। उसके स्थान पर एक समान लगने वाले या तीखे शब्द की कल्पना करना। एन एस चौदहवीं शताब्दी के अंग्रेजी धर्मशास्त्री और गणितज्ञ थॉमस ब्रैडवर्डिन, जिन्हें बाद में कैंटरबरी का आर्कबिशप नियुक्त किया गया था, ने इसे लिया अपने उच्चतम और सबसे बेतुके स्तर पर शब्दशः संस्मरण का प्रकार विकास। उन्होंने मेमोरिया सिलेबारम या स्मृति के साधन का वर्णन किया शब्दांशों द्वारा, जिसका उपयोग उन शब्दों को याद करने के लिए किया जा सकता है जो कठिन थे कल्पना करना। ब्रैडवर्डाइन की प्रणाली में शब्द को तोड़ना शामिल था घटक शब्दांश और फिर प्रत्येक शब्दांश के आधार पर एक छवि बनाना एक और शब्द जो उस शब्दांश से शुरू होता है। उदाहरण के लिए, यदि कोई चाहता था शब्दांश एब, याद रखें, कोई एक मठाधीश की तस्वीर लेगा। बा के लिए एक एक क्रॉसबोमैन एक बैलिस्टेरियस की कल्पना कर सकते हैं। जब एक साथ स्ट्रगल किया जाता है, इन सिलेबल्स की चेन एक तरह की रीबस पहेली बन जाती है। स्वीडिश पॉप समूह अब्बा को ए द्वारा गोली मारने वाले मठाधीश के रूप में याद किया जा सकता है। क्रॉसबो शब्दों को छवियों में बदलने की इस प्रक्रिया में एक प्रकार शामिल है भूल कर याद करना। किसी शब्द को उसकी ध्वनि से याद करने के लिए उसका अर्थ को पूरी तरह से खारिज करना होगा। ब्रैडवर्डिन अनुवाद कर सकता है यहाँ तक कि सबसे पवित्र आशीर्वाद को एक हास्यास्पद दृश्य में बदल दिया। याद करने के लिए एक उपदेश का विषय वाक्य जो बेनेडिक्टस डोमिनस क्यूई प्रति शुरू होता है वह देखेंगे संत बेनेडिक्टिन एक सफेद गाय के साथ अपनी बाही ओर नाचते हुए सुपर टीप्स जो एक दलिया रखते हैं, जबकि अपने दाहिने हाथ से वह या तो मैंगल्स या दुलार सेंट डोमिनिक। स्मृति की कला अपने मूल से हमेशा थोड़ी जोखिम भरी थी, गौथिक और कभी भी सीधे तौर पर भद्दी छवियों में व्यस्त। यह था अंततः प्रूड से कठोर आलोचना के लिए आने के लिए बाध्य। इसका आश्चर्यजनक, एक तरह से आदरणीय और बेअदबी का आकस्मिक विवाह। ब्रैडवर्डिन ने अपनी कल्पना में जिस अभ्यास का अभ्यास किया वह अधिक परेशान करने वाला नहीं था। कुछ अधिक प्रिगिश पादरियों में से कुछ, जब नैतिक हमला आखिरकार आया, इसका नेतृत्व सोलहवीं शताब्दी के प्यूरिटन श्रद्धेय विलियम पर्किंस ने किया था कैम्ब्रिज। उन्होंने स्मृति की कला को मूर्तिपूजक और अधर्मी, क्योंकि यह बेतुके विचारों, ढीठ, विलक्षण और इसी तरह के विचारों को बुलाता है जो भ्रष्ट शारीरिक प्रेम को उत्तेजित और प्रकाशित करता है। वास्तव में कार्नल पर्किंस विशेष रूप से रवेना के पीटर के प्रवेश से उत्साहित है कि वह अपनी याददाश्त को उत्तेजित करने के लिए एक युवती की कामुक छवि का इस्तेमाल किया। विश्व स्मृति चैंपियनशिप की दस घटनाओं में से कविता में है विभिन्न रणनीतियों की सबसे बड़ी संख्या पैदा की, लेकिन मोटे तौर पर बोलते हुए मानसिक एथलीट दो सामान्य हमले करते हैं।
जो उन्हें अलग करने के लिए होते हैं प्रतिस्पर्धियों का पूल लिंग के आधार पर बड़े करीने से, जबकि गुंथर और अधिकांश सर्किट पर अन्य पुरुष एक व्यवस्थित रणनीति की सदस्यता लेते हैं। महिलाएँ अधिक भावनात्मक तरीके से चुनौती का सामना करते हैं। पंद्रह वर्षीय कॉरिना ड्राशल, एक लाल टी शर्ट में एक ऑस्ट्रियाई और मेल खाने वाले लाल मोजे और लाल बेसबॉल टोपी, मुझे बताया कि वह एक पाठ को तब तक याद नहीं कर सकती जब तक कि वह इसका मतलब समझता है। उससे भी ज़्यादा उसे समझना होगा यह कैसा महसूस होता है। वह कविता को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ती है और फिर असाइन करती है प्रत्येक लघुखंड के लिए भावनाओं की श्रृंखला। संबद्ध करने के बजाय छवियों के साथ शब्द, वह उन्हें भावनाओं से जोड़ती है। मुझे लगता है कि लेखक कैसा महसूस करता है, उसका क्या अर्थ है। मैं कल्पना करता हूँ कि क्या वह खुश हो या उदास। उसने मुझे प्रतियोगिता हॉल के बाहर दालान में बताया। इस अभिनेताओं को लिपियों को याद रखना सिखाया जाता है, इससे भिन्न नहीं है। बहुत अभिनेता आपको बताएँगे कि वे अपनी पंक्तियों को उन इकाइयों में तोड़ते हैं जिन्हें वे बीट्स कहते हैं, जिनमें से चरित्र की ओर से कुछ विशिष्ट इरादा या लक्ष्य शामिल है, जिसके साथ वे सहानुभूति रखने के लिए खुद को प्रशिक्षित करते हैं। इस तकनीक के रूप में जाना जाता है मेथड एक्टिंग, रूस में कॉन्स्टेंटिन स्टानिस्लावस्की द्वारा पेश किया गया था पिछली सदी की बारी। स्टैनिस्लावस्की इन तकनीकों में रुचि रखते थे उनकी स्मृति क्षमता के लिए नहीं बल्कि अभिनेता को और अधिक मदद करने के लिए उपकरण के रूप में उनके चरित्र का यथार्थ चित्रण करते हैं। लेकिन मेथड एक्टिंग एक तकनीक है, एक लाइन को और अधिक सहयोगी हुक देकर इसे में एम्बेड करके लटका देना भावनात्मक और शारीरिक दोनों संकेतों के संदर्भ में। मेथड एक्टिंग एक तरीका है शब्दों को यादगार बनाना। दरअसल अध्ययनों में पाया गया है कि यदि आप पूछें किसी को कलम उठाओ जैसे वाक्य को याद रखने के लिए, यह और भी बात कुछ है, अगर वह सीख रहा है तो व्यक्ति सचमुच कलम उठाता है तो छड़ी होने की संभावना है वाक्य। अंत में गुंथर ने कविता कार्यक्रम को कोरिन्ना ड्राशल से हारना समाप्त कर दिया और चैंपियनशिप भी हार गए। शीर्ष पुरस्कार उनके एक को गया प्रोटेजेस, एक शांत और घन रूप से केंद्रित 18 वर्षीय बवेरियन कानून क्लेमेंस मेयर नाम का छात्र, जो केवल तड़का हुआ अंग्रेजी बोलता था और बनाता था। यह स्पष्ट है कि मुझ पर भाषा का अभ्यास करने में उनकी कोई दिलचस्पी नहीं थी। बाद में बोले गए नंबरों और नाम और चेहरे की घटनाओं को विफल करते हुए बिन प्रिमोर कुल मिलाकर चौथे स्थान पर उतरा, अपनी काली टोपी के किनारे को नीचे किया और चला गया अकेले दरवाजे से बाहर, यह कसम खाकर कि वह अगले दिन की तैयारी शुरू कर देगा, एक साल बाद अपना खिताब फिर से हासिल करें। ईर का प्रदर्शन और भी खराब रहा। तीन दर्जन प्रतियोगियों में से वह इनमें से एक था, केवल ग्यारह जो दोनों में से किसी एक में ताश के पत्तों के पूरे डेक को याद करने में विफल रहे। दो स्पीड कार्ड परीक्षण, जो एक जगह किकर की तरह है जिसमें एक अतिरिक्त बिंदु गुम है, लगातार दो बार।
वह विशेष रूप से कम समय के लिए बंदूक चला रहा था जो उसे ऊपरी रैंक पर ले जाए, लेकिन उसने नियंत्रण खो दिया और बहुत मुश्किल से जल गया। वह कुल मिलाकर निराशाजनक ग्यारहवें स्थान पर समाप्त हुआ और निराश हो गया दरवाजे, पसीने से लथपथ। मैं उसके पीछे दौड़ा और उसे पकड़कर पूछने लगा कि क्या हुई थी। बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षा, वह बस इतना ही कहेगा, अपने को हिलाते हुए सिर, मैं तुम्हें घर पर वापस देखूँगा। वह एक पब खोजने के लिए मैगडलेन ब्रिज के पार चला गया जहाँ वह कर सकता था कुछ क्रिकेट देखें और गिनीज पिए जब तक कि वह अपनी असफलता को नहीं भूल जाता। ऑक्सफोर्ड परीक्षा हॉल के सामने खड़े होकर देख रहे हैं, प्रतियोगी अपना सिर खुजलाते हैं और अपनी कलम घुमाते हैं क्योंकि वे संघर्ष करते हैं। मिसरारे को याद करें, मुझे इस बात का एहसास था कि यह कितना अजीब था कि हम यहाँ आए हैं। यह वह एकमात्र स्थान बचा है जहाँ स्मृति की प्राचीन कला है, अभ्यास किया जाता है या कम से कम मनाया जाता है। इस दुर्लभ प्रतियोगिता में है और बीच में यह विचित्र उपसंस्कृति यहाँ दुनिया के सबसे मंजिला केंद्रों में से एक है। सीखना स्मृति के गौरवशाली स्वर्ण युग के अंतिम अवशेष थे। यह महसूस करना मुश्किल है कि एक जबरदस्त हस्तांतरण हुआ है उस स्वर्ण युग और हमारे अपने तुलनात्मक रूप से अग्रणी के बीच। लोग अपने दिमाग को प्रस्तुत करने के लिए श्रम करते थे। उन्होंने के अधिग्रहण में निवेश किया यादें उसी तरह जैसे हम चीजों के अधिग्रहण में निवेश करते हैं। लेकिन आज ऑक्सफोर्ड परीक्षा हॉल के खुले दरवाजों से परे हम में से अधिकांश लोग हमारी यादों पर भरोसा मत करो। हम उन पर भरोसा करने से बचने के लिए शॉर्टकट ढूंढते हैं। हम उनके बारे में अंतहीन शिकायत करें और उनकी छोटी से छोटी चूक को भी देखें। सबूत है कि वे हमें पूरी तरह से विफल करना शुरू कर रहे हैं। याददाश्त कैसी हुई? एक बार तो आवश्यक, अंत में इतना हाशिए पर यह तकनीकें क्यों गायब हो गई? मैंने सोचा, क्या हमारी संस्कृति याद रखना भूल गई? सात, याद रखने का अंत। एक बार की बात है, याद रखने के अलावा विचारों से कोई लेना देना नहीं था उन्हें। उन्हें लिखने के लिए कोई वर्णमाला नहीं थी। उन्हें सेट करने के लिए कोई कागज नहीं था नीचे लाना। जो कुछ भी संरक्षित किया जाना था उसे संरक्षित किया जाना था याद। कोई भी कहानी जिसे फिर से सुनाया जाएगा, कोई भी विचार जो प्रसारित किया जाएगा, सूचना का कोई भी अंश जो संप्रेषित किया जाएगा, पहले होना चाहिए स्मरण किया हुआ। आज अक्सर ऐसा लगता है कि हम बहुत कम याद करते हैं। जब मैं जागता हूँ, सबसे पहले मैं अपने दिन के योजनाकार की जांच करता हूँ, जो मेरे कार्यक्रम को याद रखता है ताकि मैं नहीं करना है। जब मैं अपनी कार में चढ़ता हूँ, तो मैं जीपीएस में अपने गंतव्य में प्रवेश करता हूँ, डिवाइस जिसकी स्थानिक स्मृति मेरी खुद की आपूर्ति करती है। जब मैं काम पर बैठता हूँ, मैं डिजिटल वॉयस रिकॉर्डर पर प्ले बटन दबाता हूँ या एक नोटबुक खोलता हूँ जो मेरे साक्षात्कार की सामग्री रखता है। मेरे पास स्टोर करने के लिए तस्वीरें हैं जिन छवियों को मैं याद रखना चाहता हूँ। ज्ञान को संग्रहित करने के लिए किताबें, और अब, धन्यवाद गूगल, मुझे शायद ही कभी के सही सेट से अधिक कुछ याद रखना पड़े मानव जाति की सामूहिक स्मृति तक पहुँचने के लिए खोज शब्द बड़े हो रहे हैं। में वे दिन जब आपको अभी भी सात बटनों को पंच करना था, या एक क्लंकी रोटरी डायल चालू करना था, एक टेलीफोन कॉल करने के लिए, मैं अपने सभी करीबी दोस्तों के नंबर याद कर सकता था और परिवार। आज, मुझे यकीन नहीं है कि मैं चार से अधिक फ़ोन नंबर जानता हूँ, दिल। और यह शायद सबसे ज़्यादा है। सर्वेक्षण के अनुसार 2007 में ट्रिनिटी कॉलेज डबलिन में एक न्यूरोसाइकोलॉजिस्ट द्वारा पूरी तरह से आयोजित किया गया था। 30 साल से कम उम्र के तीसरे ब्रितानियों को अपना घर भी याद नहीं है। लैंडलाइन नंबर को अपने हैंडसेट पर खींचे बिना। वही सर्वे पाया गया कि 30 प्रतिशत वयस्क से अधिक के जन्मदिन याद नहीं रख सकते। तीन तत्काल परिवार के सदस्य हमारे गैजेट्स ने जरूरत को खत्म कर दिया है। ऐसी बातें अब याद रखना। भूले हुए फोन नंबर और जन्मदिन हमारे के मामूली क्षरण का प्रतिनिधित्व करते हैं रोजमर्रा की स्मृति, लेकिन वे हमारे पास कैसे है कि एक बहुत बड़ी कहानी का हिस्सा है कि एक विशाल अधिरचना के साथ हमारी अपनी प्राकृतिक स्मृति को प्रतिस्थापित किया तकनीकी बैसाखी अक्षर से लेकर ब्लैकबेरी तक। इन हमारे दिमाग से बाहर जानकारी संग्रहित करने की तकनीकों ने बनाने में मदद की है। हमारी आधुनिक दुनिया संभव है, लेकिन उन्होंने यह भी बदल दिया है कि हम कैसे सोचते हैं और हम अपने दिमाग का उपयोग कैसे करते हैं। प्लेटो के फाद्रस में सुकरात वर्णन करता है कि मिस्र के देवता थ्यूथ, लेखन का आविष्कारक, मिस्र के राजा थमुस के पास आया और उसे भेंट की मिस्र के लोगों को अपना अद्भुत आविष्कार प्रदान करें। यहाँ है सीखने की शाखा जो उनकी यादों में सुधार करेगी, थूथ ने कहा मिस्र का राजा। मेरी खोज स्मृति और दोनों के लिए एक नुस्खा प्रदान करती है बुद्धि, लेकिन थमस उपहार स्वीकार करने से हिचक रहा था। अगर पुरुष इसे सीख लेते हैं तो यह उनकी आत्माओं में विस्मृति का आरोपण करेंगे, उन्होंने भगवान से कहा। वे बंद कर देंगे उनकी याददाश्त का व्यायाम करें और भुलक्कड़ हो जाएं, वे उस पर भरोसा करेंगे जो है लिखा है। चीजों को अब अपने भीतर से याद करने के लिए बुला रहा है, लेकिन बाहरी निशानों के माध्यम से। आपने जो खोजा है वह एक नुस्खा नहीं है स्मृति के लिए, लेकिन याद दिलाने के लिए। और यह कोई सच्चा ज्ञान नहीं है कि आप अपनी पेशकश करते हैं चेले, लेकिन केवल इसकी झलक, क्योंकि उन्हें बिना बात सी बातें बताकर उन्हें कुछ भी सिखाते हुए आप उन्हें बहुत कुछ जानने के लिए प्रेरित करेंगे, जबकि अधिकांश भाग उन्हें कुछ नहीं पता होगा। और जैसे मनुष्य बुद्धि से नहीं भरते, परंतु वे बुद्धि के अभिमान के साथ आपके संगी जनों के लिथे बोझ ठहरेंगे। सुकरात अपने दम पर गुजरने के विचार की अवहेलना करता है लेखन के माध्यम से ज्ञान, यह कहते हुए कि यह अकेला सरल दिमाग वाला होगा। विश्वास करें कि लिखित शब्द किसी को क्या याद दिलाने के अलावा कुछ भी कर सकते हैं, एक भले से ही जानता है।
सुकरात के लिए लेखन इससे अधिक कभी कुछ नहीं हो सकता था। स्मृति के लिए एक संकेत की तुलना में पहले से मौजूद जानकारी को ध्यान में रखने का एक तरीका किसी का सिर। सुकरात को डर था कि लेखन संस्कृति को नीचे ले जाएगा, बौद्धिक और नैतिक पतन की ओर विश्वासघाती मार्ग, क्योंकि तब भी लोगों के लिए उपलब्ध ज्ञान की मात्रा बढ़ सकती है। वे खुद खाली बर्तनों के सदृश आ जाएँगे। मुझे आश्चर्य है कि सुकरात प्रमुख विडंबना की सराहना करेंगे। यह केवल इसलिए है क्योंकि उनके शिष्य प्लेटो और क्सीनोफोन ने लिखित शब्दों के लिए अपने तिरस्कार को लिखित शब्दों में डाल दिया कि आज हमें इसका कोई ज्ञान है। सुकरात पांचवीं शताब्दी ईसा पूर्व में रहते थे। उस समय जब लेखन था ग्रीस में आरोही, और उसके अपने विचार पहले से ही बन रहे थे पुरातन। कागज़ पर कलम लगाने के विचार से वह इतना विचलित क्यों था? पृष्ठ पर यादों को सुरक्षित रखना एक बहुत ही बेहतर प्रतीत होता है। ज्ञान को मस्तिष्क में धारण करने की कोशिश करने की तुलना में बनाए रखने का तरीका। एनएस मस्तिष्क हमेशा गलतियाँ करता है, भूलता है, गलत याद करता है। लेखन है हम उन आवश्यक जैविक बाधाओं को कैसे दूर करते हैं। यह हमारे की अनुमति देता है स्मृतियों को मस्तिष्क के गिरने योग्य वेटवेयर से निकाला जाएगा और सुरक्षित किया जाएगा कम गिरने योग्य पृष्ठ पर, जहाँ उन्हें स्थायी बनाया जा सकता है और एक कभी भी उम्मीदें दूर, व्यापक और पूरे समय में फैलती हैं। लेखन अनुमति देता है प्राकृतिक प्रकार के डर के बिना। पीढ़ियों में विचारों को पारित किया जाना है उत्परिवर्तन जो अनिवार्य रूप से मौखिक परंपराओं का एक हिस्सा है। यह समझने के लिए कि सुकरात की दुनिया में स्मृति इतनी महत्वपूर्ण क्यों थी, हमें लेखन के विकास के बारे में कुछ समझना होगा, और कैसे विभिन्न प्रारंभिक पुस्तकें रूप और कार्य दोनों में थी। हमें वापस जाना है मुद्रण से पहले की उम्र, अनुक्रमणिका और सामग्री की तालिका से पहले से पहले कोडेक्स ने पाठों को पृष्ठों में पार्स किया और उन्हें किनारे पर पहले बाँध दिया विराम चिन्ह, लोअर केस अक्षरों से पहले पहले भी थे शब्दों के बीच रिक्त स्थान। आज हम चीज़ों को ठीक ठीक लिख देते हैं ताकि हमें उन्हें अपने पास रखने की ज़रूरत न पड़े हमारी स्मृतियाँ। लेकिन कम से कम देर से मध्य युग के माध्यम से पुस्तकों ने सेवा नहीं की स्मृति के प्रतिस्थापन के रूप में, बल्कि स्मृति सहायक के रूप में। थॉमस के रूप में एक्विनास ने कहा, चीज़ों को भौतिक पुस्तकों में मदद के लिए लिखा जाता है, याद याद रखने के लिए एक पढ़ा जाता है, और किताबें सबसे अच्छी होती हैं दिमाग में जानकारी को प्रभावित करने के लिए उपलब्ध उपकरण। असल में पांडुलिपियों को अक्सर उनकी प्रतिलिपि बनाने में मदद करने के अलावा बिना किसी कारण के कॉपी किया जाता था। उन्हें याद करो। सुकरात के समय में ग्रीक ग्रंथ लंबे, निरंतर पर लिखे गए थे। स्क्रोल कुछ साठ फुट तक फैले हुए को की चादरों से एक साथ चिपकाए गए दबाया हुआ पपीरस रीड नील डेल्टा से आयात किया जाता है। यह ग्रंथ थे पढ़ने में बोझिल और लिखने में और भी बोझिल। यह होगा जानकारी तक पहुँचने के लिए कम उपयोगकर्ता के अनुकूल तरीके का आविष्कार करना कठिन है। वास्तव में यह लगभग दो सौ ईपू तक नहीं था कि सबसे बुनियादी विराम चिन्ह थे। पुस्तकालय के निदेशक बीजांटियम के अरिस्टोफेन्स द्वारा आविष्कार किया गया अलेक्जेंड्रिया, और उन सभी में सबसे नीचे एक ही बिंदु था। मध्य या पंक्ति के शीर्ष पर पाठकों को यह बताने की सुविधा देता है कि बीच में कितनी देर रुकना है। वाक्य इसके बजाय शब्द पूंजी की एक अंतहीन धारा में एक साथ दौड़े स्क्रिप्टियो कॉन्टुआ के रूप में जाने जाने वाले अक्षर न तो रिक्त स्थान से विभाजित होते हैं और न ही विराम चिन्ह एक लाइन से शुरू होने वाले शब्द दूसरी लाइन पर फैल जाते हैं। एक हाइफन के बिना भी। असिकंसियाइट्स नोवरेइजट और एट बिना स्पेस पंक्चुआटियोनोफनिकिन रिवन हिल फली पॉजिटियो लाइन्स एंड यह वास्तव में the form of inscriptions in Greece इस पुस्तक के अक्षरों के विपरीत, जो ऐसे शब्द बनाते हैं जो अर्थपूर्ण होते हैं। अर्थ स्क्रिप्टियो कॉन्टुआ में लिखे गए अक्षर संगीत की तरह अधिक कार्य करते हैं। टिप्पणियाँ। उन्होंने उन ध्वनियों का संकेत दिया जो किसी के से निकलने के लिए थी मुंग। उन ध्वनियों को शब्दों के असतत पैकेट में पुनर्गठित करना कि पहले उन्हें सुनना आवश्यक समझा जा सकता था। और जिस तरह यह मुश्किल है सभी लेकिन सबसे प्रतिभाशाली संगीतकारों को वास्तव में बिना संगीत नोट्स पढ़ने के लिए उन्हें गाते हुए, तो क्या स्क्रिप्ट में लिखे गए ग्रंथों को पढ़ना भी मुश्किल था कंटिन्यू उन्हें जोर से बोले बिना। वास्तव में हम मध्य में अच्छी तरह से जानते हैं यह पढ़ना एक गतिविधि थी जिसे लगभग हमेशा जोर से किया जाता था, एक तरह का प्रदर्शन, और एक सबसे अधिक बार दर्शकों के सामने दिया जाता है। कान उधार है मध्ययुगीन ग्रंथों में अक्सर दोहराया जाने वाला एक वाक्यांश। जब सेंट ऑगस्टीन में चौथी शताब्दी ईस्वी में अपने शिक्षक सेंट एम्ब्रोस को खुद को पढ़ते हुए देखा अपनी जीभ को हिलाए बिना या बड़बड़ाते हुए, उसने असामान्य व्यवहार के बारे में सोचा। इतना उल्लेखनीय है कि इसे अपने इकबालिया बयान में दर्ज किया गया है। यह शायद तब तक नहीं था लगभग नौवीं शताब्दी में, लगभग उसी समय जब रिक्ति बन गई सामान्य और विराम चिन्हों की सूची अधिक समृद्ध हुई कि पृष्ठ मौन पठन को सामान्य बनाने के लिए पर्याप्त जानकारी प्रदान की। इस तरह के ग्रंथों को पढ़ने से जुड़ी कठिनाइयों का मतलब था कि पढ़ने और स्मृति के बीच एक बहुत अलग संबंध हमसे आज जानो। चूंकि दृष्टिपठन स्क्रिप्टियो कॉन्टुआ कठिन था, इसलिए का पाठ करना प्रवाह के साथ जोर से पाठ के लिए एक पाठक के साथ परिचित होने की डिग्री की आवश्यकता होती है। यह, वह और यह ज्यादातर उसे था, इसके साथ तैयारी करनी थी, इसे अपने में विराम देना था। मन इसे याद रखें आंशिक रूप से, यदि पूर्ण रूप से नहीं तो, क्योंकि ध्वनियों के एक तार को मोड़ना अर्थ में ऐसा कुछ नहीं था जिसे आप मक्खी पर आसानी से कर सकें। पाठ था प्रदर्शन करने से पहले सीखा जा सकता है।
आखिर रास्ता एक स्क्रिप्टियो कॉन्टुआ में लिखे गए एक पाठ को विरामित करने से सभी फर्क पड़ सकते हैं इस दुनिया में। जैसा कि इतिहासकार जॉकलिन पेनी स्मॉल ने बताया, जब भगवान के रूप में प्रस्तुत किया जाता है तो गॉड स्नोएर बहुत अलग तरीके से सामने आता है। अब यहाँ बनाम परमेश्वर कहीं नहीं है। इसके अलावा स्क्रिप्टियो कंटिन्यूआ में लिखे गए एक स्क्रॉल को ऊपर तक पढ़ा जाना था, नीचे अगर इससे कुछ लेना था। स्क्रॉल में केवल एक बिंदु होता है, प्रवेश, पहला शब्द, क्योंकि इसे पढ़ने के लिए निराधार होना पड़ता है, और क्योंकि कोई विराम चिन्ह या पैराग्राफ नहीं है, जिन्हें तोड़ने के लिए पाठपृष्ठ संख्याओं के बारे में कुछ नहीं कहना, विषय सूची, अध्याय विभाजन, और एक सूचकांक का एक विशिष्ट टुकड़ा खोजना असंभव है बिना सिर से पांव तक पूरी जानकारी स्कैन किए। यह एक पाठ नहीं है कि आसानी से परामर्श किया जा सकता है जब तक इसे याद नहीं किया जाता है। यह एक प्रमुख बिंदु है। प्राचीन ग्रंथों को आसानी से स्कैन नहीं किया जा सका। आप शेल्फ से स्क्रॉल नहीं खींच सके और जल्दी से एक विशिष्ट अंश खोजें जब तक कि आपके पास कुछ आधारभूत परिचित न हो पूरे पाठ के साथ। स्क्रॉल अपनी सामग्री को बाहरी रूप से रखने के लिए मौजूद नहीं था, लेकिन इसके बजाय इसके पाठक को इसकी सामग्री को आंतरिक रूप से नेविगेट करने में मदद करने के लिए। उन अंतिम स्थानों में से एक है जहां पाठ की यह परंपरा अभी भी जीवित है। तोराह का पठन, एक प्राचीन हस्तलिखित स्क्रॉल जो ऊपर की ओर ले जा सकता है लिखने के लिए एक वर्ष का। तोराह स्वर या विराम चिन्ह के बिना लिखा गया है, हालांकि इसमें रिक्त स्थान है। एक नवाचार जो पहले हिब्रू में आया था ग्रीक, जिसका अर्थ है कि इसे देखना पढ़ना बेहद मुश्किल है। हालांकि यहूदी हैं, विशेष रूप से टोरा को स्मृति से नहीं पढ़ने की आज्ञा दी गई है। कोई नहीं है बात समय लगाए बिना टोरा के एक भाग को पढ़ने का तरीका इसके साथ खुद को परिचित करना, जैसा कि कोई बारमिट जवाहिर लड़का आपको बता सकता है। मैं व्यक्तिगत रूप से इसकी पुष्टि कर सकते हैं। जिस दिन मैं एक आदमी बन गया, मैं वास्तव में सिर्फ एक था, एक यरमुल्क में तोता। हालांकि वर्षों की भाषा का उपयोग हमें ध्यान न देने की स्थिति में है। स्क्रिप्टियो जिस तरह से हम वास्तव में बोलते हैं उसके साथ कॉन्टुआ अधिक आम है। इस पृष्ठ पर कृत्रिम शब्द विभाजन, बोले गए वाक्य एक साथ प्रवाहित होते हैं निर्बाध रूप से एक लंबी धुंधली खींची गई ध्वनि के रूप में। हमसे बात नहीं करते रिक्त स्थान, जहां एक शब्द समाप्त होता है और दूसरा शुरू होता है, वह अपेक्षाकृत मनमाना है। भाषाई सम्मेलन, यदि आप किसी सोनोग्राफिक चार्ट को देखते हैं तो अंग्रेजी बोलने वाले किसी व्यक्ति की ध्वनि तरंगें, यह व्यावहारिक रूप से असंभव है बताएं कि रिक्त स्थान कहाँ हैं, जो एक कारण है कि ऐसा क्यों साबित होता है। भाषण पहचानने के लिए कंप्यूटर को प्रशिक्षित करना मुश्किल है। परिष्कृत के बिना संदर्भ का पता लगाने में सक्षम कृत्रिम बुद्धिमत्ता, कंप्यूटर के पास कोई रास्ता नहीं है। भरी हुई नाक में शराब मंद हो सकती है और द के बीच अंतर बताने के लिए वह जानता है कि सामान ने उसे चाटना बना दिया।
एक अवधि के लिए लैटिन लेखकों ने वास्तव में शब्दों को बिंदुओं से अलग करने का प्रयास किया था, लेकिन दूसरी शताब्दी ईस्वी में एक उलटफेर हुआ, एक विशाल और बहुत जिज्ञासु कदम पीछे की ओर। ऐसा प्रतीत होता है पुरानी निरंतर लिपि का उपयोग करने के लिए यूनानियों द्वारा। पश्चिमी लेखन में दूसरे के लिए रिक्त स्थान फिर से नहीं देखे गए नौ सौ साल। आज हमारे सुविधाजनक बिंदु से शब्दों को अलग करना बिना दिमाग के लगता है, लेकिन तथ्य यह है कि इसे आजमाया गया और खारिज कर दिया गया। लोग कैसे पढ़ते थे इसके बारे में बहुत कुछ। तो क्या यह तथ्य भी है कि प्राचीन पढ़ने के लिए को इंगित करने के लिए सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाला ग्रीक शब्द था, जिसका अर्थ है फिर से जानना या याद रखना, कि एक अधिनियम के रूप में पढ़ना याद रखना। हमारे आधुनिक सहूलियत की दृष्टि से और भी कुछ हो सकता है पाठक और पाठ के बीच अपरिचित संबंध। आज जब हम छपे हुए शब्दों की बाढ़ के बीच रहते हैं, क्या आप विश्वास करेंगे कि दस अरब संस्करण पिछले साल छपे थे? यह कल्पना करना कठिन है कि यह क्या है गुटेनबर्ग से पहले के युग में पढ़ने की तरह रहा होगा, जब एक किताब एक दुर्लभ और महंगी हस्तलिखित वस्तु थी जिसमें एक लेखक को महीनों लग सकते थे उत्पादन करने के लिए श्रम। यहाँ तक कि पंद्रहवीं शताब्दी के अंत तक न्यायसंगत हो सकता है किसी दिए गए पाठ की कई दर्जन प्रतियां अस्तित्व में थीं, और वे प्रतियां थीं शायद किसी विश्वविद्यालय के पुस्तकालय में एक डेस्क या व्याख्यान के लिए जंजीर से बंधे, जो यदि इसमें सौ अन्य पुस्तकें होती तो इस पर विचार किया जाता विशेष रूप से अच्छी तरह से स्टॉक। यदि आप एक मध्यकालीन विद्वान थे जो एक किताब पढ़ रहे थे, आप जानते थे कि एक उचित संभावना थी कि आप इसे कभी नहीं देखेंगे विशेष पाठ फिर से, और इसलिए याद रखने पर एक उच्च प्रीमियम रखा गया था। आपने क्या पढ़ा, उद्धरण या एक विचार। एक बात के लिए आधुनिक बुक शेल्फ उनकी पंक्तियों के साथ बाहरी रीढ़ की हड्डी का अभी तक आविष्कार नहीं हुआ था। ऐसा नहीं हुआ सोलहवीं शताब्दी के आसपास कुछ समय तक। एक और बात के लिए, किताबें अभी भी भारी, मुश्किल से पोर्टेबल वस्तुओं की प्रवृत्ति थी। यह केवल तेरहवें में था सदी की बुक मेकिंग तकनीक इस हद तक आगे बढ़ी कि बाइबल के संग्रह के बजाय एक ही खंड में संकलित किया जा सकता है स्वतंत्र किताबें, और फिर भी इसका वजन अभी भी दस पाउंड से अधिक था। और यहाँ तक कि अगर आपके पास एक ऐसा पाठ है जिसकी आपको आवश्यकता है, तो आप जो खोज रहे थे उसे पूरा पढ़े बिना पाने की संभावना खत्म करने के लिए शुरू बात पतली थी। सूचकांक अभी तक सामान्य नहीं थे, नहीं थे पृष्ठ संख्या या सामग्री की तालिकाएं, लेकिन ये अंतराल धीरे धीरे भर गए, और जैसे जैसे किताब बदली वैसे वैसे ने भी पढ़ने में स्मृति की महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। लगभग 400 वर्ष तक चर्मपत्र कोडेक्स इसके पन्नों के पत्ते रीढ़ की हड्डी पर बंधे होते हैं जैसे आधुनिक हार्डकवर, पसंदीदा के रूप में सभी, लेकिन पूरी तरह से स्क्रॉल को बदल दिया था। पढ़ने का तरीका। अब पाठक को खोजने के लिए एक लंबा दस्तावेज नहीं खोलना पड़ा, एक मार्ग। एक पाठक केवल उपयुक्त पृष्ठ की ओर मुड़ सकता है।
बाइबल की पहली सहमति, एक भव्य सूचकांक जिसने का उपभोग किया 500 पेरिस के भिक्षुओं के श्रम, तेरहवें में संकलित किए गए थे सदी, लगभग उसी समय जब अध्याय विभाजन पेश किए गए थे। के लिए पहली बार, कोई पाठक बिना पहले के बाइबल का उल्लेख कर सकता है, इसे याद किया। कोई इसे दिल से जाने बिना एक मार्ग ढूंढ सकता है या पाठ को पूरे रास्ते पढ़ना। सहमति के तुरंत बाद, अन्य वर्णानुक्रमिक अनुक्रमणिका, पृष्ठ संख्या और विषय सूची वाली पुस्तकें प्रकट होने लगे। और जैसा उन्होंने किया, उन्होंने फिर से सार को बदलने में मदद की। एक किताब क्या थी? अनुक्रमणिका और विषय सूची के समक्ष पुस्तक की समस्या यह है कि फॉर एक स्क्रॉल में या किसी पुस्तक के कवर के बीच निहित सभी सामग्री, यह नेविगेट करना असंभव था। मस्तिष्क को ऐसा अविश्वसनीय उपकरण क्या बनाता है? इसमें न केवल जानकारी की विशाल मात्रा है बल्कि आसानी और है दक्षता जिसके साथ वह उस जानकारी को प्राप्त कर सकता है। यह सबसे बड़ा का उपयोग करता है। रैंडम एक्सेस इंडेक्सिंग सिस्टम ने कभी आविष्कार किया एक वह कंप्यूटर वैज्ञानिक नकल करने के करीब भी नहीं पहुँचे हैं, जबकि सूचकांक में पुस्तक के पीछे प्रत्येक के लिए एक ही पता एक पृष्ठ संख्या प्रदान करता है। महत्वपूर्ण विषय, मस्तिष्क में प्रत्येक विषय में सैकड़ों नहीं तो सैकड़ों होते हैं पतों की। हमारी आंतरिक यादें सहयोगी हैं, अरेखीय हैं। आप इसे खोजने के लिए यह जानने की आवश्यकता नहीं है कि किसी विशेष मेमोरी को कहाँ संग्रहीत किया जाता है। यह जब आपको इसकी आवश्यकता होती है तो बस बदल जाता है या नहीं। घने होने के कारण नेटवर्क जो हमारी यादों को आपस में जोड़ता है, हम इसे छोड़ सकते हैं स्मृति से स्मृति और विचार से विचार बहुत तेजी से। बैरी व्हाइट से तक मिल्की वे के लिए सफ़ेद से दूध का रंग वैचारिक रूप से एक लंबी यात्रा है, लेकिन अस्नायविक रूप से छोटा पीलिया। अनुक्रमणिका एक प्रमुख प्रगति थी क्योंकि उन्होंने पुस्तकों को होने की अनुमति दी थी गैर रेखीय तरीके से पहुँचा हम अपनी आंतरिक यादों तक पहुँचते हैं। वे पुस्तक को आधुनिक सीडी की तरह बदलने में मदद की, जहाँ आप छोड़ सकते हैं अनइंडेक्स की गई पुस्तकों की तुलना में सीधे अपने इच्छित ट्रैक पर, जो, जैसे कैसेट टेप, आपको बड़े पैमाने पर रोल करने के लिए मजबूर करते हैं। आप जिस बिट की तलाश कर रहे हैं उसे खोजने के लिए सामग्री, पेज नंबर के साथ और सामग्री की सारणी, सूचकांक ने बदल दिया कि एक पुस्तक क्या थी और यह क्या थी विद्वानों के लिए कर सकता है। इतिहासकार इवान इलिच ने तर्क दिया है कि यह इस तरह के परिमाण के एक आविष्कार का प्रतिनिधित्व किया कि यह उचित लगता है। पूर्व और बाद के सूचकांक मध्य युग की बात करें, जैसे जैसे किताबें आसान होती गईं और परामर्श करने में आसान, उनकी सामग्री को स्मृति में रखने की अनिवार्यता कम से कम प्रासंगिक हो गया। और इसका अर्थ क्या था कि बहुत धारणा आंतरिक रूप से जानकारी रखने से लेकर ज्ञान तक विकसित होना शुरू हो गया। बाहरी स्मृति की भूल भुलैया की दुनिया में जानकारी कहाँ से प्राप्त करें।
हमारे स्मृतिबद्ध पूर्ववर्तियों के लिए किसी की स्मृति को प्रशिक्षित करने का लक्ष्य एक जीवित पुस्तक नहीं बनना था, बल्कि एक जीवित सहमति बनना था। हर चीज का वॉकिंग इंडेक्स जो एक ने पढ़ा था और वह सारी जानकारी जो उसके पास थी अधिग्रहीत। यह केवल एक आंतरिक पुस्तकालय रखने से कहीं अधिक था। तथ्य, उद्धरण और विचार। यह एक संगठनात्मक योजना बनाने के बारे में था उन तक पहुँचने के लिए। उदाहरण के लिए, रवेना के पीटर पर विचार करें, एक प्रमुख पंद्रहवीं शताब्दी के इतालवी न्यायविद भी। किसी को आभास हो जाता है। उनमें से एक पंद्रहवीं शताब्दी के प्रमुख स्वप्रवर्तक जिन्होंने एक युग के लेखक थे स्मृति प्रशिक्षण पर सबसे सफल पुस्तकें। फीनिक्स शीर्षक, यह था कई भाषाओं में अनुवादित और पूरे यूरोप में पुनर्मुद्रित। वह था से बनाए गए कुछ मुट्ठी भर स्मृति ग्रंथों में से सबसे प्रसिद्ध तेरहवीं शताब्दी से आगे जिसने स्मृति तकनीकों को बनाने में मदद की लंबे समय से उपलब्ध विद्वानों और भिक्षुओं का विशेष अधिकार रहा है। डॉक्टरों, वकीलों, व्यापारियों और रोजमर्रा के लोगों के व्यापक दर्शक जो बस सामान याद रखना चाहता था। प्रत्येक प्रकार की पुस्तकें मिलती हैं स्मृति की कला का उपयोग करने के तरीके सहित विभिन्न प्रकार के स्मारक विषय जुआ। इसका उपयोग ऋणों पर नजर रखने के लिए कैसे करें, कैसे याद रखें जहाजों की सामग्री, परिचितों के नाम कैसे याद रखें और कैसे ताश खेलना याद करने के लिए। पीटर अपने हिस्से के लिए होने का डींग मार रहा था। बीस हजार कानूनी बिंदुओं को याद किया। ओविड द्वारा एक हजार ग्रंथ, दो सिसरो के सौ भाषण और बातें, तीन सौ बातें दार्शनिक, पवित्र शास्त्र के सात हजार ग्रंथ, साथ ही साथ कई अन्य शास्त्रीय कार्य। फुर्सत के लिए वह अपनी कई स्मृतियों में संग्रहीत पुस्तकों को फिर से पढ़ता महल। जब मैं एक तीर्थयात्री के रूप में इटली के शहरों की यात्रा करने के लिए अपने देश से निकला तो मैं कर सकता हूँ सच में कहो कि मेरे पास वह सब कुछ था जो मेरे पास था, उन्होंने लिखा। उन सभी को स्टोर करने के लिए छवियों। पीटर ने एक लाख लोकी के साथ शुरुआत की, लेकिन वह हमेशा था। यूरोप भर में अपनी यात्रा पर नए स्मृति महल उठा रहा है। वह हर महत्वपूर्ण पर स्रोतों और उद्धरणों की एक मानसिक पुस्तकालय का निर्माण किया। विषय वर्णानुक्रम में वर्गीकृत, वह दावा करता है। उदाहरण के लिए, जो दूर दर्ज किया गया अक्षर के तहत उनका मस्तिष्क डी एलिमेंटिस डी विषयों पर स्रोत थे अलगाव, अनुपस्थिति, डी आर्बिटिस, अपीलीय बस और इसी तरह के इजुरे नोस्ट्रो हैबेंटूर इंसिपिएंटिबस इन डिक्टा लिटराए के बारे में प्रावधान, विदेशी संपत्ति के बारे में, अनुपस्थिति के बारे में, न्यायाधीशों के बारे में के बारे में अपील और हमारे कानून में इसी तरह के मामलों के बारे में जो अक्षर से शुरू होते हैं। ज्ञान के प्रत्येक टुकड़े को एक विशिष्ट पता सौंपा गया था। जब वह किसी दिए गए विषय पर व्याख्या करना चाहता था, वह बस सही में पहुँच गया उचित स्मृति महल के कक्ष और उचित स्रोत को बाहर निकाला। जब पढ़ने की बात है, जैसा कि रवेना के पीटर के लिए था, याद करते हुए, आप हम में से अधिकांश की तुलना में बहुत अलग तरीके से एक पाठ का रुख करते हैं आज। अब हम जल्दी और व्यापक रूप से पढ़ने पर एक प्रीमियम लगाते हैं, और वह हमारे पढ़ने में और जो हम पाना चाहते हैं उसमें एक प्रकार की सतहीपन पैदा करता है किताबों से बाहर। आप एक मिनट में एक पेज नहीं पढ़ सकते, जिस दर पर आप हैं शायद इस पुस्तक को पढ़ रहे हैं, और जो आपने पढ़ा है उसे याद रखने की अपेक्षा करें किसी भी समय की काफ़ी लंबाई। अगर कुछ बनने जा रहा है यादगार, उस पर बसना है, दोहराया जाना है। अपने निबंध में पढ़ने के इतिहास की ओर पहला कदम, रॉबर्ट डार्टन घन से व्यापक पढ़ने के लिए एक स्विच का वर्णन करता है कि हुआ क्योंकि किताबों का प्रसार शुरू हुआ। अपेक्षाकृत हाल तक लोग डार्टन कहते हैं, घनता से पढ़ें। उनके पास कुछ ही किताबें थीं, बाइबल और पंचांग, एक भक्तिपूर्ण कार्य या दो, और वे उन्हें बार बार पढ़ते हैं फिर से, आमतौर पर जोर से और समूहों में, ताकि पारंपरिक की एक संकीर्ण सीमा हो। उनकी चेतना पर साहित्य का गहरा प्रभाव पड़ा। लेकिन 1440 के आसपास प्रिंटिंग प्रेस के आने के बाद चीजें शुरू हुई धीरे धीरे बदलने के लिए। गुटेनबर्ग के बाद पहली शताब्दी में की संख्या अस्तित्व में किताबें चौदह गुना बढ़ गई। यह संभव हो गया पहले के लिए समय, बिना धन दौलत वाले लोगों के लिए अपने आप में एक छोटा पुस्तकालय रखने के लिए घर, और आसानी से परामर्श की जाने वाली बाहरी यादों की एक टुकड़ी हाथ में। आज हम किताबों को व्यापक रूप से पढ़ते हैं, बिना किसी तरह के निरंतर फोकस और दुर्लभ अपवादों के साथ। हम प्रत्येक पुस्तक को केवल एक बार पढ़ते हैं। हम पढ़ने की गुणवत्ता पर पढ़ने की मात्रा को महत्व देते हैं। हमारे पास कोई विकल्प नहीं है अगर हम व्यापक संस्कृति के साथ बने रहना चाहते हैं। यहाँ तक कि सबसे उच्च में भी विशिष्ट क्षेत्रों में शीर्ष पर बने रहने का प्रयास करना एक सिज़ाइफियन कार्य हो सकता है। हर दिन दुनिया पर शब्दों का बढ़ता पहाड़। हम में से कुछ लोग जो पढ़ते हैं उसे याद रखने के लिए कोई गंभीर प्रयास करते हैं। जब मैं एक किताब पढ़ें, मुझे क्या उम्मीद है कि एक साल बाद मेरे साथ रहेगा? अगर यह का काम है नॉन फिक्शन थीसिस हो सकता है। अगर किताब में एक है कुछ दिलकश विवरण, शायद यदि यह कल्पना है तो कथानक की व्यापक रूपरेखा, इसके बारे में कुछ मुख्य पात्र कम से कम उनके नाम और एक समग्र आलोचनात्मक निर्णय किताब के बारे में। इनके भी फी के पढ़ने की संभावना है। मेरी अलमारियों को देखते हुए, पर जिन किताबों ने मेरे जागने के इतने घंटों को खत्म कर दिया है, हमेशा एक निराशाजनक अनुभव।
एक सौ साल का एकांत। मुझे याद है जादुई यथार्थवाद और मैंने इसका आनंद लिया। इसके बारे में बस इतना ही। मुझे याद भी नहीं है जब मैंने इसे पढ़ा। वुथरिंग हाइट्स के बारे में मुझे ठीक दो बातें याद हैं कि मैंने इसे हाई स्कूल की अंग्रेजी कक्षा में पढ़ा और यह कि एक चरित्र था हीथक्लिफ नाम दिया। मैं यह नहीं कह सकता कि मुझे किताब पसंद आई या नहीं। मुझे नहीं लगता कि मैं असाधारण रूप से खराब पाठक हूँ। मुझे संदेह है कि बहुत से लोग, शायद सबसे भी, मेरे जैसे हैं। हम पढ़ते और पढ़ते हैं, और हम भूल जाते हैं और भूल जाओ और भूल जाओ, तो हम परेशान क्यों हैं? मिशेल डी मोंटे ने सोलहवीं शताब्दी में व्यापक पठन की दुविधा व्यक्त की। मैं पत्ते, किताबों के माध्यम से, मैं उनका अध्ययन नहीं करता, उन्होंने लिखा। मैं उनमें से जो रखता हूँ वह है कुछ ऐसा जिसे मैं अब किसी और के रूप में नहीं पहचानता। यह केवल सामग्री है जिससे मेरे निर्णय का लाभ हुआ है, और विचारों और विचारों के साथ जिससे वह आबाद हो गया हो। लेखक, स्थान, शब्द और अन्य हालात मैं तुरंत भूल जाता हूँ। वह आगे बताता है कि कैसे टू विश्वासघात और मेरी याददाश्त की कमजोरी के लिए थोड़ी क्षतिपूर्ति करें। वह हर किताब के पीछे एक छोटी आलोचनात्मक लिखने की आदत अपनाई निर्णय, ताकि कम से कम कुछ सामान्य विचार हो कि ठुमका क्या था के बारे में और उसने इसके बारे में क्या सोचा। आप सोच सकते हैं कि मुद्रण का आगमन और अधिक आसानी से करने की क्षमता दिमाग से यादों को कागज पर उतारना तुरंत होता पुरानी स्मृति तकनीकों को अप्रासंगिक बना दिया, लेकिन ऐसा नहीं है हुआ, कम से कम फौरन तो नहीं। वास्तव में विरोधाभासी रूप से बिल्कुल वह क्षण जब इतिहास का एक साफ सुथरा प्रतिपादन यह सुझाव देगा कि, कि कला स्मृति को अप्रचलन के रास्ते पर होना चाहिए था, यह इसके दौर से गुजर रहा था सबसे बड़ा पुनर्जागरण साइमनाइड्स के बाद से स्मृति की कला बनाने के बारे में थी कल्पना में स्थापत्य रिक्त स्थान। लेकिन सोलहवीं शताब्दी में एक गिउलियो कैमिलो नाम के इतालवी दार्शनिक और कीमियागर जिसे दिव्य के रूप में जाना जाता है, कैमिलो अपने कई प्रशंसकों के लिए और the quack अपने कई विरोधियों को ठोस बनाने का चतुर विचार था जो पिछले दो के लिए था हजार साल हमेशा एक ईथर विचार रहा है। उसके साथ ऐसा हुआ कि अगर किसी ने बदल दिया तो सिस्टम बहुत बेहतर काम करेगा। एक वास्तविक लकड़ी की इमारत में स्मृति महल का रूपक, उसने कल्पना की एक स्मृति का रंगमंच बनाना जो एक सार्वभौमिक पुस्तकालय के रूप में काम करेगा जिसमें मानव जाति का सारा ज्ञान है। यह के आधार की तरह लग सकता है बोर्जेस कहानी, लेकिन यह एक बहुत ही वास्तविक परियोजना थी जिसमें बहुत वास्तविक समर्थक थे और यह कैमिलो को पूरे यूरोप में सबसे प्रसिद्ध पुरुषों में से एक बना दिया। राजा फ्रांस के फ्रांसिस प्रथम ने कैमिलो से वादा किया कि उनके रंगमंच के रहस्य उसके सिवा किसी और के सामने कभी प्रकट नहीं किया जाएगा, और 500 का निवेश किया को पूरा करने की ओर अग्रसर है। कैमिलो का लकड़ी का स्मृति महल रोमन के आकार का था एम्फी थिएटर, लेकिन सीटों पर बैठे दर्शक के बजाय नीचे देख रहे हैं मंच पर, वह केंद्र में खड़ा था और एक गोल सात स्तरीय देखा भवन रंगमंच के चारों ओर कबालीवादी और के चित्र थे। पौराणिक आकृतियों के साथ साथ दराजों और बक्सों की अंतहीन पंक्तियाँ भरी हुई हैं कार्ड के साथ, जिस पर वह सब कुछ छपा हुआ था जो ज्ञात था, और यह था दावा किया गया वह सब कुछ जो जानने योग्य था, जिसमें सभी के उद्धरण शामिल थे। महान लेखक, विषय के अनुसार वर्गीकृत। आपको बस इतना करना था एक प्रतीकात्मक छवि और में संग्रहित ज्ञान की संपूर्णता पर ध्यान दें। थिएटर के उस हिस्से को तुरंत ध्यान में रखा जाएगा। अनुमति आप सिसरो से कम धारा प्रवाह किसी भी विषय पर प्रवचन करने में सक्षम नहीं होंगे। कैमिलो ने वादा किया था कि लोकी और छवियों के सिद्धांत के माध्यम से हम मन में धारण कर सकते हैं और सभी मानवीय अवधारणाओं और उन सभी चीजों में महारत हासिल कर सकते हैं जो पूरी दुनिया में हैं। यह एक बड़ा दावा था, और पीछे से, निश्चित रूप से, यह धोखा जैसा लगता है धोखा, लेकिन कैमिलो आश्वस्त था कि जादुई का एक सेट मौजूद है, प्रतीक जो व्यवस्थित रूप से संपूर्ण ब्रह्मांड का प्रतिनिधित्व कर सकते हैं। बस के रूप में उस पुरुष की छवि पहले ईमेलिंग की अवधारणा का प्रतिनिधित्व करती है। एक की टू do सूची रखने के लिए मैंने मेमोरी पैलेस का निर्माण किया। कैमिलो का मानना था कि वहां थे ऐसी छवियां जो के बारे में विशाल और शक्तिशाली अवधारणाओं को समाहित कर सकती हैं ब्रह्मांड, और केवल उन छवियों को याद करके कोई भी सक्षम होगा। सब कुछ अंतर्निहित छिपे हुए कनेक्शन को समझें। कैमिलो के थिएटर के लकड़ी के पैमाने के मॉडल को वेनिस में प्रदर्शित किया गया था और पेरिस और सैकड़ों शायद हजारों कार्ड को भरने के लिए तैयार किए गए थे थिएटर के बक्से और दराज। कलाकारों टिटियन और साल्वती को सूचीबद्ध किया गया था थिएटर की प्रतीकात्मक कल्पना को चित्रित करने के लिए। हालांकि ऐसा लगता है कि जहां तक चीजें मिली, थिएटर वास्तव में कभी पूरा नहीं हुआ था, और वह सब भव्य योजना के अवशेष एक संक्षिप्त मरणोपरांत प्रकाशित है घोषणा पत्र the idea of the theatre, उनकी मृत्युशैया पर निर्धारित किया गया एक सप्ताह का कोर्स, भविष्य काल में बिना किसी चित्र के लिखा गया है या चित्र, इसे हल्के ढंग से रखने के लिए एक भ्रमित करने वाली पुस्तक है। हालांकि इतिहास उस व्यक्ति को काफी हद तक भूल चुका था जिसने परम का वादा किया था। याद रखने की तकनीक दिव्य, लगभग हर जगह क्वेक से हार गया। आकलन कैमिलो की प्रतिष्ठा बीसवीं सदी में फिर से जीवित हो गई इतिहासकार फ्रांसिस येट्स के प्रयासों के लिए धन्यवाद, जिन्होंने पुनर्निर्माण में मदद की उनकी पुस्तक the art of memory and the Italian में थिएटर के ब्लूप्रिंट साहित्य की प्रोफेसर लीना बोल्जोनी, जिन्होंने यह समझाने में मदद की है कि कैमिलो का रंगमंच केवल एक अखरोट के काम का काम नहीं था, बल्कि वास्तव में एपोथोसिस था स्मृति के बारे में एक पूरे युग के विचारों की। पुनर्जागरण, प्राचीन यूनानी ग्रंथों के अपने नए अनुवादों के साथ, प्लेटो के पुराने विचार के साथ एक नया आकर्षण लाया कि वहाँ एक है पारलौकिक आदर्श वास्तविकता जिसकी हमारी अपनी दुनिया है, लेकिन एक फीकी छाया है। में ब्रह्मांड के कैमिलो की नियोप्लाटोनिक दृष्टि, मन में छवियां थीं उस आदर्श क्षेत्र तक पहुँचने का तरीका, और स्मृति की कला एक गुप्त कुंजी थी ब्रह्मांड की गुप्त संरचना को अनलॉक करने के लिए। स्मृति बदल गई थी बयानबाजी के एक उपकरण से, जैसा कि यह पूर्वजों के लिए था, या का एक उपकरण पवित्र ध्यान, जैसा कि मध्ययुगीन विद्वानों के लिए किया गया था, विशुद्ध रूप से रहस्यमय कला में। कैमिलो से भी ज्यादा, इस अंधेरे रहस्यमय का सबसे बड़ा अभ्यासी निमोनिक्स का रूप डोमिनिकन तपस्वी जियोर्डानो ब्रूनो था। अपनी किताब में 1582 में प्रकाशित विचारों की छाया पर, ब्रूनो ने वादा किया कि उनकी कला न केवल स्मृति बल्कि आत्मा की सभी शक्तियों को भी मदद मिलेगी। याद ब्रूनो के लिए प्रशिक्षण आध्यात्मिक ज्ञान की कुंजी थी। ब्रूनो सचमुच स्मृति की पुरानी कला पर एक नया मोड़ लेकर आया था। पैलिंड्रोमिक रूप से नामित तेरहवीं शताब्दी से प्रेरणा लेना कैटलन दार्शनिक और रहस्यवादी रेमन लुल, ब्रूनो ने एक उपकरण का आविष्कार किया था उसे किसी भी शब्द को एक अनूठी छवि में बदलने की अनुमति देगा। ब्रूनो ने कल्पना की संकेंद्रित पहियों की श्रृंखला, जिनमें से प्रत्येक के चारों ओर 150 दो अक्षर जोड़े थे। इसकी परिधि उन सभी संयोजनों के अनुरूप जो हो सकते हैं वर्णमाला के 30 अक्षरों के 23 अक्षर द्वारा गठित शास्त्रीय लैटिन, साथ ही साथ ग्रीक और हिब्रू अक्षर जिनमें कोई नहीं था लैटिन वर्णमाला में समतुल्य और पांच स्वर ए आ ए आई आ ओ B A B B O आदि। अंतरतम चक्र पर 150 दो अक्षर संयोजन प्रत्येक को एक अलग पौराणिक या मनोगत आकृति के साथ जोड़ा गया था। पर दूसरे पहिए की परिधि 150 क्रियाएं और दुर्दशाएं थीं। नौकायन कालीन पर टूटा हुआ के दूसरे सेट के अनुरूप पत्र जोड़े। तीसरे पहिए में 150 विशेषण शामिल थे। चौथा पहिया 150 वस्तुएं थीं और पांचवें पहिए में 150 परिस्थितियां थीं, जैसे कि मोती फने या समुद्री राक्षस की सवारी। सही ढंग से संरेखित करके पहिए पांच अक्षरों तक के किसी भी शब्द का एक अद्वितीय में अनुवाद किया जा सकता है। ज्वलंत छवि, उदाहरण के लिए क्रोकिटस, लैटिन शब्द क्रोकिंग ऑफ ए के लिए रेवेन रोमन देवता की एक छवि बन जाती है। पिलुमनस एडवांसिंग, एक गधे की पीठ पर तेजी से उसकी बांध पर एक पट्टी और एक तोता के साथ उसका सिर।
ब्रूनो आश्वस्त था कि उसका अपारदर्शी और दैवीय रूप से दीवाना आविष्कार स्मृति की कला के लिए एक बड़ा कदम था। इसी के अनुरूप पैमाने, उन्होंने पेड़ों में अक्षरों को तराशने से तकनीकी छलांग लगाने की घोषणा की प्रिंटिंग प्रेस को। ब्रूनो की योजना जादू और तांत्रिक से रंगी हुई घड़ी परेशान थी चर्च उनके अपरंपरागत विचार, जिसमें इस तरह के विधर्म को एक विश्वास के रूप में शामिल किया गया था, कोपर्निकन सूर्य केंद्रवाद और एक दृढ़ विश्वास की मैरी वास्तव में कुंवारी नहीं थी। अंततः उसे न्यायिक जांच की अक्षम्य भुजाओं में उतारा। एक हजार छह सौ में उन्होंने रोम में कैंपो देई फियोरी और उसकी राख में दांव पर जला दिया गया था, तिबर नदी में फैल गया। आज प्लाजा में ब्रूनो की एक मूर्ति खड़ी है जहां उनका बलिदान किया गया था। स्वतंत्र विचारकों और मानसिक एथलीटों के लिए एक प्रकाश स्तंभ था दुनिया भर में। एक बार जब ज्ञानोदय ने पुनर्जागरण के अंत में बिस्तर लगा दिया था मनोगत स्मृति थिएटर और लुलियन पहियों के प्रति जुनून की कला स्मृति एक नए लेकिन कम दिमाग वाले युग में पारित नहीं हुई। युग स्मार्ट क्विक प्राप्त करें योजना जो आज तक नहीं बची है। एक से अधिक 19वीं सदी में स्मृति विज्ञान पर सौ ग्रंथ प्रकाशित हुए थे। अमेरिकन मेनेमोटेक्नी और how to remember जैसे शीर्षकों के साथ वे स्मृति सुधार पुस्तकों के लिए एक विशिष्ट समानता है कि आज किताबों की दुकानों पर स्वयं सहायता गलियारे में पाया जा सकता है। सबसे लोकप्रिय इन 19वीं सदी की स्मरणीय हैंडबुक इसके द्वारा लिखी गई थी। प्रोफेसर अल्फोंस लोइसेट, एक अमेरिकी मेमोरी डॉक्टर, जो इसके बावजूद उसकी विपुल याद किसी तरह भूल गई थी कि वह पैदा हुआ था मार्कस ड्वाइट लैरो, और उनके पास कोई डिग्री नहीं थी, जैसा कि एक लेख में लिखा गया है। तथ्य यह है कि मैं लोसेट की एक हजार आठ सौ छियासी की पुस्तक की एक सौ छत्तीस प्रयुक्त प्रतियां खोजने में सक्षम था। Physiological memory never forgetting selling की तात्कालिक कला इंटरनेट पर कम से कम के लिए इसके एक बार अपार होने का प्रमाण है। लोकप्रियता। लोइसेट की पुस्तक अनिवार्य रूप से निमोनिक प्रणालियों का एक संग्रह है। अमेरिकी राष्ट्रपतियों के आदेश की तरह विविध सामान्य ज्ञान को याद करते हुए आयरलैंड की काउंटी, मोर्स टेलीग्राफिक वर्णमाला, ब्रिटिश क्षेत्रीय रेजिमेंट और कपाल नसों के नौ जोड़े के नाम और उपयोग। लोइसेट ने दावा किया कि उनकी प्रणाली शास्त्रीय निमोनिक्स से पूरी तरह से असंबंधित थी, जिसके लिए उन्होंने तिरस्कार का दावा किया था और जिसे उन्होंने पूरी तरह से खोजा था खुद। प्राकृतिक स्मृति के नियम। लोइसेट ने पच्चीस डॉलर पाँच सौ से अधिक से अधिक के रूप में चार्ज किया। आज के पैसे में डॉलर इस ज्ञान को अपने विद्यार्थियों को संगोष्ठियों में प्रदान करने के लिए लगभग हर प्रतिष्ठित में कक्षाओं सहित पूरे देश में आयोजित किया जाता है। पूर्वी समुद्र तट पर विश्वविद्यालय लोइसेट सिस्टम में शामिल होने वाले के दंड के साथ।
उन्हें गोपनीयता के लिए बाध्य करने वाले अनुबंध पर हस्ताक्षर करने के लिए बनाया गया था। 500 डॉलर आज के पैसे में दस हज़ार डॉलर से अधिक चाहिए। वे प्रोफेसर के तरीकों का खुलासा करते हैं। ऐसा लगता है अच्छा पैसा था। स्मृति सुधार के रहस्योद्घाटन को एक भरोसेमंद बनाया जा सकता है। अमेरिकी दर्शक डॉक्टर के खुद के नंबरों के हिसाब से उसने कमाया आज का एक चौदह पर लगभग आधा मिलियन डॉलर के बराबर एक हज़ार आठ सौ सतासी की सर्दियों में सप्ताह खिंचाव। एक हज़ार आठ सौ सतासी में सैमुअल एल क्लेमेंस, जिसे मार्क ट्वेन के नाम से जाना जाता है, ने पहली बार पार किया लोइसेट के साथ पथ और कई तक चलने वाले स्मृति पाठ्यक्रम में नामांकित सप्ताह। ट्वेन कहा करते थे कि उनकी स्मृति कभी किसी चीज से भरी नहीं थी, लेकिन खाली कारतूस, और लंबे समय से स्मृति में रुचि रखते थे सुधार की। वह निश्चित रूप से लोइसेट के घरे आस्तिक से बाहर आया था प्रणाली। वास्तव में उन्हें लोइसेट के साथ इतना ले जाया गया कि वह स्वतंत्र रूप से एक ब्रॉडसाइड प्रकाशित किया जिसमें दावा किया गया था कि एक घंटे में दस हजार डॉलर होंगे। डॉक्टर द्वारा दी जा रही अमूल्य तरकीबों के लिए एक सौदा। वह बाद में इस प्रशंसा पत्र पर खेद है, लेकिन तब तक नहीं जब तक कि यह लगभग हर किसी पर अपना रास्ता नहीं खोज लेता। मुद्रित पदार्थ का टुकड़ा लोइसेट का उत्पादन किया। एक हज़ार आठ सौ अट्ठासी में जी एस फेलो न्याय और सहज प्रेम की उस घड़ी भावना से बाहर थे स्वतंत्रता की हर सच्चे अमेरिकी की विशेषता नामक पुस्तक प्रकाशित की। लोइसेट ने स्पष्ट किया कि प्रोफेसर लोइसेट हाँ दोनों अपीलों ने डराने वाले उद्धरणों के अपने अपने सेट को जन्म दिया। दोनों एक हम्बग थे और एक धोखाधड़ी। दो सौ चौबीस पन्नों की इस किताब से पता चला कि उसके तरीके या तो थे पुराने स्रोतों से तोड़ दिया गया और फिर से पैक किया गया या फिर अश्लील रूप से ओवरसोल्ड किया गया। निश्चित रूप से लोइसेट की हड़बड़ी और कपटपूर्णता स्वयं होनी चाहिए थी मार्क ट्वेन के रूप में दुनिया के तरीकों में पारंगत किसी के लिए स्पष्ट, लेकिन ट्वेन एक विपुल सनक चेजर था और हमेशा अगले बड़े में दिलचस्पी रखता था चीज। उनका व्यक्तिगत निवेश मिलियन आज में पैगी टाइप सेटर लिनोटाइप का एक प्रारंभिक प्रतियोगी केवल सबसे अधिक था। कई महत्वाकांक्षी परियोजनाओं को बर्बाद कर दिया जिसमें उन्होंने अपना पैसा डाला। ट्वेन स्वयं लगातार नई स्मृति के साथ प्रयोग कर रहे थे व्याख्यान सर्किट पर उनकी सहायता करने के लिए तकनीकें। अपने करियर के शुरुआती दौर में उन्होंने उन विषयों का पहला अक्षर लिखा जिन पर उन्होंने अपने भाषण में डालने की योजना बनाई थी उसके दस नाखूनों में से प्रत्येक, लेकिन दर्शकों के बाद से यह वास्तव में कभी काम नहीं आया। उसके हाथों में किसी प्रकार की व्यर्थ रुचि होने का संदेह होने लगा। एक हज़ार आठ सौ तिरासी की गर्मियों के दौरान, जब वे हकलबेरी फिन ट्वेन लिख रहे थे अपने बच्चों को अंग्रेजी सिखाने के लिए एक खेल विकसित करके विलंबित सम्राट। इसने खूंटे का उपयोग करके उनके शासनकाल की लंबाई का मानचित्रण करके काम किया उसके घर के पास एक सड़क के किनारे। ट्वेन अनिवार्य रूप से अपना पिछवाड़ा मोड़ रहा था एक स्मृति महल में। एक हज़ार आठ सौ पचासी में उन्होंने मार्क ट्वेन की मेमोरी का पेटेंट कराया। बिल्डर सभी प्रकार के तथ्यों को प्राप्त करने और बनाए रखने के लिए एक गेम और पिंड खजूर। ट्वेन की नोटबुक उनके स्थानिक को समर्पित पृष्ठों से भरी हुई है। स्मृति खेल। ट्वेन ने अपने स्मरणीय खेल के इर्द गिर्द आयोजित राष्ट्रीय क्लबों की कल्पना की, नियमित समाचार पत्र कॉलम, एक किताब और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं के साथ पुरस्कार। उन्हें विश्वास हो गया कि ऐतिहासिक और वैज्ञानिक तथ्य जो किसी भी अमेरिकी छात्र को जानने की जरूरत है उसे पढ़ाया जा सकता है अपने अद्भुत आविष्कार के माध्यम से। कवि, राजनेता, कलाकार, नायक, युद्ध, विपत्तियां, प्रलय, क्रांतियां, लघुगणक का आविष्कार, दस सूक्ष्मदर्शी, भाप इंजन, टेलीग्राफ, कुछ भी और सब कुछ। दुनिया भर में हमने इसे अंग्रेजी खूंटे के बीच में डाल दिया, उन्होंने लिखा। उनका एक हज़ार आठ सौ निन्यानवे का निबंध how to make history date stick दुर्भाग्य से, जैसे पेज टाइप सेटर, खेल एक वित्तीय हलचल बन गया और ट्वेन अंततः इसे छोड़ने के लिए मजबूर किया गया था। उन्होंने अपने मित्र उपन्यासकार को लिखा विलियम डीन हॉवेल्स, यदि आपने कभी भी एक इंडोर का आविष्कार करने की कोशिश नहीं की है, ऐतिहासिक खेल नहीं। उससे पहले कई लोगों की तरह ट्वेन के वादे में बह गया था विस्मृति पर विजय प्राप्त करना। उसने वही निराला अमृत पिया था जिसमें नशे में धुत कैमिलो और ब्रूनो और रवेना के पीटर और उनकी कहानी चाहिए शायद किसी के लिए एक सतर्क कहानी के रूप में पढ़ा जाए जो का कोर्स शुरू कर रहा हो स्मृति प्रशिक्षण, शायद पूर्वव्यापी में डॉ लोइसेट और आज के स्मृति गुरुओं को मुझे दौड़ते हुए भेजना चाहिए था पहाड़ियां, और फिर भी उन्होंने नहीं किया। ट्वेन एक ऐसे युग में रहते थे जब भंडारण और पुनर्प्राप्ति के लिए प्रौद्योगिकियां, बाहरी यादें, कागज, किताबें, हाल ही में आविष्कार की गई तस्वीर और फोनोग्राफ आज जो हमारे पास है उसकी तुलना में अभी भी आदिम थे। वह पर डिजिटल सूचना का प्रसार कैसे हुआ, इसका अंदाजा नहीं लगाया जा सकता था। इक्कीसवीं सदी की शुरुआत उस गति को तेज कर देगी जिस पर हमारा संस्कृति अपनी यादों को बाहरी करने में सक्षम हो गई है। हमारे ब्लॉग के साथ और ट्वीट, डिजिटल कैमरा और असीमित गीगाबाइट ईमेल संग्रह, ऑनलाइन संस्कृति में भागीदारी का मतलब अब हमेशा की राह बनाना है। वर्तमान, हमेशा खोजने योग्य, अविस्मरणीय बाहरी यादें जो केवल बढ़ती हैं एक उम्र के रूप में। जैसे जैसे हमारा अधिक से अधिक जीवन ऑनलाइन होता है, अधिक से अधिक उन तरीकों से कब्जा और संरक्षित किया जा रहा है जो नाटकीय रूप से बदल रहे हैं हमारी आंतरिक और बाहरी यादों के बीच संबंध। हम हैं एक भविष्य की ओर बढ़ रहा है, ऐसा लगता है।
जिसमें हम सब शामिल होंगे बाहरी यादें जो हमारी दैनिक गतिविधि के बड़े पैमाने पर रिकॉर्ड करती हैं। मुझे इस बात का यकीन एक तिहत्तर वर्षीय कंप्यूटर वैज्ञानिक ने किया था। माइक्रोसॉफ्ट ने गॉर्डन बेल नाम दिया। बेल खुद को एक नए के अगुआ के रूप में देखता है, गति जो स्मृति के बाह्यीकरण को उसके तार्किक चरम पर ले जाती है। याद रखने के जीव विज्ञान से अंतिम पलायन। बेलिन लिखते हैं, हर दिन जो बीत जाता है, मैं अधिक भूल जाता हूँ और कम याद करता हूँ। उनकी पुस्तक total recall, how the memory revolution will change हर चीज। क्या होगा यदि आप इस भाग्य को दूर कर सकते हैं? क्या हुआ अगर आपके पास कभी नहीं था कुछ भी भूलने के लिए, लेकिन जो आपने याद किया उस पर पूरा नियंत्रण था और कब? पिछले दशक के लिए बेल ने एक डिजिटल सरोगेट मेमोरी रखी है, उसके मस्तिष्क में एक को पूरक करें। यह सुनिश्चित करता है कि किसी भी चीज का रिकॉर्ड रखा जाए और सब कुछ जो भुला दिया जा सकता है। एक लघु डिजिटल कैमरा, जिसे कहा जाता है सेंसकैम, उसके गले में लटकता है और हर दृश्य को रिकॉर्ड करता है जो गुजरता है उसकी आंखों के सामने। एक डिजिटल रिकॉर्डर उसके द्वारा सुनी जाने वाली हर आवाज को कैप्चर करता है। प्रत्येक उसके लैंडलाइन के माध्यम से की गई फोन कॉल टेप हो जाती है और कागज का हर टुकड़ा बेल रीड्स को तुरंत उसके कंप्यूटर में स्कैन किया जाता है। बेल कौन है? पूरी तरह से गंजा, अक्सर मुस्कुराते हुए, और आयताकार चश्मा और एक काला पहनता है टर्टलनेक। जुनूनी संग्रह की इस प्रक्रिया को आजीवन कहते हैं। यह सब जुनूनी रिकॉर्डिंग अजीब लग सकती है, लेकिन इसके लिए धन्यवाद डिजिटल स्टोरेज की गिरती कीमत, डिजिटल की बढ़ती सर्वव्यापकता, डेटा की गड़बड़ी को दूर करने के लिए सेंसर और बेहतर कृत्रिम बुद्धिमत्ता हम लगातार संग्रह कर रहे हैं। इसे पकड़ना आसान और आसान होता जा रहा है और हमारे आसपास की दुनिया से और अधिक जानकारी याद रखें। हम शायद कभी नहीं हमारी गर्दन से लटके हुए कैमरों के साथ घूमें, लेकिन बेल की दृष्टि अब भविष्य जिसमें कंप्यूटर हमारे साथ होने वाली हर चीज को याद रखता है, वह नहीं है लगभग उतना ही बेतुका जितना कि यह पहली बार में लग सकता है। बेल ने अपना नाम और भाग्य को प्रारंभिक कंप्यूटिंग अग्रणी के रूप में बनाया। एक हजार नौ सौ साठ और सत्तर के दशक में डिजिटल उपकरण निगम, उसे कहा गया है कंप्यूटर के फ्रैंक लॉयड राइट। वह स्वभाव से एक इंजीनियर हैं, जो इसका मतलब है कि वह समस्याओं को देखता है और समाधान बनाने की कोशिश करता है। सेंसकैम के साथ वह एक मौलिक मानवीय समस्या को ठीक करने की कोशिश कर रहा है कि हम अपने जीवन को भूल जाते हैं लगभग उतनी ही तेजी से हम उन्हें जीते हैं। लेकिन कोई याद क्यों फीकी पड़ जाए जब ऐसे तकनीकी समाधान हैं जो इसे संरक्षित कर सकते हैं।
एक हज़ार नौ सौ अट्ठानवे में बिल ने अपने सहायक विकी रोजीकी की मदद से बैकफिलिंग शुरू की दर्जनों में प्रत्येक दस्तावेज़ को व्यवस्थित रूप से स्कैन करके उसका जीवन काल एक हज़ार नौ सौ पचास के दशक के बाद से उन्होंने बैंकर बॉक्स जमा किए। उनकी सभी पुरानी तस्वीरें, इंजीनियरिंग नोटबुक और कागजात डिजिटाइज किए गए। यहाँ तक कि लोगों पर भी टी शर्ट स्कैनर बेल से बच नहीं सके। बेल, जो हमेशा से एक था सावधानी पूर्वक संरक्षणवादी, वे आंकड़े जो शायद स्कैन और फेंके गए हैं उसके पास अब तक के सभी सामानों का तीन चौथाई हिस्सा है। आज उनका जीवनदान लेता है 170 गीगाबाइट ऊपर और लगभग एक गीगाबाइट की दर से बढ़ रहा है महीना। इसमें एक लाख से अधिक ईमेल, पैंसठ हज़ार तस्वीरें, एक लाख शामिल हैं दस्तावेज़ और दो हज़ार फ़ोन कॉल। यह सौ डॉलर पर आराम से फिट बैठता है। हार्ड ड्राइव, बेल अपनी सरोगेट मेमोरी के साथ कुछ सनसनीखेज स्टंट कर सकते हैं। अपने कस्टम खोज इंजन के साथ वह एक पल में यह पता लगा सकता है कि वह कहाँ है था और जिसके साथ वह किसी भी समय था, और फिर सिद्धांत रूप में जांचें कि उस व्यक्ति ने क्या कहा। और क्योंकि उसके पास एक फोटोग्राफिक है हर जगह का रिकॉर्ड वह कभी भी रहा है और वह सब कुछ जो उसने कभी देखा है, वह कभी कुछ खोने का कोई बहाना नहीं है। उनकी डिजिटल मेमोरी कभी नहीं भूलती। फोटोग्राफ, वीडियो और डिजिटल रिकॉर्डिंग जैसे किताबें, प्रोस्थेटिक्स हमारी यादों के लिए लंबी यात्रा के अध्याय जो तब शुरू हुए जब मिस्र के देवता थूथ राजा थमुस के पास आए और उन्हें का उपहार दिया स्मृति और ज्ञान दोनों के लिए नुस्खा के रूप में लिखना। जीवनदान है तार्किक अगला कदम, शायद तार्किक अंतिम चरण भी। एक प्रकार का रिडक्टिव विज्ञापन एक सांस्कृतिक परिवर्तन का बेतुकापन जो धीरे धीरे सामने आ रहा है। सहस्राब्दी मैं बेल से मिलना चाहता था और काम पर उसकी बाहरी स्मृति को देखना चाहता था। उनकी परियोजना मेरे द्वारा किए गए सभी प्रयासों के लिए अंतिम प्रतिवाद की पेशकश करना प्रतीत होता है मेरी आंतरिक स्मृति को प्रशिक्षित करने में निवेश करना। अगर हमारे पास कंप्यूटर होना अनिवार्य है जो कभी नहीं भूलते, याद रखने वाले दिमाग को परेशान क्यों करते हैं? जब मैंने उनके बेदाग माइक्रोसॉफ्ट अनुसंधान कार्यालय का दौरा किया तो सैन फ्रांसिस्को बे बिल मुझे दिखाना चाहता था कि वह अपने बाहरी उपयोग कैसे करता है। स्मृति उन चीज़ों को खोजने में मदद करती है जो उसकी आंतरिक स्मृति में गायब हो गई हैं, क्योंकि यादें साहचर्य हैं। अजीब गलत तथ्य का पता लगाना है अक्सर त्रिकोणासन का एक कार्य। दूसरे दिन मैं एक घर खोजने की कोशिश कर रहा था, आई ऑनलाइन देखा था। बिल ने अपनी कुर्सी पर पीछे झुकते हुए मुझसे कहा, सब मैं कर सकता था। इसके बारे में याद रखें कि मैं फ़ोन पर रियाल्टार से बात कर रहा था। समय उसने अपने जीवन की एक समय रेखा को अपने कंप्यूटर पर खींचा, फ़ोन पाया, उस पर बातचीत की और फिर तुरंत उन सभी वेबसाइटों को खींच लिया जो वह थे जब वह फ़ोन पर देख रहा था। मैं उन्हें सूचना बार्ब्स कहता हूँ। कहते हैं घंटी। आपको बस एक हुक याद रखना है। वहाँ और अधिक बार्ब्स हैं किसी की डिजिटल मेमोरी में संग्रहित। आप जो खोज रहे हैं उसे ढूंढना उतना ही आसान है के लिए। बेल की उंगलियों पर बाहरी यादों का खजाना है। अब तक बेल के सामने सबसे बड़ी समस्या यह है कि फन और इसके भाग्य से कैसे बचा जाए और व्यर्थ सामान्य ज्ञान के समुद्र में डूबने से बचें। इतना याद रखना इनकोडिंग के समय होता है, क्योंकि हम केवल करते हैं याद रखने के लिए कि हम क्या ध्यान देते हैं, लेकिन बेल का जीवन काल ध्यान देता है। हर चीज़ कभी भी फ़िल्टर न करें और कभी भी कुछ भी फेंक न दें, उनका आदर्श वाक्य है। क्या आप कभी भी अपनी यादों की भारी मात्रा से बोझ महसूस करते हैं? इकट्ठा करना, मैंने उससे पूछा। उन्होंने इस धारणा का मज़ाक उड़ाया। बिल्कुल नहीं। मुझे लगता है कि यह बेहद मुफ़्त है। सेंसकैम कोई सुंदर मशीन नहीं है। यह एक ब्लैक बॉक्स है। इसके बारे में सिगरेट के एक पैकेट के आकार का, जो बेल के गले में लटकता है। अगोचर यह नहीं है। लेकिन फिर पहले कंप्यूटरों ने पूरी तरह से कब्जा कर लिया कमरे और सबसे पुराने सेल फ़ोन सिंडर ब्लॉक के आकार के थे। यह यह देखने के लिए ज़्यादा कल्पना नहीं है कि भविष्य के संस्करण कैसे हैं। सेंसकैम को चश्मे की एक जोड़ी में एम्बेड किया जा सकता है, या अगोचर रूप से कपड़ों में सिल दिया जाता है, या यहाँ तक कि किसी तरह नीचे दबा दिया जाता है त्वचा की सतह या रेटिना में एम्बेडेड। अभी के लिए बेल की आंतरिक और बाहरी यादें मूल रूप से मेल नहीं खाती हैं। उसे अपनी संग्रहित बाहरी यादों में से एक तक पहुँचने के लिए उसके पास अभी भी है इसे अपने कंप्यूटर पर खोजने के लिए और इसे अपनी आँखों के माध्यम से अपने मस्तिष्क में री इनपुट करें और कान। उनका जीवन उनका विस्तार हो सकता है, लेकिन यह अभी तक का हिस्सा नहीं है उसे। लेकिन क्या यह मानना इतना दूर की कौड़ी है कि किसी बिंदु पर भी नहीं दूर का भविष्य बेल का कंप्यूटर क्या जानता है और उसका क्या है के बीच की खाई मन जानता है पूरी तरह से गायब हो सकता है। आखिरकार हमारा दिमाग हो सकता है सीधे और निर्बाध रूप से हमारे लाइफ लॉग से जुड़ा है, ताकि हमारे बाहरी यादें काम करेंगी और महसूस करेंगी कि वे पूरी तरह से आंतरिक हैं। और का बेशक वे सबसे बड़ी बाहरी मेमोरी से भी जुड़ेंगे सभी का भंडार, इंटरनेट, एक सरोगेट मेमोरी जो सब कुछ याद करती है और हमारे न्यूरॉन्स में संग्रहित यादों के रूप में स्वाभाविक रूप से पहुँचा जा सकता है। भूलने के खिलाफ युद्ध में यह निर्णायक हथियार होगा। यह विज्ञान कथा की तरह लग सकता है, लेकिन पहले से ही कर्णावत प्रत्यारोपण कर सकते हैं। ध्वनि तरंगों को सीधे विद्युत आवेगों में परिवर्तित करें और उन्हें ब्रेन स्टेम, जो पहले बधिर लोगों को सुनने की इजाज़त देता है। वास्तव में उन्होंने पहले से ही दो लाख से अधिक मानव सिर में स्थापित किया गया है।
और आदिम संज्ञानात्मक प्रत्यारोपण जो मस्तिष्क और के बीच एक सीधा इंटरफेस बनाते हैं। कंप्यूटर ने पहले से ही पैराप्लेजिक और एएलएस के रोगियों को अनुमति दी है। गेहरिग्स डिजीज कंप्यूटर कर्सर को नियंत्रित करने के लिए एक कृत्रिम अंग, यहाँ तक कि डिजिटल आवाज़ बस विचार के बल के माध्यम से। यह न्यूरोप्रोस्थेटिक्स, जो अभी भी अत्यधिक प्रयोगात्मक हैं और केवल में प्रत्यारोपित किए गए हैं मुट्ठी भर मरीज़। अनिवार्य रूप से मस्तिष्क को वायर टैप करते हैं और सीधे अनुमति देते हैं मनुष्य और मशीन के बीच संचार। अगला कदम है दिमाग। कंप्यूटर इंटरफेस जो दिमाग को सीधे डिजिटल के साथ डेटा का आदान प्रदान करने देता है। मेमोरी बैंक, एक परियोजना जिसे कुछ अत्याधुनिक शोधकर्ता पहले से ही कर रहे हैं पर काम कर रहा है और जो अनुसंधान का एक प्रमुख क्षेत्र बनने के लिए बाध्य है दशकों आगे। आपको प्रतिक्रियावादी, कट्टरपंथी या लुडाइट होने की ज़रूरत नहीं है। आश्चर्य है कि क्या दिमाग को कंप्यूटर में प्लग करना और मूल रूप से विलय करना अंततः आंतरिक और बाह्य स्मृति एक ऐसा अद्भुत विचार होगा। आज जैवनैतिक विज्ञानी आनुवंशिक जैसे गर्मालू विषयों पर पसीना बहाते हैं, इंजीनियरिंग और न्यूरोट्रोपिक संज्ञानात्मक स्टेरॉयड, लेकिन इस प्रकार के संवर्धन केवल डायल को इसकी तुलना में ट्वीक कर रहे हैं मतलब हमारी आंतरिक और बाहरी यादों से पूरी तरह से शादी करना। एक होशियार, लंबा, मज़बूत, रोग प्रतिरोधी व्यक्ति जो 150 तक जीवित रहता है। अंत में, बस अब व्यक्ति लेकिन अगर हम किसी को एक संपूर्ण स्मृति और एक दिमाग दे सकते हैं कि मानवता के संपूर्ण सामूहिक ज्ञान में सीधे टैप करता है, ठीक है, जब हमें अपनी शब्दावली का विस्तार करने पर विचार करने की आवश्यकता हो सकती है, लेकिन शायद इन यादों को बाहरी या के रूप में सोचने के बजाय ऑफलोडेड जैसा कि उसमें रहने वाली यादों से स्पष्ट रूप से भिन्न है, मस्तिष्क हमें उन्हें अपनी आंतरिक स्मृतियों के विस्तार के रूप में देखना चाहिए। बाद में सभी, यहाँ तक कि आंतरिक स्मृतियाँ भी केवल अंशों द्वारा ही सुलभ हैं। वहाँ घटनाएँ और तथ्य जो मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ, लेकिन मैं नहीं जानता कि कैसे ढूंढूं। भले ही मैं नहीं कर सकता तुरंत याद करें कि मैंने अपना सातवां जन्मदिन कहाँ मनाया का नाम मेरे दूसरे चचेरे भाई की पत्नी। वे तथ्य फिर भी कहीं छिपे हुए हैं मेरे दिमाग में, होश में वापस आने के लिए सही संकेत की प्रतीक्षा में। बस ठीक उसी तरह जिस तरह विकिपीडिया के सारे तथ्य सिर्फ़ एक माउस क्लिक पर छिपे हुए हैं दूर। हम पश्चिमी लोग स्व के बारे में सोचते हैं, जिसका मायावी सार है कि हम कौन हैं हैं, जैसे कि यह कुछ निश्चित रूप से सीमित इकाई थी। भले ही आधुनिक संज्ञानात्मक तंत्रिका विज्ञान ने एक गृहिणी आत्मा के पुराने कार्टेशियन विचार को खारिज कर दिया है कि पीनियल ग्रंथि में रहता है और मानव शरीर को नियंत्रित करता है। हम में से अधिकांश अभी भी विश्वास करें कि बस चलाने के लिए ऊपर कहीं एक अलग मैं है। असल में, जिसे हम मैं के रूप में समझते हैं, वह लगभग निश्चित रूप से कहीं अधिक फैला हुआ है और यह सोचने के लिए आरामदायक से अधिक खतरनाक है। कम से कम ज़्यादातर लोग मान लें कि उनका आत्म संभवतः की सीमाओं से आगे नहीं बढ़ सकता है। उनके एपिडर्मिस को किताबों, कंप्यूटरों में, एक लाइफ लॉग में। लेकिन ऐसा क्यों होना चाहिए मामला? हमारी यादें, हमारे स्वाभिमान का सार वास्तव में बंधी हुई हैं हमारे मस्तिष्क में न्यूरॉन्स की तुलना में बहुत अधिक, कम से कम जितना पीछे। सुकरात की लिखावट के खिलाफ हमारी यादें हमेशा आगे बढ़ी हैं हमारे दिमाग से परे और अन्य भंडारण कंटेनरों में। बेल का जीवन काल प्रोजेक्ट बस उस सच्चाई को ध्यान में लाता है। आठ, ठीक पठार। यदि आप 2005 के पतझड़ में मेरे कार्यालय गए तो आपने एक पोस्ट it देखा होगा। नोट मेरी बाहरी यादों में से एक मेरे कंप्यूटर के ऊपर की दीवार से चिपकी हुई है। निगरानी जब भी मेरी नज़र पर्दे से हटी तो मैंने शब्द देखे, याद रखना न भूलें। एक सौम्य अनुस्मारक की अगले कई के लिए यूएस मेमोरी चैंपियनशिप तक के महीनों में मुझे बदलने के लिए प्रयास करने की आवश्यकता थी। अधिक उत्पादक निमोनिक के साथ मेरे नियमित विलंब पैटर्न व्यायाम, वेब ब्राउज करने या ठंडा होने के लिए ब्लॉक के चारों ओर घूमने के बजाय मेरी आँखें, मैं यादृच्छिक शब्दों की एक सूची चुनता हूँ और इसे याद करने की कोशिश करता हूँ। बल्कि मेट्रो में अपने साथ एक पत्रिका या किताब ले जाने के बजाय मैं एक कोड़ा मारूँगा यादृच्छिक संख्याओं का पृष्ठ। क्या मुझे उस समय समझ में आया कि मैं कितना अजीब था बनने? मैंने अपनी याददाश्त को रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल करने की कोशिश करना शुरू कर दिया। तब भी जब मैं नहीं था मुट्ठी भर रहस्यमयी आयोजनों के लिए अभ्यास करना, जिन्हें इसमें चित्रित किया जाएगा चैंपियनशिप। आसपड़ोस का चहल पहल बन गया बहाना लाइसेंस प्लेट याद रखें। मैं ध्यान की एक खौफनाक राशि देना शुरू कर दिया नाम अंकितक। मैंने अपनी खरीदारी की सूचियाँ याद कर ली। मैंने कागज़ पर एक कैलेंडर रखा, और मेरे दिमाग में भी एक। जब भी किसी ने मुझे फ़ोन नंबर दिया, मैं इसे एक विशेष स्मृति महल में स्थापित किया। नंबर याद रखना वास्तविक दुनिया के अनुप्रयोगों में से एक साबित हुआ स्मृति महल जिस पर मैं लगभग हर दिन निर्भर था। मैंने एक तकनीक का इस्तेमाल किया मेजर सिस्टम के रूप में जाना जाता है, जिसका आविष्कार एक हज़ार छह सौ अड़तालीस के आसपास जोहान द्वारा किया गया था विंकेलमैन, जो संख्याओं को बदलने के लिए एक साधारण कोड से ज़्यादा कुछ नहीं है ध्वन्यात्मक ध्वनियों में। फिर उन ध्वनियों को शब्दों में बदला जा सकता है, जो बदले में एक स्मृति महल के लिए चित्र बन सकते हैं। कोड इस तरह काम करता है। संख्या बत्तीस, उदाहरण के लिए एम में तब्दील होगी, तैंतीस एम होगी और चौंतीस एम आर होगा। उन व्यंजनों को अर्थपूर्ण बनाने के लिए आप स्वरों को स्वतंत्र रूप से प्रतिच्छेद करने की अनुमति तो संख्या बत्तीस एक में बदल सकती है। एक आदमी की छवि तैंतीस आपकी माँ हो सकती है और चौंतीस रूसी हो सकती है अंतरिक्ष स्टेशन मीर। इसी तरह संख्या छियासी एक मछली हो सकती है, चालीस एक गुलाब और बानवे एक कलम। आप तीन हज़ार दो सौ उन्नीस की कल्पना एक आदमी बत्तीस के रूप में कर सकते हैं जो एक ट्यूबा खेल रहा है उन्नीस या शायद मैनिटोबा का एक व्यक्ति तीन हज़ार दो सौ उन्नीस। इसी तरह सात हज़ार आठ सौ उनासी का अनुवाद होगा के एफ के पी, जो एक कॉफ़ी कप या दो छवियों की एक छवि में बदल सकता है, एक बछड़े और एक शावक की। प्रमुख प्रणाली का लाभ यह है कि यह सीधा और आप इसे सीधे बॉक्स के बाहर उपयोग करना शुरू कर सकते हैं। जब मैंने पहले इसे सीखा, मैंने तुरंत अपना क्रेडिट कार्ड और बैंक खाता याद कर लिया नंबर, लेकिन कोई भी अंतर्राष्ट्रीय स्मृति प्रतियोगिता नहीं जीतता है। प्रमुख प्रणाली। जब संख्याओं के लंबे तार याद करने की बात आती है, जैसे सौपाई के हजार अंक या हर न्यूयॉर्क का करियर बल्लेबाजी औसत यांकी हॉल ऑफ फेमर, अधिकांश मानसिक एथलीट अधिक जटिल का उपयोग करते हैं तकनीक जिसे world wide brain club online forum पर जाना जाता है। मेमोरी के दीवाने, रूबिक के क्यूबर्स और मैथलेट्स व्यक्ति क्रिया वस्तु के रूप में, या बस पीएओ। यह अपने वंश को सीधे लूपी में खोजता है। जियोर्डानो ब्रूनो और रेमन लुल के कॉम्बिनेटरियल निमोनिक्स पीएओ प्रणाली में से निन्यानवे तक प्रत्येक दो अंकों की संख्या का प्रतिनिधित्व किया जाता है किसी वस्तु पर कार्रवाई करने वाले व्यक्ति की एकल छवि द्वारा। टेनिस नंबर चौंतीस फ्रैंक सिनात्रा एक व्यक्ति क्रोनिंग एक क्रिया हो सकता है या माइक्रोफोन एक वस्तु। इसी तरह डेविड बेकहम तेरह को लात मार सकते हैं सॉकर बॉल। उनासी नंबर एक केप के साथ उड़ने वाला सुपरमैन हो सकता है। कोई छक्का अंक संख्या जैसे कि चौंतीस तेरह उनासी को एक छवि में बदल दिया जा सकता है। पहली संख्या से व्यक्ति को दूसरे से क्रिया के साथ जोड़ना और तीसरे से वस्तु। इस मामले में यह फ्रैंक सिनात्रा होगा। एक केप लात मारना। यदि संख्या उनासी चौंतीस तेरह के बजाय होती तो मानसिक एथलीट एक फुटबॉल में सुपरमैन की क्रोनिंग की समान रूप से विचित्र छवि की कल्पना कर सकते हैं। गेंद संख्या चौंतीस या के बारे में स्वाभाविक रूप से सिनात्रा कुछ भी नहीं है। बेकमेस्क के बारे में तेरह प्रमुख प्रणाली के विपरीत उन संघों पूरी तरह से मनमानी कर रहे हैं और पहले से ही सीखा जाना है। जो यह कहना है याद रखने में सक्षम होने के लिए बहुत कुछ याद रखना पड़ता है। एक बड़ा है मेमोरी सर्किट पर प्रतिस्पर्धा करने के लिए समय और प्रयास के संदर्भ में निश्चित लागत। परंतु जो चीज इस प्रणाली को इतना शक्तिशाली बनाती है वह यह है कि यह प्रभावी रूप से एक अद्वितीय उत्पन्न करती है। शून्य से नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे तक हर नंबर के लिए इमेज।
और क्योंकि एल्गोरिथम अनिवार्य रूप से असंभावित दृश्य उत्पन्न करता है, पीएओ छवियाँ उनके स्वभाव से प्रवृत्त होती हैं। यादगार होना। प्रतिस्पर्धी स्मृति का खेल हथियारों की दौड़ से प्रेरित होता है। हर साल कोई न कोई आमतौर पर यह एक प्रतियोगी होता है जो अस्थायी रूप से होता है। बेरोजगार या असंरचित गर्मी की छुट्टी वाला छात्र अधिक याद रखने के लिए एक और अधिक विस्तृत तकनीक के साथ आता है। अधिक तेज़ी से सामान, बाकी क्षेत्र को कैच अप खेलने के लिए मजबूर करना। एड ने जो वर्णन किया है उसे विकसित करने में अभी पिछले छह महीने बिताए थे के रूप में अब तक का सबसे विस्तृत स्मारक बीहेमोथ जिसे कभी भी सहन करने के लिए लाया गया है। मेमोरी चैंपियनशिप, उनकी नई प्रणाली, जिसे उन्होंने के रूप में संदर्भित किया मिलेनियम पीएओ, इस्तेमाल किए गए दो अंकों की प्रणाली से अपग्रेड का प्रतिनिधित्व करता है। अधिकांश यूरोपीय प्रतिस्पर्धियों द्वारा तीन अंकीय प्रणाली के लिए जिसमें हज़ार अलग अलग व्यक्ति क्रिया वस्तु छवियाँ। यह उसे करने की अनुमति देगा। प्रत्येक संख्या को शून्य से निन्यानवे करोड़ निन्यानवे लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे में एक अद्वितीय छवि में परिवर्तित करें की उम्मीद है कि किसी अन्य के साथ भ्रमित करना असंभव होगा। जबकि मैं से पहले दो अंकों की एक छोटी लेजर नाव थी जो ट्यूना जैसी संख्याओं के माध्यम से डार्ट कर सकती थी एम्फेटामिन पर। अब मेरे पास तीन अंकों का चौंसठ बंदूक वाला मैन ऑफ़ वॉर है। वह अभिमान किया। यह बहुत शक्तिशाली है। फिर भी इसे नियंत्रित करना संभावित रूप से कठिन है। अगर सिस्टम ने काम किया, उन्होंने सोचा, यह प्रतिस्पर्धी के खेल को आगे बढ़ाएगा। एक क्वांटम छलांग द्वारा स्मृति, मानसिक एथलीट ताश खेलने के डेक को उसी तरह याद करते हैं। एक पीएओ प्रणाली का उपयोग करना जिसमें बावन कार्डों में से प्रत्येक के साथ जुड़ा हुआ है अपने स्वयं के व्यक्ति क्रिया वस्तु छवि। यह कार्ड के किसी भी ट्रिपलेट होने की अनुमति देता है। एक छवि में संयुक्त और एक पूर्ण डेक के लिए बस में संघनित किया जाना है। अठारह अद्वितीय छवियाँ बावन को तीन से विभाजित करके सत्रह है, जिसमें एक कार्ड बचा है। एड की मदद से मैंने बड़ी मेहनत से अपना खुद का पीएओ सिस्टम बनाया, जो बावन अलग अलग व्यक्ति क्रिया वस्तु छवियों का सपना देखना शामिल है। प्रति अधिक से अधिक यादगार बने, किसी की छवियों को स्वयं के लिए अपील करनी होगी। रंगीन और दिलचस्प क्या है की भावना, जिसका अर्थ है कि एक मानसिक पीएओ छवियों का एथलीट स्टॉक ग्रेमलिन्स के लिए एक बहुत अच्छा मार्गदर्शक है कि किसी के अवचेतन में रहते हैं। मेरे मामले में एक हज़ार नौ सौ अस्सी और एक हज़ार नौ सौ नब्बे के दशक की शुरुआत में टीवी चिन्ह, बेन प्रिमोर के मामले में कार्टून चरित्र, एड के मामले में अधोवस्त्र मॉडल और डिप्रेशन के दौर के इंग्लिश क्रिकेटर्स। मेरे लिए दिलों का राजा माइकल जैक्सन सफ़ेद दस्ताने के साथ चाँद पर चल रहे थे। क्लबों का राजा क्या जॉन गुडमैन एक हैमबर्गर खा रहा था, और हीरो का राजा था सिगार पीते हुए बिल क्लिंटन। अगर मुझे दिलों के राजा को याद रखना होता, राजा क्लबों के, और हीरे के राजा के क्रम में मैं एक छवि बनाऊँगा माइकल जैक्सन सिगार खाते हुए। इससे पहले कि मैं किसी भी डेक को याद कर पाता कारण, मुझे पहले उन बावन छवियों को याद करना था। कोई छोटा काम नहीं। लेकिन मेरा पीएओ सिस्टम उस सिस्टम की तुलना में फीका है जो बेन प्रिडमोर कार्ड के लिए उपयोग करता है। 2002 के पतन में उन्होंने उस नौकरी को छोड़ दिया जो उन्होंने छह के लिए आयोजित की थी। में एक मांस कारखाने में सहायक लेखाकार के रूप में डेढ़ साल लिंकनशायर, वेगास में कार्ड गिनने में एक सप्ताह बिताया और फिर वापस आ गया इंग्लैंड गए और अगले छह महीने कार्टून देखने, प्राप्त करने में बिताए अंग्रेजी को दूसरी भाषा के रूप में पढ़ाने के लिए योग्य और एक विकसित करना पूरी तरह से नया स्मरणीय परमाणु शस्त्रागार। एकल बनाने के बजाय डेक में प्रत्येक कार्ड के लिए व्यक्ति क्रिया वस्तु छवि, बेन ने दर्जनों खर्च किए घंटे हर दो कार्ड संयोजन के लिए एक अनूठी छवि का सपना देख रहे हैं। कब वह देखता है दिलों की रानी, उसके बाद हीरे का इक्का, वह है अद्वितीय छवि। जब वह रानी के बाद हीरे का इक्का देखता है दिलों की, यह एक अलग अनूठी छवि है। वह है बावन गुना बावन या 2704 संभव दो कार्ड संयोजन जिसके लिए बेन की छवि पूर्व कंठस्थ और एक की तरह वह अपने प्रत्येक स्थान पर तीन छवियाँ रखता है। उस इसका मतलब है कि वह कार्ड के पूरे पैक को केवल और की बावन में संघनित करने में सक्षम है। छह से विभाजित और ताश के 27 पैक वह अब तक का सर्वाधिक है। एक घंटे में याद करने में सक्षम सिर्फ दो सौ चौंतीस स्थानों में। यह इतना मुश्किल है कि इस उपलब्धि का अधिक प्रशंसनीय घटक कौन सा है? बेन की मानसिक या मैनुअल निपुणता। उसने जल्दी करने की क्षमता विकसित कर ली है। डेक के ऊपर से एक बार में दो कार्डों को अंगूठे से फैलाएँ। इस प्रक्रिया में फैल रहा है। वे दोनों के कोने में सूट और नंबर प्रकट करने के लिए पर्याप्त हैं। कब वह शीर्ष गति से जा रहा है, वह प्रत्येक जोड़ी ताश के पत्तों को एक से कम समय में देखता है। दूसरा, बेन ने बाइनरी को याद करने के लिए एक समान बीजान्टिन प्रणाली विकसित की अंक, जो उसे किसी भी दस अंकीय लंबी स्ट्रिंग को परिवर्तित करने में सक्षम बनाता है और एक अद्वितीय छवि में शून्य, वह दो दस है या एक हजार चौबीस छवियों के लिए अलग रखा गया है। बायनेरिस जब वह एक एक शून्य एक शून्य शून्य एक शून्य शून्य एक देखता है तो वह तुरंत इसे एकल के रूप में देखता है। चंक, एक कार्ड गेम की एक छवि। जब वह शून्य एक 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 शून्य एक एक शून्य एक शून्य देखता है तो वह एक सिनेमा की छवि को तुरंत जोड़ देता है। अंतर्राष्ट्रीय स्मृति में प्रतियोगिताओं, मानसिक एथलीटों को एक हजार दो सौ बाइनरी अंकों की शीट दी जाती है। तीस एक पंक्ति में, एक पृष्ठ पर चालीस पंक्तियाँ, बिन तीस अंकों की प्रत्येक पंक्ति को एक में बदल देता है। एकल छवि संख्या एक एक शून्य एक एक शून्य एक शून्य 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 एक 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 शून्य एक एक शून्य एक शून्य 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 एक शून्य एक एक शून्य एक शून्य के लिए उदाहरण के लिए एक मसलमैन एक मछली को टिन में डाल रहा है। उस समय बेन ने आधे घंटे में तीन हज़ार सात सौ पाँच यादृच्छिक और शून्य सीखने का विश्व रिकॉर्ड घंटा। हर मानसिक एथलीट की एक कमजोरी होती है, एक अकिलीज हील। बेन का नाम है और चेहरे। घटना में उनका स्कोर हमेशा पेट के निचले भाग के पास होता है। उन्होंने मुझसे कहा, जब मैं उनसे बात करता हूँ तो मैं लोगों के चेहरों को नहीं देखता। मैं वास्तव में, मुझे नहीं पता कि मैं कितने लोगों को जानता हूँ जो वास्तव में दिखते हैं। लेना इस समस्या के आसपास वह एक नई स्मृति प्रणाली विकसित कर रहा है। वह घटना जो आंखों के रंग, त्वचा के रंग, बालों के लिए संख्यात्मक कोड निर्दिष्ट करेगी। रंग, बालों की लंबाई, नाक और मुंह का आकार। उनका आंकलन है कि अगर लोगों के चेहरे केवल अंकों की एक स्ट्रिंग में बदला जा सकता है, वे याद रखने के लिए एक चिंच होंगे। जब मैं पहली बार अपनी याददाश्त को प्रशिक्षित करने के लिए निकला, तो इन्हें सीखने की संभावना विस्तृत तकनीक हास्यास्पद रूप से कठिन लग रही थी। लेकिन एंडर्स एरिक्सन और मैंने एक सौदा किया। मैं उसे सभी का सावधानीपूर्वक रिकॉर्ड दूंगा मेरा प्रशिक्षण, जो विशेषज्ञता पर उनके शोध के लिए उपयोगी डेटा होगा। मैं रिटर्न ट्रेस और कैटी, उनके स्नातक छात्र, उस डेटा का विश्लेषण करेंगे। मैं बेहतर प्रदर्शन करने के तरीकों की तलाश कर रहा था। मेमोरी चैंपियनशिप के बाद आई अनुवर्ती के कुछ दिनों के लिए तलहासी लौटने का वादा किया था परीक्षण ताकि वे पूरे उद्यम से एक जर्नल लेख प्राप्त कर सकें। एरिक्सन ने दर्जनों से कौशल अधिग्रहण की प्रक्रिया का अध्ययन किया है, लगभग कई अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग कोण, और यदि कोई थे तो एक विशेषज्ञ बनने के सामान्य रहस्य, वह सबसे अधिक संभावना वाला व्यक्ति था उन्हें प्रकट करें। उसके साथ विस्तार से बात करने से मुझे पहले से क्या पता था, और उनके द्वारा लिखी गई लगभग हर किताब और पेपर को पढ़ने से क्या वह डोमेन में था। डोमेन के बाद उन्हें तकनीकों का एक सामान्य सेट मिला जो सबसे अधिक निपुण व्यक्ति बनने की प्रक्रिया में नियोजित होते हैं। विशेषज्ञ विशेषज्ञता अधिग्रहण के सामान्य सिद्धांत। उन सिद्धांतों मेरा गुप्त हथियार बनो। अगले कई महीनों में, जबकि मैंने अपने में पीएओ के साथ कड़ी मेहनत की माता पिता के खाने में, एरिक्सन ने मेरे विकास पर कड़ी नजर रखी। मैंने रखा उन्होंने आसन्न प्रतियोगिता के बारे में मेरे विकसित विचारों से अवगत कराया। जो मैंने देखा वह धीरे धीरे मासूम जिज्ञासा से हटकर उत्साही प्रतिस्पर्धा। जब मैं फंस जाता तो मैं एरिक्सन को फोन करता सलाह, और वह अनिवार्य रूप से मुझे कुछ जर्नल लेख के लिए डरावना भेज देगा कि उसने वादा किया था कि वह मेरी कमियों को समझने में मेरी मदद करेगा।
एक बिंदु पर, ए मेरे प्रशिक्षण में कुछ महीने, मेरी याददाश्त में सुधार होना बंद हो गया। कोई बात नहीं, मैंने कितना अभ्यास किया, मैं ताश खेलने के डेक को याद नहीं कर सका और तेज, मैं एक रट में फंस गया था, और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि क्यों। मेरे कार्ड का समय एक पठार मारा है। मैंने उससे विलाप किया। मैं आपको स्पीड टाइपिंग पर साहित्य की जाँच करने की सलाह दूँगा, वह उत्तर दिया। जब लोग पहली बार कीबोर्ड का उपयोग करना सीखते हैं तो वे बहुत तेज़ी से सुधार करते हैं मैला सिंगल फिंगर पिकिंग से लेकर सावधान टू हैंड टाइपिंग तक, जब तक अंततः उंगलियाँ चाबियों के आर पार इतनी सहजता से चलती हैं कि पूरा प्रक्रिया बेहोश हो जाती है और उंगलियाँ दिमाग पर हावी होने लगती हैं उनके स्वयं के। इस बिंदु पर अधिकांश लोगों के टाइपिंग कौशल प्रगति करना बंद कर देते हैं। वे एक पठार पर पहुँचे। यदि आप इसके बारे में सोचते हैं तो यह एक अजीब घटना है। आखिरकार, हमें हमेशा बताया गया है कि अभ्यास परिपूर्ण बनाता है, और बाद से लोग बैठते हैं दिन में कम से कम कई घंटे एक कीबोर्ड के पीछे संक्षेप में अभ्यास करना उनकी टाइपिंग, वे सिर्फ़ बेहतर और बेहतर क्यों नहीं होते? एक हज़ार नौ सौ साठ के दशक में मनोवैज्ञानिक पॉल फिट्स और माइकल पॉस्नर ने प्रयास किया तीन चरणों का वर्णन करके इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए कि कोई भी जाता है एक नया कौशल प्राप्त करते समय। पहले चरण के दौरान के रूप में जाना जाता है संज्ञानात्मक चरण, आप कार्य को बौद्धिक रूप दे रहे हैं और नई खोज कर रहे हैं इसे और अधिक कुशलता से पूरा करने के लिए रणनीतियाँ। सेकंड के दौरान सहयोगी चरण, आप कम ध्यान केंद्रित कर रहे हैं, कम बड़ी त्रुटियाँ कर रहे हैं और आमतौर पर अधिक कुशल हो रहा है। अंत में आप उस तक पहुँच जाते हैं जिसे फिट्स कहते हैं स्वायत्त चरण, जब आपको लगता है कि आप अपने जैसे अच्छे हो गए हैं कार्य को प्राप्त करने की आवश्यकता है और आप मूल रूप से ऑटो पायलट पर चल रहे हैं। दौरान वह स्वायत्त चरण, आप जो कर रहे हैं उस पर आप सचेत नियंत्रण खो देते हैं। ज़्यादातर समय यह अच्छी बात है। आपके दिमाग में चिंता की एक बात कम है। के बारे में, वास्तव में स्वायत्त चरण उन आसान में से एक प्रतीत होता है विशेषताएँ जो विकास ने हमारे लाभ के लिए काम की हैं। आपको जितना कम करना है रोज़मर्रा की ज़िंदगी के दोहराए जाने वाले कार्यों पर ध्यान केंद्रित करें। जितना अधिक आप ध्यान केंद्रित कर सकते हैं उस सामान पर जो वास्तव में मायने रखता है, वह सामान जो आपने पहले नहीं देखा है। और इसलिए, एक बार जब हम टाइपिंग में काफ़ी अच्छे हो जाते हैं तो हम इसे अपने पीछे ले जाते हैं मन की फाइलिंग कैबिनेट और इस पर कोई ध्यान देना बंद करें। आप वास्तव में देख सकते हैं यह बदलाव नए कौशल सीखने वाले लोगों के एफएमआरआई स्कैन में होता है।
एक कार्य के रूप में स्वचालित हो जाता है। मस्तिष्क के हिस्से होश में शामिल हो जाते हैं, तर्कशक्ति कम सक्रिय हो जाती है और मस्तिष्क के अन्य भाग हावी हो जाते हैं। आप इसे ओके पठार कह सकते हैं। जिस बिंदु पर आप तय करते हैं कि आप ठीक हैं, आप किसी चीज़ में कितने अच्छे हैं। ऑटो पायलट चालू करें और सुधार करना बंद करें। हम सभी अपने द्वारा की जाने वाली अधिकांश चीज़ों में ठीक पठारों तक पहुँचते हैं। हम गाड़ी चलाना सीखते हैं जब हम अपनी किशोरावस्था में होते हैं और फिर एक बार हम टिकट से बचने के लिए पर्याप्त हो जाते हैं और बड़ी दुर्घटनाएँ, हम केवल वृद्धिशील रूप से बेहतर होते हैं। मेरे पिता रहे हैं चालीस साल से गोल्फ खेल रहा है और वह अभी भी है, हालाँकि उसे यह पढ़कर दुख होगा। एक डफर चार दशकों में उनकी विकलांगता एक बिंदु भी कम नहीं हुई है। कैसे आइए? वह एक ओके पठार पर पहुँच गया। मनोवैज्ञानिक सोचते थे कि ओके पठार ऊपरी सीमा को चिन्हित करते हैं जन्मजात क्षमता का। अपनी एक हज़ार आठ सौ उनहत्तर की पुस्तक वंशानुगत जीनियस में सर फ्रांसिस गैल्टन तर्क दिया कि एक व्यक्ति केवल शारीरिक और मानसिक गतिविधियों में सुधार कर सकता है जब तक वह एक निश्चित दीवार तक नहीं पहुँच गया, जिसे वह किसी भी शिक्षा या द्वारा नहीं कर सकता। परिश्रम ओवरपास। इस दृष्टिकोण के अनुसार हम जो सबसे अच्छा काम कर सकते हैं वह है बस सबसे अच्छा हम कर सकते हैं। लेकिन एरिक्सन और उनके साथी विशेषज्ञ प्रदर्शन मनोवैज्ञानिकों के पास है बार बार पाया कि सही तरह के ठोस प्रयास के साथ वह है शायद ही कभी मामला। उनका मानना है कि गैल्टन की दीवार में अक्सर करने के लिए बहुत कम होता है जिसे हम स्वीकार्य स्तर मानते हैं, उसके बजाय हमारी सहज सीमाओं के साथ प्रदर्शन का। जो बात विशेषज्ञों को हम में से बाकी लोगों से अलग करती है वह यह है कि वे इसमें संलग्न रहते हैं एक बहुत ही निर्देशित, अत्यधिक केंद्रित दिनचर्या, जिसे एरिक्सन ने लेबल किया है विचारपूर्वक अभ्यास। कई अलग अलग में सर्वश्रेष्ठ में से सर्वश्रेष्ठ का अध्ययन करने के बाद क्षेत्रों में उन्होंने पाया है कि शीर्ष उपलब्धि हासिल करने वाले एक ही सामान्य का अनुसरण करते हैं विकास का पैटर्न। वे होशपूर्वक रखने के लिए रणनीति विकसित करते हैं स्वायत्त अवस्था से बाहर जब वे तीन काम करके अभ्यास करते हैं। अपनी तकनीक पर ध्यान केंद्रित करना, लक्ष्य उन्मुख रहना और स्थिर रहना और उनके प्रदर्शन पर तत्काल प्रतिक्रिया। दूसरे शब्दों में, वे बल खुद को संज्ञानात्मक चरण में रहने के लिए शौकिया संगीतकार उदाहरण के लिए अपने अभ्यास पर खर्च करने की अधिक संभावना रखते हैं समय संगीत बजाना, जबकि पेशेवरों के थकाऊ के माध्यम से काम करने की अधिक संभावना है। टुकड़ों के विशिष्ट कठिन भागों पर व्यायाम या ध्यान केंद्रित करें। सबसे अच्छी बर्फ स्केटिंग करने वाले अपने अभ्यास का अधिक समय कूदने की कोशिश में बिताते हैं कि वे कम उतरते हैं अक्सर, जबकि कम स्केटर्स उन छलांगों पर अधिक काम करते हैं जिन्हें वे पहले से ही महारत हासिल कर चुके हैं। जानबूझकर अभ्यास अपने स्वभाव से कठिन होना चाहिए। जब आप किसी चीज में अच्छा करना चाहते हैं तो आप अपना समय कैसे व्यतीत करते हैं? आपके द्वारा खर्च किए जाने वाले समय की तुलना में अभ्यास करना कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। असल में, विशेषज्ञता के हर क्षेत्र में जिसका कड़ाई से परीक्षण किया गया है, शतरंज से वायलिन से बास्केटबॉल तक, अध्ययनों से पता चला है कि किसी के पास जितने वर्ष हैं कुछ कर रहा है केवल प्रदर्शन के स्तर के साथ कमजोर रूप से संबंधित है। मेरे पिताजी अपने खाने में टिन के प्याले में डालने पर विचार कर सकते हैं, अभ्यास करें, लेकिन जब तक कि वह जानबूझकर खुद को चुनौती नहीं दे रहा है और निगरानी कर रहा है, उनका प्रदर्शन समीक्षा करना, प्रतिक्रिया देना, पुनर्विचार करना, पुनर्व्यवस्थित करना यह है उसे कभी भी सराहनीय रूप से बेहतर बनाने वाला नहीं है। नियमित अभ्यास बस नहीं है पर्याप्त। सुधार करने के लिए हमें खुद को असफल होते देखना चाहिए और अपने से सीखना चाहिए गलतियां। स्वायत्त अवस्था से बाहर निकलने और ओ के पठार से बाहर निकलने का सबसे अच्छा तरीका है। एरिक्सन ने पाया है, वास्तव में असफल होने का अभ्यास करना है। ऐसा करने का एक तरीका है अपने आप को उस कार्य में कहीं अधिक सक्षम व्यक्ति के दिमाग में रखें जो आप कर रहे हैं, मास्टर करने की कोशिश कर रहा है और यह पता लगाने की कोशिश कर रहा है कि वह व्यक्ति कैसे काम करता है। समस्या। बेंजामिन फ्रैंकलिन जाहिर तौर पर इसके शुरुआती अभ्यासी थे। तकनीक। अपनी आत्मकथा में उन्होंने वर्णन किया है कि वे निबंध कैसे पढ़ते थे महान विचारकों द्वारा और लेखक के तर्कों को फिर से संगठित करने का प्रयास फ्रैंकलिन के अपने तर्क के अनुसार। फिर वह निबंध खोलेगा और उसके पुनर्निर्माण की तुलना मूल शब्दों से करके देखें कि उसकी अपनी श्रृंखला कैसी है। मास्टर के खिलाफ सोच का ढेर। सर्वश्रेष्ठ शतरंज खिलाड़ी अनुसरण करते हैं एक समान रणनीति। वे अक्सर दिन में कई घंटे फिर से खेलेंगे ग्रैंड मास्टर्स के खेल एक समय में एक चाल समझने की कोशिश कर रहे हैं हर कदम पर विशेषज्ञ की सोच। वास्तव में एन का एकल सर्वश्रेष्ठ भविष्यवक्ता किसी व्यक्ति का शतरंज कौशल उसके खिलाफ खेले गए शतरंज की मात्रा नहीं है विरोधियों, बल्कि जितना समय वह अकेले काम करने में बिताता है पुराने खेलों के माध्यम से। एक कौशल में सुधार करने का रहस्य कुछ हद तक सचेत रहना है। अभ्यास करते समय उस पर नियंत्रण रखना, स्वयं को ऑटो पायलट से बाहर रहने के लिए बाध्य करना। टाइपिंग के साथ ओ के पठार को पार करना अपेक्षाकृत आसान है। मनोवैज्ञानिकों ने पाया है कि सबसे कारगर तरीका है कि आप अपने आप को टाइप करने के लिए बाध्य करें सहज महसूस करने की तुलना में तेज, और अपने आप को गलतियां करने की अनुमति देना। में एक विख्यात प्रयोग, टाइपिस्टों को बार बार 10 से 15 तक शब्द फ्लैश किए गए उनकी उंगलियों की तुलना में प्रतिशत तेजी से उनका अनुवाद करने में सक्षम थे कीबोर्ड। पहले तो वे टिके नहीं रह पाए, लेकिन कुछ दिनों तक उन्होंने उन बाधाओं का पता लगाया जो उन्हें धीमा कर रही थीं और उन पर विजय प्राप्त की उन्हें, और फिर तेज गति से टाइप करना जारी रखा। टाइपिंग लाकर स्वायत्त अवस्था में और वापस अपने सचेत नियंत्रण में उनके पास था ओ के पठार पर विजय प्राप्त की। एरिक्सन ने सुझाव दिया कि मैं कार के साथ भी यही कोशिश करता हूँ।
उसने मुझे एक खोजने के लिए कहा मेट्रोनोम और हर बार क्लिक करने पर कार्ड को याद करने की कोशिश करने के लिए। एक बार में मेरी सीमाएँ समझ ली। उसने मुझे 10 से 20 तक मेट्रोनोम सेट करने का निर्देश दिया। उससे प्रतिशत तेज और तेज गति से प्रयास करते रहे जब तक कि मैं रुक न जाऊँ। गलतियाँ करना। जब भी मुझे कोई ऐसा कार्ड मिला जो विशेष रूप से था परेशानी, मुझे इसका एक नोट बनाना था और देखना था कि क्या मैं समझ सकता हूँ यह मुझे समस्या क्यों दे रहा था। इसने काम किया और कुछ ही दिनों में मैंने ठीक पठार से बाहर था और मेरे कार्ड का समय फिर से स्थिर होने लगा। क्लिप। यदि वे जानबूझकर अभ्यास नहीं कर रहे हैं तो विशेषज्ञ भी उनके कौशल को देख सकते हैं। बैकस्लाइड एरिक्सन ने मेरे साथ इसका एक अविश्वसनीय उदाहरण साझा किया। यहाँ तक कि हालाँकि आप चांदी के बालों वाले डॉक्टर की सलाह पर भरोसा करने के इच्छुक हो सकते हैं, मेडिकल स्कूल से एक नए सिरे से यह पाया गया है कि कुछ क्षेत्रों में चिकित्सा डॉक्टरों के कौशल में वे लंबे समय से अभ्यास नहीं कर रहे हैं। उदाहरण के लिए, पेशेवर मैमोग्राफरों के निदान में एक है वर्षों में कम और कम सटीक होने की प्रवृत्ति। ऐसा क्यों होगा? अधिकांश मैमोग्राफर के लिए दवा का अभ्यास करना जानबूझकर नहीं है। एरिक्सन के अनुसार अभ्यास यह टिन के प्याले में डालने से ज्यादा पसंद है एक कोच के साथ काम करना। ऐसा इसलिए है क्योंकि मैमोग्राफर आमतौर पर केवल ढूंढते हैं उनके निदान की सटीकता के बारे में हफ्तों या महीनों बाद, यदि बिल्कुल भी। किस बिंदु पर वे शायद मामले का विवरण भूल गए हैं और नहीं कर सकते हैं। अब उनकी सफलताओं और गलतियों से सीखें। चिकित्सा का एक क्षेत्र जिसमें यह निश्चित रूप से मामला नहीं है, सर्जरी है। मैमोग्राफर के विपरीत सर्जन समय के साथ बेहतर होते जाते हैं। क्या एरिक्सन के अनुसार सर्जन को मैमोग्राफर से अलग बनाता है? इसकी अधिकांश सर्जरी के परिणाम आमतौर पर तुरंत स्पष्ट होते हैं। रोगी या तो बेहतर हो जाता है या नहीं, जिसका अर्थ है कि सर्जन है उनके प्रदर्शन पर लगातार प्रतिक्रिया मिल रही है। वे हमेशा यह सीखना कि क्या काम करता है और क्या नहीं, हमेशा बेहतर होता जा रहा है। यह निष्कर्ष विशेषज्ञता सिद्धांत के व्यावहारिक अनुप्रयोग की ओर ले जाता है। एरिक्सन सुझाव देता है कि मैमोग्राफरों को नियमित रूप से पुराने मामलों का मूल्यांकन करने के लिए कहा जाता है जिसके लिए परिणाम पहले से ही ज्ञात है। इस तरह वे इस पर तत्काल प्रतिक्रिया प्राप्त कर सकते हैं उनका प्रदर्शन। इस तरह की तत्काल प्रतिक्रिया के माध्यम से विशेषज्ञ नए तरीके खोजते हैं हमेशा बेहतर प्रदर्शन करें और हमारे सामूहिक के पठारों को कभी भी ऊंचा करें। जब तक लोग तैर रहे हैं तब तक लोग तैर रहे हैं गर्दन गहरे पानी में। आपको लगता है कि एक प्रजाति के रूप में हम अधिकतम हो गए होंगे, हम बाद पहले कितनी तेजी से तैर सकते थे, और फिर भी नए तैराकी रिकॉर्ड बनाए गए हैं प्रत्येक वर्ष।
मनुष्य तेज और तेज होता रहता है। ओलंपिक तैराक इस सदी की शुरुआत से प्रतिस्पर्धा में तैरने वाली टीमों के लिए भी अर्हता प्राप्त नहीं होगी। हाई स्कूल, एरिक्सन नोट करता है। इसी तरह स्वर्ण पदक प्रदर्शन मूल ओलंपिक मैराथन नियमित रूप से सिर्फ शौकिया लोगों द्वारा प्राप्त की जाती है। बोस्टन मैराथन में एक प्रतिभागी के रूप में अर्हता प्राप्त करें। और वही सच है नहीं सिर्फ एथलेटिक गतिविधियों में, लेकिन लगभग हर क्षेत्र में। तेरहवीं सदी दार्शनिक रोजर बेकन ने दावा किया कि कोई भी इसमें दक्षता हासिल नहीं कर सकता है। गणित का विज्ञान अब तक ज्ञात विधि द्वारा जब तक कि वह अपने अध्ययन के लिए तीस या चालीस साल समर्पित करता है। आज का पूरा शरीर बेकन को ज्ञात गणित अब आपके औसत हाई स्कूल द्वारा प्राप्त कर लिया गया है। कनिष्ठ, यह सोचने का कोई कारण नहीं है कि आज के सबसे प्रतिभाशाली एथलीट जीवित हैं कि सबसे प्रतिभाशाली एथलीटों की तुलना में बहुत अधिक जन्मजात प्रतिभा है भूतकाल। और यह मानने का कोई कारण भी नहीं है कि चलने में सुधार जूते या स्विमवियर निश्चित रूप से कुछ महत्व के होते हुए हो सकता है। इन नाटकीय सुधारों की समग्रता के लिए जिम्मेदार क्या है? परिवर्तित प्रशिक्षण की मात्रा और गुणवत्ता है जिसे एथलीटों को सहना होगा विश्व स्तर का दर्जा हासिल करना। यही बात सिर्फ दौड़ने के बारे में नहीं है और तैराकी, लेकिन भाला फेंकना, आइस स्केटिंग और हर दूसरे एथलेटिक काम। एक भी खेल ऐसा नहीं है जिसमें रिकॉर्ड नियमित रूप से नहीं गिरते। अगर वहां पठार हैं, सामूहिक रूप से हम अभी तक उन तक नहीं पहुंच पाए हैं। यह कैसे है कि हम खुद से आगे निकल जाते हैं? एरिक्सन का हिस्सा इसका उत्तर यह है कि हम जो अवरोध सामूहिक रूप से स्थापित करते हैं वे उतने ही मनोवैज्ञानिक हैं जितना कि जन्मजात। एक बार बेंचमार्क को टूटने योग्य समझा जाने के बाद यह आमतौर पर नहीं होता है। किसी के टूटने से बहुत पहले काफी देर तक लोग सोचते रहे कि कोई नहीं कभी भी चार मिनट से कम समय में एक मील दौड़ सकता है। यह एक माना जाता था अचल बाधा, प्रकाश की गति की तरह। जब रोजर बैनिस्टर, एक बीस वर्षीय ब्रिटिश मेडिकल छात्र ने आखिरकार चार मिनट का मील तोड़ दिया एक हजार नौ सौ चौवन में, उनकी उपलब्धि के पहले पन्ने पर छपी थी दुनिया भर के समाचार पत्र और सबसे महान एथलेटिक्स में से एक के रूप में प्रतिष्ठित सभी समय की उपलब्धियां। लेकिन बाधा अधिक की तरह निकली। फ्लडगेट जॉन लैंडू नाम के एक ऑस्ट्रेलियाई से केवल छह सप्ताह पहले हुआ था। बैनिस्टर की तुलना में मील को डेढ़ सेकंड तेज दौड़ा और कुछ के भीतर साल चार मिनट मील आम थे। आज सभी पेशेवर मध्यम दूरी के धावकों से चार मिनट मील की दूरी तय करने की उम्मीद की जाती है और विश्व रिकॉर्ड तीन मिनट पैंतालीस तेरह सेकंड तक गिर गया है। दुनिया में मेमोरी चैंपियनशिप कम से कम आधे मौजूदा विश्व रिकॉर्ड प्रत्येक गिरते हैं वर्ष।
मेरी याददाश्त को स्ट्रेचिंग के समान बढ़ाने के बारे में सोचने के बजाय मेरी ऊंचाई या मेरी दृष्टि में सुधार या कुछ अन्य मौलिक सुधार मेरे शरीर की विशेषता, एरिक्सन ने मुझे इसके बारे में और अधिक सोचने के लिए प्रोत्साहित किया। एक कौशल में सुधार करना, एक उपकरण बजाना सीखना अधिक पसंद है। हम आमतौर पर अपनी याददाश्त को एक एकल, अखंड चीज़ के रूप में सोचते हैं। यह मेमोरी अधिक स्वतंत्र मॉड्यूल और सिस्टम के संग्रह की तरह है। प्रत्येक न्यूरॉन्स के अपने नेटवर्क पर निर्भर है। कुछ लोगों के पास अच्छा है संख्या के लिए यादें, लेकिन हमेशा शब्दों को भूल रहे हैं। कुछ लोग नाम याद रखें लेकिन टू do list नहीं। एसेफ एरिक्सन का कार्य अध्ययन स्नातक जिसने अपने अंकों की अवधि दस गुना बढ़ा दी थी, वृद्धि नहीं हुई थी कुछ सामान्यीकृत स्मृति क्षमता, बल्कि वह बस एक बन जाएगा अंक याद रखने के विशेषज्ञ। जब उन्होंने यादृच्छिक की सूचियों को याद करने की कोशिश की व्यंजन, वह अभी भी उनमें से केवल सात को ही याद कर सकता था। यह किसी भी चीज़ से अधिक शीर्ष संस्मरणकर्ताओं को से अलग करता है। दूसरा स्तर, वे एक विज्ञान की तरह याद करने के लिए संपर्क करते हैं। उन्होंने बनाया उनकी सीमाओं के बारे में परिकल्पना, वे प्रयोग करते हैं और ट्रैक करते हैं आंकड़े। यह ऐसा है जैसे आप एक तकनीक विकसित कर रहे हैं या एक पर काम कर रहे हैं। वैज्ञानिक सिद्धांत, दो बार के विश्व विजेता एंडी बेल ने एक बार मुझे बताया था, आप आप जो कर रहे हैं उसका विश्लेषण करना होगा। अगर मेरे पास खुद को शीर्ष स्तर पर पहुँचाने का कोई मौका होता प्रतिस्पर्धी संस्मरण सर्किट, मेरे अभ्यास पर ध्यान केंद्रित करना होगा और जानबूझकर। इसका मतलब है कि मुझे डेटा एकत्र करने और उसका विश्लेषण करने की आवश्यकता है। प्रतिक्रिया। और इसका मतलब था कि यह पूरा ऑपरेशन शाफ्ट होने वाला था। यूपी। मैंने अपने लैपटॉप पर एक स्प्रेडशीट सेट अप की थी कि मैं कितने समय से था इसका ट्रैक रखने के लिए अभ्यास और रास्ते में आने वाली किसी भी कठिनाई के बारे में। मैंने रेखांकन किया सब कुछ, और एक पत्रिका में मेरे स्कोर में स्थिर उतार चढ़ाव को ट्रैक किया। 19 अगस्त दो टू फिफ्टी सेवन में 28 कार्य किए। 20 अगस्त दो टू थर्टी नाइन में 28 कार्य किए। ठोस समय 24 अगस्त चार फोर फोर्टी में अड़तीस कार्य किए। इतना अच्छा नहीं। 8 सितंबर, स्टारबक्स में बैठने के बजाय विलंब करते हुए एक अतिदेय लेख पर काम करना। पाँच मिनट में छियालीस अंक याद किए। दयनीय। फिर तीन थ्री थर्टी टू में अड़तालीस कार्य किए। अंत में माई को बदलने का फैसला किया चार के लिए चित्र। अलविदा महिला अभिनेत्रियों, हेलो मेंटल एथलीट, क्लब एड कुक, हीरे गुंथर कार्स्टन, दिलबेन प्रिमोर, हुकुम में। दो अक्टूबर, पंद्रह मिनट में सत्तर यादृच्छिक शब्द किए। अच्छा नहीं है। खोया अंक क्योंकि मैंने ग्रो शब्दों को ग्रोथ और के साथ भ्रमित किया है साइकिल के साथ बाइक।
अब से, जब किसी शब्द के कई पास हों बदलाव, बगल के महल में सावधानी पूर्वक मानसिक टिप्पणी करें भ्रमित करने वाली छवि। 16 अक्टूबर, बस सतासी यादृच्छिक शब्द किए। मैं बहुत ज़्यादा नज़रें गड़ा रहा हूँ, याद रखने के बजाय घड़ी और कमरे के चारों ओर देखना। मैं समय खो रहा हूँ। ध्यान लगाओ यार, ध्यान लगाओ। ध्यान, निश्चित रूप से, याद रखने के लिए एक शर्त है। आमतौर पर जब हम एक नए परिचित का नाम भूल जाते हैं, ऐसा इसलिए है क्योंकि हम बहुत व्यस्त हैं ध्यान देने के बजाय हम आगे क्या कहने जा रहे हैं, इसके बारे में सोचना। दृश्य इमेजरी और मेमोरी पैलेस जैसी कारण तकनीकों का हिस्सा काम इतना अच्छा है कि वे एक हद तक ध्यान और दिमागीपन को लागू करते हैं कि सामान्य रूप से कमी है। आप किसी शब्द, संख्या आई की छवि नहीं बना सकते उस पर निवास किए बिना व्यक्ति का नाम, और आप किसी चीज़ पर ध्यान नहीं दे सकते इसे और यादगार बनाए बिना। जिस समस्या में मैं चल रहा था माई प्रशिक्षण यह था कि मैं बस इससे ऊब रहा था और अपने दिमाग की अनुमति दे रहा था भटकने के लिए अंक। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि चित्र कितने कच्चे, रंगीन और स्पष्ट हैं किसी के स्मृति महलों में पेंट, कोई केवल यादृच्छिक के पन्नों को देख सकता है। इतने लंबे समय के लिए संख्याएँ सोचने लगती हैं कि क्या कुछ नहीं है, दूसरे कमरे में अधिक दिलचस्प चल रहा है। डालने की आवाज़ की तरह जिन्होंने मुझे बेटा, जवान और हीरो के रूप में संदर्भित किया था, फायर ने ज़ोर देकर कहा कि मेरी व्याकुलता का इलाज एक उपकरण में है। उन्नयन। सभी गंभीर निमोनिस्ट ईयरमफ फनते हैं। कुछ सबसे गंभीर प्रतियोगी अपने देखने के क्षेत्र को सीमित करने और बंद करने के लिए अंधा फनते हैं। परिधीय विकर्षण। मुझे वे हास्यास्पद लगते हैं, लेकिन आपके मामले में वे हो सकते हैं। एक अच्छा निवेश हो। ईर ने हमारे नियमित दो बार साप्ताहिक फ़ोन में से एक पर कहा चेक इन। उस दोपहर मैं हार्डवेयर की दुकान पर गया और एक खरीदा औद्योगिक ग्रेड ईयरमफ की जोड़ी और प्लास्टिक प्रयोगशाला सुरक्षा की एक जोड़ी चश्मे। मैंने उन्हें काले रंग से स्प्रे पेंट किया और फिर एक छोटा सा आई होल ड्रिल किया प्रत्येक लेंस के माध्यम से। अब से मैं उन्हें अभ्यास करने के लिए हमेशा पहनूँगा। लोगों को यह समझाना काफ़ी आसान था कि मैं अपने माता पिता के साथ रह रहा था एक लेखक के रूप में अपने दांत काटने के दौरान कुछ रुपए बचाने के लिए, लेकिन मैं क्या कर रहा था उनका खाना, दीवारों पर टेप यादृच्छिक संख्याओं के पन्नों के साथ और पुराना हाई स्कूल ईयर बुक्स पिस्सू बाजारों में खरीदी गई पर खुली दरार मंजिल, अगर सर्वथा शर्मनाक नहीं थी तो कम से कम झूठ बोलने के लिए कुछ था। जब मेरे पिता खाने में मुझसे मिलने आते थे और पूछते थे कि क्या मैं पुट करना चाहूँगा, उसके साथ कुछ मिनटों के लिए मैं उन नंबरों के पृष्ठ को जल्दी से छिपा देता जो मैं था याद रखना और किसी और चीज़ पर मेहनत से काम करने का दिखावा करना। जैसे अलेख है कि कुछ प्रकाशन मुझे एक चेक के साथ क्षतिपूर्ति कर सकते हैं कि बदले में एक जमींदार को सौंप दिया जा सकता है। कभी कभी मैं अपना उतार देता ईयरमफ्स और मेमोरी गॉगल्स और मेरे पिता को खोजने के लिए घूमे द्वार पर खड़ा था, बस मुझे देख रहा था। अगर एरिक्सन मेरे प्रोफेसर थे, ईर ने योगी की भूमिका निभाई थी और प्रबंधक, उन्होंने अगले चार महीनों के लिए मेरे लिए एक कार्यक्रम निर्धारित किया, जिसमें बेंचमार्क मुझे रास्ते में मिलने वाले थे। और एक सख्त नियम प्रत्येक सुबह आधे घंटे का अभ्यास, साथ ही दो पाँच मिनट का बूस्टर दोपहर में सत्र। एक कंप्यूटर प्रोग्राम ने मेरी परीक्षा ली और रखा मेरी गलतियों का विस्तृत रिकॉर्ड, ताकि हम बाद में उनका विश्लेषण कर सकें। अर्थात हर कुछ दिनों में मेरा समय एर को मेल किया, और वह वापस लिखेंगे मैं कैसे सुधार कर सकता हूँ, इसके बारे में सुझाव। आखिरकार, मैंने फैसला किया कि मुझे कुछ पाने के लिए मिल फर्म में वापस जाने की ज़रूरत है। मेरे कोच के साथ अधिक फेस टाइम। मैंने इंग्लैंड की अपनी वापसी यात्रा निर्धारित की। इनके 25वें जन्मदिन की पार्टी के साथ मेल खाता है। एक महाकाव्य प्रसंग जो उनके पास था। जब से मैं पहली बार विश्व स्मृति के लिए इंग्लैंड गया था तब से बात कर रहा हूँ। चैंपियनशिप ईर की पार्टी मिल्फ के पुराने पत्थर के खलिहान में आयोजित की गई थी, जिसे ईर ने खर्च किया था। एक सप्ताह का बेहतर हिस्सा उसके लिए एक प्रयोगात्मक पोत में परिवर्तित हो गया। पार्टियों का दर्शन। मैं हेरफेर करने के लिए एक रूपरेखा खोजने की कोशिश कर रहा हूँ। बातचीत, स्थान, गति, मनोदशा और अपेक्षा ताकि मैं देख सकूँ वे एक दूसरे को कैसे प्रभावित करते हैं, उसने मुझे बताया। इन सभी को ट्रैक करने के लिए पैरामीटर, मैं लोगों को स्वैच्छिक संस्थाओं के रूप में नहीं बल्कि ऑटोमेटा के रूप में मानता हूँ। कण वास्तव में जो पार्टी के चारों ओर उछलते हैं और पार्टी के मेजबान के रूप में मैं उन्हें सर्वश्रेष्ठ में उछालने की मेरी ज़िम्मेदारी को गंभीरता से ले संभव तरीके से खलिहान को ए में विभाजित करते हुए चमकदार वस्त्र छत से फर्श तक लटके हुए थे। छोटे कमरों का संग्रह के नेटवर्क के माध्यम से अंदर या बाहर जाने का एकमात्र तरीका था सुरंगें, जिन्हें केवल किसी के पेट पर फिसलकर ही नेविगेट किया जा सकता था। एनएस भव्य पियानो के नीचे की जगह को एक किले में बदल दिया गया था और एक चक्र था चिमनी के चारों ओर रैगेडी काउच के संग्रह से बना है जिसमें था टेबल के ऊपर रखा गया है। जो लोग वास्तव में सुरंग नेटवर्क के माध्यम से प्राप्त करते हैं वे हैं एक साहसिक कार्य के माध्यम से। उन्हें थोड़ा संघर्ष करना पड़ा है और इसलिए आगमन पर वे कृतज्ञता, राहत और उपलब्धि की भावना महसूस करते हैं और सबसे अधिक के साथ एक अच्छा अनुभव रखने की परियोजना के लिए प्रतिबद्ध हैं। संभव शक्ति और कल्पना। मुझे लगता है कि आपकी स्मृति प्रशिक्षण अत्यंत है इसके समान। हालाँकि यह कहना मूर्खतापूर्ण लगता है कि कोई दर्द नहीं, कोई लाभ नहीं, यह सच है। दुख देना पड़ता है, तनाव के दौर से गुजरना पड़ता है, आत्मसंदेह के दौर से गुजरना पड़ता है, अभ्रम की अवधि, और फिर उस गंदगी से बाहर निकल सकता है सबसे अमीर टेपेस्ट्री। मैं दस फुट लंबी पिच काली सुरंग के माध्यम से उसके पीछे रिंगता रहा और गुब्बारों से भरे गले में भरे कमरे में उभरा। प्रत्येक कमरा, वह समझाया गया था, यह एक स्मृति महल के कक्ष की तरह कार्य करने वाला था। उनकी पार्टी को ज़्यादा से ज़्यादा यादगार बनाने के लिए डिजाइन किया गया था। अक्सर एक पार्टी में जो हुआ उसके बारे में एक धुंध में छोड़ दिया जाता है क्योंकि यह एक एकल, अविभाज्य स्थान है, उन्होंने कहा। निम्न में से एक इस तरह के सेटअप का लाभ यह है कि प्रत्येक कमरे में अनुभव मिलता है, प्रत्येक कमरे में रखा जाता है और अन्य अनुभवों से अलग किया जाता है। एक पत्ता घटनाओं के एक सुंदर प्रदर्शनों की सूची के साथ पार्टी, जिस पर कोई रह सकता है वृद्ध और मध्यम आयु के दौरान। सामाजिक संपर्क को सुविधाजनक बनाने के लिए ईर ने महसूस किया कि यह महत्वपूर्ण था कि पार्टी जाने वाले एक दूसरे को पहचान नहीं पाते हैं। बेन प्रिमोर, जिनके पास था डर्बी से चार घंटे की ट्रेन की सवारी की, एक काली टोपी पहनी और एक मोहक आदमखोर का भयानक मुखौटा जिसे उसने ग्रंच कहा। लुकासो अपने अग्निश्वास उपद्रव से बरामद जो वियना से उड़ान भरी थी सिर्फ पार्टी के लिए, 19वीं सदी की ऑस्ट्रियाई सेना पहनकर पहुँचे एक सैश और पदक के साथ वर्दी। ऑक्सफोर्ड के एक के पुराने दोस्तों में से एक ने पहना था एक फुल बॉडी टाइगर सूट, एक और ब्लैक फेस और ड्रेडलॉक में दिखाई दिया। पीडी एक घुंघराले विग, एक पोशाक, पेंटी होज और एक उदारता से विभाजित ब्रा पहनी थी। मैं पार्टी में मेरे इकलौते यांक होने की पहचान, मैंने अपना चेहरा रंगा था कैप्टन अमेरिका की तरह। शाम का मुख्य आकर्षण कार्ड ऑफ रहा। मध्यरात्रि से कुछ समय पहले अपने पचास या तो मेहमानों को खलिहान के खाने में इकट्ठा किया और घोषणा की कि उनके चौथाई सदी के अस्तित्व के सम्मान में दो महानतम कार्ड सभी समय के यादगार प्रतियोगिता में आमने सामने जाने वाले थे। बेन अभी भी अपनी काली टोपी पहने हुए है, लेकिन अब उसका ग्रंच मुखौटा नहीं है, जो एक पर बैठा है खाली प्लास्टिक संगरिया कपों से अटी पड़ी एक लंबी मेज के एक छोर पर बीन बैग और उस पूरे मेमने के कंकाल के अवशेष, जिस पर थूक भुना हुआ था एक पिछवाड़े अलाव। लुकास अपने में टेबल के दूसरे छोर पर बैठ गया ऑस्ट्रियाई सैन्य वर्दी। सबसे पहले मैं यहाँ इकट्ठे हुए लोगों को इन दोनों के बारे में कुछ विवरण देना चाहता हूँ। ताश के पत्तों को याद रखने की व्यक्तियों की क्षमता, ईर ने घोषणा की। लुकास दुनिया के उन पहले लोगों में से एक थे जिन्होंने बयालीस सेकंड का समय तोड़ा था, कार्ड के एक पैकेट के लिए बाधा। स्मृति समुदाय में लंबे समय तक, जिसमें ग्यारह लोग शामिल हैं, इसे चार मिनट का मील माना जाता था। उसने उस निशान का भंडाफोड़ किया और उसका फिर से भंडाफोड़ किया, और वह एक बार था स्पीड कार्ड में विश्व चैंपियन। वह भी संस्थापक सदस्यों में से एक है। यादगारों के एक प्रतिष्ठित समाज के रूप में जाना जाता है जिसे के एल सेवन के रूप में जाना जाता है। बेशक उसका अगर वह लगातार नशे में नहीं होते तो अच्छी याददाश्त बहुत बेहतर होती, एडो अतिशयोक्तिपूर्ण ढंग से कहा। लुकास ने अपना प्लास्टिक का प्याला उठाया और एक में सिर हिलाया दिशा। आप देखते हैं। लुकास ने मुझे एक मनोरंजक और उपयोगी के साथ पेश किया मशीन जिसे उन्होंने वियना में अपने इंजीनियरिंग दोस्तों के साथ बनाया था, जो अनुमति देता है आप तीन सेकंड से भी कम समय में चार गिलास बियर पी सकते हैं। इसमें एक वाल्व है तंत्र उन्हें एक एयरोस्पेस कंपनी से खरीदना पड़ा। दुर्भाग्य से, लुकास ने हाल ही में इसका बहुत अधिक उपयोग किया है। उसने नहीं किया लगभग एक साल में ताश के पत्तों का एक डेक याद किया। हालाँकि, पिछली बार उन्होंने यह, उन्होंने पैंतीस एक सेकंड का समय दर्ज किया। एक बेन की ओर मुड़ गया। प्रिमोर यहाँ वर्तमान विश्व रिकॉर्ड रखता है कारण इकतीस तीन सेकंड पर, और वह ब्रिटिश है। इसने उपद्रवी का एक दौर शुरू किया मेहमानों से जयकार। बेन ने सत्ताईस पैक भी सीखे हैं एक घंटे में कार्ड जो न्याय संगत स्पष्ट, अनावश्यक है। बेन ने अपनी बाहें फैलाई और बोला, लुकास और मैं बात कर रहे हैं और हम सोच रहे हैं कि जब से एक दुनिया में सत्रहवें स्थान पर है, तुम मेरा मजाक उड़ाते हो। ईर ने विरोध किया। वह नहीं जानता था कि मुट्ठी भर युवा जर्मनों ने हाल ही में उन्हें अंतर्राष्ट्रीय रैंकिंग में पीछे छोड़ दिया था। हमने तय किया है कि हम तब तक प्रतिस्पर्धा नहीं करेंगे जब तक कि वह हमें इसका नाम नहीं बता देता। इस कमरे में हर व्यक्ति अधिक उपद्रवी जयकारे थे, जिसे एड ने शांत करने की कोशिश की। उसने वह बनाया है। द्वारा स्टंप्ड होने से पहले कमरे के चारों ओर लगभग एक चौथाई रास्ता एक दोस्त का दोस्त, जिसके बारे में उसने दावा किया कि वह कभी नहीं मिला। उसने उसके लिए पूछा ऑन दो मेहमानों को ताश के पत्तों को फेरबदल करने के लिए आमंत्रित किया और फिर सौंप दिया उन्हें लुकास और बेन के लिए। स्टॉप वॉच लगाई गई थी। उनमें से प्रत्येक के पास एक मिनट था। यह स्पष्ट होने से पहले कि बमुश्किल आधा दर्जन कार्डों को फ्लिप किया गया था। लुकास, जो केवल संगठित होकर अपना सिर सीधा रखता था, सतर्कता अपने उच्च संज्ञानात्मक संकायों का उपयोग करने की स्थिति में नहीं थी। उसने रखा डेक टेबल पर वापस नीचे और भेड़चाल से घोषणा की, कम से कम मैं हूँ। अंतर्राष्ट्रीय रैंकिंग में अभी भी एड से आगे है। एड ने जबरदस्ती लुकास को रास्ते से हटा दिया और अपनी सीट ले ली। पर मेरे 25वें जन्मदिन के अवसर पर मुझे यह कहते हुए बात खुशी हो रही है कि मेरे शोकेस इवेंट में प्रतियोगियों में से एक प्रतिस्पर्धा करने के लिए बात नशे में है और मैं मुझे कार्यभार संभालना होगा। एक में फेरबदल किया गया और स्टॉप वॉच रीसेट। अब प्राइड मोर, क्या आप शांत होंगे कृपया? एक मिनट के मौन याद के बाद बिन और ईर ने बारी बारी से किया स्मृति से कारण की घोषणा करते हुए एक स्वनियुक्त न्यायाधीश ने जांच की देखें कि वे सही थे।
एक क्लबों का जैक। चीयर्स। बिन। हीरे के दो। बूस। एक नौ क्लब। चीयर्स। बिन। चार हुकुम। बूस। एक हुकुम के पाँच। चीयर्स। बिन। हुकुम का इक्का। बूस। एक में लगभग चालीस कार्ड। बिन ने अपना सिर हिलाया और अपना हाथ रखा मेज पर नीचे। उतना मेरे लिए पर्याप्त है। ईद ने अपनी सीट से छलांग लगाई। उसके स्तन उसकी ठुड्डी पर थप्पड़ मार रहे थे। मैं बिन को जानता था, प्रिमोर बाग तेज़ी से जाएगा। मैं जानता था, वह दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और जल जाता है। वह आदमी, आपने कितनी बार विश्व चैंपियनशिप जीती है? बिन जवाब दिया, उसकी आवाज़ में जितना मैंने पहले कभी नहीं सुना था, उससे कहीं अधिक काटने के साथ। क्या हम आमने सामने प्रतियोगिता में अपना रिकॉर्ड स्पष्ट करेंगे? बिन, आपको एहसास है कि हारना मेरा जन्मदिन था। जैसे ही एक ने उच्च पत्नियों का आदान प्रदान किया और अपनी महिला को गले लगाते हुए कमरे की परिक्रमा की मेहमान, बिन वापस अपने बीन बैग में घुस गया और अपने केप को सहलाया। एक में से एक नशे में धुत ऑक्सफोर्ड चम्स, बिन के प्रदर्शन से उपयुक्त रूप से प्रभावित अपने नुकसान के बावजूद, बिन के पास आया और उसे क्रेडिट का एक छोटा ढेर दिया पत्ते। उसने बिन से कहा कि अगर वह उन्हें याद कर सकता है तो उसका उपयोग करने के लिए स्वागत है उन्हें। कार्ड ऑफ़ के बाद, पार्टी एक अलाव के लिए बाहर चली गई जो थी समाशोधन में बनाया गया, जहाँ एक शराबी आदिवासी होरा सुबह तक चलता था। जब मैं अंत में सूर्योदय से ठीक पहले सो गया, ईद और बेन अभी भी बैठे थे रसोई की मेज के चारों ओर, सबसे मनोरंजक विचित्र बाइनरी को बंद करना संख्या संयोजन जो वे सोच सकते थे। हमारे हैंगओवर से सोने के बाद, ईद और मैंने अगली दोपहर बिताई रसोई की मेज के चारों ओर प्रशिक्षण में उलझा हुआ। मैं उसके पास तीन के साथ आया था। विशेष समस्याओं के लिए मुझे उनकी मदद की ज़रूरत थी, जिनमें से सबसे अधिक दबाव था कि मैं लगातार अपनी छवियों को मिला रहा था। जब आप याद कर रहे हो कार्डों का डेक, सभी विवरणों के साथ चित्र बनाने के लिए पर्याप्त समय नहीं है और वह समृद्धि जिसके लिए एडहेरेनियम कहता है। आप इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं कि आमतौर पर आप केवल एक गुजरने वाली नज़र के बराबर ही प्राप्त कर सकते हैं। वास्तव में, अधिक किसी भी चीज़ की तुलना में, स्मृति की कला यह सीख रही है कि आप कितनी छोटी छवि हैं, इसे यादगार बनाने के लिए देखने की ज़रूरत है। यह केवल उस डेटा का विश्लेषण करके था जो मैं था, यह ध्यान में रखते हुए कि मुझे एहसास हुआ कि मैं लगातार सात को भ्रमित कर रहा था। ही लांस आर्मस्ट्रांग अपनी साइकिल की सवारी करते हुए सात हुक्मों के साथ एक जॉकी, एक घुड़दौड़ की सवारी, उनमें क्रिया सवारी के बारे में कुछ दो बहुत अलग संदर्भ मुझे संज्ञानात्मक हिचकी पैदा कर रहे थे। मैंने एक से पूछा कि मुझे इसके बारे में क्या करना चाहिए था। देखने की कोशिश मत करो, पूरी छवि, उन्होंने कहा। आपको इसकी आवश्यकता नहीं है। केवल एक प्रमुख पर ध्यान दें जो कुछ भी आप कल्पना करने की कोशिश कर रहे हैं उसका तत्व।
अगर यह आपकी प्रेमिका है, सुनिश्चित करें कि सबसे पहले आप उसकी मुस्कान देखें, का अध्ययन करने का अभ्यास करें उसके दांतों की सफेदी, जिस तरह से उसके होंठ क्रीज करते हैं। अन्य विवरण बना देंगे उसे और अधिक यादगार, लेकिन मुस्कान की कुंजी होगी। कभी कभी छुरा घूमपना नीला की कस्तूरी की महक आपको किसी से प्राप्त होने वाली याद हो सकती है विशेष छवि, लेकिन यदि आप अपने सिस्टम को अच्छी तरह से जानते हैं तो आपको सक्षम होना चाहिए इसे फिर से अनुवाद करें। अक्सर जब आप वास्तव में इसके लिए गनिंग कर रहे होते हैं तो केवल कार्ड के तेजी से देखे जाने वाले पैक द्वारा छोड़े गए निशान भावनाओं की एक श्रृंखला होगी बिना किसी दृश्य सामग्री के। आपका दूसरा विकल्प इसे बदलना है छवियां, इसलिए वे इतने समान नहीं हैं, इतनी सांसारिक नहीं हैं। मैंने अपनी आंखें बंद कर ली और लांस आर्मस्ट्रांग को ऊपर की ओर पैडल मारते हुए देखने की कोशिश की खड़ी पहाड़ी। मैंने उनके चिंतन के तरीके पर ध्यान केंद्रित करने का एक विशेष बिंदु बनाया। धूप के माध्यम से चलते चलते धूप का चश्मा नीला और हरा हो गया। तब मैं जॉकी के बारे में सोचा और फैसला किया कि वह एक के रूप में और अधिक विशिष्ट होगा, एक सोम्ब्रेरो के साथ टट्टू की सवारी करने वाला बौना। वह छोटा सा समायोजन शायद मुंडा मेरे समय से दो सेकंड कार्ड के साथ अच्छी चीजें, ईर ने कहा जब मैंने अपना नवीनतम दिखाया स्प्रेडशीट। यह सिर्फ पांच या उससे अधिक घंटों के अभ्यास से पहले की बात है। छवियां पूरी तरह से स्वचालित हैं। मुझे इसमें कोई संदेह नहीं है कि अमेरिकी रिकॉर्ड स्पीड कार्ड बच्चों का खेल होगा। मैं खुशी से रोता हूँ। बेशक सभी रीएनालिसिस और रिजिगरिंग के लिए जो जानबूझकर करता है, जानबूझकर अभ्यास करें। ईर ने मुझे चेतावनी दी कि हमेशा जोखिम होता है स्मृति खेल में चीजों को उखाड़ फेंकना, क्योंकि आपके स्मृति चिन्ह में हर बदलाव होता है। सिस्टम अपने पीछे एक ऐसा निशान छोड़ जाता है जो वापस आकर आपको परेशान कर सकता है। प्रतियोगिता। और अगर एक ऐसी चीज है जिसे एक मानसिक एथलीट सख्त चाहता है, बचें। गेम पर एकाधिक छवियों को ट्रिगर करने के लिए यह एक कार्ड या संख्या के लिए है दिन। एक और समस्या जो मैंने अपने अभ्यास सत्रों में खोजी वह यह थी कि my card की छवियां बहुत तेजी से फीकी पड़ रही थीं। जब तक मैं के अंत तक पहुंच जाऊंगा डेक या संख्याओं का तार शुरू से ही चित्र बन गए थे बेहोश भूत। मैंने एक को इसका जिक्र किया। ठीक है, आपको अपनी छवियों को बेहतर तरीके से जानना होगा, उनकी प्रतिक्रिया थी। आज रात से एक समय में एक सूट लें और वास्तव में ध्यान के साथ समय बिताएं। प्रत्येक चरित्र अपने आप से पूछें कि वे क्या दिखते हैं, महसूस करते हैं, सूंघते हैं, स्वाद लेते हैं और ध्वनि करते हैं। पसंद, वे कैसे चलते हैं, उनके कपड़ों की कटौती, उनका सामाजिक रवैया, उनका यौन पसंद, अनावश्यक हिंसा के प्रति उनकी प्रवृत्ति, इसे पाने के बाद उनके लिए इस तरह की भावना, यह सब एक ही बार में होने देने की कोशिश करें कि पूरी वसा शक्ति को महसूस करें। उनकी शारीरिक और सामाजिक विशेषताएँ एक साथ कल्पनाशील हैं। ब्रॉडबैंड, और फिर कल्पना करें कि वे आपके घर के बारे में क्या कर रहे हैं, रोज़मर्रा की चीज़ें, ताकि आपको उनकी इतनी अमीर और सघन होने की आदत हो जाए सामान्य स्थितियाँ। इस तरह जब वे ताश के पत्तों के पैकेट में आते हैं, उन्हें हमेशा कुछ प्रमुख विशेषताओं की पेशकश करनी चाहिए जो चिपक जाएगी उनके परिवेश के लिए। मुझे एक और समस्या के लिए एड की मदद चाहिए थी। निम्नलिखित रेवेना के पीटर और विज्ञापन हेरेनियम की सिफारिशें माई पी छवियों के संग्रह में मुट्ठी भर उत्तेजक कार्य शामिल हैं जो अभी भी हैं कुछ दक्षिणी राज्यों में अवैध और कुछ अन्य जो शायद चाहिए होने वाला। और पीएओ प्रणाली के साथ कार्ड के एक डेक को याद करने के बाद से उपन्यास को यादगार बनाने के लिए पहले से याद की गई छवियों के पुनर्संयोजन की आवश्यकता होती है। छवियों, इसका मतलब हमेशा परिवार के सदस्यों को दृश्यों में सम्मिलित करना था। घटिया मुझे डर था कि मैं पीड़ा की कीमत पर अपनी याददाश्त को उन्नत कर रहा हूँ। मेरा अवचेतन, मेरी ही दादी ने जो अश्लील हरकतें की हैं, मेरे स्मरण की सेवा में वचनबद्ध आठ हृदय वास्तव में हैं, अकथनीय यदि नहीं, जैसा कि मैंने पहले अनुमान लगाया होगा। अकल्पनीय। मैंने एड को अपनी दुर्दशा के बारे में बताया। वह इसे अच्छी तरह जानता था। मुझे अंततः करना पड़ा। मेरी माँ को मेरे डेक से आबकारी, उन्होंने कहा, मैं आपको भी ऐसा ही करने की सलाह देता हूँ। एड एक कठोर कोच थे, जिन्होंने मुझे असभ्य चरित्र के लिए फटकार लगाई मेरे प्रशिक्षण का। अगर मैं उसे अपना नवीनतम भेजे बिना कुछ दिनों से अधिक चला गया कई बार, या स्वीकार किया कि मैं वास्तव में दिन में आधा घंटा नहीं लगा रहा था, उसने आदेश दिया था, मुझे ईमेल के माध्यम से एक कास्टिक फटकार मिलेगी। आपको अपना प्रशिक्षण बढ़ाना होगा क्योंकि यह अनिवार्य रूप से ऐसा है कि आपका प्रदर्शन टूर्नामेंट में ही गिर जाएगा, उन्होंने चेतावनी दी। आप शायद सही खेल मानसिकता रखते हैं और वास्तव में अपना स्कोर बढ़ाते हैं, लेकिन आपने इस धारणा पर काम करना है कि आप अभ्यास में बेहतर करने जा रहे हैं जितना आप टूर्नामेंट में करेंगे। मेरे अपने बचाव में लापरवाही वह शब्द नहीं था जो मेरे पास होगा चुना। अब जब मैंने ओके पठार को अपने पीछे रख लिया था, तो मेरे स्कोर थे लगभग दैनिक आधार पर सुधार। यादृच्छिक संख्याओं की शीट जो मैं चाहता हूँ याद किए गए मेरे डेस्क की दराज में जमा हो रहे थे। कुत्ते के कान वाले पन्ने मेरे नॉर्टन एंथोलॉजी में जो कविता मैंने दिल से सीखी थी वह जमा हो रही थी आधुनिक कविता।
मुझे शक होने लगा था कि अगर मैं इसमें सुधार करता रहा तो वर्तमान गति मुझे वास्तव में अच्छा प्रदर्शन करने का मौका मिल सकता है। प्रतियोगिता। ईद ने मुझे आदरणीय मार्शल कलाकार ब्रूसली का एक उद्धरण भेजा, जो उन्होंने आशा व्यक्त की कि वे प्रेरणा के रूप में काम करेंगे। कोई सीमा नहीं है। वहाँ पठार, लेकिन आपको वहाँ नहीं रहना चाहिए, आपको उनके पार जाना होगा। अगर यह मारता है तुम, यह तुम्हें मारता है। मैंने उस विचार को पोस्ट-इट नोट पर कॉपी किया और इसे माई पर चिपका दिया दीवार। फिर मैंने उसे फाड़ दिया और याद कर लिया। नौ। प्रतिभाशाली दसवीं। इंग्लैंड से लौटने के कुछ समय बाद मैंने खुद को एक तह पर बैठा पाया। सुबह छह सिक्स फोर्टी फाइव बजे मेरे माता पिता के घर के तहखाने में कुर्सी पहने हुए जांघिया, ईयरमफ और मेमोरी गॉगल्स आठ के प्रिंट आउट के साथ मेरी गोद में सौ यादृच्छिक अंक और मेरे दिमाग की आँखों में एक छवि अधोवस्त्र पहने उद्यान सूक्ति बावन हजार छह सौ बत्तीस मेरी दादी के ऊपर निलंबित रसोई घर की मेज। मैंने अचानक ऊपर देखा, सोच रहा था उल्लेखनीय रूप से पहले के लिए समय दुनिया में मैं अपने साथ क्या कर रहा था। मुझे एहसास हुआ कि मैं अन्य प्रतिस्पर्धियों पर फिक्स हो जाऊँगा। की मदद से मेमोरी सर्किट के स्टैटिस्टिक्स सर्वर पर रखे गए विस्तृत आंकड़े मैंने बनाए थे। मैं उनकी प्रत्येक ताकत और कमजोरियों से परिचित हूँ और मैं अनिवार्य नियमितता के साथ अपने स्वयं के अंकों को उनके विरुद्ध मापा। एनएस जिस प्रतिद्वंद्वी से मैं सबसे ज्यादा व्यस्त हो गया था वह नहीं था डिफेंडिंग चैंपियन राम कोहली, एक 25 वर्षीय व्यापार सलाहकार रिचमंड, वर्जीनिया से, बल्कि मॉरिस स्टोल, एक 30 वर्षीय सौंदर्य फुट के बाहर से उत्पाद आयातक और स्पीड नंबर हॉप शॉप लायक, टेक्सास, जो जर्मनी में बड़ा हुआ। मैं उनसे पिछले साल मिला था प्रतियोगिता। उसके पास एक मुंडा सिर और एक बकरी थी। एक के साथ बात की थी जर्मन उच्चारण को डराना जर्मेनिक कुछ भी डरा रहा है स्मृति प्रतियोगिता और कभी भी पार करने वाले एकमात्र अमेरिकियों में से एक था। एक यूरोपीय स्मृति प्रतियोगिता में प्रतिस्पर्धा करने के लिए अटलांटिक उन्होंने समाप्त किया 2004 में वर्ल्ड मेमोरी चैंपियनशिप में पंद्रहवां और उस पर सातवां साल का मेमोरी वर्ल्ड कप। उन्होंने दोनों गति में यूएस रिकॉर्ड बनाए संख्याएँ पाँच मिनट में एक सौ चौवालीस अंक और स्पीड कार्ड में एक एकल एक मिनट और छप्पन सेकंड। उनकी एकमात्र कमजोरी कविता थी जिसमें वह दुनिया में निन्यानवे स्थान पर था और अनिद्रा। सब मान गए उसे पिछले वर्ष की प्रतियोगिता जीतनी चाहिए थी, लेकिन इसके बजाय रुक गया और चौथे स्थान पर रहा क्योंकि उसे रात में केवल तीन घंटे का आराम मिला था इससे पहले। इस साल अगर वह समय पर सुपाता तो मुझे उम्मीद थी कि वह था जीतने के लिए पसंदीदा, और मैं अब यह सुनिश्चित करने के लिए दिन में एक ठोस आधा घंटा लगा रहा था कि उसने नहीं किया। जैसे जैसे मैं अपने मानसिक प्रशिक्षण में गहराई तक उतरता गया, मुझे आश्चर्य होने लगा कि क्या मानसिक एथलीटों द्वारा अभ्यास किए जाने वाले संस्मरण का प्रकार कुछ नहीं था मोर की पूंछ की तरह।
इसकी उपयोगिता के लिए प्रभावशाली नहीं, बल्कि इसकी घन कमी के लिए उपयोगिता का। क्या ये प्राचीन तकनीकें बौद्धिक से ज़्यादा कुछ थी? जीवाश्म, जैसा कि इतिहासकार पाओलो रॉसी ने एक बार कहा था, जो उनके लिए आकर्षक है हमें एक बीते युग के दिमाग के बारे में बताएँ, लेकिन हमारे आधुनिक में जगह से बाहर है क्विल पेन और पेपिरस स्क्रॉल के रूप में दुनिया। स्मृति तकनीकों के खिलाफ यह हमेशा रह रहा है। वे प्रभावशाली लेकिन अंततः बेकार। सत्रहवीं सदी के दार्शनिक फ्रांसिस बेकन ने घोषणा की, मैं एक महान दोहराने का कोई और अनुमान नहीं लगाता। एक बार सुनने पर जितने नाम या शब्द, टम्बलर, फनम्बुलो, बालाडाइंस, मन में एक जैसा होना कि दूसरा देह में है। और परायापन की बात है जो योग्य नहीं है, वह सोचा था कि स्मृति की कला मूल रूप से बंजर थी। जब सोलहवीं सदी के जेसुइट मिशनरी माटेओ रिक्की ने कोशिश की चीनी मंदारिनों के लिए स्मृति तकनीकों का परिचय दें इंपीरियल सिविल सेवा परीक्षा, उन्हें प्रतिरोध का सामना करना पड़ा। उन्होंने योजना बनाई यूरोपीय अध्ययन कौशल पर पहले उन्हें हुक करने की कोशिश करने से पहले उन्हें हुक करें यूरोपीय देवता। चीनियों ने विरोध किया कि लोकी की विधि की आवश्यकता है रटने की तुलना में बहुत अधिक काम, और उनके याद रखने के तरीके का दावा किया सरल और तेज दोनों था। मैं समझ सकता था कि वे कहाँ आ रहे थे से। आपकी औसत स्मृति प्रतियोगिता की जनसंख्या की बहुत अधिक है। एक अजीब अल यानकोविच हुकुम के पाँच से अप्रभेद्य संगीत कार्यक्रम प्रतियोगियों की भारी संख्या युवा, श्वेत पुरुष हैं बाजीगरी के प्रशंसक। यही कारण है कि दर्जनों को याद करना असंभव है जो छात्र हर साल यूएस चैंपियनशिप में उचित रूप से दिखाई देते हैं। चर्च पोशाक, वे Samuel Gompers vocational high school से हैं दक्षिण ब्रोंक्स में, और उनके अमेरिकी इतिहास शिक्षक रेमन मैथ्यूज एक टोनी भुजान शिष्य है। अगर मैंने सोचा होता कि स्मृति की कला सिर्फ मानसिक का एक रूप है, मोर मैथ्यूज ने अन्यथा साबित करने का लक्ष्य रखा। उन्होंने डब किया है छात्रों का समूह जिसे वह यूएस मेमोरी चैंपियनशिप के लिए प्रशिक्षित करता है। प्रतिभाशाली दसवीं डब्ल्यू ई बी do Bois की धारणा के बाद कि एक कुलीन कोर अफ्रीकी अमेरिकी इस दौड़ को गरीबी से बाहर निकालेंगे। जब मैंने पहले 2005 की यूएस मेमोरी चैंपियनशिप में मैथ्यू का सामना करना पड़ा, वह था वह उत्सुकता से कमरे के पीछे भाग रहा था, जबकि वह अपने छात्रों की प्रतीक्षा कर रहा था। यादृच्छिक शब्दों की घटना में स्कोर आने के लिए उनके कई छात्र थे शीर्ष दस में जगह बनाने की होड़ में, लेकिन जहां तक उनका सवाल था कि असली परीक्षा उनकी यादें अभी भी ढाई महीने दूर थीं, जब वे बैठेंगे न्यूयॉर्क राज्य रीजेंट्स परीक्षा के लिए। साल के अंत तक उन्होंने उम्मीद की उनके छात्रों ने हर महत्वपूर्ण तथ्य, तिथि और अवधारणा को याद किया है। उनकी यूएस इतिहास की पाठ्यपुस्तक उन्हीं तकनीकों का उपयोग करती है जो उन्होंने उसमें नियोजित की थी। यूएस मेमोरी चैंपियनशिप। उन्होंने मुझे अपनी कक्षा में आने के लिए आमंत्रित किया। साक्षी स्मृति तकनीकों का उपयोग वास्तविक दुनिया में किया जा रहा है। उसे अपने प्रस्ताव पर लेने के लिए मुझे मेटल डिटेक्टर से गुजरना पड़ा और क्या गुम्पर्स में प्रवेश करने से पहले मेरे बैग की एक पुलिस अधिकारी द्वारा तलाशी ली गई है। विद्यालय भवन। मैथ्यूज का मानना है कि स्मृति की कला उनकी होगी। छात्रों का टिकट उस मोहल्ले से बाहर जहां दस में से नौ छात्र हैं पढ़ने और गणित में औसत से नीचे, पाँच में से चार गरीबी में जी रहे हैं और लगभग आधे हाई स्कूल से स्नातक नहीं हैं। याद रखना, उद्धरण एक व्यक्ति को और अधिक वैध लगने की अनुमति देता है। उसने उनसे कहा, जबकि मैं बैठ गया उसकी कक्षा के पीछे। आप कौन अधिक प्रभावित होने जा रहे हैं? द्वारा वह व्यक्ति जिसकी अपनी राय है, या इतिहासकार जो उन महान विचारकों को आकर्षित कर सकता है जो उससे पहले आए थे। मैंने एक छात्र को दिल से एक पूरे पैराग्राफ को शब्दशः सुनाते हुए सुना। अंधेरे का 19वीं सदी के वैश्विक के बारे में एक सवाल का जवाब देने के लिए व्यापार। जब एपी परीक्षण करने का समय आता है तो वह एक उद्धरण निकालेगा। उस तरह, मैथ्यू ने कहा, एक बकरी के साथ एक डैपर ड्रेसर, बारीकी से काटा गया बाल और एक मोटा ब्रुक्स उच्चारण। प्रत्येक कक्षा में निबंध उसके छात्र लिखते हैं, कम से कम दो याद किए गए उद्धरण होते हैं, जिनमें से कई छोटे करतबों में से एक है स्मृति जो वह उनसे मांगता है। स्कूल के बाद उनके छात्र वापस आ जाते हैं। याद तकनीक में एक पाठ्येतर वर्ग के लिए यह केवल एक बच्चे को गुना सिखाने और देने के बीच का अंतर है। उसे एक कैलकुलेटर। मैथ्यूज उन स्मृति कौशल के बारे में कहते हैं जो वह उन्हें प्रदान करता है। आश्चर्य नहीं कि टैलेंटेड दसवीं का हर एक सदस्य पास हो गया है। रीजेंट्स पिछले चार वर्षों में से प्रत्येक की परीक्षा करते हैं और उनमें से पचासी प्रतिशत के पास है एक नब्बे या बेहतर स्कोर किया। मैथ्यूज ने दो city wide teacher of the year का पुरस्कार जीता है। पुरस्कार दसवीं के प्रतिभाशाली छात्रों को शर्ट और टाई पहननी चाहिए और कभी कभी स्कूल की सभाओं में सफेद दस्ताने। उनकी कक्षा है मार्कस गर्वे और मैल्कम एक्स के पोस्टर के साथ प्लास्टर किया गया। जब वे स्नातक, वे प्रतिभाशाली दसवीं शब्दों के साथ एक कांटेदार कपड़ा प्राप्त करते हैं सोने में उभरा। प्रत्येक वर्ग की शुरुआत में प्रतिभाशाली दसवीं अपने डेस्क के पीछे खड़े हो जाओ। एक जोड़ी का सामना करने वाले गलियारों में व्यवस्थित करें।
और अंदर पढ़ें स्मृति से शुरू होने वाले तीन मिनट के घोषणा पत्र को एकजुट करें। हम हैं। हमारे समुदाय की पेशकश करने के लिए बहुत अच्छा है। हमें पचानबे प्रतिशत से कम नहीं मिलेगा किसी भी इतिहास की परीक्षा में। हम अपने लोगों के अगुआ हैं। या तो साथ चलें हमारी महिमा और हमारे साथ शीर्ष पर पहुंचें, या एक तरफ हट जाएं। के लिए जब हम ऊपर, हम वापस पहुंचेंगे और आपको हमारे साथ उठाएंगे। मैथ्यूज की कक्षा में तैंतालीस बच्चे सभी सम्मानित छात्र हैं जिन्होंने प्रतिभाशाली दसवीं के लिए चयनित होने के लिए एक उच्च बार पास करने के लिए, और मैथ्यू अपने छात्रों को कड़ी मेहनत करता है। हमें कोई छुट्टी नहीं मिलती। इनमें से एक उन्होंने मुझसे शिकायत की, जबकि मैथ्यू काफी करीब खड़ा था। सुन लेना, आप अभी काम करते हैं ताकि आप बाद में आराम कर सकें, उन्होंने छात्र से कहा। आप अपनी किताबें अभी ले जाओ ताकि कोई और आपकी किताबें बाद में ले जा सके। मैथ्यूज के छात्रों की सफलता के बारे में सवाल खड़े होते हैं। शिक्षा के उद्देश्य जो स्वयं स्कूली शिक्षा जितने पुराने हैं और कभी प्रतीत नहीं होते हैं दूर जाना। बुद्धिमान होने का क्या अर्थ है और वास्तव में यह क्या है? स्कूलों को पढ़ाना चाहिए। में स्मृति की भूमिका के रूप में पारंपरिक भावना कम हो गई है। इसका क्या स्थान होना चाहिए? समकालीन शिक्षा शास्त्र बच्चों की यादों को लोड करने में परेशान क्यों? तथ्य यदि आप अंततः उन्हें बाहरी दुनिया के लिए तैयार कर रहे हैं। यादें। मेरी अपनी प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा में, सार्वजनिक और दोनों में निजी स्कूलों में, मुझे ठीक तीन पाठ याद करने के लिए याद किया जा रहा है। तीसरी कक्षा में गेटिसबर्ग पता, मार्टिन लूथर किंग जूनियर का I have a dream भाषण चौथी कक्षा में, और मैकबेथ का कल और कल और कल दसवीं में एकांत। इतना ही। एकमात्र गतिविधि अधिक विरोधी आधुनिक शिक्षा के आदर्शों को याद करना शारीरिक है। सजा कक्षा में याद करने की धीमी गति से गायब होने का कारण था जीन जैक्स रूसो के विवादास्पद एक हज़ार सात सौ बासठ उपन्यास में दार्शनिक जड़ें, एमिल या शिक्षा पर, जिसमें स्विस दार्शनिक ने कल्पना की थी। एक प्राकृतिक शिक्षा के माध्यम से उठाया गया काल्पनिक बच्चा, केवल सीखना आत्म अनुभव के माध्यम से। रूसो ने याद रखने से घृणा की, साथ ही साथ संस्थागत शिक्षा की हर दूसरी सख्ती के बारे में। पढ़ना महान है बचपन का प्लेग, उन्होंने लिखा। उनका मानना था कि पारंपरिक पाठ्यक्रम था मोटे से थोड़ा अधिक हेरलड़ी, भूगोल, कालक्रम और भाषा। रूसो ने जिस शैक्षिक विचारधारा के विरुद्ध विद्रोह किया वह वास्तव में मन थी स्तब्ध हो जाना, और बहुत कुछ सुधार की आवश्यकता है। सौ से अधिक वर्षों के बाद एमिल का प्रकाशन, जब मुकर्रर डॉ. जोसेफ मेयर राइस ने दौरा किया छत्तीस शहरों में पब्लिक स्कूल, उसने जो देखा उससे चकित होकर चला गया। न्यूयॉर्क शहर के एक स्कूल को सबसे अमानवीय संस्थान जो मैं कहता हूँ, हर बच्चे के साथ ऐसा व्यवहार किया जा रहा है जैसे कि उसके पास एक स्मृति और भाषण के संकाय है, लेकिन कोई व्यक्तित्व नहीं, कोई संवेदनशीलता नहीं, नहीं आत्मा।
बीसवीं सदी के मोड़ पर रटना याद अभी भी था जानकारी, विशेष रूप से इतिहास और भूगोल में डालने का पसंदीदा तरीका बच्चों के सिर छात्रों से कविता याद करने की उम्मीद की जा सकती है। बढ़िया भाषण, ऐतिहासिक तिथियाँ, समय सारिणी, लैटिन शब्दावली, राज्य की राजधानियाँ, अमेरिकी राष्ट्रपतियों का आदेश और भी बहुत कुछ। याद रखने की कवायद केवल यहाँ से जानकारी स्थानांतरित करने के बारे में नहीं थी शिक्षक से छात्र। उन्हें वास्तव में एक रचनात्मक प्रभाव माना जाता था बच्चों के दिमाग पर जो उन्हें जीवन भर लाभान्वित करेगा। रॉक ड्रिल IT सोचा था, स्मृति के संकाय का निर्माण किया, जो याद किया गया था मायने रखता था, लेकिन इतना ही सिर्फ़ इतना ही था कि याददाश्त जा रही थी व्यायाम किया। लैटिन के बारे में भी ऐसा ही माना जाता था, जो के मोड़ पर बीसवीं सदी सभी अमेरिकी हाई स्कूल के लगभग आधे लोगों को पढ़ाया गया था छात्र। शिक्षकों को विश्वास था कि विलुप्त भाषा सीखने के साथ इसकी अनगिनत व्याकरणिक बारीकियाँ और कठिन संयोग, प्रशिक्षित तार्किक सोच में दिमाग और मानसिक अनुशासन बनाने में मदद की। टेडियम था वास्तव में एक गुण के रूप में देखा जाता है और शिक्षकों का समर्थन एक लोकप्रिय द्वारा किया गया था वैज्ञानिक सिद्धांत जिसे संकाय मनोविज्ञान के रूप में जाना जाता है, जिसका मानना था कि दिमाग मुट्ठी भर विशिष्ट मानसिक संकाय शामिल थे जो प्रत्येक कठोर व्यायाम के माध्यम से मांसपेशियों की तरह व्यक्तिगत रूप से प्रशिक्षित किया जा सकता है। 19वीं सदी के अंत में अग्रणी का एक समूह मनोवैज्ञानिकों ने संकाय के अनुभवजन्य आधार पर सवाल उठाना शुरू कर दिया। मनोविज्ञान अपनी 1890 पुस्तक में मनोविज्ञान के सिद्धांत, विलियम जेम्स यह देखने के लिए कि कविता सीखने में दैनिक प्रशिक्षण की एक निश्चित मात्रा है या नहीं, दिल से एक पूरी तरह से अलग तरह का सीखने में लगने वाले समय को कम कर देगा। शायरी। उन्होंने लगातार आठ दिनों में दो घंटे से अधिक समय बिताया। विक्टर ह्यूगो कविता सत्यर औसत की पहली एक सौ अट्ठावन पंक्तियों को याद करते हुए पचास सेकंड एक पंक्ति। उस आधार रेखा की स्थापना के साथ जेम्स ने लगभग पैराडाइज लॉस्ट की पूरी पहली किताब को याद करते हुए जब वह लौटे ह्यूगो, उन्होंने पाया कि उनके याद करने का समय वास्तव में घटकर पचास रह गया था। सात सेकंड एक पंक्ति याद रखने का अभ्यास करने से वह इससे भी बदतर हो गया था, बेहतर नहीं। यह सिर्फ एक डेटा बिंदु था, लेकिन बाद के अध्ययनों द्वारा मनोवैज्ञानिक एडवर्ड थॉर्नडाइक और उनके सहयोगी रॉबर्ट एस वुडवर्थ यह भी सवाल किया कि क्या याद रखने की सामान्य क्षमता प्रभावित हुई थी याद करने के अभ्यास से, और केवल मामूली लाभ पाया।
उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि मानसिक अनुशासन के सहायक लाभ पौराणिक थे और वह याद रखने जैसे सामान्य कौशल लगभग उतने हस्तांतरणीय नहीं थे जितने कि थे एक बार सोचा था। शिक्षकों ने जल्दी ही महसूस किया कि थार्नडाइक का प्रयोगों ने पारंपरिक पाठ्यक्रम के औचित्य को कम कर दिया था। शिक्षा के इतिहासकार डायने रेविच लिखते हैं, इस शून्य में प्रगतिशील शिक्षकों के एक समूह के नेतृत्व में पहुँचे अमेरिकी दार्शनिक जॉन डेवी, जिन्होंने एक नए के लिए मामला बनाना शुरू किया, ऐसी शिक्षा जो संकुचित पाठ्यक्रम के साथ मौलिक रूप से टूट जाएगी और अतीत के तरीके। उन्होंने रूसो के रोमांटिक आदर्शों को प्रतिध्वनित किया, बचपन और बाल केंद्रित शिक्षा पर एक नया जोर दिया। वे रटने को याद करना बंद कर दिया और इसे एक नए प्रकार के साथ बदल दिया, प्रायोगिक ज्ञान। विद्यार्थी जीव विज्ञान को याद करके नहीं पढ़ेंगे, एक पाठ्य पुस्तक से शरीर रचना का रोपण करें, लेकिन बीज लगाकर और बागों की देखभाल करें। वे अंकगणित को टाइम टेबल के माध्यम से नहीं बल्कि बेकिंग के माध्यम से सीखेंगे व्यंजनों। डेवी ने घोषणा की, मेरे पास एक बच्चा होगा जो यह नहीं कहेगा, मुझे पता है, लेकिन मेरे पास है अनुभव। पिछली शताब्दी स्मृति के लिए विशेष रूप से खराब रही है। सौ प्रगतिशील शिक्षा सुधार के वर्षों ने संस्मरण को बदनाम कर दिया है, दमनकारी और स्तब्धकारी केवल समय की बर्बादी, बल्कि सकारात्मक रूप से हानिकारक विकासशील मस्तिष्क के लिए। स्कूलों ने कच्चे ज्ञान पर जोर दिया है जिनमें से अधिकांश वैसे भी भूल जाते हैं, और इसके बजाय उनकी भूमिका पर जोर दिया तर्क क्षमता, रचनात्मकता और स्वतंत्र सोच को बढ़ावा देना। लेकिन क्या यह संभव है कि हम कोई बड़ी गलती कर रहे हों? प्रभावशाली आलोचक ई डी हिर्श जूनियर ने एक हजार नौ सौ सतासी में शिकायत की, हम यह नहीं मान सकते कि युवा लोग आज उन चीजों को जानते हैं जो अतीत में लगभग हर किसी के द्वारा जानी जाती थी। संस्कृति में साक्षर व्यक्ति। हिर्श ने तर्क दिया है कि छात्रों को किया जा रहा है सांस्कृतिक साक्षरता के बुनियादी स्तर के बिना दुनिया में भेजा जाता है जो है एक अच्छा नागरिक बनने के लिए आवश्यक है। यह क्या कहता है कि दो तिहाई अमेरिकी सत्रह वर्षीय आपको पचास वर्षों के भीतर यह भी नहीं बता सकते कि कब गृह युद्ध हुआ। और जिस चीज की जरूरत है वह है एक तरह का शैक्षिक प्रतिसुधार जो कठिन तथ्यों पर जोर देता है। हिर्श के आलोचकों ने, ने बताया कि वह जिस पाठ्यक्रम की वकालत करता है वह मृत सफेद नर एक सौ एक है। बट अगर कोई उस तर्क का मुकाबला करने के लिए योग्य लगता है तो वह मैथ्यूज है, जो कहना है कि पाठ्यक्रम के सभी यूरो केंद्रवाद के लिए तथ्य यह है कि तथ्य अभी भी मायने रखते हैं। यदि शिक्षा का एक लक्ष्य जिज्ञासु बनाना है, जानकार लोग, तो आपको छात्रों को सबसे बुनियादी देना होगा साइन पोस्ट जो उन्हें सीखने के जीवन के माध्यम से मार्गदर्शन कर सकते हैं। और अगर के रूप में सेंट विक्टर के बारहवीं शताब्दी के शिक्षक ह्यूग ने कहा, इसकी संपूर्ण उपयोगिता शिक्षा केवल उसकी स्मृति में समाहित होती है, तब आप दे भी सकते हैं उन्हें अपनी शिक्षा को स्मृति के लिए उपलब्ध कराने के लिए सर्वोत्तम उपकरण उपलब्ध हैं। मैं अपनी कक्षा में स्मृति शब्द का उपयोग नहीं करता क्योंकि यह एक बुरा शब्द है शिक्षा, मैथ्यू कहते हैं। आप बंदरों को याद करते हैं, जबकि शिक्षा इच्छा पर जानकारी प्राप्त करने और उसका विश्लेषण करने की क्षमता है। परंतु आप उच्च स्तरीय शिक्षा नहीं हो सकती, आप विश्लेषण नहीं कर सकते प्राप्त किए बिना जानकारी, और आप बिना डाले जानकारी पुनः प्राप्त नहीं कर सकते पहले स्थान पर जानकारी सीखने के बीच द्विभाजन और याद रखना झूठा है। मैथ्यू का तर्क है। आप बिना सीख सकते हैं याद रखना, और अगर सही तरीके से किया जाए तो आप बिना सीखे याद नहीं कर सकते। स्मृति को एक कौशल के रूप में ठीक उसी तरह सिखाया जाना चाहिए जैसे लचीलेपन और ताकत और सहन शक्ति को एक व्यक्ति के निर्माण के लिए सिखाया जाता है शारीरिक स्वास्थ्य और भलाई। बोजान का तर्क है, जो अक्सर एक की तरह लगता है पुराने संकाय मनोविज्ञान के पैरोकार। छात्रों को सीखने की जरूरत है कि कैसे करें सीखना। पहले आप उन्हें सिखाते हैं कि कैसे सीखना है, फिर आप उन्हें सिखाते हैं कि क्या सीखना है। औपचारिक शिक्षा प्रणाली सेना से निकली, जहां कम से कम शिक्षित और सबसे अधिक शैक्षिक रूप से वंचित लोगों को में भेजा गया था सेना, वह कहते हैं। उनके लिए नहीं सोचने के लिए जो आप चाहते थे, उन्हें करने के लिए उन्हें आदेशों का पालन करना पड़ा। सैन्य प्रशिक्षण अत्यंत था विनियमित और रैखिक। आपने जानकारी को उनके दिमाग में डाला और बिना सोचे समझे उन्हें पावलोवियन तरीके से जवाब दिया। काम किया। हाँ। क्या उन्होंने अनुभव का आनंद लिया? नहीं, उन्होंने नहीं किया। जब औद्योगिक क्रांति आई, मशीनों पर सैनिकों की जरूरत थी, और इसलिए शिक्षा के लिए सैन्य दृष्टिकोण को स्कूल में स्थानांतरित कर दिया गया था। वो कर गया काम, लेकिन यह लंबी अवधि में काम नहीं करता है। बोजान के कई पोंटिफिकेशन की तरह यह सच्चाई के एक कर्नेल को छुपाता है प्रचार के एक ओवरले के नीचे। रटना सीखना पुराना ड्रिल एंड किल, पिछली सदी के विद्रोह में शिक्षा सुधारकों ने जिस पद्धति को बिताया है के खिलाफ निश्चित रूप से उतना ही पुराना है जितना कि खुद सीखना। लेकिन बोजान सही है कि, कि कला स्मृति, जो कभी शास्त्रीय शिक्षा के केंद्र में थी, के अलावा सब कुछ था 19वीं सदी तक गायब हो गया। बोजान का तर्क है कि स्कूल स्मृति को पूरी तरह से पढ़ाते रहे हैं गलत तरीका शिक्षा में राज करने वाले विचारों को गहराई से चुनौती देता है और अक्सर होता है क्रांति की भाषा में पिरोया है। वास्तव में, हालांकि बोजान नहीं लगता इसे इस तरह से देखने के लिए, उनके विचार उतने क्रांतिकारी नहीं हैं जितने घरेलूवादी। उसका लक्ष्य घड़ी को ऐसे समय में वापस करना है जब एक अच्छा स्मृति अभी भी कुछ के लिए गिना जाता है।
एक साक्षात्कार के लिए टोनी बुज़ान को पिन करना कोई आसान काम नहीं है। वह पर है सड़क साल के लगभग नौ महीने व्याख्यान देती है और रैकेट होने का दावा करती है चंद्रमा पर जाने और आठ बार वापस जाने के लिए पर्याप्त लगातार उड़ान मील। क्या अधिक है? वह अलगाव की भावना पैदा करता है और दुर्गमता जो किसी भी स्वाभिमानी गुरु के लिए एक शर्त है। जब मैं अंत में वर्ल्ड मेमोरी चैंपियनशिप में उसे एक डेस्क के पीछे खड़ा कर दिया, कुछ घंटों के लिए हमारे बैठने की संभावना पर चर्चा करें। उन्होंने खोला बड़ा तीन अंगूठी बांधने वाला और एक रंगीन मनोरम चार्ट फहराया, शायद तीन फीट लंबा। यह पिछले वर्ष से उसका कैलेंडर था और वह भर गया था यात्रा के विस्तृत, निरंतर ब्लॉकों के साथ स्पेन, चीन, मेक्सिको तीन टाइम्स, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका। एक तीन महीने की अवधि थी जब वह यूनाइटेड किंगडम में पैर नहीं रखा। उसने मुझे बताया कि वह बिल्कुल नहीं था मेरे साथ कम से कम तीन या चार सप्ताह तक बात करने का समय है जिसके द्वारा समय मैं संयुक्त राज्य अमेरिका में घर वापस आऊँगा, लेकिन उन्होंने सुझाव दिया कि मैं यहाँ जाऊँ। टेम्स नदी पर ऑक्सफोर्ड के लिए उनकी संपत्ति आधी है और कुछ ले लो तस्वीरें जब वह दूर था। मैंने उससे कहा कि मैंने यह नहीं देखा कि मैं खाली से बहुत कुछ कैसे सीख सकता हूँ। मकान। ओह, आप काफ़ी कुछ सीखेंगे, उन्होंने कहा। आखिरकार उनके सहायक के माध्यम से मैं बुज़ान के साथ एक घंटा तय करने में सक्षम था। लंदन में बीबीसी स्टूडियो से घर के रास्ते में उनकी लिमोसिन, जहां वह अभी हाल ही में एक टीवी साक्षात्कार समाप्त किया था। मुझे एक गली के कोने में जाने के लिए कहा गया था व्हाइट हॉल और प्रतीक्षा करें। आप मिस्टर बुज़ान की कार को मिस नहीं कर पाएंगे। वास्तव में इसमें कोई कमी नहीं थी। कार, जिसने लगभग आधा तक खींच लिया घंटे देर से, एक हज़ार नौ सौ तीस के दशक का एक चमकदार हाथीदांत टैक्सी कैब था जो ऐसा लग रहा था जैसे यह हो सकता है बस एक बीबीसी सेट से हटा दिया गया। दरवाजा खुला उड़ गया। अंदर कदम, कहा बुज़ान, इशारा। मेरे छोटे, यात्रा, सुंदर लाउंज में आपका स्वागत है। पहला विषय जिसके बारे में हमने बात की, क्योंकि मुझे पूछना था, वह उनका अनूठा था अलमारी। मैंने इसे स्वयं डिजाइन किया है, उन्होंने मुझसे कहा। उन्होंने वही असामान्य पहना हुआ था बड़े सोने के बटन के साथ ग्रे रंग का नेवी सूट जो मैंने उसे यूएस में देखा था। चैंपियनशिप महीने पहले मैं एक ऑफ पिग सूट में व्याख्यान देता था, लेकिन मैं मेरे विस्तृत इशारों से उसे खींच रहा था, उसने मुझे बताया। तो मैंने अध्ययन किया पंद्रहवीं, सोलहवीं, सत्रहवीं, अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी तलवार चलाने वाले, और कैसे उनके हथियारों में उनके द्वारा प्रतिरोध का एक भी प्रतिरोध नहीं था। अलमारी वे रफल और बड़ी आस्तीन केवल दिखाने के लिए नहीं थे, वो थे जोर लगाने और पैरी करने के लिए। मैं अपनी कमीजें डिजाइन करता हूँ ताकि मैं भी हिलने डुलने के लिए स्वतंत्र हो जाऊं।
भोजन के बारे में सब कुछ किसी की मज़बूत छाप देता है, एक मज़बूत छाप छोड़ना चाहते हैं। वह कभी भी एक शब्दांश निगलता नहीं है, झुकना उसके नाखूनों की उतनी ही देखभाल की जाती है जितनी कि उसके इटालियन के चमड़े की जूते। उसकी छाती में हमेशा एक पॉकेट रूमाल होता है जो बड़े करीने से लगा होता है जेब। वह अपने पत्रों पर हस्ताक्षर करता है, फ्लोरेंट डेंड्रिटे में your brain cells, फलिम फूलें, और अपने फ़ोन संदेशों को समाप्त करता है। टोनी बुजन बार बार जब मैंने उनसे उनके अविश्वसनीय आत्मविश्वास के स्रोत के बारे में पूछा तो उन्होंने मुझे बताया कि मार्शल आर्ट में अपने व्यापक प्रशिक्षण के कारण वह इसका बहुत श्रेय देता है। उसके पास ऐकिडो में एक ब्लैक बेल्ट है और वह ब्लैक बेल्ट के रास्ते में तीन चौथाई है कराटे में। अपने लिमो की पिछली सीट पर बैठे, उन्होंने की एक श्रृंखला का प्रदर्शन किया, झटकेदार चाल, हवा के माध्यम से एक टुकड़ा और एक छाया पंच। जिस तरह से मैं उपयोग करता हूँ, इन तकनीकों का उपयोग नहीं करने से है, उन्होंने कहा। क्या बात है लड़ना अगर आप जानते हैं कि आप दूसरे को मार सकते हैं, यानी इंसान, या आप बाहर निकाल सकते हैं उसकी आँख, या उसकी जीभ फाड़ दे भुजान है, उसे अक्सर मुझे याद दिलाने का अवसर मिल जाता है। एक आधुनिक पुनर्जागरण व्यक्ति, नृत्य का छात्र बॉलरूम, आधुनिक, जैज, ए संगीतकार प्रभाव, फिलिप ग्लास, बीथोवेन, एल्गर, लघु के लेखक जानवरों के बारे में कहानियाँ नाम डी प्लम मोगली के थत, लड़के के बाद द जंगल बुक एक कवि उनका अंतिम संग्रह, कॉनकॉर्डिया, पूरी तरह से शामिल है। उनकी 38 ट्रांसअटलांटिक उड़ानों पर और उनके बारे में लिखी गई कविताओं के बारे में सुपरसोनिक कॉनकॉर्ड और एक डिजाइनर न केवल उसकी अलमारी का, बल्कि उसके घर का भी और उसमें का अधिकांश फर्नीचर, लंदन के बाहर 45 मिनट के बारे में, हमारा हाथी दांत रथ खींच लिया टेम्स नदी पर बोजान की संपत्ति। उन्होंने पूछा कि मैं इसकी लोकेशन का नाम नहीं रखता छपाई में, बस इसे विलो क्षेत्र में हवा कहते हैं। उनके घर के अंदर, जिसका नाम गेट्स ऑफ डॉन था, हमने अपने जूते उतार दिए और चित्रों के एक संग्रह के इर्द गिर्द झुका हुआ था जो कि पूरे में बिछाया गया था फर्श। एक सचित्र बच्चों की किताब का हिस्सा है जिस पर वह लगभग पर काम कर रहा था। छोटा लड़का जो स्कूल में अच्छा नहीं करता है, लेकिन अपने में बहुत अच्छा करता है। कल्पना। कम से कम सौ वी एच एस के साथ एक बड़ा टेलीविज़न सेट था, इसके बारे में टेप बिखरे हुए हैं। और फोयर में एक बुक शेल्फ है जिसमें संपूर्ण विश्वकोश ब्रिटानिका पश्चिमी दुनिया की महान पुस्तकें, वैज्ञानिक था थ्रिलर दून की कई प्रतियां, कुरान की तीन प्रतियां, एक बड़ी बुजान द्वारा लिखी गई पुस्तकों की मात्रा, और बात कुछ नहीं। क्या यह आपकी लाइब्रेरी है? मैंने पूछ लिया। मैं यहाँ साल के केवल तीन महीने आता हूँ। मेरे पास कई अन्य में पुस्तकालय हैं दुनिया भर के स्थानों, उन्होंने कहा। भोजन यात्रा में और दुनिया के एक आदमी होने में आनंदित होता है।
एक बार जब मैं उससे पूछा कि वह दो या तीन को बाहर निकालने के लिए एकाग्रता कहाँ से पा सकता है एक साल में किताबें, उन्होंने मुझे बताया कि उन्हें लगभग काम करने के लिए शांत स्थान मिल गए हैं हर महाद्वीप। ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट बैरियर रीफ में, मैं लिखता हूँ। यूरोप में, जहाँ भी समंदर हैं, मैं लिखता हूँ। मेक्सिको में, मैं लिखता हूँ। ग्रेट वेस्ट में चीन में झील, मैं लिखता हूँ। बुजान बचपन से यात्रा कर रहा है लड़का। उनका जन्म एक हज़ार नौ सौ बयालीस में लंदन में हुआ था, लेकिन वे अपने भाई के साथ चले गए। माता पिता उनकी माँ एक कानूनी आशुलिपिक थी। उनके पिता एक विद्युत थे इंजीनियर। ग्यारह साल की उम्र में वैंकूवर। वह था, वे कहते हैं, मूल रूप से असामान्य बच्चे, सामान्य परेशानी में, सामान्य स्कूलों में। मेरा सबसे अच्छा दोस्त बड़ा हो रहा था, बैरी नाम का एक लड़का था। भोजन ने याद किया, अपने आँगन में बाहर बैठे हुए अपनी गुलाबी शर्ट बिना बटन के और एक जोड़ी उसकी आँखों की रक्षा करने वाले बड़े रैप राउंड जरा चिकित्सा धूप का चश्मा। वह था हमेशा एकड़ी कक्षाओं में, जबकि मैं एक में था। वह नए उज्जवल के लिए था बच्चे, डी डांस के लिए। लेकिन जब हम प्रकृति में गए तो बैरी कर सकते थे चीजों को क्षितिज के ऊपर से उड़ने के तरीके से पहचाने। बस उनकी उड़ान से पैटर्न, वह एक लाल एडमिरल, एक चित्रित थ्रश और के बीच अंतर कर सकता था एक ब्लैकबर्ड, जो सभी बात समान हैं। तो मुझे पता था कि वह एक प्रतिभाशाली था, और मुझे मिल गया। प्रकृति पर एक परीक्षा में एक शीर्ष अंक, एक आदर्श अंक जैसे प्रश्नों का उत्तर देना। दो मछलियों के नाम बताइए जिन्हें आप एक अंग्रेजी धारा में जीवित पा सकते हैं। वहाँ हैं एस और तीन। लेकिन जब मैंने टेस्ट में अपना सही अंक वापस पाया, तो मैं अचानक महसूस हुआ कि बच्चा डांस की कक्षा में हॉल के नीचे बैठा है। माय बेस्ट फ्रेंड बैरी, जितना मैं जानता था उससे कहीं ज्यादा जानता था, जितना मैं जानता था उससे कहीं ज्यादा मैं जिस विषय में मुझे नंबर वन माना जाता था, और इसलिए वह था नंबर एक और मैं नंबर एक नहीं था। और अचानक मुझे उस प्रणाली का एहसास हुआ जिसमें मैं था। मुझे नहीं पता था कि क्या इंटेलिजेंस था, स्मार्ट की पहचान करना नहीं जानता था और स्मार्ट नहीं। वे मुझे सबसे अच्छा कहा जब मुझे पता था कि मैं नहीं था, और उन्होंने उसे सबसे बुरा कहा जब वह सबसे अच्छा था। मेरा मतलब है, कोई और एंटीपोडल नहीं हो सकता है वातावरण। तो मैंने सवाल करना शुरू किया, बुद्धि क्या है? कौन कहता है? कौन कहता है कि तुम होशियार हो? कौन कहता है कि तुम होशियार नहीं हो? और वे क्या करते हैं? इसका मतलब, वे प्रश्न, कम से कम भोजान की साफ सफाई के अनुसार व्यक्तिगत कथा, उसे तब तक परेशान करती रही जब तक वह कॉलेज नहीं पहुँच गया। स्मृति की कला के लिए भोजान का परिचय, वह क्षण जिसने उसकी संपूर्णता को स्थापित किया। जीवन अपने वर्तमान पथ पर आया, उसने समझाया, अपने पहले के पहले मिनटों में ब्रिटिश कोलंबिया विश्वविद्यालय में अपने पहले वर्ष के पहले दिन कक्षा।
उनके अंग्रेजी प्रोफेसर, एक साहसी व्यक्ति लाल रंग के साथ एक बहुत ही छोटे पहलवान की तरह बनाया गया, उसके अन्यथा गंजे सिर पर बालों के गुच्छे, कक्षा में चले गए और आगे बढ़े, अपने हाथों को अपनी पीठ के पीछे, छात्रों के रोल को बुलाने के लिए पूरी तरह से। जब भी कोई अनुपस्थित होता तो वह उनका नाम बताता, उनका पिता का नाम, उनकी माता का नाम, उनकी जन्मतिथि, फोन नंबर और पता। बोजान याद करते हैं। और जैसे ही उसने ऐसा किया, उसने हमें देखा उसके चेहरे पर एक व्यंग्य। वह स्मृति के साथ मेरे प्रेम प्रसंग की शुरुआत थी। कक्षा के बाद बोजान ने अपने प्रोफेसर के बाद हॉल को चार्ज किया। मैंने कहा, प्रोफेसर, आपने यह कैसे किया? वह मेरी ओर मुड़ा और उसने कहा, बेटा, मैं एक प्रतिभा। तो मैंने कहा, सर, यह स्पष्ट है, लेकिन मैं अभी भी जानना चाहता हूँ कि आपने कैसे किया यह। उन्होंने बस इतना कहा, नहीं, हर दिन हमारे पास अगले तीन के लिए अंग्रेजी थी महीनों। मैंने उसका परीक्षण किया। मुझे लगा कि उसके पास पवित्र कंघी बनाने वाले की रेती है और वह इसे साझा नहीं करेगा। उन्होंने अपने छात्रों का तिरस्कार किया। उन्हें लगा कि वे समय की बर्बादी कर रहे हैं। तब एक दिन उन्होंने कहा, मेरे बीच इस दयनीय रिश्ते की शुरुआत में और स्वयं मैंने मानव स्मृति की उत्कृष्ट शक्ति का प्रदर्शन किया और आप में से किसी ने भी ध्यान नहीं दिया, इसलिए मैं अब बोर्ड पर कोड डालने जा रहा हूँ जो मैं उस असाधारण उपलब्धि को हासिल करने में कामयाब रहा, और मैं पूरी तरह से हूँ यकीन है कि आप में से कोई भी आपके सामने रखे गए खजानों को नहीं पहचान पाएगा। यह मोती सुअर से पहले उसने मेरी ओर देखा और उसने कोड डाल दिया। यह प्रमुख प्रणाली थी। अचानक मुझे एहसास हुआ कि मैं कुछ भी याद कर सकता हूँ। बोजान ने उस दिन समाधि में कक्षा छोड़ दी। उसके साथ ऐसा पहली बार हुआ कि उन्हें इस बारे में सबसे बुनियादी विचार भी नहीं था कि जटिल कैसे है उनके दिमाग की मशीनरी काम कर गई। और यह अजीब लग रहा था। अगर सबसे सरल मेमोरी ट्रिक नाटकीय रूप से सूचना की मात्रा को बढ़ा सकती है, अब व्यक्ति याद रख सकता था, और किसी ने भी उसे वह तरकीब सिखाने की जहमत नहीं उठाई जब तक वह बीस वर्ष का नहीं था, तब तक और क्या था जो उसने कभी नहीं सीखा। मैं पुस्तकालय गया और मैंने कहा, मुझे अपने दिमाग का उपयोग करने के तरीके पर एक किताब चाहिए। लाइब्रेरियन ने मुझे चिकित्सा अनुभाग में भेजा और मैंने वापस आकर कहा, मैं मेरे दिमाग पर काम करने के तरीके पर किताब नहीं चाहिए, मुझे कैसे करना है पर एक किताब चाहिए, इसे संचालित करें। थोड़ा अलग, उसने कहा, ओह, उस पर कोई किताब नहीं है। सोचा, आपको अपनी कार, अपने रेडियो, अपने टीवी पर एक ऑपरेशन मैनुअल मिलता है।
लेकिन मानव मस्तिष्क पर कोई ऑपरेशन मैनुअल नहीं। किसी ऐसी चीज़ की तलाश में अपने प्रोफेसर की स्मृति के पराक्रम को स्पष्ट कर सकता है। बोजान ने खुद को आकर्षित पाया पुस्तकालय के प्राचीन इतिहास खंड में, जहां उनके प्रोफेसर ने सुझाव दिया था उसे स्मृति में सुधार के बारे में कुछ मूल विचार मिल सकते हैं। वह ग्रीक और रोमन निमोनिक्स पर पढ़ना शुरू किया। बोजान में उच्चारण एम चुप नहीं है और अपने में तकनीकों का अभ्यास खाली समय विज्ञापन हेरेनियम की सलाह का उपयोग करने में बहुत समय नहीं लगा था। परीक्षा के लिए अध्ययन करने के लिए लोकी और छवियों के बारे में, यहाँ तक कि उसके सभी नोट्स याद करने के लिए पूरे पाठ्यक्रमों से। कॉलेज से स्नातक होने के बाद बोजान ने अजीबोगरीब संग्रह का काम किया। कनाडा में नौकरी। पहले एक किसान के रूप में मैंने सोचा था कि मैं उस नौकरी को सिर्फ पाने के लिए लूंगा। मेरे सीवी के शीर्ष पर फावड़ा गंदगी। फिर निर्माण में एक हज़ार नौ सौ छियासठ में उसी वर्ष फ्रांसिस येट्स ने द आर्ट ऑफ मेमोरी प्रकाशित की। पहला स्मृति विज्ञान के समृद्ध इतिहास में तल्लीन करने के लिए प्रमुख आधुनिक शैक्षणिक कार्य। भोजन इंटेलिजेंस के संपादक बनने के लिए लंदन लौट आए। मेंसा की अंतर्राष्ट्रीय पत्रिका हाई आईक्यू सोसाइटी, जिसमें वे शामिल हुए थे। महाविद्यालय लगभग उसी समय उन्हें शहर में एक के रूप में काम करने के लिए काम पर रखा गया था। पूर्वी लंदन के कठिन भीतरी शहर के स्कूलों में स्थानापन्न शिक्षक। मैं था एक विशेष है ब्रेनविल ट्रैवल शिक्षक, वे कहते हैं। अगर एक शिक्षक को पीटा गया, मैं उस कक्षा में अगला था। ज्यादातर मामलों में बोजान के पास इनमें से प्रत्येक के साथ कुछ ही समय था। कक्षाओं के लिए वह कुछ दिनों के लिए और शायद ही पर्याप्त के लिए सब्बिंग कर रहा था। यहाँ तक कि सबसे अच्छे इरादे वाले शिक्षक को विश्वास है कि वह कोई भी बना सकता है। अंतर अपने परेशान छात्रों की मदद करने के तरीकों की तलाश में, और शायद रूप उन पर अपने स्वयं के प्रचुर आत्मविश्वास से थोड़ा हटकर, बोजान ने की ओर रुख किया। पुरानी स्मृति तकनीकों को उन्होंने पहली बार कॉलेज में सीखा था। मैं मैं जाऊंगा कक्षा में और छात्रों से पूछें कि क्या वे मूर्ख थे या नहीं, क्योंकि हर कोई उन्हें बेवकूफ़ कह रहा था। और दुख की बात है कि वे मानते थे कि वे थे बेवकूफ़, बोजान कहते हैं। उन्हें अपने स्वयं के विचार के साथ विकसित किया गया था। अक्षमता। मैंने कहा, ठीक है, इसे देखते हैं, और मैं उन्हें एक स्मृति परीक्षण दूंगा जिसमें वे असफल रहे। मैं कहूंगा, लगता है कि तुम बेवकूफ़ होने के बारे में सही हो, तो मैं उन्हें एक मेमोरी तकनीक सिखाएं, और फिर मैं उनका दोबारा परीक्षण करूंगा, और उन्हें मिल जाएगा बीस में से बीस। तब मैं मूल रूप से कहूंगा, तुमने मुझसे कहा था कि तुम मूर्ख हो, आपने साबित कर दिया कि आप मूर्ख थे।
और फिर आपने पर एक पूर्ण स्कोर प्राप्त किया परीक्षण, तो मैं उनसे सवाल पूछूँगा, यहाँ क्या हो रहा है? कुछ के लिए वे छात्र जिन्होंने कभी किसी परीक्षा में पूर्ण अंक प्राप्त नहीं किए, यह काफ़ी अच्छा था रहस्योद्घाटन, न केवल स्मृति की कला का अभ्यास करने का अवसर प्राप्त करना, बल्कि अब इसे सिखाने के लिए बुजान ने पुरानी तकनीकों को नए में विकसित करना शुरू कर दिया। निर्देश, खासकर जब यह नोट लेने की बात आई। इस दौरान कई वर्षों तक उन्होंने जो कुछ भी माना वह एक पूरी तरह से नई प्रणाली थी। आदि के प्राचीन ज्ञान का लाभ उठाने वाले नोट लेने के लिए हेरेनियम मैं सार को पाने की कोशिश कर रहा था। रानी की जेली किस नोट का लेना सब कुछ था, वे कहते हैं। इससे मुझे कोड और प्रतीक, चित्र मिले और तीर, रेखांकन और रंग। बुजान ने अपने नए सिस्टम माइंड को बुलाया मैपिंग, एक शब्द जिसे उन्होंने बाद में ट्रेडमार्क किया। व्यक्ति द्वारा माइंड मैप बनाया जाता है मुख्य बिंदुओं से सहायक बिंदुओं तक रेखाएँ खींचना, जो आगे की शाखाएँ हैं तृतीयक बिंदुओं के लिए, और इसी तरह विचारों को कुछ शब्दों में आस्वित किया जाता है जैसे संभव है और जब भी संभव हो छवियों के साथ सचित्र हैं। यह एक तरह का है रूपरेखा, रंगों के एक इंद्रधनुष में पूरे पृष्ठ पर रेडियल रूप से विस्फोटित का एक वेब संघ जो एक कांटेदार झाड़ी या एक न्यूरॉन की शाखाओं की तरह दिखता है डेंड्राइट्स, और क्योंकि यह क्रम में व्यवस्थित रंगीन छवियों से भरा है पूरे पृष्ठ पर, यह एक प्रकार के मेमोरी पैलेस के रूप में कार्य करता है, जिस पर लिखा होता है कागज। स्मृति के कार्य के बारे में हमारी घोर गलतफहमी में हमने सोचा वह मेमोरी मुख्य रूप से रटने से संचालित होती थी। दूसरे शब्दों में, आपने इसे घुसा दिया जब तक आपका सिर तथ्यों से भरा नहीं था। जो समझ में नहीं आया वह है स्मृति मुख्य रूप से एक कल्पनाशील प्रक्रिया है। वास्तव में सीखना, स्मृति और रचनात्मकता एक ही मौलिक प्रक्रिया है जो एक अलग के साथ निर्देशित होती है। फोकस, बुजान कहते हैं। स्मृति की कला और विज्ञान विकसित करने के बारे में है अलग अलग विचारों को जोड़ने वाली छवियों को जल्दी से बनाने की क्षमता। रचनात्मकता है असमान छवियों और के बीच समान संबंध बनाने की क्षमता। कुछ नया बनाएँ और उसे भविष्य में फेंक दें ताकि वह एक कविता बन जाए, या इमारत, या एक नृत्य, या एक उपन्यास। रचनात्मकता एक अर्थ में भविष्य की स्मृति है। अगर रचनात्मकता का सार अलग अलग तथ्यों और विचारों को जोड़ना है तो और अधिक आपके पास एसोसिएशन बनाने की सुविधा है, और जितने अधिक तथ्य और विचार हैं अपने निपटान में, आप नए विचारों के साथ आने में बेहतर होंगे। जैसा भोजन को इंगित करना पसंद है, स्मृति की देवी मैंने मोसिन थी मूसा की माँ। यह धारणा की स्मृति और रचनात्मकता एक ही सिक्के के दो पहलू हैं उल्टा लगता है। याद रखना और रचनात्मकता इसके विपरीत लगती है, पूरक नहीं प्रक्रियाएँ। लेकिन यह विचार कि वे एक हैं और वही वास्तव में काफी पुराना है।
और एक बार इसे मान भी लिया गया था। लैटिन मूल आविष्कार हमारी आधुनिक अंग्रेजी शब्दावली में दो शब्दों का आधार है, सूची और आविष्कार, और स्मृति की कला में प्रशिक्षित मन के लिए वे दो विचार निकटता से जुड़े हुए थे। आविष्कार इन्वेंट्री का एक उत्पाद था। पुराने के कुछ रासायनिक मिश्रण नहीं तो नए विचार कहाँ से आते हैं? विचार आविष्कार करने के लिए सबसे पहले एक उचित इन्वेंट्री की आवश्यकता होती है। एक बैंक आकर्षित करने के लिए मौजूदा विचार, न केवल एक सूची, बल्कि एक अनुक्रमित सूची। किसी को जानकारी का सही टुकड़ा खोजने का एक तरीका चाहिए, बस सही वक्त। स्मृति की कला अंततः इसी के लिए सबसे उपयोगी थी। यह नहीं था केवल रिकॉर्डिंग के लिए एक उपकरण, बल्कि आविष्कार और रचना का एक उपकरण भी। यह एहसास की रचना एक अच्छी तरह से सुसज्जित और सुरक्षित रूप से निर्भर करती है। उपलब्ध स्मृति ने पुरातनता में अलंकारिक शिक्षा का आधार बनाया, मैरी कैर्थर्स लिखती हैं। दिमाग आधुनिक फाइलिंग के रूप में व्यवस्थित है, महत्वपूर्ण तथ्यों, उद्धरणों और विचारों के साथ अलमारियां साफ सुथरी में भरी हुई हैं, निमोनिक क्यूब होल, जहां वे कभी गायब नहीं होंगे, और कहां उन्हें पुनः संयोजित किया जा सकता है और मक्खी पर एक साथ फंसाया जा सकता है। का लक्ष्य किसी की स्मृति को प्रशिक्षित करना, विषय से छलांग लगाने की क्षमता विकसित करना था, विषय और पुराने विचारों के बीच नए संबंध बनाएं। एक कला के रूप में स्मृति मध्य युग में रचना के साथ सबसे महत्वपूर्ण रूप से जुड़ा था, केवल प्रतिधारण के साथ नहीं, कारुथर्स का तर्क है। जिन्होंने अभ्यास किया स्मृति के शिल्पों ने उनका उपयोग किया जैसा कि सभी शिल्पों का उपयोग किया जाता है नई चीजें बनाने के लिए। प्रार्थना, ध्यान, उपदेश, चित्र, भजन, कहानियां और कविताएं। एक हजार नौ सौ तिहत्तर में बीबीसी ने माइंड मैपिंग पर बोजान के काम की हवा पकड़ी और निमोनिक्स और उसे नेटवर्क के प्रमुख के साथ बैठक के लिए लाया। शिक्षा दस कार्यक्रम बीबीसी श्रृंखला और साथ की पुस्तक जो उस मीटिंग से बाहर आए, दोनों का शीर्षक यूज your hair था। मदद की बोजान को एक मामूली ब्रिटिश हस्ती में बदल दिया और उसे एहसास कराया कि वहां स्मृति तकनीकों में वह बहुत बड़ी व्यावसायिक क्षमता थी को बढ़ावा। उन्होंने अपने विचारों को लेना शुरू किया, जिनमें से कई उधार लिए गए थे सीधे प्राचीन और मध्ययुगीन स्मृति ग्रंथों से, और पुनः पैकेजिंग उन्हें स्वयं सहायता पुस्तकों की एक सतत धारा में। आज तक वह लगभग प्रकाशित हो चुका है। Use your perfect memory, make the most of your सहित 120 शीर्षक दिमाग, अपने मस्तिष्क के दोनों पक्षों का उपयोग करें, स्मृति का उपयोग करें, इसका अधिकतम लाभ उठाएं। आपका दिमाग, अपने मस्तिष्क के दोनों पक्षों का प्रयोग करें, अपनी याददाश्त का प्रयोग करें और अपनी याददाश्त में महारत हासिल करें।
एक समय में मैं बुज़ान के ड्राइवर के साथ अकेला था, अपने बॉस के काम के बारे में उनकी राय पूछने के लिए काफ़ी लंबा है। वही मांस, अलग ग्रेवी, भोजन के ओवरे का उनका निजी मूल्यांकन था अपने श्रेय के लिए। भोजन निर्विवाद रूप से एक विपणन प्रतिभा है। वह रखता है पूरी दुनिया में बुज़ान लाइसेंस प्राप्त प्रशिक्षकों की स्थापित फ्रेंचाइजी जो उनकी याददाश्त बढ़ाने, गति पढ़ने और दिमाग को सिखाने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। मानचित्रण पाठ्यक्रम आज 300 से अधिक बुज़ान लाइसेंसधारी हैं, 60 से अधिक देशों में प्रशिक्षक और आसपास एक हजार शिक्षक। दुनिया आधिकारिक तौर पर बुज़न अनुमोदित मेमोरी सिस्टम सिखा रही है। वह अनुमान है कि उसके पूरे करियर में बुज़ान के सभी उत्पादों की सकल बिक्री, किताबें, टेप, टेलीविजन कार्यक्रम, प्रशिक्षण पाठ्यक्रम, मस्तिष्क सहित खेल और व्याख्यान मिलियन से अधिक है। प्रतिस्पर्धी स्मृति समुदाय दो खेमों में स्पष्ट रूप से टूट जाता है। जो लोग सोचते हैं कि टोनी बुज़ान यीशु मसीह का दूसरा आगमन है और जो लोग सोचते हैं कि उन्होंने कभी भी अत्यधिक प्रचारित धनवानों को पा लिया है मस्तिष्क के बारे में अवैज्ञानिक विचार, वे बताते हैं, गलत तरीके से नहीं, जबकि बुज़ान एक वैश्विक शैक्षिक क्रांति का प्रचार करता है। उसके पास और भी बहुत कुछ है वास्तव में उसे प्राप्त करने की तुलना में एक वैश्विक वाणिज्यिक साम्राज्य बनाने में सफलता कक्षाओं में तरीके। ईद जैसे लोगों के लिए विशेष रूप से निराशाजनक क्या है, जो कि कला लेते हैं। स्मृति को गंभीरता से लें और टोनी बुज़ान के मूल संदेश में विश्वास करें कि कला स्मृति का अभी भी आधुनिक कक्षा में एक स्थान है। क्या वह दूत है? अक्सर थोड़ी शर्मिंदगी हो सकती है। बुज़ान को छद्म विज्ञान में चूकने की परेशान करने वाली आदत है और अतिशयोक्ति जब वह वर्णन करता है कि क्रांतिकारी स्मृति कितनी अद्भुत है, प्रशिक्षण हो सकता है या उसने लाखों लोगों के जीवन को कैसे बदल दिया है। वह गया है बेतुकी बातें करने के लिए जाना जाता है, जैसे बहुत छोटे बच्चे अट्ठानवे प्रतिशत का उपयोग करते हैं। सभी सोच उपकरण जब वे बारह वर्ष के होते हैं तब तक वे लगभग पचहत्तर प्रतिशत का उपयोग करते हैं। द्वारा जब तक वे किशोर होते हैं तब तक वे पचास प्रतिशत तक कम हो जाते हैं। विश्वविद्यालय में यह पच्चीस प्रतिशत से कम है और यह पंद्रह प्रतिशत से कम है समय वे उद्योग में हैं। तथ्य यह है कि बुज़ान इसके बारे में अपमानजनक दावे कर सकता है। मस्तिष्क और न केवल व्यापक रूप से माना जाता है बल्कि वास्तव में मनाया जाने वाला प्रमाण है। मस्तिष्क विज्ञान की दुनिया कितनी जंगली सीमा है और कितने लोग विश्वास करना चाहते हैं कि उनकी यादें सुधार योग्य हैं। सच तो यह है, मस्तिष्क के लिए ऑपरेटिंग मैनुअल जिसे बुज़ान अभी भी कॉलेज में ढूंढ रहा था लिखा नहीं गया है, लेकिन सभी छद्म विज्ञान और अतिशयोक्ति के लिए जो भोजन में कार्यरत है माइंड मैपिंग को बढ़ावा देने के लिए वास्तव में वैज्ञानिक प्रमाण हैं कि उनका सिस्टम काम करते हैं। लंदन विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने हाल ही में एक छात्रों के समूह को पढ़ने के लिए छह सौ शब्द का अंश आधा पढ़ाने के बाद उनमें से एक माइंड मैप के साथ नोट्स कैसे लें।
अन्य आधे को निर्देश दिया गया था सामान्य रूप से नोट्स लेने के लिए। जब एक सप्ताह बाद उनका परीक्षण किया गया तो छात्रों जिन्होंने माइंड मैप्स का इस्तेमाल किया, उन्होंने लगभग 10 प्रतिशत अधिक तथ्यात्मक ज्ञान बनाए रखा। पारंपरिक नोटबंदी का इस्तेमाल करने वाले छात्रों की तुलना में पैसेज से तकनीक, यह एक मामूली लाभ हो सकता है, लेकिन यह शायद ही महत्वहीन है। इस तकनीक को आजमाने के बाद माइंड मैपिंग का मेरा अपना प्रभाव है। इस पुस्तक के कुछ अंशों की रूपरेखा इस प्रकार है कि इसकी अधिकांश उपयोगिता कहाँ से आती है। नक्शा बनाने के लिए जरूरी दिमागीपन। मानक नोटबंदी के विपरीत, आप ऑटो पायलट पर मानचित्र पर ध्यान नहीं दे सकते। मेरी समझ में यह काफी कुशल है विचार मंथन और सूचनाओं को व्यवस्थित करने का तरीका, लेकिन शायद ही परम मन बिजली उपकरण या क्रांतिकारी प्रणाली जिसे भोजन बनाता है। रेमन मैथ्यूज की प्रभावशीलता के बारे में कोई संदेह नहीं है। माइंड मैप्स या मेमोरी ट्रेनिंग। वर्ष के अंत में उनके प्रत्येक छात्र संपूर्ण यूएस इतिहास पाठ्यपुस्तक का एक जटिल विस्तृत माइंड मैप बनाता है। अधिकांश छात्रों के मानचित्रों में संपूर्ण तीन पैनल विज्ञान मेला होता है। प्लाईमाउथ रॉक से हर शब्द और छवि को जोड़ने वाले तीरों वाला बोर्ड एक कोने से दूसरे में मोनिका लेविंस्की। अगर उन्हें एक निबंध प्रश्न मिलता है उनके एपी परीक्षण पर प्रथम विश्व युद्ध के कारणों के बारे में, वे बस उस भाग को देख सकते हैं दिमाग में नक्शे का, और कारण वही हैं। मैथ्यू कहते हैं। सर्बियाई का प्रतिनिधित्व करने के लिए एक काले हाथ की छवि हो सकती है। राष्ट्रवादी संगठन जो आर्कड्यूक फ्रांज फर्डिनेंड का हत्यारा है, एक मशीन गन के बगल में चलने वाले जूते पहने हुए थे, जो हथियारों की दौड़ का प्रतिनिधित्व करता है जो यूरोप के शुरुआती वर्षों में बह गया था बीसवीं शताब्दी। और उसके अलावा त्रिभुजों की एक जोड़ी ट्रिपल का प्रतिनिधित्व करने के लिए गठबंधन और ट्रिपल एंटेंटे। मैथ्यू तथ्यों को छवियों में बदलने का हर अवसर लेता है। मेरे छात्र में मतभेदों के आसपास अपना सिर पाने में कठिन समय हो रहा था। लेनिन और स्टालिन की आर्थिक व्यवस्था, उन्होंने मुझे बताया। मैंने उनसे कहा, देखो, लेनिन शौचालय पर बैठे हैं और उनके मिश्रित होने के कारण उन्हें कब्ज है। अर्थव्यवस्था स्टालिन स्टाल में घुस गया और कहता है, तुम क्या कर रहे हो यहाँ? और लेनिन जाता है, भूमि, शांति और रोटी। वे कभी नहीं भूले की छवि। इस प्रकार के निमोनिक्स की एक वैध आलोचना यह है कि वे एक रूप हैं गैर संदर्भित ज्ञान, वे सतही हैं, सीखने के प्रतीक बिना समझे। यह पावर पॉइंट द्वारा शिक्षा है, या इससे भी बदतर, क्लिप्स नोट्स। वास्तव में बाथरूम में लेनिन और स्टालिन की छवि क्या हो सकती है साम्यवादी अर्थशास्त्र के बारे में बताएँ। लेकिन मैथ्यूज की बात यह है कि आपने कहीं से शुरू करना है, और आप छात्रों में स्थापित करके भी शुरुआत कर सकते हैं। उन यादों के प्रकार को ध्यान में रखता है जिन्हें भुलाने की संभावना कम से कम होती है। जब जानकारी एक कान में और दूसरे से बाहर जाती है, तो ऐसा अक्सर होता है क्योंकि इसमें चिपके रहने के लिए कुछ भी नहीं है। यह कुछ ऐसा है जो मैं व्यक्तिगत रूप से था, बहुत पहले नहीं हुआ था। जब मुझे शंघाई जाने का अवसर मिला था एक लेख की रिपोर्ट करते समय तीन दिनों के लिए। किसी तरह मैं स्कूटी चलाने में कामयाब हुआ था। दो दशकों की स्कूली शिक्षा के माध्यम से कभी भी सबसे ज़्यादा सीखे बिना चीनी इतिहास के बारे में बुनियादी तथ्य मैंने के बीच का अंतर कभी नहीं सीखा। मिंग और किंग, या यहाँ तक कि कुबलई खान वास्तव में एक वास्तविक व्यक्ति थे। मैंने खर्च किया शंघाई में मेरा समय किसी भी अच्छे पर्यटक की तरह शहर में घूम रहा है। आने वाला संग्रहालय, चीनी इतिहास और संस्कृति की सतही समझ हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन उस जगह का मेरा अनुभव बहुत खराब था। वहाँ था मैंने बहुत कुछ नहीं लिया, इतना मैं सराहना करने में असमर्थ था, क्योंकि मैंने नहीं किया अन्य तथ्यों को मज़बूत करने के लिए बुनियादी तथ्य हैं। ऐसा नहीं था कि मैं नहीं जानता था। बात यह थी कि मुझमें सीखने की क्षमता नहीं थी। यह विरोधाभास ज्ञान प्राप्त करने के लिए ज्ञान लेता है, एक में कैद है अध्ययन जिसमें शोधकर्ताओं ने अर्धपारी का विस्तृत विवरण लिखा बेसबॉल के और इसे बेसबॉल कट्टरपंथियों के एक समूह को दे दिया। विशेषज्ञ है शब्द एरिक्सन उपयोग करेगा और पढ़ने के लिए कम उत्साही प्रशंसकों का एक समूह। इसके बाद उन्होंने परीक्षण किया कि उनके विषय हाफ़ इनिंग को कितनी अच्छी तरह याद कर सकते हैं। बेसबॉल कट्टरपंथियों ने अपनी यादों को महत्वपूर्ण खेल संबंधी के इर्द गिर्द संरचित किया घटनाएँ, जैसे धावक आगे बढ़ते हैं और स्कोरिंग करते हैं। वे करने को सक्षम थे हाफ़ इनिंग को शार्प डिटेल में फिर से बनाएँ। एक को लगभग आभास हो गया वे एक आंतरिक स्कोर कार्ड पढ़ रहे थे। कम उत्साही प्रशंसक खेल के बारे में कम महत्वपूर्ण तथ्यों को याद किया और अधिक होने की संभावना थी मौसम की तरह सतही विवरण का ब्यौरा दें। क्योंकि उनके पास विस्तृत जानकारी का अभाव था खेल का आंतरिक प्रतिनिधित्व, वे जानकारी को संसाधित नहीं कर सके, वे अंदर ले रहे थे। उन्हें नहीं पता था कि क्या महत्वपूर्ण था और क्या था मामूली। उन्हें याद नहीं था कि क्या मायने रखता है। एक अवधारणा के बिना ढांचा जिसमें वे जो सीख रहे थे उसे एम्बेड करने के लिए वे प्रभावी ढंग से थे। भूलने की बीमारी क्या उन दो तिहाई अमेरिकी किशोरों के बारे में कम कहा जा सकता है जो नहीं करते हैं? एक सुराग है जब गृहयुद्ध हुआ था। या 20 प्रतिशत जो नहीं करते हैं, जानिए दूसरे विश्व युद्ध में अमेरिका ने किसके खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। या 44 प्रतिशत जो सोचते हैं कि the Scarlet letter का विषय या तो एक डायन था परीक्षण या पत्राचार का एक टुकड़ा। प्रगतिशील शिक्षा सुधार है, कई चीज़ें पूरी की। इसने स्कूल को और अधिक सुखद बना दिया है और बहुत अधिक दिलचस्प, लेकिन यह हमारे लिए व्यक्तिगत रूप से लागत भी लेकर आया है और नागरिकों के रूप में। स्मृति यह है कि हम गुणों और मूल्यों को कैसे प्रसारित करते हैं।
और साझा संस्कृति का हिस्सा बने। बेशक, शिक्षा का लक्ष्य केवल तथ्यों का एक गुच्छा रखना नहीं है छात्रों के सिर में, यह उन्हें उन तथ्यों को समझने के लिए प्रेरित करना है। कोई भी नहीं रेमन मैथ्यूज की तुलना में इससे अधिक सहमत होंगे। मुझे विचारक चाहिए, नहीं सिर्फ़ वही लोग जो मैं उन्हें बताता हूँ। दोहरा सकते हैं, वे कहते हैं। लेकिन भले ही तथ्य न हो, अपने आप समझ की ओर ले जाते हैं। आप बिना समझ के नहीं हो सकते तथ्य। और महत्वपूर्ण बात यह है कि जितना अधिक आप जानते हैं, उतना ही अधिक जानना आसान होता है। मेमोरी एक मकड़ी के जाले की तरह है जो नई जानकारी पकड़ती है। अधिक यह पकड़ता है, बड़ा होता है, और जितना बड़ा होता है, उतना ही पकड़ता है। जिन लोगों की बुद्धि मैं सबसे अधिक प्रशंसा करता हूँ, वे हमेशा उपयुक्त लगते हैं। उपाख्यान या जर्मन तथ्य तैयार है। वे पार पहुँचने में सक्षम हैं। उनके सीखने की चौड़ाई और दूर के पैच से प्लग। यह बिना चला जाता है, यह कहना की बुद्धि बहुत कुछ है। मात्र स्मृति से कहीं अधिक है। वहाँ हैं ज्ञानी जो बात याद रखते हैं लेकिन कम समझते हैं। ठीक वैसे ही जैसे वहाँ होते हैं भुलक्कड़ पुराने प्रोफेसर हैं जो कम याद करते हैं लेकिन ज़्यादा समझते हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि स्मृति और बुद्धि एक साथ चलते हैं। एक पेशी की तरह फ्रेम और एक एथलेटिक स्वभाव के बीच एक फीडबैक लूप है। दो, किसी भी नई जानकारी को अधिक मजबूती से एम्बेड किया जा सकता है। जानकारी का वेब जिसे हम पहले से जानते हैं, उसके होने की संभावना जितनी अधिक होगी स्मरण किया हुआ। वे लोग जिनके पास अपनी यादों को संजोने के लिए अधिक जुड़ाव है, नई चीज़ों को याद रखने की अधिक संभावना है, जिसका अर्थ है कि वे करेंगे अधिक जाने और अधिक जानने में सक्षम हो। जितना अधिक हम याद करते हैं, उतना अच्छा हम दुनिया को संसाधित कर रहे हैं और हम प्रसंस्करण में बेहतर हैं दुनिया, जितना अधिक हम इसके बारे में याद कर सकते हैं। दस, हम सब में छोटा बारिश आदमी, फरवरी तक, यूएस मेमोरी चैंपियनशिप से एक महीने पहले। माई संदेह है कि मुझे वास्तव में अच्छा करने का मौका मिल सकता है। मेरे अभ्यास स्कोर से प्रतियोगिता की पुष्टि होने लगी थी। मैं कविता और गति संख्या को छोड़कर हर घटना, मेरा सर्वोत्तम अभ्यास स्कोर पिछले यूएस चैंपियन के शीर्ष अंक के करीब पहुँच रहे थे। ईद ने मुझे बताया बात अधिक तथ्य नहीं बनाने के लिए। आप हमेशा कम से कम 20 प्रतिशत करते हैं रोशनी के नीचे बदतर, उन्होंने कहा। सलाह दोहराते हुए उन्होंने मुझे बहुत कुछ दिया कई बार पहले। फिर भी मैंने जो प्रगति की थी उससे मैं दंग रह गया था। मैं अभ्यास, मैं एक मिनट में ताश के पत्तों का एक डेक याद करने में भी कामयाब रहा और पचपन सेकंड यूएस रिकॉर्ड से एक सेकंड तेज। उस दिन के में प्रशिक्षण लॉग यह नोट प्रकट होता है। शायद मैं वास्तव में इस चीज़ को जीत सकता हूँ। भी यह अचूक नोट, डेविटो के बचे हुए बालों पर ध्यान दें।
सहभागी पत्रकारिता में एक अभ्यास के रूप में जो शुरू हुआ था वह बन गया था एक लत। मैं बस यह जानने के लिए निकल पड़ा था कि अजीब दुनिया क्या है, मेमोरी सर्किट के बारे में सब कुछ था, और यह पता लगाने के लिए कि क्या मेरी मेमोरी थी वास्तव में सुधार योग्य, कि मैं वास्तव में यूएस को जीतने की स्थिति में हो सकता हूँ। जॉर्ज प्लिम्पटन के कदम के रूप में चैंपियनशिप असंभव लग रही थी। आर्ची मूर के साथ रिंग में उतरे और वास्तव में उन्हें बाहर कर दिया। एड द्वारा, टोनी भुजन द्वारा, इंडर्स एरिक्सन द्वारा सब कुछ मुझे बताया गया था। सुझाव दिया कि मेरे थकाऊ प्रशिक्षण का कोर्स ही एक हासिल करने का एकमात्र तरीका था। अधिक परिपूर्ण स्मृति। कोई भी व्यक्ति जन्मजात क्षमता के साथ दुनिया में नहीं आता। एक नज़र में ढेर सारे यादृच्छिक अंक या कविता याद करने के लिए, या मन के साथ चित्र। और फिर भी साहित्य की छानबीन करने पर कुछ दुर्लभ मिलते हैं। इधर उधर के मामले शायद पिछली सदी में सौ से भी कम के उल्लेखनीय यादों के साथ नियम तोड़ने वाले प्रतीत होते हैं। क्या है इन व्यक्तियों के बारे में सबसे खास बात यह है कि उनकी असाधारण यादें बिना गणना के स्मृति, इसे कहा जाता है लगभग हमेशा सह अस्तित्व में घड़ी विकलांगता के साथ। कुछ संगीतमय कौतुक हैं, जैसे लेस्ली लिमके, जो अंधा है और दिमाग खराब है और पंद्रह साल की उम्र तक चल नहीं सकता था, लेकिन फिर भी पियानो पर जटिल संगीत के टुकड़े बजा सकते हैं, उन्हें सिर्फ एक बार सुनना। कुछ कलात्मक कौतुक हैं, जैसे अलोंजो क्लेमन्स, जिसके पास 40 का आईक्यू है, लेकिन सिर्फ एक के बाद स्मृति से सजीव जानवरों को गढ़ सकता है। क्षणिक झलक। कुछ में अजीब यांत्रिक कौशल है, जैसे जेम्स हेनरी पुलेन, 19वीं सदी के जीनियस ऑफ अर्ल्सवुड एसाइलम, जो थे भरे और लगभग मूक, लेकिन आश्चर्यजनक रूप से जटिल मॉडल जहाजों का निर्माण किया। एक दिन मेरे पाँच मिनट के अभ्यास में से एक में एक सौ अड़तीस अंक याद करने के बाद सत्र, मैं टेलीविजन के सामने बैठा था के एक डेक के माध्यम से रिफलिंग कार्ड, जैसा कि मैं अक्सर टाइम पास करने के लिए करता था। मैं क्लबों की रानी को देख रहा था, रोसेनबर्ग के बारे में सोचकर, एक घृणित स्मृति बनाने के बारे में, जब मैं उनमें से एक के बारे में ब्रेनमैन नामक एक नई वृत्तचित्र के लिए एक ट्रेलर पकड़ा। दुर्लभ विभूतियाँ। फिल्म का विषय, जो साइंस पर प्रसारित हुआ चैनल, एक 26 वर्षीय ब्रिटिश विद्वान था जिसका नाम डेनियल टैमेट था, जिसका मस्तिष्क मिर्गी के दौरे से बदल गया था। वह इस तरह से पीड़ित था बच्चा। डैनियल अपने में जटिल गुना और भाग कर सकता था, सिर सहजता से प्रतीत होता है। वह आपको बता सकता है कि क्या दस्तक की कोई संख्या है, हजार एक प्रमुख था। ज्यादातर जानकारों का बस एक ही दावा होता है, असाधारणता, एक अकेला प्रतिभा का द्वीप। लेकिन डैनियल के पास एक सत्य था, द्वीप समूह अपनी बिजली की गणना के अलावा वह एक भी था। हाइपरपोलीग्लॉट एक ऐसा शब्द जो कम संख्या में लोगों का वर्णन करने के लिए प्रयोग किया जाता है, छह से अधिक भाषाएं बोल सकते हैं। दानियल ने दस बोलने का दावा किया और उसने उन्होंने कहा कि उन्होंने एक ही सप्ताहांत में स्पेनिश सीखी। उन्होंने का भी आविष्कार किया था। उनकी अपनी भाषा में कहलाती है। उनके भाषाई कौशल का परीक्षण करने के लिए निर्माता ब्रेनमैन ने डैनियल को आइसलैंड के लिए उड़ान भरी और उसे बनने के लिए एक सप्ताह का समय दिया। आइसलैंडिक में संवादी, दुनिया के सबसे कुख्यात मुश्किलों में से एक भाषाएँ। टॉक शो होस्ट जिसने राष्ट्रीय टेलीविज़न पर उसका परीक्षण किया, सप्ताह के अंत में खुद को आश्चर्यचकित घोषित किया। सप्ताह के लिए डैनियल का शिक्षक उसे प्रतिभाशाली और मानव नहीं कहा। ब्रेनमैन वृत्तचित्र के निर्माताओं ने भी दो को आमंत्रित किया। विश्व के अग्रणी मस्तिष्क वैज्ञानिक वी एस रामचंद्रन विश्वविद्यालय के कैम्ब्रिज में कैलिफ़ोर्निया, सैन डिएगो और साइमन बैरन कोहेन प्रत्येक को डैनियल का परीक्षण करने के लिए एक दिन बिताए। उन दोनों ने निष्कर्ष निकाला कि वह सचमुच एक था एक तरह की घटना, लगभग हर दूसरे जानकार के विपरीत, जिसने कभी अध्ययन किया गया था। तो वह समझा सकता था कि उसके सिर में क्या चल रहा था। अक्सर विशद विवरण में रामचंद्रन की प्रयोगशाला में स्नातक छात्र शाई अजोलई घोषणा की कि डैनियल लिंचपिन हो सकता है जो एक नए क्षेत्र को जन्म देता है। अनुसंधान सावंत सिंड्रोम के विशेषज्ञ डॉ. डारोल्ड ट्रेफर्ट ने उन्हें घोषित किया दुनिया में केवल 50 लोगों में से एक जिसे अजीब के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है जानकार, भले ही इसे एक सिंड्रोम के रूप में वर्णित किया गया है, लेकिन वास्तव में सावंतवाद एक नहीं है मान्यता प्राप्त चिकित्सा स्थिति और मानक निदान का कोई सेट नहीं है मानदंड। हालाँकि ट्रेफर्ट ने जानकारों को तीन अनौपचारिक श्रेणियों में विभाजित किया है। ऐसे स्प्लिंटर स्किल के जानकार हैं जिन्होंने एक ही गुण को याद किया है ट्रिविया का शरीर, जैसे ट्रेफर्ट का युवा रोगी जो आपको वर्ष बता सकता है, और एक वैक्यूम क्लीनर का मॉडल अपने अनोखे हुन से। एक दूसरा समूह, जिसे वे प्रतिभाशाली जानकार कहते हैं, ने अधिक सामान्य क्षेत्र विकसित किया है विशेषज्ञता, जैसे ड्राइंग या संगीत, जो केवल इसलिए उल्लेखनीय है क्योंकि यह उनकी अक्षमता के बिल्कुल विपरीत है। तीसरा समूह, विलक्षण जानकारों के पास ऐसी क्षमताएँ हैं जो किसी भी मानक से शानदार होंगी, भले ही वे अन्य क्षेत्रों में विकलांगों के साथ नहीं थे। यह एक व्यक्तिपरक है पैमाना, लेकिन एक महत्वपूर्ण एक ट्रेफर्ट का मानना है, क्योंकि विलक्षण जानकार ग्रह पर मनुष्य के सबसे दुर्लभ वर्गों में से एक के सदस्य हैं। जब दानियल जैसा नया विलक्षण विद्वान खोजा जाता है तो यह बहुत बड़ा होता है सौदा। मीडिया ने डेनियल की कहानी को निगल लिया। इंग्लैंड में समाचार पत्र और अमेरिका ने प्रमुख रूप से उद्धृत विद के चमकदार प्रोफ़ाइल चलाए अतुल्य मस्तिष्क। वह डेविड लेटरमैन के साथ द लेट शो में दिखाई दिए, जहाँ उन्होंने उस सप्ताह के दिन की गणना की जहाँ डेव शनिवार को पैदा हुआ था, और रिचर्ड एंड जूडी कार्यक्रम पर ब्रिटेन के पास ओपरा की सबसे करीबी चीज़ है।
उनके संस्मरण Born on a Blue Day New York Times का बेस्ट सेलर बन गया अमेरिका, और तेज़ी से अमेज़न की रैंकिंग में नंबर एक पर पहुँच गया। डेनियल शायद दुनिया का सबसे प्रसिद्ध जीवित सेवक बन गया। डेनियल के बारे में मुझे सबसे ज़्यादा दिलचस्पी उनकी असाधारण याददाश्त में थी। में 2003 में उन्होंने पाई के पहले बाईस हज़ार पाँच सौ चौदह अंक पढ़कर एक नया यूरोपीय रिकॉर्ड बनाया याद से। उसे पाँच घंटे नौ मिनट लगे, जिसमें वह बैठा था ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में विज्ञान संग्रहालय का तहखाना, और उनका कहना है कि उन्होंने किया था यह उसकी शक्तिशाली कच्ची स्मृति से परे किसी भी स्मारक तकनीक के बिना। यहाँ ऐसा लग रहा था, वही अद्भुत क्षमता वाला कोई व्यक्ति था मानसिक एथलीट, लेकिन वे बिना किसी प्रयास के पूरी तरह से उसके पास आए। लगभग ऐसा ही था, विश्वास करना असंभव है। इस बीच मैं कष्टप्रद घंटों में डाल रहा था हर उस घर में मानसिक चहलकदमी जहाँ मैं कभी गया हूँ, हर स्कूल में कभी गया हूँ, भाग लिया, और हर पुस्तकालय में मैंने कभी काम किया ताकि वे हो सके स्मृति महलों में परिवर्तित। मैंने सोचा क्यों दानियेल जैसा एक सेवक कभी नहीं स्मृति प्रतियोगिता में भाग लिया। निश्चित रूप से वह प्रशिक्षित के साथ फर्श को मिटा देगा निमोनिस्ट। मैंने कल्पना की। जितना अधिक मैंने डेनियल की कहानी पर शोध किया, मैं उतना ही अधिक मोहित हुआ उसके और मानसिक एथलीटों के बीच अंतर जो मुझे पता चला, और मानसिक एथलीट मैं तेजी से खुद बन रहा था। मुझे पता था कि कैसे स्मृतिवादियों ने यह किया। उन्होंने अपनी यादों को कठोरता से सुधारा, प्रशिक्षण, प्राचीन तकनीकों का उपयोग करना। मैंने इसे खुद भी किया था, लेकिन मैंने नहीं किया समझे कि दानियेल की स्मरण शक्ति कहाँ से आई है। डेनियल जैसे उनसे पहले पत्रकार इसमें याद रखने की सहज क्षमता थी। उसका दिमाग मेरे से कैसे अलग था, और क्या उसके पास कोई चाल है आस्तीन जो मुझे यूएस चैंपियनशिप में लाभ दे सकती है। मैंने फैसला किया कि मैं डेनियल से मिलने की कोशिश करूँगा। उन्होंने मुझे में आमंत्रित किया घर। उन्होंने अपने साथी नील के साथ एक पत्तेदार इन के अंत में साझा किया केंट, इंग्लैंड का सुंदर समुद्र तटीय शहर। हमने पूरा दो खर्च कर दिया दोपहर एक साथ अपने रहने वाले कमरे में चाय और मछली और चिप्स पर बातें करना। छोटे गोरे बाल, चश्मा और पक्षी जैसी विशेषताओं के साथ डेनियल पतला था। वह सौम्य, मृदुभाषी, आकर्षक और अतिव्यंग्य था। समान रूप से अपनी विचित्र स्मृति की व्याख्या करने में सहज महसूस करते हैं कि क्यों the waste wing सबसे विचारशील अमेरिकी टेलीविज़न कार्यक्रम था। मुझे लगता है कि मैं किसी तरह की सनकी की उम्मीद में आओ, और इसलिए मैं कैसे चकित था, आश्चर्यजनक रूप से साधारण दानियल लग रहा था, कुछ से भी अधिक साधारण मानसिक एथलीट जिन्हें मैं जानूँगा। वास्तव में, अगर उसने मुझे नहीं बताया होता तो मैं नहीं यकीन है कि मैंने कभी अनुमान लगाया होगा कि उसके बारे में कुछ असामान्य था। हालाँकि, डेनियल ने मुझे आश्वासन दिया कि दिखावे के बावजूद वह कुछ भी था लेकिन सामान्य। आपको मुझसे पंद्रह साल पहले मिलना चाहिए था। आपने कहा होगा, लड़का, उस आदमी को आत्मकेंद्रित है। डेनियल और बच्चों में सबसे बड़े हैं। वह सब्सिडी वाले आवास में पले बढ़े पूर्वी लंदन और जिसे वह बहुत कठिन बचपन कहते हैं, जो लगता है था डिकेंस से कुछ की तरह। Born on a blue day में वह वर्णन करता है कि बड़े पैमाने पर मिर्गी का दौरा उन्हें चार साल की उम्र में हुआ था। यह एक था किसी अन्य के विपरीत अनुभव, जैसे कि मेरे आसपास का कमरा खींच रहा था, हर तरफ से मुझसे दूर, और उसके अंदर का प्रकाश बाहर निकल रहा है और प्रवाहित हो रहा है। समय अपने आप जमा हो गया और एक ही क्षण में फैल गया। अगर उसके पिता उसे टैक्सी के पीछे आपातकालीन कक्ष में नहीं ले जाते, उस जब्ती ने शायद दानियल को मार डाला होगा। इसके बजाय वह इसे मानता है वह क्षण था जब वह एक सेवक बन गया। बैरन कोहेन के अनुसार दो दुर्लभ स्थितियों ने साजिश रची हो सकती है दानियल की ज्ञानी क्षमताओं को उत्पन्न करें। पहला सिनेस्थेसिया है, वही अवधारणात्मक विकार जिसने पत्रकार इसको पीड़ित किया, जिसमें इंद्रियाँ हैं आपस में जुड़ा हुआ। एक अनुमान के अनुसार सौ से अधिक भिन्न हैं विकार की किस्में। इसके लिए ध्वनियां दृश्य इमेजरी को जोड़ती हैं। डेनियल के मामले में संख्याएँ एक विशिष्ट आकार, रंग, बनावट और भावनात्मक स्वर। संख्या नौ, उदाहरण के लिए, लंबा, घड़ा नीला और अशुभ, जबकि सैंतीस दलिया की तरह ढेलेदार है और नवासी गिरती बर्फ जैसा दिखता है। डेनियल का कहना है कि उनके पास हर नंबर के लिए इस तरह की एक अनूठी सिंथेटिक प्रतिक्रिया है दस हजार तक, और इस तरह से संख्याओं का अनुभव करना उसे ऐसा करने की अनुमति देता है पेंसिल या कागज के बिना त्वरित मानसिक गणित। दो संख्याओं को गुणा करने के लिए वह प्रत्येक संख्या की आकृति को अपने मन की आँखों में तैरता हुआ देखता है, सहजता से और बिना प्रयास के। वे कहते हैं एक तीसरा आकार उत्तर नकारात्मक रूप में बनता है उनके बीच की जगह। यह एक क्रिस्टलीकरण की तरह है, यह एक फोटो विकसित करने जैसा है, डैनियल ने मुझे बताया। विभाजन गुणन का ठीक उल्टा है। मैं देखता हूँ संख्या और मैं इसे अपने सिर में अलग कर देता हूँ। यह पेड़ से गिरने वाले पत्तों की तरह है। डेनियल का मानना है कि उनके सिंथेटिक आकार किसी तरह परोक्ष रूप से सांकेतिक शब्दों में बदलते हैं संख्याओं के गुणों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। अभाज्य संख्याएँ फॉर उदाहरण के लिए कंकड़ जैसी गुणवत्ता है। वे नरम और गोल हैं, बिना संख्याओं के दांतेदार किनारे जिन्हें गुणनखंडित किया जा सकता है। डैनियल की अन्य दुर्लभ स्थिति एस्पर्गर सिंड्रोम है, जो उच्च का एक रूप है कार्यात्मक केंद्रित। ऑटिज्म की पहचान सबसे पहले एक हज़ार नौ सौ तैंतालीस में बच्चे ने की थी मनोचिकित्सक लियो कनेर। उन्होंने इसे सामाजिक दुर्बलता का एक रूप बताया, विकार जिसमें, जैसा कि कनेर ने कहा, रोगी लोगों के साथ ऐसा व्यवहार करते हैं जैसे वे थे। चीजें सहानुभूति रखने में असमर्थता के साथ साथ ऑटिस्टिक व्यक्तियों में एक भाषा की दुर्बलता सहित अन्य समस्याओं की मेजबानी, एक अत्यंत हितों की केंद्रित सीमा और के लिए एक उत्सुकता से जुनूनी इच्छा, समानता का संरक्षण। एक साल बाद कनेर ने पहली बार ऑटिज्म के बारे में लिखा। एक ऑस्ट्रियाई बाल रोग विशेषज्ञ हंस एस्पर्गर ने एक और विकार का उल्लेख किया। यह लगभग समान लग रहा था सिवाय इसके कि एस्पर्गर के रोगियों में मजबूत था भाषाई क्षमता और कम बौद्धिक दुर्बलता। उसने अपने को बुलाया असामयिक युवा रोगियों, उनके रहस्यमय सामान्य ज्ञान के अथाह कुओं के साथ, छोटे प्रोफेसर। यह एक हज़ार नौ सौ इक्यासी तक नहीं था कि एस्पर्गर को इसके रूप में मान्यता दी गई थी खुद का अलग सिंड्रोम। डेनियल के एस्पर्गर का निदान बैरन कोहेन द्वारा किया गया था, जो इसे चलाते हैं कैम्ब्रिज ऑटिज्म रिसर्च सेंटर और जो भी होता है सिनेस्थेसिया पर दुनिया के अग्रणी अधिकारी। अगर आपने आज उसे देखा तो आप जरूरी नहीं कि यह सोचें कि इस आदमी के पास आत्मकेंद्रित का एक रूप है। बैरन कोहेन एक दोपहर मुझे उनके ट्रिनिटी कॉलेज कार्यालय में चाय पर बताया। यह केवल में है उनके विकास के इतिहास को सुनने के संदर्भ में। मैंने उससे कहा, तुम्हारा विकास से पता चलता है कि जब आप छोटे थे तब आपको एस्पर्जर की बीमारी थी सिंड्रोम। आज आपको देखते हुए आपने कितना अच्छा बनाया है अनुकूलन और आप इतनी अच्छी तरह से काम कर रहे हैं कि आपको जरूरी नहीं है निदान की जरूरत है। यह आप पर निर्भर है कि आप एक चाहते हैं या नहीं। उन्होंने हाँ कहा, मैं इसे लेना पसंद करता हूँ। इसने उसे खुद को देखने का एक नया तरीका दिया। कोई बात नहीं, यह उनके प्रोफाइल के साथ फिट बैठता है। अपने संस्मरण में डैनियल बड़े होने के प्रभावों के बारे में विस्तार से लिखता है अनियंत्रित एस्पर्गर के साथ। दूसरे बच्चों ने क्या बनाया होगा मुझे मुझे नहीं पता, क्योंकि मुझे उनकी बिल्कुल भी याद नहीं है। मेरे लिए वे मेरे दृश्य और स्पर्शपूर्ण अनुभवों की पृष्ठभूमि थी। उसके दौरान बचपन में डैनियल सामान्य ज्ञान के जुनून से पीड़ित था। उसने एकत्र किया पत्रक और सब कुछ गिना और एक जुनूनी विकसित किया। एक हज़ार नौ सौ सत्तर के दशक की लोकप्रिय सॉफ्ट रॉक जोड़ी का विश्वकोश ज्ञान बढ़ई का। वह अक्सर चीजों को बहुत दूर तक ले जाने के लिए मुसीबत में पड़ जाता था। एक सहपाठी की ओर अपनी मध्यमा अंगुली बढ़ाने के बाद वह था मिली फटकार से हैरान है।
एक उंगली कैसे कसम खा सकती है? वह आश्चर्य हुआ। सहानुभूति आसानी से नहीं आई। मेरे पास धोखे की कोई अवधारणा नहीं थी, वह कहते हैं। मैंने इस जगह तक पहुँचने के लिए बहुत मेहनत की है जहाँ मैं वास्तव में हो सकता हूँ सामान्य, जहाँ मैं बातचीत कर सकता हूँ और जान सकता हूँ कि कब शुरू करना है और कब रुकना है बात करना और आंख से संपर्क करना याद रखें। जाहिरा तौर पर होने के बावजूद अपनी सबसे दुर्बल सामाजिक समस्याओं पर विजय प्राप्त की। आज तक डैनियल कहते हैं वह अभी भी खुद को शेव नहीं कर सकता या कार चला सकता है। टूथब्रश की आवाज़ अपने दांत खुजलाने से वह पागल हो जाता है। उनका कहना है कि वह सार्वजनिक स्थानों से परहेज करते हैं और छोटी छोटी बातों को लेकर जुनूनी है। नाश्ते के लिए वह बिल्कुल नाप लेते हैं 45 ग्राम दलिया बिजली के पैमाने पर। मैंने ब्रेनमैन का उल्लेख बेन प्रिडमोर से किया। मैं यह जानने के लिए उत्सुक था कि क्या उसने इसे देखा था और क्या वह डरता था कि डैनियल कोई प्राकृतिक व्यक्ति उपहार जो मापने के लिए लग रहे थे यदि पार नहीं है बेन का अपना अर्जित कौशल किसी दिन मेमोरी सर्किट पर दिखाई दे सकते हैं। मुझे पूरा यकीन है कि उस आदमी ने चैंपियनशिप में एक जोड़े का मुकाबला किया था वर्षों पहले, बेन ने मुझे वास्तव में बताया, लेकिन मुझे लगता है कि उसके पास एक अलग था नाम। उस समय उन्हें डेनियल कॉर्नी कहा जाता था। उन्होंने एक साल काफ़ी अच्छा किया, जैसा कि मुझे याद। मैंने कुछ अन्य मानसिक एथलीटों से पूछा कि वे डेनियल के बारे में क्या सोचते हैं। लगभग सभी ने ब्रेनमैन को देखा था और लगभग सभी ने एक राय। काफ़ी लोगों को उसके विवेक के दावों के बारे में संदेह था और उनका मानना था कि उन्होंने सूचनाओं को याद रखने के लिए बुनियादी स्मरणीय तकनीकों का इस्तेमाल किया। हम में से कोई भी वह कर सकता है जो उसने किया है। आठ बार की विश्व स्मृति चैंपियन डोमिनिक ओब्रायन ने मुझे बताया, यदि आप मेरी राय चाहते हैं तो वह बस एहसास हुआ कि वह मानसिक एथलीट के रूप में कभी भी नंबर एक नहीं होगा। ओब्रायन ने कहा कैमरे पर बहुत कुछ जब उन्हें ब्रेनमैन के लिए फिल्माया गया था, लेकिन निर्माता अंतिम कट में अपने साक्षात्कार को शामिल नहीं किया। स्पष्ट रूप से मानसिक एथलीटों के पास डैनियल से ईर्ष्या करने के बहुत सारे कारण थे। उनके स्मृति कौशल लगभग उनके समान थे और फिर भी उनके सांस्कृतिक जगत में संबंधित स्थान अधिक नहीं हो सकते थे विभिन्न, जबकि प्रशिक्षित निमोनिस्ट गी की अस्पष्टता में कड़ी मेहनत करते हैं। डेनियल की चिकित्सीय स्थिति ने अत्यधिक लोकप्रिय रुचि उत्पन्न की थी। अगली बार जब मैं कंप्यूटर के सामने था, मैंने मेमोरी में लॉगिन किया सर्किट आंकड़े सर्वर। निश्चित रूप से मुझे एक डेनियल कॉर्नी मिला, जिसके पास था वर्ल्ड मेमोरी चैंपियनशिप में दो बार प्रतिस्पर्धा की उच्चतम के रूप में समाप्त 2000 में चौथा स्थान। यह वही डेनियल था, एक अलग उपनाम के साथ। ही क्या 2001 में इसे कानूनी रूप से बदल दिया गया था। मुझे यह अजीब लग रहा था कि उनके संस्मरण में अपनी प्रभावशाली स्मृति के बारे में डेनियल ने अपने चौथे का उल्लेख नहीं किया होगा। वर्ल्ड मेमोरी चैंपियनशिप में जगह बनाई। मैंने world wide brain club online में डेनियल के नाम की खोज की मंच जहां मानसिक एथलीट इकट्ठा होते हैं। न केवल डेनियल ने में प्रतिस्पर्धा की थी विश्व स्मृति चैंपियनशिप, वह वास्तव में के मुखर आलोचक थे। यह यहाँ तक कि स्मृति के लिए आठ सूत्रीय कार्यक्रम तैयार करने के लिए भी जा रहा है। खेल को अधिक वैध, अधिक लोकप्रिय और अधिक आकर्षित किया जा सकता है। मीडिया का ध्यान। मैं विशेष रूप से डेनियल की पोस्ट में से एक से हैरान था। डब्ल्यू डब्ल्यू बी सी यह वर्ष 2001 का एक विज्ञापन था जिसमें उन्होंने प्रकट करने की पेशकश की थी उनके माइंड पावर फॉर्मूला के रहस्य, उनकी अनूठी माइंड पावर और में उन्नत स्मृति कौशल ईमेल पाठ्यक्रम। वे कौन से रहस्य थे? मैं आश्चर्य हुआ। और जब हम मिले तो उसने उन्हें मेरे साथ साझा क्यों नहीं किया? हमें क्या आकर्षित करता है और हमें सेवकों के बारे में उत्साहित करता है? कारण दानियेल वैज्ञानिकों और जनता दोनों का इतना ध्यान आकर्षित किया है उनकी अन्यता और असंभव प्रतीत होने वाले कार्यों को करने की उनकी क्षमता, स्पष्ट सहजता। वे वास्तव में हमारे बीच में एलियन हैं। चलने के अपवाद ब्रह्मांड के प्राकृतिक क्रम के लिए स्मृति चाल के रूप में जबड़ा छोड़ने के रूप में मानसिक एथलीटों द्वारा किया जा सकता है। वे अभी भी सिर्फ चाल हैं और किसी की तरह जादू की चाल। एक बार जब आप जानते हैं कि यह कैसे किया जाता है और आप इसे भी कर सकते हैं, प्रभाव अपनी चमक का एक अच्छा सा खो देता है। लेकिन सच्चे सौदागर हैं और उन्हें स्मृति एक चाल नहीं है, बल्कि एक प्रतिभा है। लेकिन अब मुझे आश्चर्य होने लगा था कि क्या मेरे और दानियेल के बीच की खाई हम में से किसी और दानियेल के बीच शायद यह लगभग इतना महान न हो। क्या होगा अगर, जैसा कि डोमिनिक ओब्रायन को लगता था, मैं सबसे प्रसिद्ध जानकार दुनिया लगभग रहस्यमय प्राकृतिक क्षमताओं वाला दुर्लभ व्यक्ति नहीं था, लेकिन सिर्फ एक आदमी जिसने व्यवस्थित प्रशिक्षण के माध्यम से चतुर चालें पूरी की, तो उसमें और मुझमें क्या अंतर होगा? जब समझदार स्मृति की बात आती है तो शायद केवल एक और इंसान होता है ब्रेन मैन के समान वर्ग में होना। किम पीक उर्फ रेन मैन द एक हजार नौ सौ इक्यावन में पैदा हुए विलक्षण विद्वान जिन्होंने डस्टिन हॉफमैन के चरित्र को प्रेरित किया हॉलीवुड फिल्म। यकीनन उनके पास दुनिया की सबसे अच्छी याददाश्त है। अभी कि मैंने डेनियल के साथ कुछ समय बिताया, मैंने किम से उनके गृहनगर जाने का फैसला किया यूटा में तुलना करने के लिए, यह पता लगाने के लिए कि दोनों ने क्या मनाया। कौतुक में समानता थी।
और वे मुझे प्रकृति के बारे में क्या बता सकते थे? पंडित सिंड्रोम, मैं किम से उस दौर में मिला, जो उनका अंतहीन भाषण दौरा बन गया है, पर जिसमें उनके पिता और देखभाल करने वाले फ्रैन उनके साथ हैं, और जिसके लिए वह कभी भुगतान का अनुरोध नहीं करता। वह करीब तीन दर्जन के समूह को संबोधित कर रहे थे। वृद्ध महिलाएँ अपने गृहनगर में वृद्धाश्रम में गतिविधियों के कमरे में साल्ट लेक सिटी के दर्शकों के सदस्यों को कोशिश करने के लिए आमंत्रित किया गया था। उसे अस्पष्ट सामान्य ज्ञान के साथ स्टंप करें कुछ भी, लेकिन तर्क या तर्क प्रश्न। फ्रान ने चेतावनी दी। ऑक्सीजन टैंक से सांस ले रही एक महिला ने उससे पूछा, दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊँची चोटी? उसने सही उत्तर दिया, माउंट एकांकाग्वा। एक तथ्य जो किसी भी मामूली रूप से सक्षम सामान्य ज्ञान के शौकीन को पता होगा और दिया इसकी ऊंचाई। 22,320 फीट जो मुझे बाद में पता चला लगभग पाँच दूर था सौ फीट। व्हीलचेयर में एक अपंग व्यक्ति ने कितनी बार पूछा एक हज़ार नौ सौ तीस के दशक में ईस्टर मार्च में गिर गया। बिना रुके उसने जवाब दिया मार्च सत्ताईस एक हज़ार नौ सौ बत्तीस अट्ठाईस मार्च एक हज़ार नौ सौ सैंतीस। उनके जवाब उनके तेज होने के साथ समाप्त हुए। आवाज़ जो लग रही थी कि कर्कश हँसी में विस्फोट होने वाली है। टेनिस घर के कार्यक्रम निदेशक ने उनसे पूछा कि किन पुस्तकों का सारांश दिया गया है। एक हज़ार नौ सौ चौंसठ से रीडर्स डाइजेस्ट कंडेंस्ड बुक्स का वॉल्यूम चार। उन्होंने सभी का नाम दिया पंच। हैरी ट्रूमैन की बेटी का नाम मार्गरेट की संख्या स्टीलर्स ने कितनी बार सुपर बाउल जीता है। चार की अंतिम पंक्ति कोरियोलेनस, जो आज तक चोट के मारे विलाप करता है, तो भी उसके पास एक महान स्मृति सहायता देना, वह कभी भी कुछ भी नहीं भूले हैं। फ्रैंक ने मुझे बताया, माना जाता है, सहित उन्होंने नौ हज़ार से अधिक पुस्तकों में हर तथ्य को लगभग दस में पढ़ा है। सेकंड एक पेज। प्रत्येक अंक स्वतंत्र रूप से अपने स्वयं के पृष्ठ को स्कैन करती है। वह है शेक्सपियर के पूरे कोश और हर प्रमुख के अंकों को याद किया शास्त्रीय संगीत का टुकड़ा। हाल ही में बारहवीं रात के मंचन पर एक अभिनेता दो पंक्तियों को स्थानांतरित कर दिया, जिससे किम इतने परिमाण में फिट हो गए कि घर की बत्तियाँ जलानी पड़ी और नाटक स्थगित कर दिया गया। वह अब नहीं है लाइव नाटकों में भाग लेने की अनुमति। डेनियल के विपरीत किम को देखने का कोई तरीका नहीं है और न ही तुरंत समझ में आता है कि वह पूरी तरह से अद्वितीय है। उसके भूरे बाल और भालू जैसी बनावट और भेंगापन है मोटे भूरे प्लास्टिक फ्रेम के माध्यम से। उसका सिर लगभग हमेशा चालीस झुका रहता है, पक्ष में पाँच डिग्री। वह एक हाथ को दूसरे के अंदर बांधकर रखता है और जब वह उत्तेजित हो जाता है तो उसे अंदर और बाहर फेंक देता है। संभवतः सबसे अधिक आकर्षक ग्रह पर बातचीत करने वाला, उसका दिमाग तथ्यों और आंकड़ों से इतना भर जाता है कि वे अक्सर स्पष्ट गैर अनुक्रमकों के झरने के रूप में बाहर आते हैं। जब एक वृद्धाश्रम में अर्जेंटीना की महिला ने किम को बताया कि उनका जन्म में हुआ है कॉर्डोबा, किम ने तुरंत उसे अपने अंदर और बाहर की प्रमुख सड़कों के बारे में बताया गृहनगर और फिर don't cry for me, Argentina के कोरस को बजाया। मुझसे बेचैनी की एक लहर को भड़काने और फिर कहीं से वह चिल्लाया, तुम्हें निकाल दिया गया है। फ्रेन ने उसे कनेक्शन समझाने में मदद की। The basketball star Dennis Rodman, जो मैडोना को डेट करते थे, जिन्होंने खेला था एविटा के मूवी संस्करण में अर्जेंटीना की प्रथम महिला ईवा पेरोन को द्वारा निकाल दिया गया था। एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे में लॉस एंजल्स लेकर्स। ऐसा लगता है कि किम ने अपने बीच एक पावलोवियन संघ की खोज की है, आश्चर्यजनक शाब्दिकता और दर्शकों की हँसी। हाल ही में एक बातचीत में उन्होंने के साथ गेटिसबर्ग पते की सामग्री के बारे में एक प्रश्न का उत्तर दिया। दो सौ सत्ताईस नॉर्थ वेस्ट फ्रंट स्ट्रीट। लेकिन लिंकन वहाँ केवल एक रात रुके। वह अगले दिन भाषण दिया। वह अब उस मजाक को बार बार दोहराता है। किम को कंप्यूटर लाना पसंद है, लेकिन उनका पूरा नाम लॉरेंस किम है। पीक। हमने उसका नाम लॉरेंस ओलिवियर और रुडयार्ड किपलिंग के किम के नाम पर रखा, फ्रैंक कहते हैं। जब किम का जन्म हुआ, एक कठिन गर्भावस्था के बाद, यह था तुरंत स्पष्ट करें कि कुछ गहराई से बंद था। उसका सिर एक तिहाई था सामान्य से बड़ा और उसकी पीठ पर मुट्ठी के आकार का फफोला उगाया है कि डॉक्टर हटाने से डरते थे। अपने जीवन के पहले तीन वर्षों के लिए किम उसके सिर को जमीन पर घसीटा जैसे कि वह किसी भारी वजन से लदा हो। वह चार साल की उम्र तक नहीं चला। उनके माता पिता से एक पर विचार करने का आग्रह किया गया था लोबोटॉमी इसके बजाय किम को चौदह साल की उम्र तक भारी शामक दवाएँ दी गई। फ्रेन याद करते हैं कि जब किम को शामक दवाओं से हटा दिया गया था, तभी उन्होंने सबसे पहले किताबों में रुचि दिखाना शुरू किया। वह उन्हें हमेशा याद कर रहा है जब से। लेकिन भले ही किम के पास ज्ञान के बड़े भंडार तक पहुँच हो, शायद ग्रह पर कोई और, वह इसे अपनी ओर नहीं रख पा रहा है खुद के अलावा कोई अंत। उसका आईक्यू सिर्फ सतासी है। और चाहे कितने भी हों शिष्टाचार की किताबें जिन्हें उन्होंने याद किया होगा, सामाजिक रूप से उनकी समझ उपयुक्त है। इसे उदारतापूर्वक रखना। गुण। लोगों की भीड़ में खड़े Salt Lake City public library की लॉबी में किम ने अपनी मोटी बाहें लपेट ली मेरे कंधों के चारों ओर और मुझे उसके मुक्के से पकड़ लिया और फिर जबरन मेरे खिलाफ हो गया। यह होशू फायर, तुम एक महान महान व्यक्ति हो, उसने मुझसे कहा एक राहगीर को चौंका देने के लिए जोर से। आप एक सुंदर आदमी हैं।
आप एक आपकी पीढ़ी का आदमी। और फिर उसने एक भरी गर्जना की। किम जो करता है वह कैसे कर सकता है यह विज्ञान के लिए एक रहस्य है। डस्टिन के विपरीत रेन मैन, किम में हॉफमैन का चरित्र, जाहिरा तौर पर ऑटिस्टिक नहीं है। वह दूर है उस निदान के लिए बहुत मिलनसार, वह पूरी तरह से कुछ और है। जनवरी में एक हज़ार नौ सौ नवासी, उसी सप्ताह जब रेन मैन जारी किया गया था, किम का सीटी स्कैन मस्तिष्क ने खुलासा किया कि उसका सेरिबेलम संवेदी धारणा के लिए महत्वपूर्ण अंग है और मोटर फ़ंक्शन गंभीर रूप से विकृत हो गया था। एक प्ले का स्कैन था, पता चला कि किम के पास कॉर्पस कॉलोसम का भी अभाव है, जो कि मोटे बंडल का है मस्तिष्क के बाएँ और दाएँ गोलार्धों को जोड़ने वाले न्यूरॉन्स और उन्हें संवाद करने की अनुमति देता है। यह एक अविश्वसनीय रूप से दुर्लभ स्थिति है, लेकिन यह कैसे उनके ज्ञानवाद में योगदान हो सकता है, यह बिल्कुल स्पष्ट नहीं है। किम और मैंने अपनी दोपहर का अधिकांश समय एक साथ एक मेज पर बैठकर बिताया Salt Lake City public library की चौथी मंजिल के पिछले कोने में, जहाँ उन्होंने पिछले दस वर्षों के लगभग हर कार्यदिवस को पढ़ने में बिताया है और फोन की किताबें याद रखना। उसने अपना चश्मा उतार दिया और उन पर रख दिया टेबल। मैं बस एक छोटी सी स्कैनिंग करने जा रहा हूँ, उन्होंने घोषणा की। मैंने देखा बेलिंगहैम से एक फोन बुक के माध्यम से निकलते समय उसका कंधा, वाशिंगटन। मैं उसकी याददाश्त के साथ तालमेल बिठाने की कोशिश कर रहा था। मैंने वही किया जो एक अगर वह वहाँ होता तो मुझे ऐसा करने के लिए प्रशिक्षित करता। मैंने एक मेमोरी सेट की महल और प्रत्येक व्यक्ति के फ़ोन नंबर को एक छवि में बदल दिया, किया पहले और अंतिम नाम के साथ एक ही बात, और फिर जल्दी से सभी को जोड़ने की कोशिश की उन छवियों को एक साथ यादगार तरीके से। यह कठिन काम था, और जब मैं किम को समझाने की कोशिश की, उन्हें समझ में नहीं आया कि मैं क्या बात कर रहा हूँ के बारे में। हर बार जब मैं पहले कॉलम में चौथे या पांचवें नाम पर पहुँचता, तो वह अगले पृष्ठ पर जाने के लिए तैयार था। मैंने उससे पूछा कि वह कैसे कर पा रहा है यह इतनी जल्दी। उसने किताब से ऊपर देखा और अपने चश्मे पर झांका, मेरे रुकावट से परेशान। मुझे बस याद है, वह चिल्लाया। और फिर वह फोन नंबरों के एक कॉलम में अपना सिर फिर से दबा दिया और मुझे अनदेखा कर दिया अगले आधे घंटे। सावंत सिंड्रोम की व्याख्या करने के लिए एक सिद्धांत विकसित करने की चुनौतियों में से एक यह है कि यह अलग अलग व्यक्तियों में खुद को अलग तरह से व्यक्त करता है। तथापि, एक न्यूरोएनाटोमिकल विसंगति है जो बार बार सामने आती है किम सहित जानकार, मस्तिष्क के बाएँ गोलार्ध में क्षति। दिलचस्प बात यह है कि जानकारों की अतिरंजित क्षमता लगभग हमेशा होती है दृश्य और स्थानिक कौशल, और जानकार जैसे दाएँ मस्तिष्क की गतिविधियाँ लगभग हमेशा उन कार्यों से परेशानी होती है जिन्हें मुख्य रूप से माना जाता है लेफ्ट ब्रेन का डोमेन, जैसे भाषा। वाणी दोष अत्यंत जानकारों के बीच आम है, जो इस कारण का हिस्सा है कि वाक्पटु अच्छी तरह से बोली जाने वाली डेनियल इतनी असाधारण लगती है। कुछ शोधकर्ताओं ने सिद्धांत दिया है कि कुछ बाएँ मस्तिष्क को बंद करना गतिविधियाँ किसी भी तरह सही मस्तिष्क के कौशल को मुक्त करती हैं जो कि सभी के साथ अव्यक्त थी। वास्तव में, लोगों को अचानक ज्ञानी जैसी क्षमताओं को प्राप्त करने के लिए जाना जाता है जीवन में बाद में, मस्तिष्क के बाईं ओर एक दर्दनाक चोट के बाद। एक हज़ार नौ सौ उनासी में ए ऑरलैंडो सेरेल नाम के दस वर्षीय लड़के ने बेसबॉल पिच को बाईं ओर ले लिया, उसके सिर के किनारे और गणना करने की उल्लेखनीय क्षमता के साथ आया था। कैलेंडर तारीखें और उसके जीवन के हर दिन के मौसम को याद रखें। ब्रूस मिलर, कैलिफ़ोर्निया विश्वविद्यालय, सैन फ्रांसिस्को में एक न्यूरोलॉजिस्ट, अध्ययन करता है। मस्तिष्क रोग के अपेक्षाकृत सामान्य रूप वाले बुज़ुर्ग रोगियों को कहा जाता है फ्रंटोटेम्पोरल डिमेंशिया या एफटीडी। उन्होंने पाया है कि कुछ मामलों में जहाँ एफटीडी मस्तिष्क के बाईं ओर स्थानीयकृत है, वे लोग जिन्होंने कभी नहीं उठाया था एक पेंटब्रश या एक उपकरण असाधारण कलात्मक विकसित कर सकता है और उनके जीवन के अंत में संगीत की क्षमता उनके अन्य संज्ञानात्मक कौशल के रूप में दूर हो जाते हैं, वे संकीर्ण सेवक बन जाते हैं। तथ्य यह है कि लोग सहज रूप से समझदार बन सकते हैं। यह सुझाव देता है कि उन असाधारण क्षमताओं को कुछ हद तक सभी में निष्क्रिय होना चाहिए। हम हो सकता है, जैसा कि ट्रेफर्ट इसे रखना पसंद करते हैं, थोड़ा रेनमैन अंदर छिपा हुआ है हर दिमाग, निरोधात्मक अत्याचार द्वारा उसे सिर्फ़ ताला और चाबी के नीचे रखा गया है। प्रमुख बायां गोलार्ध। ट्रेफर्ट आगे अनुमान लगाते हैं कि असाधारण यादों वाले जानकार हो सकते हैं किसी तरह घोषणात्मक यादों को बनाए रखने के कर्तव्यों को सौंपना, जैसे तथ्य और आंकड़े, अधिक आदिम गैर घोषणात्मक स्मृति प्रणालियों के लिए। उन लोगों की तरह जो हमें यह याद रखने में मदद करते हैं कि बाइक की सवारी कैसे करें या बिना फ्लाई बॉल कैसे पकड़ें, होशपूर्वक इसके बारे में सोच रहा है। वही सिस्टम जो एमनेसिक एचएम की अनुमति देता है बिना जाने अपने पड़ोस को नेविगेट करने के लिए आईने और ईपी में आकर्षित करने के लिए उसका पता। विचार करें कि मानसिक प्रसंस्करण कितना होना चाहिए फ्लाई बॉल को पकड़ने के लिए अपना हाथ रखने के लिए तात्कालिक गणना दूरी, प्रक्षेपवक्र और वेग के बीच के अंतर को पहचानने के लिए बिल्ली और एक कुत्ता। हमारा दिमाग स्पष्ट रूप से आश्चर्यजनक रूप से तेज करने में सक्षम है और जटिल गणनाएँ जो अवचेतन रूप से होती हैं, हम उन्हें समझा नहीं सकते क्योंकि ज़्यादातर समय हम शायद ही महसूस भी करते हैं कि वे हो रहे हैं। लेकिन पर्याप्त प्रयास के साथ अनुभूति के निम्न स्तर कभी भी हो सकते हैं पहुँचा। उदाहरण के लिए, जब छात्रों को आकर्षित करना सिखाया जाता है तो अक्सर पहले दो अभ्यास जो उन्होंने मास्टर करने के लिए किए हैं वे नकारात्मक स्थान का पता लगा रहे हैं और रूपरेखा लाइंस। इन अभ्यासों का उद्देश्य शीर्ष स्तर को बंद करना है। सचेत प्रसंस्करण जो एक कुर्सी को कुर्सी के अलावा कुछ भी नहीं देख सकता है।
और गुप्त, निचले स्तर के अवधारणात्मक प्रसंस्करण को सक्रिय करें जो इसे केवल के रूप में देखता है। अमूर्त आकृतियों और रेखाओं का संग्रह। इसके लिए बाद प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। उस शीर्ष स्तरीय प्रसंस्करण को निष्क्रिय करना सीखने के लिए एक कलाकार, ट्रेफर्ट का मानना है, जानकार इसे स्वाभाविक रूप से कर सकते हैं। अगर हम में से बाकी लोग उस शीर्ष स्तरीय प्रसंस्करण को बंद कर सकते हैं तो क्या हम बन जाएँगे जानकार? वास्तव में एक ऐसी तकनीक है जो चुनिंदा रूप से कर सकती है और अस्थायी रूप से मस्तिष्क के कुछ हिस्सों को बंद कर दें। इसे ट्रांसक्रानियल मैग्नेटिक कहा जाता है उत्तेजना या टीएमएस, और यह केंद्रित चुंबकीय क्षेत्रों का उपयोग करके काम करता है। लक्षित न्यूरॉन्स की विद्युत फायरिंग पर खबर पाते हैं। द डेडेनिंग प्रभाव एक घंटे से अधिक समय तक रह सकता है। हालाँकि टीएमएस अपेक्षाकृत नया है। यह समस्याओं के इलाज के एक गैर आक्रामक साधन के रूप में सफलतापूर्वक उपयोग किया गया है। अवसाद, अभिघातजन्य तनाव विकार और माइग्रेन के रूप में विविध, लेकिन कई मायनों में टीएमएस की प्रयोगात्मक क्षमता इससे भी अधिक रोमांचक है। इसके चिकित्सीय उपयोग स्पष्ट रूप से कुछ अट्रैक्टिव एथिकल हैं। मानव मस्तिष्क पर प्रयोग के साथ समस्याएँ। चूँकि आप अंदर नहीं जा सकते और एक जीवित मस्तिष्क के साथ खिलवाड़ एचएम ने हमें वह सिखाया बात कुछ न्यूरोसाइंटिस्ट मस्तिष्क के बारे में जानने में सफल रहे हैं, जिसका परिणाम है मस्तिष्क के अत्यंत असंभावित रूपों के कारण होने वाले कुछ प्राकृतिक प्रयोगों के क्षति ईपी की तरह। क्योंकि टीएमएस न्यूरोसाइंटिस्ट्स को क्षेत्रों को बदलने की अनुमति देता है मस्तिष्क के चालू और बंद होने पर, वे इसे दोहराने योग्य प्रदर्शन करने के लिए उपयोग कर सकते हैं। किसी के साथ उनके कार्यालय में चलने की प्रतीक्षा किए बिना प्रयोग दुर्लभ घाव जो मस्तिष्क के विशिष्ट भाग को प्रभावित करने के लिए होता है, अध्ययन करना चाहते हैं। एलन स्नाइडर, एक ऑस्ट्रेलियाई न्यूरोसाइंटिस्ट जिन्होंने लोकप्रिय बनाया एक प्रयोगात्मक उपकरण के रूप में टीएमएस अस्थायी रूप से प्रेरित करने के लिए तकनीक का उपयोग करता है। वामपंथियों को निशाना बनाकर सामान्य लोगों में सामान्य लोगों के समान कलात्मक कौशल फ्रंटोटेम्पोरल लोब वही क्षेत्र जो अक्सर सावंतों में क्षतिग्रस्त हो जाता है। बाएँ टेम्पोरल लोब को जेर करने के बाद विषय अधिक आकर्षित कर सकते हैं। स्मृति से सटीक चित्र और अधिक तेज़ी से संख्या का अनुमान लगा सकते हैं। एक स्क्रीन पर डॉट्स की चमक। स्नाइडर अपने डिवाइस को रचनात्मकता प्रवर्धक कहते हैं मशीन। वह इसे ज्ञानी टोपी भी कह सकते हैं। ब्रेनमैन वृत्तचित्र में मैंने डेनियल को तेरह को सत्तानवे से विभाजित करते देखा था और परिणाम को इतने दशमलव स्थानों पर दें कि उत्तर समाप्त हो गया एक वैज्ञानिक कैलकुलेटर के किनारे के लिए एक कंप्यूटर लाना पड़ा सत्यापन। उसने अपने सिर में तीन अंकों की संख्याओं को कुछ में गुणा किया सेकंड और जल्दी से पता चला कि सैंतीस से चौथी शक्ति थी अठारह लाख चौहत्तर हज़ार एक सौ इकसठ। मेरे लिए डेनियल का मानसिक गणित अधिक प्रभावशाली लग रहा था उसकी स्मृति की तुलना में।
जैसे ही मैंने मानसिक गणित के जटिल विषय को देखना शुरू किया, मैंने सीखा कि निमोनिक्स की तरह इस क्षेत्र का अपना विशाल साहित्य है, और यहाँ तक कि इसका खुद की विश्व चैंपियनशिप। वास्तव में थोड़े से गूगलिंग और बहुत सारे के साथ अभ्यास करें, कोई भी खुद को सिखा सकता है कि तीन अंकों की संख्याओं को कैसे गुणा किया जाए उनके सिर में। यह किसी भी तरह से आसान नहीं है, मेरा विश्वास करो। मैंने कोशिश की, लेकिन यह एक कौशल है जिसे सीखा जा सकता है। हालाँकि मैंने उससे कई मौकों पर बार बार पूछा, डेनियल ने मना कर दिया, मेरे लिए एक भी मानसिक गणना करो। मेरे माता पिता में से एक बड़ा डर था कि मैं एक सन की शो बन जाऊँ। उन्होंने कहा जब मैंने उन्हें दबाया, मुझे उनसे वादा करना था कि मैं पूछने वाले लोगों के लिए गणना नहीं करूँगा, मुझे मैं उन्हें केवल वैज्ञानिकों के लिए करता हूँ। लेकिन उन्होंने कुछ मानसिक गणित का प्रदर्शन किया ब्रेनमैन में कैमरे। जब वह उन गणनाओं को कर रहा था तो मुझे कुछ अजीब लगा। ऐसा लग रहा था कि दानियल अपनी उंगलियों से ऐसा कर रहा है, जबकि वह माना जाता है जवाब को अपने दिमाग की आँखों में देखते हुए। कैमरा उसे कैद कर लेता है, तर्जनी उसके सामने डेस्क की सतह पर इधर उधर खिसकती है। दिया गया उनके दिमाग में पिघलने और फ्यूज करने वाली आकृतियों का उनका विवरण, वह छोटा सा उंगली के काम ने मुझे अजीब तरह से मारा। कुछ विशेषज्ञों से बात करते हुए मुझे पता चला कि जिसने भी मानसिक किया है गुणन में उन फिसलने वाली उंगलियों के बारे में संदेह हो सकता है। निम्न में से एक दो बड़ी संख्याओं के गुणनफल की गणना के लिए सबसे सामान्य तकनीक क्रॉस गुणा के रूप में जाना जाता है। इसमें व्यक्ति का अनुक्रम करना शामिल है, एकल अंकीय संख्याओं का गुणन और फिर उन्हें एक साथ जोड़ना समाप्त। मेरी नज़र में ऐसा प्रतीत होता है कि दानियल क्या कर रहा होगा मेज पर। डेनियल इससे इनकार करते हैं। वह कहता है कि यह सिर्फ एक फिजूल खर्ची है जो उसकी मदद करती है ध्यान केंद्रित करना। दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो इस तरह के काम कर सकते हैं, लेकिन वे अभी भी बहुत प्रभावशाली हैं, बेन प्रिडमोर ने मुझे बताया। निम्न के अलावा मेमोरी सर्किट पर प्रतिस्पर्धा करते हुए बेन मेंटल में भी प्रतिस्पर्धा करता है। गणना विश्व कप, एक द्विवार्षिक प्रतियोगिता जिसमें प्रतिभागी भाग लेते हैं। मानसिक गणना डेनियल की तुलना में कहीं अधिक चरम है, जिसमें गुणा करना भी शामिल है पेंसिल या कागज के बिना आठ अंकों की संख्या। इनमें से कोई भी शीर्ष कैलकुलेटर नहीं। संख्यात्मक आकृतियों को देखने के बारे में कोई दावा करें जो फ्यूज और विभाजित होती हैं उनके दिमाग की आँखें। वे सभी आसानी से में विस्तृत तकनीकों का उपयोग करने के लिए स्वीकार करते हैं अनगिनत किताबें और वेबसाइट। मैंने इनमें से एक के लेखक रोनाल्डो ए रफलर से पूछा, वे किताबें Dead Reckoning Calculating without Instruments देखने के लिए ब्रेनमैन और मुझे बताओ कि उसने क्या सोचा।
मैं काल्पनिक रूप से प्रभावित नहीं हूँ, उनमें से कोई भी। उन्होंने डैनियल की गणितीय प्रतिभाओं के बारे में कहा और कहा, विद्या, मानसिक कैलकुलेटर गलत दिशा से भरे हुए हैं। इस तथ्य के बारे में क्या है कि डैनियल सभी अभाज्य संख्याओं को कम से कम जानता है दस हज़ार। यह भी बेन प्रिडमोर को प्रभावित नहीं करता है। बस बुनियादी संस्मरण, वह कहते हैं। दस हज़ार से कम केवल एक हज़ार दो सौ उनतीस अभाज्य संख्याएँ हैं। स्मृति के लिए प्रतिबद्ध होने के लिए यह बहुत सारी संख्या है, लेकिन सीखने की तुलना में नहीं। पीआई के बाईस हज़ार अंक। कैलेंडर गणना, एकमात्र कुशल कौशल डेनियल प्रदर्शन करने के लिए तैयार था मेरे सामने। इतना सरल हो जाता है कि यह वास्तव में प्रभावित नहीं होना चाहिए किसी को। किम जैसे साधु जो आपको हर ईस्टर की तारीख बता सकते हैं पिछले हजार वर्षों में, ऐसा लगता है कि लय और नियमों को आंतरिक बना दिया है कैलेंडर उन्हें स्पष्ट रूप से समझे बिना, लेकिन उन्हें कोई भी सीख सकता है। कई बहुत ही सरल कैलेंडर गणना सूत्र हैं, प्रकाशित इंटरनेट पर व्यापक रूप से। इसे बनने में केवल एक घंटे का अभ्यास लगता है उनके साथ धारा प्रवाह। जितना अधिक डेनियल और मैंने बात की, उतना ही अधिक उसके अपने बयान शुरू हुए उसकी कहानी पर शक। जब मैंने उनसे अलग अलग मौकों पर दो नौ हज़ार चार सौ बारह की संख्या कैसी दिखती है, इसका वर्णन करने के लिए उन्होंने मुझे कुछ सप्ताह दिए दो पूरी तरह से अलग जवाब। पहली बार उन्होंने कहा, वहाँ नीला है, वहाँ क्योंकि यह नौ से शुरू होता है, और एक बहती गति भी, और दयालु ढलान की तरह भी। दो हफ़्ते बाद उन्होंने एक लंबे विराम के बाद कहा, यह है एक धब्बेदार संख्या, धब्बे और वक्र भी हैं। यह वास्तव में एक बात है जटिल संख्या। फिर उन्होंने कहा, जितनी बड़ी संख्या होगी उतनी ही कठिन होगी, उन्हें शब्दों में पिरोना है। इसलिए इंटरव्यू में मैं आमतौर पर ध्यान केंद्रित करता हूँ छोटी संख्या। वास्तव में सिनस्थेट कभी भी पूरी तरह से सुसंगत नहीं होते हैं, और अपने श्रेय के लिए डैनियल ने लगातार कई छोटी संख्याओं का वर्णन किया हमारी बैठकों के दौरान, लेकिन उन दिमागी शक्ति और उन्नत स्मृति कौशल पाठ्यक्रमों के बारे में क्या कि डेनियल डब्ल्यू डब्ल्यू बी सी पर विज्ञापन करता था। वापस केंट में अपने घर पर आई उन्हें 2001 से अपने विज्ञापन का एक प्रिंट आउट दिया और उनसे पूछा कि मैं क्या हूँ, इसे बनाना है। अगर उनकी असाधारण स्मृति पूरी तरह से उनके पास आ गई बिना किसी प्रयास के और उसे स्मरणीय तकनीकों का उपयोग करने की आवश्यकता नहीं थी, वह क्यों था बिल्कुल उसी विषय पर एक कोर्स बेचना। उसने अपने पैरों को नीचे से खोल दिया उसे और उन्हें वापस फर्श पर रख दिया। देखो, मैं उस समय बाईस का था, वह कहा।
मेरे पास पैसे नहीं थे। जिस एक चीज़ का मुझे अनुभव था, वह थी प्रतिस्पर्धा वर्ल्ड मेमोरी चैंपियनशिप। इसलिए मैंने आपके सुधार पर एक कोर्स लिखा याद। जब मैं विश्व चैंपियनशिप में गया तो मुझे पता चला कि लोगों ने खुद को याद रखना सिखाया। उनमें से कोई भी अच्छा नहीं था यादें। मैंने उस समय सोचा था कि वे झूठ बोल रहे थे, लेकिन इसने मुझे दिया विचार है कि यह कुछ ऐसा था जिसे आप सिखा सकते थे। मैं उस स्थिति में था जहाँ मैं खुद को बेचना पड़ा। केवल एक चीज़ जो मैंने सोचा था कि वह बिक्री योग्य थी, वह थी मेरा दिमाग। इसलिए मैं टोनी बुजान तरह के सामान का इस्तेमाल किया। मैंने कहा, अपने दिमाग का विस्तार करो, और उस तरह का बात है। लेकिन मुझे यह करना पसंद नहीं आया। आप स्मृति तकनीकों का उपयोग नहीं करते हैं। मैंने उससे पूछा। नहीं, उसने मुझे आश्वासन दिया। यदि दानियेल ने एक प्राकृतिक सेवक होने की अपनी कहानी गढ़ी होती तो यह होता एक हद तक झूठ की आवश्यकता थी कि मैं खुद को विश्वास करने के लिए नहीं ला सकता था उसके पास है। अगर वह केवल एक प्रशिक्षित स्मृतिवादक था जो खुद को ढकने की कोशिश कर रहा था एक साधु की आड़ में, वह इतनी स्वेच्छा से अपने आप को क्यों अधीन करेगा वैज्ञानिक परीक्षण? कोई कैसे जान सकता है कि दानियेल वही है जो वह होने का दावा करता है? एक के लिए लंबे समय से वैज्ञानिकों को संदेह था कि सिनेस्थेसिया भी मौजूद है। वे घटना को नकली के रूप में खारिज कर दिया, या स्थायी से ज़्यादा कुछ नहीं बचपन में संख्याओं और रंगों के बीच संबंध। सभी के बावजूद साहित्य में मामला रिपोर्ट, यह साबित करने का कोई तरीका नहीं था। कुछ ऐसा प्रतीत होता है कि दूर की कौड़ी वास्तव में हो रही थी किसी का दिमाग। एक हज़ार नौ सौ सतासी में बैरन कोहेन ने का परीक्षण विकसित किया साइनस्थीसिया के लिए प्रामाणिकता का पहला कठोर मूल्यांकन शर्त। परीक्षण उस स्थिरता को मापता है जिसके साथ एक कथित साइनस्थीट समय के साथ रंग शब्द संघों की रिपोर्ट करता है। जब बैरन कोहेन डैनियल को इस परीक्षा का एक संस्करण दिया, उसने इसे आसानी से पास कर लिया। फिर भी, मैं मदद नहीं कर सकता, लेकिन आश्चर्य है कि क्या कोई प्रशिक्षित निमोनिस्ट करने में सक्षम होता साथ ही करो। डैनियल के वैज्ञानिक परीक्षण के अन्य परिणामों ने मुझे अजीब लगा। जब बैरन कोहेन ने चेहरे के लिए डैनियल की याददाश्त का परीक्षण किया, तो उन्होंने प्रदर्शन किया। संक्षेप में, बैरन कोहेन ने निष्कर्ष निकाला कि उनकी चेहरा स्मृति बिगड़ा हुआ प्रतीत होता है। ऐसा लगता है कि बस एक तरह की चीज एक जानकार हो सकता है बेकार होना। और फिर भी जब डेनियल कॉर्नी ने वर्ल्ड मेमोरी में प्रतिस्पर्धा की चैंपियनशिप, उन्होंने नाम और चेहरे की घटना में स्वर्ण पदक जीता। यह बिल्कुल समझ में नहीं आया। एक परीक्षण जो दानियेल के संश्लेषण को और अधिक प्रदर्शित करने में मदद कर सकता है निश्चित रूप से एक एफ स्कैन होगा। कई संख्या रंग साइनस्थीट्स में आप वास्तव में रंग प्रसंस्करण से जुड़े मस्तिष्क क्षेत्रों को प्रकाश में देख सकते हैं जब विषय को एक संख्या पढ़ने के लिए कहा जाता है। जब बैरन कोहेन ने मिलकर काम किया डेनियल के मस्तिष्क को देखने के लिए एफएमआरआई विशेषज्ञों के साथ, उन्हें यह नहीं मिला। उनका परीक्षण विषय सामान्य रूप से जुड़े अतिरिक्त धारीदार क्षेत्रों को सक्रिय नहीं करता। सिनेस्थीसिया का सुझाव है कि उसके पास एक असामान्य और अधिक सार है और सिनेस्थेसिया का वैचारिक रूप शोधकर्ताओं ने निष्कर्ष निकाला। क्या यह नहीं था? इस तथ्य के लिए कि उन्होंने सिनेस्थेसिया के लिए वास्तविकता की परीक्षा उत्तीर्ण की थी। एक और उचित निष्कर्ष यह हो सकता है कि दानियल एक सिनस्थेट नहीं है सब। कभी कभी लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या मुझे गिनी पिग होने में कोई आपत्ति है वैज्ञानिक। मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं उनकी मदद कर रहा हूँ मानव मस्तिष्क को बेहतर ढंग से समझने के लिए, जो कुछ ऐसा है जिससे लाभ होगा हर कोई, डैनियल अपने संस्मरण में लिखता है। यह मेरे लिए सीखने के लिए भी संतुष्टिदायक है अपने बारे में और मेरे दिमाग के काम करने के तरीके के बारे में जब एंडर्स एरिक्सन ने डेनियल को अपने अनुसार परीक्षण करने के लिए एफआईएसयू का दौरा करने के लिए आमंत्रित किया मानकों को ठीक करते हुए, डैनियल ने कहा कि वह यात्रा करने के लिए बहुत व्यस्त था। डेनियल को दिए गए सभी परीक्षणों के साथ समस्या उनकी शून्य परिकल्पना है। कार्य धारणा जो सच होगी यदि उनकी वैकल्पिक परिकल्पना थी झूठा साबित हुआ। अर्थात कि यदि दानियल एक सेवक नहीं था तो वह केवल एक होना चाहिए नियमित आदमी। लेकिन क्या परीक्षण करने की आवश्यकता है? विशेष रूप से उनके असामान्य के प्रकाश में व्यक्तिगत इतिहास, वैकल्पिक संभावना है कि दुनिया का सबसे प्रसिद्ध सावंत वास्तव में एक प्रशिक्षित निमोनिस्ट हो सकता है। डैनियल के साथ मेरी पहली मुलाकात के लगभग एक साल बाद, उनके प्रचारक ने मुझे ईमेल किया यह पूछने के लिए कि क्या मैं उसके साथ फिर से मिलना चाहता हूँ। इस बार नाश्ते पर स्टाइलिश मिडटाउन होटल में वह न्यूयॉर्क में ठहरे थे। वह करने के लिए शहर में था गुड मॉर्निंग अमेरिका पर एक उपस्थिति और अपनी पुस्तक, बोर्न, को बढ़ावा देने के लिए एक ब्लू डे पर, जिसने अमेरिका में न्यू पर तीसरे स्थान पर शुरुआत की थी York Times non fiction best seller सूची। एक कप कॉफ़ी और उनके जीवन के बारे में कुछ सुखद बातचीत के बाद स्पॉटलाइट, मैंने उनसे फिर पूछा तीसरी बार क्या संख्या नौ हज़ार चार सौ बारह उसके जैसा लग रहा था। उसके सामने उसकी आंखों में पहचान की झिलमिलाहट थी, उन्हें बंद कर दिया। वह जानता था कि मैंने उन अंकों को पतली हवा से नहीं निकाला है। उसने अपना उसके कानों में उंगलियां और उन्हें वहां दो बहुत लंबे समय तक रखा। असहज मौन के मिनट। मैं इसे अपने सिर में देख सकता हूँ।
लेकिन मैं इसे तोड़ नहीं सकता, वह कहा। अंत में, पिछली बार जब मैंने पूछा था तो आप लगभग तुरंत इसका वर्णन करने में सक्षम थे। उन्होंने इसके बारे में थोड़ा और सोचा। यह गहरा नीला होगा, और यह होगा एक बहती गति के साथ नुकीला और चमकदार, या मैं इसे 24 के रूप में चित्रित कर सकता हूँ, और 12 किस स्थिति में यह एक त्रिभुज की तरह दिखाई देगा और इस प्रकार का आकार। उसने अपनी भुजाओं से एक प्रकार का चतुर्भुज बनाया। उसका चेहरा चेरी था लाल। यह सभी प्रकार की चीज़ों पर निर्भर करता है, जैसे कि मैंने नंबर ठीक सुना, और मैंने इसे कैसे तोड़ने का फैसला किया। यह इस बात पर निर्भर करता है कि मैं थक गया हूँ या नहीं। मैं बनाता हूँ कभी कभी गलतियाँ। मुझे गलत नंबर दिखाई दे रहा है। मैं इसे एक नंबर के लिए गलती करता हूँ जो समान दिखता है। इसलिए मैं वास्तविक वैज्ञानिकों के साथ परीक्षण करना पसंद करता हूँ। वही तनाव नहीं है। मैंने उसे वापस वह विवरण पढ़ा जो उसने मुझे अंतिम दो में से नौ हज़ार चार सौ बारह में दिया था। बार मैंने उसे देखा था। वे शायद ही अधिक भिन्न हो सकते थे। मैंने उससे कहा, मेरा सिद्धांत, जिसे मैंने महसूस किया, साबित करना बहुत मुश्किल होगा कि वह था अन्य मानसिक एथलीटों के समान बुनियादी तकनीकों का उपयोग करना, और वह इस तथ्य को छिपाने के लिए संख्याओं के इन दूर दूर के कृत्रिम विवरणों का आविष्कार किया कि उसने दो में से प्रत्येक के साथ जुड़ने के लिए एक साधारण छवि को याद किया था से निन्यानवे तक अंकों का संयोजन। इसमें सबसे बुनियादी तकनीकों में से एक निमोनिस्ट का टूल किट। यह सबसे असहज वाक्यों में से एक था जो मैंने किया था कभी किसी से बात की। कुछ समय के लिए मैं इस बात को लेकर तड़प रहा था कि क्या इस पुस्तक में दानियेल को शामिल किया जाए, लेकिन देर से एक रात, बहुत समय पहले मुझे इसका एक मसौदे में बदलना नहीं था अध्याय। मैंने उसके नाम के लिए एक आखिरी इंटरनेट खोज करने का फैसला किया, बस यह देखने के लिए कि क्या मुझे कुछ याद आ गया होगा, या कम से कम मेरी याददाश्त को ताज़ा करने के लिए कहानी जो एक साल से अधिक समय से मेरी फाइलिंग कैबिनेट के एक फोल्डर में बैठी थी। किसी तरह, और मुझे नहीं पता कि मैं इससे पहले कैसे चूक गया, मुझे एक कैश मिला का संस्करण 2000 में बनाई गई एक वेबसाइट जो अभी तक नहीं बनी थी, कम से कम तीन या चार साल के लिए ऑनलाइन। सात वर्षीय अबाउट पेज दानियेल का वर्णन करने में आश्चर्यजनक रूप से स्पष्टात्मक था शामिल है जो इसे बॉर्न ऑन ए ब्लू डे में नहीं बनाया। स्मृति और इसके विपरीत स्मृति खेल में मेरी अपनी रुचि थी। एक बच्चों की किताब के साथ मेरे आकस्मिक परिचित द्वारा चिंगारी की उम्र में बेहतर परीक्षा प्रदर्शन के लिए व्यापक स्मृति अवधारणाएँ। पंद्रह अगले वर्ष मैंने अपने जीसीएसई को कुछ वर्षों के साथ उत्तीर्ण किया, सर्वोत्तम परिणाम और बाद में ए स्तर पर अच्छा प्रदर्शन किया। मास्टरिंग फ्रेंच और जर्मन रास्ते में इन कोशिशों की मदद से परीक्षण तकनीक खेल के प्रति मेरा जुनून बढ़ता गया और महीनों के कड़े प्रशिक्षण और कड़ी मेहनत के बाद मैं ऊपर चढ़ गया विश्व के शीर्ष पाँच रेटेड मेमोरी खिलाड़ी। इससे पहले मुझे कुछ और भी मिला था। पोस्ट किए गए संदेशों की एक श्रृंखला कई साल पहले डेनियल कॉर्नी द्वारा इस्तेमाल किए गए उसी ईमेल पते से, लेकिन डेनियल एंडरसन नाम के किसी व्यक्ति द्वारा भेजा गया, जिसने दावा किया कि एक कुआँ बीस से अधिक वर्षों के अनुभव के साथ सम्मानित और प्रतिभाशाली मानसिक दूसरों की मदद करना और उन्हें सशक्त बनाना। संदेशों ने समझाया कि डेनियल बचपन की एक श्रृंखला के दौरान एंडरसन ने अपनी मानसिक शक्तियाँ प्राप्त की थी। दौरे। एक वेबसाइट का लिंक था जहाँ आप एक फोन की व्यवस्था कर सकते थे सहित सभी प्रकार के विषयों पर सलाह के लिए डेनियल के साथ पढ़ना, रिश्ते की समस्याएँ, स्वास्थ्य और वित्तीय मामले, खोया हुआ प्यार और जो गुजर चुके हैं उनसे संपर्क करना। मैंने डेनियल से पूछा कि मुझे उन ईमेल से क्या बनाना चाहिए था। छह वर्ष पहले वह दावा कर रहा था कि उसके मिर्गी के दौरे ने उसे मानसिक शक्तियाँ प्रदान की हैं। अब वह दावा कर रहा था कि उन्होंने उसे एक जानकार बना दिया है। क्या आप देखते हैं क्यों किसी को शक हो सकता है? मैंने पूछ लिया। वह खुद को इकट्ठा करने के लिए रुक गया। भगवान, यह शर्मनाक है, उन्होंने कहा। बाद में मैंने खुद को एक ट्यूटर के रूप में पेश किया और वह सफल नहीं रहा। मैंने इसके लिए एक विज्ञापन पढ़ा, कोई है जो मानसिक रीडिंग कर सकता है। आप घर से काम कर सकते हैं और टेलीफोन का उपयोग करें। वह मेरे लिए आदर्श था। मैं एक मानसिक नहीं था। मैंने इसके लिए किया लगभग एक साल क्योंकि मेरे पास अन्यथा कोई आय नहीं थी। मुझे नियमित रूप से कहा जाता था, क्योंकि मैं सलाह नहीं दे रहा था। मैं ज़्यादातर बस सुन रहा था। मैंने इसका इलाज किया, शुरू करें समाप्त करने के लिए, केवल लोगों को सुनने के अवसर के रूप में। दृष्टि के साथ, काश मैं वह काम नहीं किया था, लेकिन मैं हताश था। देखो, जीवन जटिल है। मैं कभी नहीं सोचा था कि मैं लोगों की नज़रों में आ जाऊँगा। मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैंने परीक्षण किए हैं वैज्ञानिकों के साथ संगति के लिए जो यह निर्धारित करने के लिए अच्छी तरह से तैयार हैं कि क्या मैं इसे लगा रहा हूँ। और वे राय हैं सिर्फ़ एक वैज्ञानिक की राय नहीं। महत्वपूर्ण बात यह है कि मैं असली हूँ। अपनी अंतिम मुलाकात के अंत में मैंने दानियेल को सभी कारण बताए। आई खुद को विश्वास में नहीं ला सका कि वह दुनिया का सबसे प्रसिद्ध विद्वान वास्तव में एक सेवक था। मैं आश्वस्त होना चाहता हूँ, मैंने उससे कहा, लेकिन मैं नहीं हूँ। अगर मैं तुम्हें बरगलाना चाहता, अगर मैं तुम्हारी आँखों पर ऊन खींचना चाहता, तो मैं अत्यधिक अभ्यास करें, उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा। मैं धधकती हुई सभी बंदूकें बाहर निकालूँगा। मैं हर घेरा से कूद जाएगा, लेकिन मैं ईमानदारी से परवाह नहीं करता कि आप क्या सोचते हैं मेरे बारे में। मेरा यह मतलब व्यक्तिगत रूप से नहीं है। मेरा मतलब है कि मुझे परवाह नहीं है क्या कोई मेरे बारे में सोचता है। मैं खुद को जानता हूँ।
मुझे पता है कि मेरे दिमाग में क्या चल रहा है जब मैं अपनी आँखें बंद करता हूँ। मुझे पता है कि मेरे लिए नंबर क्या मायने रखते हैं। यह बातें हैं, व्याख्या करना कठिन है और शब्दों में रखना कठिन है जिसका आप आसानी से विश्लेषण कर सकते हैं। यदि मैं किसी चीज़ का बचाव करने में कोई बहुत अच्छा व्यक्ति, तो मैं बात सोचूँगा ध्यान से और आप पर और बाकी सभी पर कुछ अच्छा प्रभाव डालें। आपने बाकी सभी पर बहुत अच्छा प्रभाव डाला है। लोग वैज्ञानिकों पर भरोसा करते हैं और वैज्ञानिकों ने मेरा अध्ययन किया है और मुझे भरोसा है। वैज्ञानिक, वे तटस्थ हैं, वे मीडिया नहीं हैं, वे इसमें रुचि नहीं रखते हैं एक विशेष कोण लिखना, वे सच्चाई में रुचि रखते हैं। मीडिया के साथ मैं बस हूँ, मैं कौन हूँ। कभी कभी मैं बहुत अच्छी तरह से मिल जाता हूँ, दूसरी बार मैं और अधिक हो जाता हूँ नर्वस, और मैं इतना अच्छा प्रभाव नहीं डालूँगा। मैं मानव हूँ, मैं हूँ असंगत क्योंकि मैं मानव हूँ। उन सभी लोगों में से जिन्होंने मेरा साक्षात्कार लिया है, आपने मेरे साथ एक सामान्य व्यक्ति की तरह व्यवहार किया है। आपने मूर्ति पूजा नहीं किया है मुझे, आपने मेरे साथ अपने स्तर पर व्यवहार किया है। मैं उसका सम्मान करता हूँ। मैं अधिक सहज महसूस करता हूँ एक देवदूत होने के बजाय एक इंसान होने के नाते। ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि मुझे संदेह है कि आप एक सामान्य व्यक्ति हैं। मैंने कहा। जैसा मेरे मुँह से वे शब्द निकले, मुझे एहसास हुआ कि मैं वास्तव में उनका मतलब नहीं था। डेनियल के बारे में जो बात मुझे निराश करती थी वह यह थी कि मैं जानता था कि वह सामान्य नहीं है। असल में, एक बात जो मुझे पता है मैं उसके बारे में निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि वह है असाधारण रूप से उज्ज्वल। मुझे पता है कि किसी की याददाश्त को प्रशिक्षित करने में कितना काम लगता है। कोई भी इसे कर सकता है, लेकिन कोई भी इसे उस हद तक नहीं कर सकता जितना मैं करता हूँ। संदिग्ध डैनियल था। मुझे विश्वास था कि डैनियल विशेष था। मुझे यकीन नहीं था कि वह जिस तरह से वह दावा कर रहा था उसमें विशेष था। मैंने डेनियल से पूछा कि क्या जब उसने खुद को आईने में ईमानदारी से देखा तो उसने वास्तव में खुद को एक सेवक माना। क्या मैं एक सेवक हूँ? उसने अपनी कॉफी नीचे रखी और पास में झुक गया। यह सब इस पर निर्भर करता है कि आप शब्द को कैसे परिभाषित करते हैं, है ना? आप सावंत को परिभाषित कर सकते हैं इस तरह से कि मुझे परिभाषा से बाहर कर दिया जाएगा। आप परिभाषित कर सकते हैं यह इस तरह से है कि किम पीक को परिभाषा से बाहर रखा जाएगा, और आप इसे इस तरह से परिभाषित कर सकते हैं कि इसमें कोई और जानकार नहीं होगा। दुनिया बिल्कुल यह सब परिभाषाओं के लिए नीचे आता है।
अपनी पुस्तक एक्स्ट्राऑर्डिनरी पीपल में ट्रेफर्ट ने सावंत सिंड्रोम को एक अत्यंत दुर्लभ स्थिति के रूप में परिभाषित किया है। कौन से व्यक्ति गंभीर मानसिक विकलांग हैं, के पास शानदार द्वीप हैं क्षमता या प्रतिभा की, जो स्पष्ट रूप से असंगत है, जो स्पष्ट रूप से असंगत है विकलांग के लिए। उस परिभाषा के अनुसार यह प्रश्न कि क्या डैनियल स्मृति तकनीकों का उपयोग करता है, यह अप्रासंगिक होगा कि क्या वह एक है। जानकार केवल यह मायने रखता है कि उसका विकासात्मक विकलांगता का इतिहास रहा है और असाधारण मानसिक करतब कर सकते हैं। ट्रेफर्ट के अनुसार परिभाषा, डैनियल वास्तव में एक विलक्षण विद्वान होगा, यद्यपि वह जिसका विकलांगता कम स्पष्ट है। हालाँकि ट्रेफर्ट की परिभाषा क्या नहीं करती है, कैप्चर किम पीक जैसे किसी व्यक्ति के बीच स्पष्ट अंतर है, जिसका अविश्वसनीय क्षमताएँ जाहिरा तौर पर बेहोश हैं और शायद यहाँ तक कि स्वचालित, और कोई व्यक्ति जो थकाऊ के माध्यम से उन्हीं कौशलों को प्राप्त करता है। पद्धतिगत प्रशिक्षण 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में सावंत शब्द का पूरी तरह से अर्थ था, आज की तुलना में अलग अर्थ है। यह सर्वोच्च उपाधि थी जो ज्ञानी व्यक्ति को दिया जाए। एक सेवक वह था जिसने कई क्षेत्रों में महारत हासिल की, जिन्होंने अमूर्त विचारों का व्यापार किया, जो पवित्र सत्य की खोज के लिए उनकी ऊर्जा के लेखक चार्ल्स रिचेट के रूप में एक हजार नौ सौ सत्ताईस पुस्तक the natural history of a savant डाल दी। इस शब्द के पास कुछ भी नहीं था विलक्षण क्षमताओं या विलक्षण स्मृति के साथ करते हैं, और फिर भी पिछले सदी शब्द का अर्थ बदल गया है। एक हजार आठ सौ सतासी में जॉन लैंगडन डाउन क्रोमोसोमल विकार के लिए बेहतर जाना जाता है, जो उनके नाम से गढ़ा गया है। शब्द बेवकूफ जानकार, शब्द बेवकूफ जिसे राजनीतिक रूप से गलत माना जाता है, अंततः दूर गिर गया। एक ऐसी दुनिया में जिसमें हमारी रोजमर्रा की यादें हैं एट्रोफी और हमें के विचार से पूरी तरह से अलग हो गए हैं। अनुशासित स्मृति, सावंत, कला और एक शब्द होने से चला गया है एक अजीब स्थिति होने के लिए बौद्धिक उपलब्धि का प्रतीक, अ सिंड्रोम। आपने ओलिवर सैक्स जैसा पॉलीमैथ कभी नहीं सुना होगा जिसे के रूप में वर्णित किया गया है ज्ञानी आज, हालाँकि वह जितना कोई उतना ही शब्दकोश से मिलता है परिभाषा। आज यह शब्द ऑटिस्टिक जुड़वां जैसे लोगों के लिए आरक्षित है कि बोरों के बारे में प्रसिद्ध रूप से लिखा गया था, जो कथित तौर पर एक सौ ग्यारह की गिनती करने में सक्षम थे, फर्श पर गिराए गए पल से मेल खाता है। तो डेनियल जैसे किसी के बारे में क्या के बारे में सबसे पुराने मिथकों में से एक जानकार यह है कि उनका इस दुनिया में जीनियस के रूप में जन्म होना तय है, लेकिन भाग्य के कुछ भयानक मोड़ से उनकी सभी योग्यताओं में कमी आई थी। लेकिन एक, मुझे डैनियल के बारे में आश्चर्य है। मुझे आश्चर्य है कि अगर वह न्यायप्रिय होता तो हम उसके बारे में क्या कहते।
एक आदमी जिसने पाई और टू के बाईस हज़ार अंक याद करने के लिए खुद को प्रशिक्षित किया था, उसके सिर में तीन अंकों की संख्या गुणा करें। मुझे आश्चर्य है कि अगर वह होता तो हम क्या कहते, कठोर अनुशासन और भारी प्रयास से ही उन चीज़ों को हासिल किया। क्या वह उसे किम पीक से अधिक अविश्वसनीय बना देगा, या उससे कम? हम चाहते हैं। विश्वास करें कि हमारे बीच डेनियल टैमेट्स चल रहे हैं। जन्म लेने वाले व्यक्ति असाधारण के चेहरे में असाधारण प्रतिभा के साथ इस दुनिया में कठिनाइयाँ। यह मानव मन के बारे में सबसे प्रेरक विचारों में से एक है। परंतु शायद दानिय्येल एक और अधिक प्रेरक विचार का उदाहरण देता है कि हम सभी के पास है उल्लेखनीय क्षमता हमारे अंदर सो रही है। अगर केवल हम खुद को परेशान करते हैं उन्हें जगाओ। ग्यारह यूएस मेमोरी चैंपियनशिप 2006 यूएस मेमोरी चैंपियनशिप में एक नया कार्यक्रम होना था। एक स्मृति प्रतियोगिताओं के इतिहास में पहले कभी अनुभव नहीं हुआ। वह था स्पष्ट रूप से three strikes and you are out of the tea party कहा जाता है। और यह था विशेष रूप से एच डी एन के निर्माताओं को खुश करने के लिए सपना देखा गया है। केबल नेटवर्क, जो पहली बार प्रतियोगिता का प्रसारण करेगा राष्ट्रीय टेलीविज़न, पाँच अजनबी एक चाय पार्टी में अतिथि के रूप में प्रस्तुत करेंगे मंच पर चलें और प्रतिस्पर्धियों को दस जानकारी के बारे में बताएँ अपने बारे में उनके पते, फ़ोन नंबर, शौक, जन्मदिन, पसंदीदा खाद्य पदार्थ, पालतू जानवरों के नाम, उनकी कारों का मेक और मॉडल आदि। यह था वास्तविक जीवन की मांगों के लिए उतना ही सच है जितना कि एक स्मृति में था प्रतियोगिता। मुझे नहीं पता था कि मैं इसकी तैयारी कैसे करूँगा। और सच कहूँ तो मैंने सोचा नहीं था प्रतियोगिता से ठीक डेढ़ महीने पहले तक इसके बारे में बहुत कुछ, जब एड और आई एक ट्रांसअटलांटिक टेलीफोन कॉल का आविष्कार करते हुए एक जोड़ी शाम बिताई सिस्टम जो मुझे उस सबको जल्दी और आसानी से फ़ाइल करने की अनुमति देगा। विशेष रूप से डिज़ाइन किए गए मेमोरी पैलेस में व्यक्तिगत जानकारी के लिए अलग रखा गया प्रत्येक अजनबी। मैंने पाँच काल्पनिक इमारतों का निर्माण किया था, प्रत्येक चाय पार्टी के लिए एक मेहमान। प्रत्येक एक अलग शैली में बनाया गया था, लेकिन एक समान मंजिल योजना के साथ एक केंद्रीय आलिंद और उपग्रह कमरे के आसपास आधारित है। पहला महल था फिलिप जॉनसन के ग्लास हाउस के तरीके में आधुनिकतावादी ग्लास क्यूब। एनएस दूसरी एक बुर्ज वाली रानी एनी थी जिस प्रकार की आप पूरे सालों में देखते हैं फ्रांसिस्को, बहुत सारे फ्रिली स्क्रॉल वर्क और दिखावटी अलंकरण के साथ। एनएस तीसरा फ्रैंक गेहरी एस्क था, जिसमें लहराती टाइटेनियम की दीवारें और ताना बाना था खिड़कियाँ। चौथा थॉमस जेफरसन के रेड ब्रिक घर पर आधारित था, मोंटिसेलो, और पांचवे के बारे में कुछ खास नहीं था सिवाय इसके कि सभी दीवारों को चमकीले नीले रंग में रंगा गया था। प्रत्येक घर की रसोई के रूप में काम करेगा एक पते का भंडार। प्रत्येक घर की मांद में एक फ़ोन नंबर होगा।
मास्टर बेडरूम शौक के लिए था, बाथरूम जन्मदिन के लिए था, और जल्द ही प्रतियोगिता से तीन सप्ताह पहले स्कोर की समीक्षा करने के बाद मैं था उसे भेजकर ईर ने मुझे यह बताने के लिए फ़ोन किया कि मुझे अन्य सभी अभ्यास बंद करने की आवश्यकता है। घटनाओं और चाय पार्टी पर विशेष रूप से ध्यान केंद्रित करना शुरू करते हैं। मैंने दोस्तों को गोल किया और परिवार और उन्होंने मेरे लिए काल्पनिक आत्मकथाएँ बनाई। मेरे श्रम साध्य रूप से नियुक्त नए महलों में याद करो। कई अनौपचारिक मेरी प्रेमिका के साथ रात का खाना उसके साथ चरित्र में बिताया। मुझे बता रहा था नेब्रास्का किसान या उपनगरीय गृहिणी के रूप में उनके जीवन के बारे में कहानियाँ पेरिस की सीमा स्ट्रेस, जिसे मैंने उसके बाद मिठाई के लिए याद किया। फिर, चैंपियनशिप से एक सप्ताह पहले, ठीक उसी समय जब मैं सबसे कठिन प्रशिक्षण लेना चाहता था, ईर ने मुझसे कहा कि मुझे रुकना होगा। मानसिक एथलीट वसंत करने के लिए प्रतियोगिता से एक सप्ताह पहले हमेशा अपना प्रशिक्षण रोक दें उनके स्मृति महलों की सफ़ाई। वे उनके माध्यम से चलते हैं और मानसिक रूप से उन्हें किसी भी लंबित छवियों से खाली कर दें, क्योंकि प्रतिस्पर्धा की गर्मी में आखिरी चीज़ जो आप करना चाहते हैं वह गलती से आपको कुछ याद है, पिछले हफ़्ते याद किया। कुछ प्रतियोगी, जब वे वास्तव में उच्च स्तर पर पहुँच जाते हैं, स्तर, प्रतियोगिता से तीन दिन पहले किसी से बात नहीं करेंगे, टोनी बोजानो मुझे बताया। उन्हें लगता है कि कोई भी संघ जो उनके सिर में प्रवेश कर सकता है, उन संघों में हस्तक्षेप करें जो वे प्रतियोगिता में बनाते हैं। ईर की योजना हमेशा यूएस में रिंगसाइड होने की थी। चैंपियनशिप, लेकिन प्रतियोगिता से कुछ समय पहले वह ऑस्ट्रेलिया के लिए रवाना हो गया, जहाँ उन्हें दर्शन शास्त्र अनुसंधान करने का एक अनूठा अवसर प्रदान किया गया था। सिडनी विश्वविद्यालय द्वारा उठाए गए अभूतपूर्व मुद्दों पर क्रिकेट का खेल। उनका मानना है कि इस खेल में और भी बेहतर उदाहरण हैं चिकन सिक्सर्स या शतरंज के ग्रैंड मास्टर्स की तुलना में उनकी थीसिस को रोशन करने के लिए कि हमारा दुनिया की तत्काल धारणा स्मृति द्वारा शक्तिशाली रूप से आकार लेती है। अचानक यह निश्चित नहीं था कि वह बहुत कुछ कर पाएगा। पृथ्वी के दूसरी ओर से लंबी और महँगी यात्रा। क्या कोई तरीका है जिससे मैं अपनी क्षमता पर आपकी घृणा का मध्यस्थता कर सकता हूँ? गैर मौजूदगी। उन्होंने प्रतियोगिता से कुछ दिन पहले एक ईमेल में पूछा। मैं जो भावना महसूस कर रहा था वह घबराहट के रूप में इतनी घृणित नहीं थी। हालाँकि मैं सभी को बताया कि मुझे पता है कि मैं प्रतियोगिता से थोड़ा अधिक निकट आ रहा था। एक सनक सप्ताहांत की सुबह बिताने का एक अजीब तरीका था कि मैंने इसे कैसे रखा। दोस्त, इस कुकी प्रतियोगिता की कीमत पर मैंने कभी भी जो चुटकुले बनाए इस सच्चाई को छुपाया कि मैं जीत के लिए मरा हुआ था। ईर के ऑस्ट्रेलिया में रहने के अंतिम समय के फैसले का मतलब था कि मैं अपने दम पर था अन्य प्रतिस्पर्धियों के बारे में चिंता करने के लिए, यह अनुमान लगाने के लिए कि वे कितनी तीव्रता से करेंगे। पिछले वर्ष में प्रशिक्षित, और आश्चर्य करने के लिए कि क्या उनमें से कोई था एक नई तकनीक का अनावरण करके हमें आश्चर्यचकित करने की तैयारी कर रहा है जो ले जाएगा खेल एक स्तर तक मैं नहीं पहुँच सका। राम कोहली थे, जय जयकार और लापरवाह बचाव विजेता, जिसे मैं जानता था कि सबसे स्वाभाविक प्रतिभा थी समूह। अगर उसने एक यूरोपीय की तरह कठिन प्रशिक्षण लेने का फैसला किया होता तो हम में से बाकी मौका नहीं होगा। लेकिन किसी तरह मुझे शक हुआ कि वह उसमें है। अधिकतर मैं मॉरिस टुल के बारे में झल्लाहट। अगर किसी ने समय दिया हो तो इन या 2704 छवि कार्ड जैसे मिलेनियम पीओ सिस्टम विकसित करना बेन की तरह प्रणाली, मुझे संदेह था कि यह मॉरिस होगा। चैंपियनशिप से एक शाम पहले ईर ने मुझे इसका एक आखिरी टुकड़ा ईमेल किया सलाह। आपको केवल छवियों का स्वाद लेना है और वास्तव में उनका आनंद लेना है। जब तक आप उनकी जीवंत अच्छाई से खुद को आश्चर्यचकित कर रहे हैं, तब तक आप ऐसा करेंगे बस ठीक। किसी भी स्तर पर चिंता न करें। संभल जाओ, विपक्ष को नजरअंदाज करो, मजा। मुझे आप पर पहले से ही गर्व है। और याद रखें, लड़कियाँ निशान खोदती हैं और महिमा बनी रहती है सदैव। उस रात मैं बिस्तर पर लेटा हुआ था जो जुनूनी रूप से अपने हरमहल में घूम रहा था, पहले आगे और फिर पीछे और मॉरिस की चिंता करना। मैं नहीं कर सका नींद, जो, जैसा कि मॉरिस ने स्वयं पिछले वर्ष में देखा था प्रतियोगिता, एक मानसिक एथलीट के लिए है जैसे सॉकर से पहले अपना पैर तोड़ना। मिलान, जब मैं अंत में तीन बजे के आसपास सो गया तो कुछ टाइलेनॉल पीएम की सहायता से मैंने एक भयानक सपना देखा जिसमें डैनी डेविटो और रिया परलमैन, मेरे राजा और हुकुम की रानी, सवारी कर रहे थे एक पार्किंग गैरेज के आसपास एक टट्टू पर घंटों के लिए। हुकुम के साथ कोशिश कर रहा यह पता लगाने में व्यर्थ है कि उन्होंने अपनी लैम्बोर्गिनी का उंटेज जैक ऑफ को कहाँ पार्क किया है दिल। अंततः वे और उनका घोड़ा डामर में पिघल गए, जबकि मॉरिस स्टुल ने एक भयावह रॉमिंजेल कैकल के साथ देखा। मैं चार उठा घंटों बाद, धुंधला और चकित, और गलती से मेरे बालों को दो बार शैम्पू कर दिया एक अशुभ संकेत अगर कभी कोई था। पहली बार जब मैं उन्नीसवीं को लिफ्ट से उतरा तो मैं भागा कॉन एडिसन मुख्यालय की मंजिल बेन प्रिडमोर थी। वह उड़ गया था इंग्लैंड से सप्ताहांत के लिए पूरी तरह से अमेरिकी क्षेत्र को स्काउट करने के लिए, पर मैनचेस्टर में हवाई अड्डे पर उन्होंने अंतिम समय में प्रथम श्रेणी में छींटाकशी की थी उन्नयन। मेरे पास अपना पैसा बर्बाद करने के लिए और क्या है? उन्होंने मुझसे पूछा। मैं अपने आधे खाए हुए चमड़े के जूतों को नीचे देखा, जिनके तलवे अब लगभग हो चुके थे पूरी तरह से अलग। अच्छा बिंदु, मैंने कहा। पहली घटना अभी शुरू भी नहीं हुई है, और मैं पहले ही हार चुका हूँ, मैंने बेन से कहा। मैं मेरी अनिद्रा और मेरे अनावश्यक शैम्पूइंग के बारे में समझाया, और वह मुझे यकीन हो गया था कि मैंने सोने वालों के साथ कोई एहसान नहीं किया है। गोलियाँ, जिनके रसायन, उन्होंने कहा, शायद अभी भी माई में तैर रहे थे रक्त प्रवाह।
मैंने दो लंबे कप कॉफ़ी नीचे गिरा दी और सच में थकान से ज़्यादा घबराहट महसूस हुई। ज़्यादातर मैं सिर्फ़ इतना भयावह रूप से सबसे ज़्यादा खराब होने के लिए बेवकूफ़ महसूस करता था। प्रतिस्पर्धी होने के लिए मुझे जो महत्वपूर्ण काम करने की ज़रूरत थी। इस दौरान मॉरिस एक टेक्सास ए एंड एम एग्गीज बेसबॉल टोपी पहने हुए चला गया और एक पैसले शर्ट पिछले साल की तुलना में कहीं अधिक आकर्षक लग रही थी और भयावह आश्वस्त। उसने मुझे पूरे कमरे से पहचान लिया और सीधे चल दिया मेरा हाथ मिलाने के लिए और महान बेन से अपना परिचय देने के लिए प्रिमोर, आप वापस आ गए हैं, मॉरिस ने मुझसे कहा। यह एक दावा था, सवाल नहीं। जिस हद तक मेरी रणनीति थी, वह मॉरिस पर छींटाकशी करना था और उसे आश्चर्य, लेकिन ज़ाहिर तौर पर उन्हें मेरे बारे में पहले ही बता दिया गया था। कोई उसे सूचित किया होगा कि मैं एरको के साथ प्रशिक्षण ले रहा था। हाँ, मैंने सोचा था कि मैं इस साल प्रतिस्पर्धा करने की कोशिश करूँगा, मैंने बेपरवाही से कहा और मेरे नाम के टैग की ओर इशारा किया, जिसमें लिखा था, जोशुआ फॉयर, मानसिक एथलीट। यह एक पत्रकारिता प्रयोग की तरह है। मैंने पूछा, इस साल आपके नंबर कैसे दिख रहे हैं? मैं उसकी जाँच कर रहा था, देखें कि क्या उसने अपने सिस्टम को अपग्रेड किया है। वे अच्छा कर रहे हैं। और तुम्हारा? अच्छा। कार्ड के बारे में क्या? बुरा नहीं। आप, मुझे कार्ड में ठीक होना चाहिए, मैंने कहा। अभी भी उसी सिस्टम का उपयोग कर रहे हैं पिछले साल। उसने कोई जवाब नहीं दिया और मुझसे पूछा, तुम कल रात कैसे सोए? क्या तुम कैसे सोते हो? वह मुझसे ऐसा क्यों पूछ रहा था? उसे मेरी अनिद्रा के बारे में कैसे पता चला? मॉरिस किस तरह का हेड गेम खेलने की कोशिश कर रहा था? याद रखें, आखिरी साल मैं इतना अच्छा नहीं सोया, उन्होंने जारी रखा। हाँ, मुझे वह याद है। और इस साल, इस साल मैं ठीक सोया। जोश को नींद की गोलियों की जरूरत थी, बिन ने मदद करते हुए कहा। हाँ, ठीक है, वे मूल रूप से एक प्लेसबो हैं, है ना? मैंने अभ्यास में एक बार नींद की गोलियाँ लेने की कोशिश की और मैं सो गया। अगली सुबह संख्याओं को याद रखना, मॉरिस ने कहा। आप जानते हैं, कमी नींद स्मृति की दुश्मन है। ओह, वैसे भी आज शुभकामनाएँ। हाँ, आपको भी शुभकामनाएँ। इस साल नया था कमरे में गुलजार होने वाले टीवी कैमरों की गड़गड़ाहट और प्ले बाय प्ले विश्लेषक मुक्केबाजी उद्घोषक केनी राइस और उनके कलरमैन, चार बार के यूएस चैंपियन स्कॉट हैगवुड के सामने बैठे थे निर्देशक की कुर्सियों पर मंच। उनकी उपस्थिति ने प्रतियोगिता को असली बना दिया, एक नकली की गुणवत्ता। क्या मैंने वास्तव में सिर्फ राइस का वर्णन सुना है? प्रतियोगी मानसिक कौशल को एक नए स्तर पर ले गए के रूप में।
अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं के विपरीत, जहाँ मैं प्रतियोगियों के लिए गया था ईयरमफ्स की एक जोड़ी के बीच अलग थलग प्रतियोगिता से पहले के क्षण बिताए या अपने दिमाग को गर्म करने के लिए बाजीगरी करते हुए, अमेरिकी प्रतियोगियों ने सभी के बारे में सोचा छोटी छोटी बातें करना, जैसे कि वे कोई परीक्षा लेने ही वाले हों, अब और कोई मांग नहीं है एकांक परीक्षा की तुलना में। मैंने अपने आप को एक कोने में समेट लिया, अपने ईयरप्लग डाले और एक उचित यूरोपीय निमोनिस्ट की तरह मेरे दिमाग को साफ करने की कोशिश की। टोनी डॉटिनो, एक पतला, चांदी के बालों वाला और मूंछों वाला 48 वर्षीय कॉरपोरेट प्रबंधन सलाहकार, कमरे के सामने खड़ा था प्रतियोगिता का परिचय दें। डॉटिनो ने यूएस मेमोरी चैंपियनशिप की स्थापना की एक हज़ार नौ सौ सत्तानवे और उनमें से अब तक तेरह चलाए हैं। वह टोनी बुजान के में से एक है, अमेरिकी शिष्य। डॉटिनो कंपनियों के साथ अपना जीवन यापन करता है जैसे आईबीएम, ब्रिटिश एयरवेज और कॉन एडिसन इसलिए संभावित स्थान चैंपियनशिप इस बारे में कि उनके कार्यबल को और अधिक कैसे बनाया जा सकता है स्मृति तकनीकों के उपयोग के माध्यम से उत्पादक। आप हमारे देश में लोगों को बता रहे हैं कि स्मृति हमारे लिए नहीं है, गीक्स, उन्होंने घोषणा की। आप ऐसे मॉडल होंगे जिनके पास लोग आएँगे का पालन करें। इन घटनाओं का इतिहास लिखने के मामले में हम छोटे शिशुओं की तरह हैं। आप उन्होंने दोनों तर्जनी उंगलियों से हमारी ओर इशारा किया, इतिहास लिख रहे हैं पुस्तकें। मैंने उनके बाकी भाषण के लिए ट्यून किया, अपने ईयरप्लग वापस अंदर डाल दिए और मेरे प्रत्येक महल में एक अंतिम सैर की। मैं जाँच कर रहा था, जैसा कि था एक बार मुझे सिखाया, यह सुनिश्चित करने के लिए कि सभी खिड़कियाँ खुली और अच्छी थी दोपहर की धूप अंदर आ रही थी, जिससे मेरी तस्वीरें उतनी ही स्पष्ट होंगी यथासंभव। हम में से जो इतिहास की किताबें लिखने में योगदान देंगे दस राज्यों के तीन दर्जन मानसिक एथलीट थे, जिनमें एक लूथरन भी शामिल था। विस्कॉन्सिन के मंत्री ने टी. माइकल हार्टी का नाम लिया। लगभग आधा दर्जन बच्चे रेमन मैथ्यूज के टैलेंटेड टेंथ से और एक सैंतालीस वर्षीय रिचमंड, वर्जीनिया के पेशेवर मेमोरी ट्रेनर, जिसका नाम पॉल मेलर है, जिन्होंने 50 राज्यों में से प्रत्येक में मैराथन दौड़ लगाई थी और न्यू में थे जर्सी ने पिछले सप्ताह पुलिस अधिकारियों को सिखाया कि कैसे जल्दी से याद किया जाए लाइसेंस प्लेट नंबर। सभी बड़ी तोपों को डेस्क के पीछे पिछली पंक्ति में रखा गया था। ये थे जिन लोगों ने डॉटिनो की भविष्यवाणी की थी, वे खिताब पर दौड़ सकते हैं। मैं खुश था उनमें गिने जाने के लिए, यद्यपि पंक्ति के अंत में अंतिम सीट पर डॉटिनो और मैंने पिछले वर्ष की तुलना में कई बार बात की थी।
और मैं उसे मेरे अभ्यास स्कोर पर अपडेट रखता था, इसलिए वह जानता था कि मेरे पास एक खेल है। मौका लाइनअप में एक कॉम्पैक्ट तीस वर्षीय सॉफ्टवेयर इंजीनियर शामिल था। सैन फ्रांसिस्को से चेस्टर सैंटोस नाम दिया गया है। जोड़ी नाम से जाना जाता है ग्यूरे आइसमैन, जो शायद ही उनके मृदुभाषी, अजीब तरीके से फिट बैठता है। वह पिछले साल तीसरे स्थान पर रहा था। मुझे पक्का शक था कि चेस्टर मुझे बहुत पसंद नहीं करता था। मेरे द्वारा अपना मूल लेख लिखने के बाद पिछले साल की यूएस चैंपियनशिप के बारे में स्लेट, मुझे एक ईमेल उन्होंने टोनी डॉटिनो को लिखा था। इसमें चेस्टर ने शिकायत की कि मेरा टुकड़ा भयानक था क्योंकि मैंने लुकास और एड को अद्भुत ध्वनि बनाया था, जबकि अमेरिकी प्रतियोगी पूर्ण शौकिया और आलसी के रूप में सामने आए। कि मैं अब सिर्फ़ एक के बाद उसके साथ आमने सामने जाने का साहस रखता था। साल का प्रशिक्षण परम अपमान की तरह लग रहा होगा। किनारे से मैंने केनी राइस को यह कहते सुना, यह डराने वाला होगा। सप्ताहांत के एथलीट की तरह जो लेब्रोन जेम्स को एक में लेना चाहता है, आमने सामने का खेल। मुझे लगा कि वह मेरे बारे में बात कर रहा था। हालाँकि दुनिया में हर दूसरी राष्ट्रीय स्मृति चैंपियनशिप सिल दी जाती है घटनाओं के लगभग समान मानक सेट से एक साथ के अनुसार वर्ल्ड मेमोरी स्पोर्ट द्वारा स्थापित नियमों का एक ही मानक सेट परिषद, संयुक्त राज्य अमेरिका चीज़ों को थोड़ा अलग तरीके से करता है। में अंतर्राष्ट्रीय आयोजनों में सभी के स्कोर को अंत में जोड़ दिया जाता है विजेता का निर्धारण करने के लिए टूर्नामेंट, लेकिन यूएस चैंपियनशिप कम है सीधे आगे। इसमें चार क्लासिक्स का प्रारंभिक सुबह का दौर शामिल है, कलम और कागज़ के विषय नाम और चेहरे, गति संख्या, गति कारण और कविता जिनका उपयोग छह फाइनलिस्ट का चयन करने के लिए किया जाता है। वो छक्का फाइनलिस्ट फिर दोपहर में तीन अद्वितीय टेलीविज़न अनुकूल में प्रतिस्पर्धा करते हैं। उन्मूलन, घटनाएँ जिन्हें याद रखने के लिए शब्द, तीन हमले और कहा जाता है आप चाय पार्टी से बाहर हैं। और डबल डेकर बस्ट, जो कि जब तक केवल एक यूनाइटेड स्टेट्स मेमोरी चैंपियन शेष न हो, तब तक फ़ील्ड डाउन करे खड़ा है। सुबह की पहली घटना नाम और चेहरे थे, जो मैं हमेशा करता था व्यवहार में बहुत अच्छा किया है। खेल का उद्देश्य एक पैकेट लेना है निन्यानवे सिर के शॉट्स और पहले और अंतिम नाम से जुड़े याद रखें उनमें से प्रत्येक के साथ। एक अविस्मरणीय छवि का सपना देखकर ऐसा करता है जो चेहरे को नाम से जोड़ता है। उदाहरण के लिए, एडवर्ड बिनफोर्ड को लें, इनमें से एक निन्यानवे नाम जिन्हें हमें याद रखना था। वह एक काला आदमी था, एक बकरी, एक घटती हेयरलाइन, रंगा हुआ धूप का चश्मा, और उसकी बाही और एक बाली कान।
उस चेहरे को उस नाम से जोड़ने के लिए मैंने एडवर्ड बिगफोर्ड की कल्पना करने की कोशिश की फोर्ड ट्रक के बिस्तर पर लेटे हुए। यह तय करना कि वह विशिष्ट नहीं था बस, मैंने उसे तैरते बिस्तर पर नदी पार करते देखा। यह याद रखने के लिए कि उसका पहला नाम एडवर्ड था, मैंने एडवर्ड सिजरहैंड्स को उसके साथ बिस्तर पर लिटा दिया। गद्दे को तोड़ते हुए उसने उसे नदी के उस पार पैदल किया। मैंने शॉन किर्क को याद करने के लिए एक अलग तरकीब का इस्तेमाल किया। एक श्वेत व्यक्ति के साथ एक मुलेट, साइडबर्न और स्ट्रोक पीड़ित की अहंकारी मुस्कान। मैंने उसे के साथ जोड़ा फॉक्स न्यूज़ के एंकर सीन हैनिटी और स्टारशिप के कप्तान किर्क उद्यम और उन तीनों के गठन की मेरे दिमाग में एक छवि चित्रित की एक मानव पिरामिड। पंद्रह मिनट के बाद प्रतियोगी उन नामों को घूरते हैं और चेहरे। एक जज आया और हमारे पैकेट उठाए और हमें एक नया दिया स्टेपल किए गए पृष्ठों का गुच्छा, भिन्न में व्यवस्थित चेहरों के समान सेट के साथ आदेश, और इस बार बिना किसी नाम के संलग्न। हमारे पास पंद्रह मिनट थे उनमें से अधिक से अधिक को याद करें। जब मैंने अपना पेन नीचे रखा और अपनी रिकॉल शीट सौंप दी तो मैंने मान लिया कि मेरा स्कोर पैक के बीच में कहीं होने वाला था। टेनिस शॉन किर्क और एडवर्ड बिगफोर्ड के नाम मेरे पास वापस आ गए थे, लेकिन मैं फ्रेंच साउंडिंग के साथ प्यारा गोरा और बच्चा पर खाली था नाम, और कुछ अन्य, इसलिए यह कल्पना करना कठिन था कि मैंने वह सब किया है। कुना मेरे आश्चर्य के लिए मुझे याद करने में सक्षम एक सौ सात प्रथम और अंतिम नाम थे। राम कोहली के ठीक पीछे तीसरे स्थान के लिए काफ़ी अच्छा है, जिन्होंने याद किया 115 और मॉरिस स्टुल से ठीक आगे, जिन्होंने 104 किया। घटना का विजेता मैकेनिक सबर्ग का सत्रह वर्षीय प्रतिस्पर्धी तैराक था, पेंसिल्वेनिया, जिसका नाम एरिन होपलुले है, जिसने एक प्रभावशाली 124 का प्रबंधन किया था नाम, एक नया यूएस रिकॉर्ड और एक ऐसा स्कोर जिसे की मंजूरी मिल जाती शीर्ष यूरोपीय लोगों से भी सम्मान। जब उसके नंबर की घोषणा की गई, वह उठ खड़ी हुई और भीड़चाल से लहराई। मैंने राम की ओर देखा और उसे पकड़ लिया, मुझे वापस देख रहे हैं। उसने अपनी भौहों को ऊपर उठाकर कहा, वह कहाँ आई थी? से सुबह की दूसरी घटना गति संख्या थी, हमेशा मेरी सबसे खराब। यह एक ऐसा इवेंट था जिसमें एर की कोचिंग से मुझे थोड़ा फ़ायदा हुआ था क्योंकि मैंने एर की कोचिंग को काफ़ी हद तक नज़रअंदाज कर दिया था। वह मुझे उकसा रहा था संख्याओं के लिए अधिक जटिल प्रणाली विकसित करने के लिए महीनों तक काफ़ी नहीं चौंसठ gun man of war millennium PAO system जिसे उन्होंने महीनों बिताया था पर काम कर रहा है। लेकिन कुछ साधारण मेजर से कम से कम एक कदम आगे वह प्रणाली जिसका उपयोग अधिकांश अन्य अमेरिकी कर रहे होंगे। मैंने उसे मना लिया था और सभी बावन ताश के पत्तों के लिए एक पीएओ प्रणाली विकसित की, लेकिन मुझे कभी नहीं मिला से निन्यानवे तक प्रत्येक दो अंकों के संयोजन के लिए ऐसा ही करने के लिए।
बाकी मानसिक एथलीटों के समान मेजर सिस्टम को नियोजित करना। आई मैंने जो कुछ सोचा था उसके लिए जाने के लिए मेरे पाँच मिनट के यादगार समय का उपयोग किया था। अब सुरक्षित निन्यानवे अंक अमेरिकी मानकों के अनुसार भी औसत दर्जे का। और फिर भी मैं अस्सी आठवें अंक को मिलाने में कामयाब रहा बिल के बजाय कोस्बी। मुझे एक परिवार को मिल्टन के बड़े संस्करण को खेलते हुए देखना चाहिए था। ब्रैडली का जीवन का खेल। मैंने अपने खराब प्रदर्शन के लिए मॉरिस को जिम्मेदार ठहराया, जिसे मैंने मेरे कान के फड़कने से भी कर्कश चिल्लाते हुए सुना था। बस के साथ तस्वीरें पहले से ही एक प्रेस फोटोग्राफर पर जो कमरे में घूम रहा था। फिर भी मेरे सत्तासी अंकों ने मुझे पांचवें स्थान पर छोड़ दिया। मॉरिस ने 148 का बैंक किया था, एक नया यूएस रिकॉर्ड, और राम 124 के साथ दूसरे स्थान पर रहे। एरिन थी केवल बावन अंक याद करके ग्यारहवें स्थान पर नीचे आ गया। मैंने पाया ऊपर बढ़ाया और एक तिहाई कप कॉफी पी। वे एक मई के रूप में जाने जाते हैं या मानसिक एथलीट। मैंने केनी राइस को कैमरे से गंभीरता से कहते सुना, लेकिन इस पर प्रतियोगिता में बिंदु एक मई कुछ और के लिए खड़ा हो सकता है। मानसिक पीड़ा। हालांकि मैं अवर M N E M O N O T E C H N I C S के साथ काम कर रहा था। नंबर इवेंट, जब स्पीड कार्ड की बात आती है तो अगली चुनौती मैं थी एक के साथ सशस्त्र एकमात्र प्रतियोगी जिसे नवीनतम यूरोपीय कहा जाता है। हथियार। अधिकांश अमेरिकी अभी भी प्रत्येक में एक ही कार्ड रख रहे थे ठिकाना, और यहाँ तक कि वे लोग जो वर्षों से प्रतिस्पर्धा कर रहे थे, जैसे राम और आइसमैन चेस्टर, दो कार्डों को एक ही छवि में बदलने में सबसे अच्छे थे। मैं वास्तव में केवल कुछ साल पहले किसी के लिए भी यह पूरी तरह से अनसुना था। यूएस चैंपियनशिप में ताश के पत्तों का एक पूरा पैक याद करने में सक्षम। धन्यवाद एड के लिए। पीएओ सिस्टम में एक में पैक किए गए तीन कार्ड का उपयोग कर रहा था छवि, जिसका अर्थ है कि यह किसकी तुलना में कम से कम 50 प्रतिशत अधिक कुशल थी किसी अन्य अमेरिकी द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा था। यह एक बहुत बड़ा फायदा था। भले ही मॉरिस, चेस्टर और राम मुझे दूसरे में पहुंचने जा रहे थे। अनुशासन, मुझे उम्मीद थी कि मैं स्पीड कार्ड में अपना स्कोर बढ़ाने में सक्षम हो सकता हूँ। प्रत्येक प्रतियोगी को स्टॉप वॉच के साथ एक व्यक्तिगत न्यायाधीश सौंपा गया था, जिसने मेज के पार एक सीट ले ली। मेरी एक अधेड़ उम्र की महिला थी, जो मुस्कुराते हुए बैठी और कुछ ऐसा कहा जो मैं समझ नहीं पाया मेरे ईयर प्लग और ईयर मफ्स के माध्यम से। मैं अपना काला स्प्रे साथ लाया था स्पीड कार्ड के लिए पेंट किए गए मेमोरी गॉगल्स, और उस क्षण तक मेरे सामने डेस्क पर ताज़ा फेरबदल किया गया डेक रखा गया था। मैं अभी भी था तौलना कि क्या उन्हें लगाना है। मैंने अपने चश्मे के बिना अभ्यास नहीं किया था सप्ताह, और कॉन एडिसन सभागार निश्चित रूप से ध्यान भंग से भरा था, लेकिन कमरे में तीन टेलीविजन कैमरे भी घूम रहे थे।
जैसा उनमें से एक ने मेरे चेहरे को बंद करने के लिए जूम इन किया, मैंने सभी लोगों के बारे में सोचा। मुझे पता था कि प्रसारण कौन देख सकता है। हाई स्कूल के सहपाठी आई बरसों से नहीं देखा दोस्तों, जिन्हें मेरी याददाश्त का अंदाज़ा नहीं था। जुनून, मेरी प्रेमिका के माता पिता। अगर वे चालू हो गए तो वे क्या सोचेंगे उनके टीवी और मुझे बड़े काले सुरक्षा चश्मे और ईयरमफ ने देखा। ताश खेलने के डेक के माध्यम से अंगूठे। अंत में, जनता का मेरा डर शर्मिंदगी ने मेरी प्रतिस्पर्धी प्रवृत्ति को चकनाचूर कर दिया, और मैंने चश्मे को छोड़ दिया मेरे पैरों से फर्श। कमरे के सामने से, मुख्य मध्यस्थ, एक पूर्व समुद्री ड्रिल सार्जेंट, चिल्लाया, जाओ। मेरे जज ने उसकी स्टॉप वॉच क्लिक की, और मैंने शुरू किया जितनी जल्दी हो सके पैक के माध्यम से छीलना, एक बार में तीन कार्ड फ्लिक करना डेक के ऊपर और मेरे दाहिने हाथ में। मैं छवियों को संग्रहित कर रहा था। स्मृति महल मैं किसी और से बेहतर जानता था। वाशिंगटन में घर, डीसी, जिसमें मैं चार साल की उम्र से रहता था, वही घर जिसका मैं इस्तेमाल करता था सेंट्रल पार्क में रॉक परेड की टू do सूची को याद करने के लिए। सामने के दरवाजे पर मैं मेरे दोस्त लिज को एक सुअर को चीरते हुए देखा, दो दिलों के, दो हीरे के, तीन के दिल। अंदर ही अंदर इनक्रेडिबल हल्क ने एक स्थिर बाइक की सवारी की, जबकि एक जोड़ा बड़े आकार के नुकीले झुमके ने उसके कान के लोबों का वज़न कम किया। क्लब के तीन हीरे के साथ हुकुम के जैक के तल पर दर्पण के आगे सीढ़ियाँ, टेरी ब्रैडशॉ व्हील चेयर पर संतुलित सात दिल, नौ हीरे, आठ दिल और उसके ठीक पीछे एक बौना जॉकी सोम्ब्रेरो एक हवाई जहाज़ से छतरी के साथ पैराशूट सात हुकुम, आठ हीरे, चार क्लब, एक के माध्यम से आधा रास्ते। मॉरिस के ट्यूटनिक विलाप एक बार फिर मेरे कानों में घुस गया। चलना नहीं। मैंने सुन लिया वह चिल्लाता है, संभवतः किसी अन्य फोटोग्राफर पर। इस बार मैंने इसे टूटने नहीं दिया। मेरा ध्यान अपने भाई के बेडरूम में। मैंने अपने दोस्त बेन को पेशाब करते देखा था। बेनेडिक्ट एक्सवीआई की पोप खोपड़ी, दस हीरे, दो क्लब, छह डायमंड्स। जेरी सीनफेल्ड ने के हुड पर खून बह रहा था। दालान में लैम्बोर्गिनी पाँच दिल, हीरे का इक्का, दिल का जैक और मेरे माता पिता के बेडरूम के दरवाजे के नीचे। मैं खुद के साथ चाँद पर चल रहा हूँ। आइंस्टीन चार हुकुम, दिलों का राजा, तीन हीरे। गति कार्ड की कला गति के बीच सही संतुलन खोजने में है। जल्दी और विस्तृत चित्र बनाने। आप बस एक का पर्याप्त पकड़ना चाहते हैं। अपनी छवियों की एक झलक देखें ताकि बाद में उन्हें फिर से बनाया जा सके, बिना आवश्यकता से अधिक रंग बनाने में कीमती समय बर्बाद करना। जब मैं घड़ी को रोकने के लिए अपनी हथेलियों को वापस टेबल पर रख दें, मुझे पता था कि मैं एक हिट करूँगा उस संतुलन में मीठा स्थान, लेकिन मैं अभी तक नहीं जानता था कि कितना प्यारा है। मेरे सामने बैठे जज ने मुझे उस पर टाइम फ्लैश किया। स्टॉप वॉच।
एक मिनट और चालीस सेकंड। इतना ही नहीं से बेहतर था मैंने कभी भी अभ्यास में कुछ भी किया है। लेकिन मैंने यह भी तुरंत पहचान लिया कि यह एक मिनट और पचपन के पुराने संयुक्त राज्य के रिकॉर्ड को तोड़ देगा सेकंड। मैंने अपनी आँखें बंद कर ली, अपना सिर टेबल पर रख दिया, फुसफुसाया एन अपने आप को समाप्त करने के लिए, और इस तथ्य पर ध्यान देने के लिए एक सेकंड का समय लिया कि मेरे पास था संभवत। अभी अभी कुछ किया है हालाँकि की हालाँकि तुच्छ बेहतर की तुलना में यह पूरे संयुक्त राज्य अमेरिका में कभी किसी के द्वारा किया गया था अमेरिका। मैंने ऊपर देखा और जल्दी से मॉरिस स्टूल पर नज़र डाली, जो पथवाकर था उसका बकरा और उत्तेजित लग रहा था, और मुझे इसमें एक अनुचित संतुष्टि महसूस हुई, ऐसा लग रहा था कि उसे परेशानी हो रही है। फिर मैंने चेस्टर को देखा और मिल गया बेचैन। वह आत्मविश्वास से मुस्कुरा रहा था। वह नहीं होना चाहिए था। वह था दो मिनट और पंद्रह सेकंड में सुस्ती के साथ पूरा हुआ। अंतर्राष्ट्रीय मेमोरी सर्किट के मानकों के अनुसार, जहाँ तीस सेकंड सबसे अच्छा समय है, मेरा मिनट और चालीस सेकंड होता। मध्य माना जाता है इनमें से किसी के लिए पाँच मिनट के मील के बराबर गंभीर यूरोपीय, लेकिन हम यूरोप में नहीं थे। मेरे समय के शब्द के रूप में पूरे कमरे में यात्रा की। कैमरे और दर्शक मेरी मेज के चारों ओर इकट्ठा होना शुरू कर दिया। जज ने एक सेकंड निकाला, ताश खेलने के डेक को हटा दिया और उन्हें मेज के पार मेरी ओर धकेल दिया। मेरा काम अब बिना फेरबदल वाले पैक को पुनर्व्यवस्थित करना था ताकि मैं उस पैक से मेल खा सकूँ जो मैं चाहता हूँ। कंठस्थ मैंने बिना फेरबदल के डेक को मेज के पार फैला दिया, एक घड़ी सांस ली और एक बार फिर मेरे महल से गुजरा। मैं सभी छवियों को देख सकता था, दो को छोड़कर, ठीक वहीं पर बैठा हूँ जहाँ मैंने उन्हें छोड़ा था। उन्हें होना चाहिए था शॉवर में, टपकता गीला, लेकिन मैं जासूसी कर सकता था खाली बेज रंग की टाइलें। मैं इसे नहीं देख सकता, मैं अपने आप से फुसफुसाया। मैं इसे नहीं देख सकता। मैं भाग गया मेरी हर एक छवि जितनी तेज़ी से मैं कर सकता था। क्या मैं एक विशाल भूल गया था पैर की उंगलियों की जोड़ी? एक एस्कॉर्ट ने हुए एक फ्लॉप, पामेला एंडरसन का रैक, एनएस लकी चार्म्स लेप्रेचुन, पगड़ीधारी सिखों की फौज। नहीं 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 नहीं। मैंने अपनी तर्जनी से उन पत्तों को खिसकाना शुरू किया जो मुझे याद थे। मैं डेस्क के ऊपरी बाएँ कोने में मैंने अपने दोस्त लिज और उसके मृत सुअर को रखा। के पास उसे, हल्क अपनी बाइक पर और टेरी ब्रैडशॉ अपनी व्हीलचेयर के साथ के रूप में मेरे पाँच मिनट के रिकॉल टाइम पर घड़ी खत्म हो गई। मेरे पास तीन कार्ड रह गए अभी भी मेज पर। वे तीन कार्ड थे जो से गायब हो गए थे शावर, हीरे का राजा, चार दिलों का और सात क्लबों का। विपत्र एक बास्केटबॉल के साथ मैथुन करते हुए क्लिंटन। मैं इसे कैसे चूक सकता था? मैंने ताश के पत्तों के ढेर को जल्दी से एक चौकोर ढेर में साफ किया, उन्हें हिलाया वापस मेज के पार न्यायाधीश के पास, और मेरे कान की बाली और कान हटा दिए प्लग मैंने इसे नोच लिया था। मेरे मन में कोई संशय नहीं था।
एक टेलीविज़न कैमरे के चारों ओर चक्कर लगाने के लिए एक क्षण प्रतीक्षा करने के बाद एक बेहतर कोण के लिए जज ने एक एक करके ताश के पत्तों को पलटना शुरू किया, जबकि नाटकीय प्रभाव के लिए मैंने याद किए गए डेक के साथ भी ऐसा ही किया। दो दिल दो दिल, हीरे के दो, हीरे के दो, तीन दिल तीन दिल, कार्ड दर कार्ड, हर एक का मिलान हुआ। जब हम डेक के अंत तक पहुँचे, आई आखिरी कार्ड टेबल पर नीचे फेंक दिया और एक विस्तृत बेवकूफ़ के साथ देखा। मुस्कुराहट जो मैंने कोशिश की और बुझाने में असफल रहा। मैं मैं नया यूएस रिकॉर्ड धारक था गति कार्ड। मेरी मेज के चारों ओर जो भीड़ जमा थी, उसने तालियाँ बजाई ज़ोर से। एक व्यक्ति ने हूटिंग की। बेन प्रिमोर ने अपनी मुट्ठी पंप की। एक बारह साल बूढ़ा लड़का आगे बढ़ा, उसने मुझे एक पेन दिया और मेरा ऑटोग्राफ मांगा। जिन कारणों को कभी स्पष्ट नहीं किया गया था, उनके लिए यह निर्णय लिया गया था कि सुबह के पहले तीन मुकाबलों में तीन शीर्ष फिनिशरों को दिया जाएगा अलविदा, और कि अंतिम प्रारंभिक घटना में प्रतिस्पर्धा नहीं करना होगा। सुबह, कविता संख्या में मेरे कम स्कोर के बावजूद मेरा रिकॉर्ड कार्ड के साथ प्रदर्शन मुझे दूसरे स्थान पर छोड़ने के लिए पर्याप्त था। कुल मिलाकर मॉरिस से पीछे और आइसमैन चेस्टर से आगे। हम सभी थे सीधे क्वार्टर फाइनल में जा रहे हैं। हम तीनों ने प्रतियोगिता हॉल छोड़ दिया बेन प्रिडमोर के साथ और कॉनेडिसन कैफेटेरिया में चले गए, जहाँ हम एक ही मेज पर बैठकर सौहार्दपूर्ण और अधिकतर ऑन दोपहर का भोजन कर रहे थे। जब हम लौटे, हम तीनों को मंच पर राम ने शामिल किया। सैंतालीस वर्षीय पचास राज्य मैराथनर पॉल मेलर और सत्रह वर्षीय इरिन लुली, जिसने एक नया संयुक्त राज्य रिकॉर्ड बनाया था। दिन का उसका दूसरा रिकॉर्ड इन कविता कार्यक्रम, जब हम कमरे से बाहर थे। अब जबकि हम में से केवल छह ही बचे थे, प्रतियोगिता अपने स्थान पर स्थानांतरित हो गई। दूसरे चरण के लाभ के लिए नाटक को बढ़ाने के लिए डिज़ाइन किया गया टेलीविज़न कैमरे। निफ्टी तीन डी ग्राफिक्स अब एक स्क्रीन पर पेश किए गए थे कमरे के सामने, और मंच पर नाट्य प्रकाश डाला गया, जहाँ हमारे बैठने के लिए निर्देशक की छह लंबी कुर्सियाँ थीं, जिनमें से प्रत्येक पर एक लैपेल था, उस पर आराम करने वाला माइक्रोफोन। दोपहर की पहली घटना यादृच्छिक शब्द थी। एक ठेठ यादृच्छिक में एक विशिष्ट राष्ट्रीय चैंपियनशिप में शब्द घटना। प्रतियोगी करेंगे कि सूची से अधिक से अधिक शब्दों को याद करने के लिए 15 मिनट का समय दें चार सौ, फिर एक छोटा ब्रेक, और फिर 30 मिनट जितना लिखना है जैसा कि वे कागज़ की एक शीट पर क्रम में याद कर सकते थे। यह बिल्कुल नहीं है खेल दर्शक। यूएस चैंपियनशिप के लिए यह निर्णय लिया गया कि सब कुछ मंच पर होगा, इस उम्मीद के साथ कि यह घटना को कुछ उधार दे सकता है हाथ से मरोड़ने, पीड़ा देने वाली चीखें और अन्य काबू की हरकतों से स्पेलिंग बी को ऐसा सम्मोहक थिएटर बनाए। हम में से छह को अंदर जाना था एक वृत्त, एक एक करके, प्रत्येक सूची में अगले शब्द को बुलाता है जो हम चाहते हैं। कंठस्थ एक शब्द को याद करने वाले पहले दो मानसिक एथलीटों को खटखटाया जाएगा बाहर, सूची सरीसृप और जैसी ठोस संज्ञाओं और क्रियाओं का संग्रह थी ढूंढना, जो कल्पना करने में सबसे आसान है। कुछ कठिन से दया और अनुग्रह जैसे अमूर्त शब्दों की कल्पना करें, जबकि आपका उद्देश्य सामान्य यादृच्छिक शब्द घटना जितना संभव हो उतना याद रखना होगा, और शायद अपनी पैकिंग के लिए इसके बारे में थोड़ा लापरवाह हो मेमोरी पैलेस टू कैपेसिटी। और मैंने माना था कि के नियम यूएस चैंपियनशिप का मतलब था कि कम याद करने के लिए एक बुद्धिमान रणनीति थी। शब्द मैं केवल 120 के लिए गया था, लेकिन सुनिश्चित करें कि वे 100 प्रतिशत सही थे। हमें लगा कि मंच पर मौजूद अधिकांश लोग शायद याद रख सकते हैं मुझसे ज़्यादा शब्द, लेकिन यह भी कि कोई पागल होने वाला था और जितना वह संभाल सकता है उससे अधिक के लिए प्रयास करें। मैं वह आदमी नहीं होता। हमारे पंद्रह मिनट याद करने के बाद हम एक एक करके गए मंच पर सूची से अगले शब्द की घोषणा करते हुए, व्यंग्य, आइकन, शाम, लसो, पीड़ा। जब हम सत्ताईसवें पर पहुँचे शब्द, एरिन, जिसने उस सुबह किसी से भी अधिक कविता को याद किया था, भले कभी अमेरिकी मानसिक एथलीट, लड़खड़ा गए। शब्द सुन था हम सभी पाँचों को यह पता था, लेकिन किसी कारण से वह इसे नहीं देख सका। वह सिर हिलाते हुए वापस अपनी कुर्सी पर गिर पड़ी। नौ शब्द बाद में पॉल मेलर ने ऑपरेशन को ऑपरेट के लिए गलत समझा एक क्लासिक धोखेबाज त्रुटि। अधिकांश हम में से और विशेष रूप से एच डी के निर्माता, जो कि टेलीविज़न कर रहा था, शानदार कार्यवाहियों को दुर्घटना की भीषण लड़ाई के लिए तैयार किया गया था। कम से कम सौवां शब्द। यह समझना मुश्किल था कि घटना कैसे हो सकती है, इतनी जल्दी खत्म हो गए हैं। यहाँ तक कि कोई भी जिसने अभी अभी का सिद्धांत सीखा है, मेमोरी पैलेस आमतौर पर कम से कम 30 या 40 शब्दों को याद करने में सक्षम होता है। पहले प्रयास पर मुझे संदेह था कि एरिन और पॉल दोनों ने गलत निर्णय लिया था, मैदान के बाकी और आगे निकल गए, जिसका अर्थ था राम, चेस्टर, मॉरिस और मैं दूसरों की जबरदस्ती गलतियों के कारण अंतिम चार में पहुँच गया था। कौन मतलब मैं यूएस मेमोरी के फाइनल से एक चाय पार्टी दूर था। चैंपियनशिप ग्रीष्मकालीन पोशाक में एक लंबा श्यामला मंच पर चला गया और पेश किया खुद। हाय, मैं डायना मैरी एंडरसन हूँ। मेरा जन्म 22 दिसंबर एक हज़ार नौ सौ सड़सठ को हुआ था। इथाका, न्यूयॉर्क में चौदह हज़ार आठ सौ पचास। मेरा कार्य नंबर, लेकिन कृपया मुझे कॉल न करें वहाँ। नौ सौ उनतीस दो सौ चौवालीस छः हज़ार सात सौ पैंतीस है। विस्तार चौदह।
मेरे पास एक पालतू जानवर है और उसका नाम कर्म है और वह एक पीली प्रयोगशाला है। मेरे कुछ शौक हैं। फ़िल्में देखना, साइकिल चलाना और बुनाई। मेरी पसंदीदा कार एक हज़ार नौ सौ सत्ताईस मॉडल टी फोर्ड है। यह काला है। जब मैं खाता हूँ, मेरे पास पिज्जा और जेली बीन्स और पेपरमिंट स्टिक आइसक्रीम है। जब वह बोल रही थी, राम, चेस्टर, मॉरिस, और मैंने अपनी आँखें बंद कर ली थीं। हमारे स्मृति महलों में छवियों को उग्र रूप से चित्रित करना। डायना का जन्मदिन, बारह बाईस सड़सठ। एक नन बाईस को कुचलते हुए एक टन वज़न बारह बन गया क्योंकि उसने पी लिया था एक फ्रूट शेक सड़सठ जिसे मैंने एक फ्री स्टैंडिंग क्लॉटूथ बाथटब में रखा था मेरे विक्टोरियन महल का बाथरूम, उसके जन्मस्थान और जिप कोड के लिए। आई लिनन कोठरी में चला गया और एक राक्षस ट्रक टायर की कल्पना की चौदह इथाका के प्रसिद्ध घाटियों में से एक के कगार पर लुढ़कना और उतरना। दोस्तों की जोड़ी आठ सौ पचास चार और चाय पार्टी के मेहमान मंच पर दिखाई दिए और समान रूप से संपूर्ण आत्मकथाएँ पढ़ें। प्रतियोगिता को three strikes and you are out कहा गया, जिसका अर्थ था कि जानकारी के तीन टुकड़े भूलने वाले पहले दो प्रतियोगी होंगे सफाया। काम करने के लिए भूलने की अवस्था के लिए हमें कुछ मिनट देने के बाद इसका जादू, चाय पार्टी के पाँच मेहमान मंच पर वापस आए और शुरू हो गए हमें अपने बारे में पूछताछ। सबसे पहले हमसे का नाम पूछा गया सुनहरे बालों वाली युवती और बेसबॉल टोपी। पाँच में से चौथा मेहमान। पंक्ति के अंत में बैठे चेस्टर को यह पता था। सुसान लाना जोन्स। मॉरिस से उसके जन्म की तारीख के बारे में पूछताछ की गई, जो वह नहीं जानता था, और जिसने मुझे आश्चर्यचकित कर दिया कि क्या वह अपनी शुभ रात्रि के बारे में झांसा नहीं दे रहा था। नींद। मॉरिस के लिए एक हड़ताल। सौभाग्य से, मुझे उसका जन्मदिन पता था। मैंने इसे खींचा मेरे आधुनिकतावादी महल के घरे संगमरमर के सिंक से बाहर। यह 10 दिसंबर था, एक हज़ार नौ सौ पचहत्तर। राम अपने निवास स्थान को जानते थे। नॉर्थ मियामी बीच, फ्लोरिडा, तैंतीस हज़ार एक सौ अस्सी, लेकिन चेस्टर को अपना फ़ोन नंबर याद नहीं था। वन स्ट्राइक फॉर चेस्टर, और मॉरिस भी नहीं कर सकता था। मॉरिस के लिए दो हमले। कैमरा मुझ पर जूम इन किया, मेरे लिए दस अंकों प्लस एक स्टेशन को कॉल करने की प्रतीक्षा कर रहा था। मैं मैंने उसका फ़ोन नंबर याद रखने की कोशिश तक नहीं की। मैंने सीधे देखते हुए कहा, लेंस। मेरी रणनीति बाकी सब चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करने की थी और बस उम्मीद थी कि वे लंबी संख्या किसी और की समस्या होगी। वन स्ट्राइक फॉर जोश। खेल इस तरह से जारी रहा जब तक कि यह और इसके पास वापस नहीं आ गया, जो नहीं कर सका महिला के तीन शौक में से एक भी शौक के साथ आओ।
वास्तव में, वह हो सकता है कि जब वे पढ़ रहे हों तो झपकी भी ले रहे हों। बायोस उन्होंने तीन प्रहार किए। वह बाहर था। हम तीनों अन्य जीवनी विवरणों को लेकर मंच पर बने रहे कई और राउंड के लिए आगे और पीछे। आखिरकार यह चेस्टर वापस आ गया चाय पार्टी के मेहमानों में से किसी एक का काम फ़ोन नंबर सुनाना, जिसमें शामिल हैं क्षेत्र कोड और तीन अंकों का विस्तार। चेस्टर मुस्कराया और नीचे देखा। मुझे हमेशा फ़ोन क्यों मिलता है नंबर? क्या आप मेरे साथ मज़ाक कर रहे हैं? टोनी डॉटिनो ने कहा, यही वह तरीका है जिससे यह काम करता है। मंच के बाईं ओर एक मंच के पीछे, गेम शो होस्ट के रूप में अभिनय करते हुए, चलो, फ़ोन नंबर किसी को नहीं पता। आप एक नंबर गुरु हैं। चेस्टर, अगर मैं चेस्टर की कुर्सी पर बैठा होता तो मुझे यह भी नहीं पता होता। वह था गूँगा भाग्य की चेस्टर उस सीट पर समाप्त हो गया था और मैं नहीं। गूँगा भाग्य की उसने मुझसे पहले अपना तीसरा प्रहार किया, और गूँगा भाग्य की मैं अब अपने पर था यूएस मेमोरी चैंपियनशिप के फाइनल में जाने का रास्ता। अंतिम कार्यक्रम से पहले 10 मिनट के ठहराव की घोषणा की गई। डबल डेकर बस्ट, जिसमें राम और मैं प्रत्येक के पास पाँच मिनट होंगे ताश खेलने के वही दो डेक याद रखें। मॉरिस ने मुझे आई के रूप में पकड़ लिया, मंच से उतरे और अपना हाथ मेरे कंधे पर रख दिया। आप तो विजेता, उन्होंने क्लिप्ड अंग्रेज़ी में कहा। राम दो डेक नहीं कर सकते। यह है कुछ। मैंने उसे धन्यवाद दिया और भीड़ के माध्यम से अपना रास्ता बनाने की कोशिश की कमरे से बाहर निकलने के लिए। बेन ने सीढ़ियों के तल पर मुझे के साथ बधाई दी, फैली हुई हथेली कम पांच की प्रतीक्षा कर रही है। कार राम की सबसे खराब घटना है, उन्होंने उत्साह से कहा। आपको यह मिल गया है अब बैग। चलो, यार, तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो, यह पागल है। आपको बस इतना करना है कि आपने आज सुबह जो किया है उसका आधा है। कृपया ऐसा मत कहो। आप कुछ गंभीर बुरी नज़र को नीचे ला रहे हैं यहाँ। उन्होंने माफ़ी मांगी और राम को उनकी शुभकामनाएँ देने के लिए खोजने के लिए निकल पड़े। किनारे से केनी राइस ने अपना प्ले बाय प्ले विश्लेषण जारी रखा। हम यूएस नेशनल मेमोरी में निर्णायक क्षण के करीब हैं चैंपियनशिप। राम कोहली ने पिछले साल यह इवेंट जीता था। 25 साल कर सकते हैं वर्जीनिया के पुराने रिपीट को खींचते हैं। या यह नवागंतुक जोशुआ फायर होगा, एक इंटरनेट पत्रकार जिसने पहले इस घटना को कवर किया है। अब वह यहाँ है, इसे जीतने की कोशिश कर रहा है। यह आखिरी घटना, डबल डेकर बस्ट, एक दिमाग के खिलाफ है मन की लड़ाई। मुझे पता था, बुरे कर्म के बावजूद, कि बेन और मॉरिस सही थे। टक्कर मारना मुश्किल से पाँच मिनट में ताश के पत्तों का एक भी डेक याद कर सकता है। बहुत कम दो। पसीने से लथपथ रोशनी के तहत, एक टेलीविज़न के लेंस के साथ आँख से आँख मिलाना कैमरा। मुझे पता था कि मुझे बस इतना करना है कि वह चौक नहीं है।
और वह चांदी का हाथ है, सुनहरी नेल पॉलिश मेरी होगी। बैठने और कान में प्लग लगाने के बाद मैंने जो पहला काम किया, वह था दूसरे डेक को एक तरफ हटा दें। चूँकि मुझे केवल एक और याद करने की आवश्यकता थी राम की तुलना में कारण, मैंने तय किया कि मुझे पहले डेक को भी अच्छी तरह से पता चल जाएगा जैसा मैं कर सकता था। मैंने उन बावन कार्डों को देखते हुए पाँच मिनट बिताए बार बार केवल राम पर एक त्वरित नज़र डालने के लिए तोड़ना, जो था मेरे बगल की मेज पर बैठे। वह एक ही कार्ड पकड़े हुए था और किसी प्रकार के दुर्लभ कीट की तरह इसका अध्ययन करना। हे भगवान, उस आदमी के पास नहीं है एक मौका, मैंने सोचा। पाँच मिनट याद करने के बाद एक सिक्का उछालकर निर्धारित किया गया जो रिकॉर्ड के दौरान सबसे पहले जाएगा। राम ने पूंछ कहा, यह सिर था। यह अब करने के लिए था, मुझे चुनना है कि शुरू करना है या राम को। यह महत्वपूर्ण है। मैं फुसफुसाए, मेरे लैपेल द्वारा उठाए जाने के लिए काफ़ी जोर से माइक्रोफोन। मैंने अपनी आँखें बंद कर लीं और जितनी तेजी से चल सकता था चला गया। डेक यह देखने के लिए जांच कर रहा है कि क्या मेरे मेमोरी पैलेस स्थानों में कोई गैप तो नहीं है जहां किन्हीं कारणों से छवि अटकी नहीं थी, जैसा कि पहले हुआ था उस सुबह। अगर होते तो मैं चाहता था कि राम उन लोगों के लिए जवाबदेह हों कारण मैं नहीं। अंत में एक लंबे विराम के बाद मैंने अपनी आंखें खोली। मैं शुरू करूंगा। मैंने इसके बारे में एक सेकंड और सोचा। नहीं नहीं नहीं, रुकना। राम शुरू कर सकते हैं। यह शायद एक आखिरी मनोवैज्ञानिक खेल कौशल की तरह लग रहा था, लेकिन वास्तव में मुझे एहसास हुआ कि मुझे डेक में तैंतालीस कार्ड याद नहीं है। मैं यह सुनिश्चित करना चाहता था कि राम की जिम्मेदारी होगी। डॉटिनो, ठीक है राम, यह आपके लिए पहले कार्ड के लिए है। राम ने एक सेकंड के लिए अपनी उंगलियां घुमाई। दो हीरे। फिर मैं, दिलों की रानी, नौ क्लब, दिलों का राजा। राम ने छत की ओर देखा और वापस अपनी कुर्सी पर झुक गए। मैं देख सकता था कि वह अपना सिर हिला रहा था। कोई अजीब तरीका नहीं, मैंने सोचा। वह पीछे मुड़कर देखा। हीरों का राजा। अब मैं सिर हिला रहा था। मुझे पता था कि वह बाहर था। पांचवें कार्ड पर मैं आश्चर्य से राम की ओर देखा। उसने उड़ा दिया। वह हद पार कर गया। मॉरिस आगे की पंक्ति में बैठे, उसके माथे पर प्रहार किया। हमारे पास एक नया यूनाइटेड स्टेट्स मेमोरी चैंपियन है। मैं खड़ा नहीं हुआ। मुझे यकीन भी नहीं है कि मैंने एक मुस्कान का उल्लंघन किया है। एक मिनट पहले मैं बस जीतना चाहता था, पर अब मेरा पहला जज्बा खुशी नहीं था या राहत या आत्मबधाई। यह था, मुझे यह जानकर आश्चर्य हुआ, बस थकावट। मुझे लगा कि पिछली रात की नींद मेरे ऊपर धुल गई है।
और एक पल के लिए मेरे सिर को मेरे हाथों में दबा कर रखा। घर पर देख रहे लोग शायद मुझे लगा कि मैं भावनाओं से उबर गया हूँ। वास्तव में, मैं अभी भी अटका हुआ था मेरे स्मृति महल के अंदर, असंभव छवियों की दुनिया में तैरते हुए मैं जिस मंच पर बैठा था, उससे कुछ पल के लिए यह अधिक वास्तविक लग रहा था। मैं ऊपर देखा और देखा कि किट सची, दो स्तरीय ट्रॉफी के किनारे पर टिमटिमा रही है मंच। राम हाथ मिलाने के लिए मेरे पास पहुँचे और मेरे कान में फुसफुसाए, पांचवां कारण, यह क्या था? मैंने अपना हाथ गिरा दिया, उसकी ओर मुड़ा और वापस फुसफुसाया। पांचों, club, Dom D Louise, hula hooping, बेशक, उपसंहार, जोशुआ फ्लोर को बधाई। उसके पास वास्तव में लिखने के लिए एक कहानी होगी इस समय के बारे में, है न? Play by play man Kenny Rice की घोषणा की। वह यहाँ वास्तव में सिर्फ यह देखने के लिए आया था कि इसमें क्या लगेगा और वह घर जा रहा है। चैंपियन, ठीक है। एक धोखेबाज, जोशुआ के लिए बुरा नहीं है। HD net reporter Ron Crook ने कहा जो पोस्टगेम के लिए हाथ में माइक्रोफोन लेकर मंच पर चढ़ा था। साक्षात्कार, आप अंदर आए और इस घटना को दो बार कवर किया। कैसे महत्वपूर्ण क्या आपके इतने सफल होने और यूएस जीतने का वह अनुभव था? मेमोरी चैंपियनशिप आज। मुझे लगता है कि यह महत्वपूर्ण था, लेकिन मुझे लगता है कि मैंने आज तक जो अभ्यास किया है वह है शायद अधिक महत्वपूर्ण था, मैंने कहा। ठीक है, इसने आज आपके लिए भुगतान किया, निश्चित रूप से। आप दुनिया के रास्ते पर हैं चैंपियनशिप, वह बेतुका विचार मुझे हुआ भी नहीं था। आप वहां रहे हैं और एक पत्रकार के रूप में इसे कवर किया है। यह कैसा चल रहा है आपकी मदद? मैं हंसा। मेरे पास विश्व चैंपियनशिप में होने का कोई मौका नहीं है। ईमानदार, वे लोग ताश के पत्तों का एक डेक याद कर सकते हैं, जैसे तीस सेकंड, वे मूल रूप से अलौकिक हैं। मुझे यकीन है कि आप संयुक्त राज्य अमेरिका को गौरवान्वित करेंगे। हम सब आप पर भरोसा कर रहे हैं। आप जानते हैं, यदि आप सुपर बाउल जीतते हैं, तो आप कहते हैं, मैं डिज्नीलैंड जा रहा हूँ। इफ़ आप यूएस मेमोरी चैंपियनशिप जीतते हैं, आप कहते हैं। उसने मेरे चेहरे पर माइक्रोफोन लगा दिया। मुझे जवाब देना था कि मैं कुआलालंपुर जा रहा था, मुझे लगता है, या शायद मैं कहने वाला था डिज्नीलैंड। मैं उलझन में था और बहुत बहुत थका हुआ, और कैमरे थे रोलिंग घूम। मुझे नहीं पता, मैंने कहा। मैं घाटे में था। मुझे लगता है कि मैं घर जा रहा हूँ। जैसे ही मैं पोडियम से उतरा, मैंने निकटतम पे फोन से एक को फोन किया। यह ऑस्ट्रेलिया में मध्य सुबह था और वह के आउटफील्ड में खड़ा था क्रिकेट पिच, आकर्षक, उन्होंने कहा, प्रायोगिक दर्शन में।
एंड इट्स जोश, क्या तुम जीते? उसके मुँह से शब्द ऐसे निकले जैसे वह इंतज़ार कर रहा हो मेरी कॉल के लिए सारी सुबह। मैं जीता। उसने एक दहाड़ लगाई। क्या शानदार तख्तापलट है। अच्छा किया, यार, अच्छा किया। आप जानते हैं इसका क्या मतलब है, है ना? अब आप इसके निर्विवाद स्वामी हैं अमेरिका के दिमाग। अगली सुबह, जिज्ञासा से बाहर, मैं मेमोरी सर्किट के ऑनलाइन गया बुलेटिन बोर्ड यह देखने के लिए कि क्या प्रतियोगिता से पूर्ण स्कोर किया गया था अभी तक पोस्ट किया गया है, और क्या, यदि कुछ भी हो, तो यूरोपीय लोगों को एक नौसिखिए के बारे में क्या कहना था अमेरिकी क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। बिन पहले ही एक चौदह लिख चुका था चैंपियनशिप पर पेज रिपोर्ट। अंतिम खंड में कुछ शब्द शामिल थे नए चैंपियन पर। मैं उनके प्रदर्शन से प्रभावित था, यह देखते हुए वह कितने कम समय से प्रशिक्षण ले रहा है, और मुझे लगता है कि वह सिर्फ व्यक्ति हो सकता है जो अमेरिकी स्मृति प्रतियोगिताओं को नई ऊंचाइयों पर ले जाता है। बिन ने लिखा। उसने अपनी तकनीक के यूरोपीय लोगों से सीखी है। वह रहा है यहाँ पर प्रतियोगिताएँ, और वह दूसरों की तरह निम्न द्वारा प्रतिबंधित नहीं है। अमेरिका में इसे बड़ा बनाने के लिए आवश्यक मानक। उसके पास एक वास्तविक है खेल के लिए जुनून, और मुझे लगता है कि वह सिर्फ एक भव्य नहीं बन सकता है मास्टर, लेकिन शायद स्मृति के शीर्ष सोपान में आने वाले पहले अमेरिकी प्रतियोगी। और जब वह ऐसा करेगा तो निस्संदेह उसके देशवासी उठ खड़े होंगे उसके साथ रहने के लिए। खेल दूसरों को प्रेरित करने के लिए केवल एक व्यक्ति की आवश्यकता होती है। इसलिए मैं लगता है कि अमेरिका में स्मृति के लिए भविष्य उज्जवल दिखता है। यूएस मेमोरी चैंपियन नाबालिग निकला, ठीक है, बहुत मामूली प्रसिद्ध व्यक्ति। अचानक एलेन डीजेनरेस मुझसे बात करना चाहते थे और गुड मॉर्निंग अमेरिका और टुडे शो यह पूछने के लिए बुला रहे थे कि क्या मैं हवा में ताश के पत्तों का एक डेक याद रखें। ESPN जानना चाहता था कि क्या मैं सीखूँगा उनके सुबह के शो में से एक के लिए एनसीएए टूर्नामेंट ब्रैकेट। सब लोग बंदर को अपनी चालें करते देखना चाहता था। मेरे न्यू फाउंड स्टारडम का सबसे बड़ा झटका या हारे हुए पर निर्भर करता है आपका दृष्टिकोण। मुझे लगता है यह था कि मैं अब आधिकारिक प्रतिनिधि था दुनिया में संयुक्त राज्य अमेरिका के सभी 300 मिलियन नागरिकों में से मेमोरी चैंपियनशिप। यह ऐसी स्थिति नहीं थी जिसकी मैंने कभी उम्मीद की थी। मैं मेरे प्रशिक्षण के दौरान कभी भी मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ कि मैं कर सकता हूँ किसी दिन एन कुक, बिन प्रिमोर और की पसंद के साथ आमने सामने जाएँ गुंथर कार्स्टन, जिन सुपरस्टार्स के बारे में मैंने शुरुआत में लिखने का फैसला किया था, सभी में मेरे प्रशिक्षण के घंटे, मैंने शायद ही कभी अपने अभ्यास स्कोर की तुलना करने के बारे में सोचा हो उन लोगों के मैं एक बियर लीग सॉफ्टबॉल सही क्षेत्र रक्षक था। वे न्यूयॉर्क थे यांकीज जब मैं अगस्त के अंत में लंदन में दिखा चैंपियनशिप मलेशिया से अंतिम समय में ले जाया गया था, मैं अपने ईयरमफ्स साथ लाया, जिसे मैंने कैप्टन अमेरिका के सितारों और पट्टियों से चित्रित किया था। चौदह डेक ताश खेलने के बारे में मैं घंटे कार्ड कार्यक्रम में याद करने की कोशिश करूँगा, और एक टीम यूएसए टी शर्ट। मेरी सिद्धांत महत्वाकांक्षा बस शर्मिंदा करने की नहीं थी मैं या मेरा देश। मैंने खुद को दो माध्यमिक लक्ष्य भी निर्धारित किए। में समाप्त करने के लिए सैंतीस व्यक्ति क्षेत्र के शीर्ष दस और ग्रैंड मास्टर की उपाधि अर्जित करने के लिए स्मृति का। जैसा कि यह निकला, दोनों लक्ष्य मेरी पहुँच से बाहर थे। अधिकारी के रूप में पृथ्वी पर सबसे बड़ी महाशक्ति का प्रतिनिधि, मुझे यह कहने में डर लगता है कि मैंने दिया दुनिया अमेरिका की सामूहिक स्मृति की पूरी तरह से औसत दर्जे की छाप है। हालाँकि मैंने एक घंटे में ताश के पत्तों के एक सम्मानजनक साढ़े और एक सीखे ग्रैंड मास्टर मानक से आधा एक छोटा घंटे की संख्या में मेरा स्कोर एक अपमानजनक 380 अंक ग्रैंड मास्टर से छह सौ बीस कम था। मैंने प्रबंधन किया नाम और चेहरों में दिखा तीसरा स्थान। एक उपलब्धि मैंने गढ़ी इस तथ्य के लिए कि हमें याद रखने के लिए नामों का पैकेट दिया गया था जातीय मानिकर्स के सत्य संयुक्त राष्ट्र। चूँकि मैं सबसे से आया हूँ दुनिया में बहुसांस्कृतिक देश, उनमें से कुछ मेरे लिए अपरिचित थे। कुल मिलाकर मैं सैंतीस प्रतियोगियों में से तेरहवें स्थान पर रहा, लगभग हर जर्मन, ऑस्ट्रियाई और ब्रिटेन के पीछे, लेकिन मुझे खुशी है कहते हैं फ्रांसीसी आदमी और पूरी चीनी टीम से आगे। चैंपियनशिप के आखिरी दोपहर में ईड मुझे एक तरफ ले गया और कहा, मुझे मेरी अच्छी याददाश्त और उत्कृष्ट चरित्र की मान्यता में आई उस रात के एल सेवन में चुनाव की पेशकश की जाएगी, बशर्ते मैं पास कर सकूँ गुप्त समाज की पवित्र दीक्षा अनुष्ठान। यह इशारा मेरी अमेरिकी चैंपियनशिप ट्रॉफी से भी ज्यादा स्मृति सर्किट की दुनिया में सच्ची उपलब्धि का संकेत दिया। मैं जानता था कि तीन बार के विश्व चैंपियन एंडी बेल की पेशकश कभी नहीं की गई थी के एल सेवन में सदस्यता। दुनिया के तीन दर्जन में से किसी के पास भी बहुमत नहीं था स्मृति के महान स्वामी। उस वर्ष एकमात्र अन्य प्रेरक होना था जो आचिम थेलर, एक मिलनसार सत्रह वर्षीय ऑस्ट्रियाई, और वह केवल था लगातार दो विश्व में तीसरे स्थान पर रहने के बाद क्लब में आमंत्रित किया गया चैंपियनशिप। के एल सेवन के सदस्यता प्रस्ताव ने मेरे पूरे सफर को पूरा कर दिया। एक तरह से मैं कभी अनुमान नहीं लगा सकता था जब मैंने पहली बार एक के रूप में सेट किया था प्रतिस्पर्धी यादगारों की विचित्र संस्कृति को क्रॉनिकल करने की उम्मीद करने वाले बाहरी व्यक्ति। अब मैं सचमुच आधिकारिक तौर पर उनमें से एक बन जाऊँगा। बाद में उस शाम युवा जर्मन कानून के छात्र क्लेमेंस मेयर के बाद विश्व खिताब को लपेटा और पुरस्कार समारोह के बाद जिस पर हमें मेरे तीसरे स्थान के लिए कांस्य पदक मेरे गले में रखा गया था, नाम और चेहरे की घटना, संपूर्ण मेमोरी सर्किट।
के लिए इकट्ठा हुआ सिम्पसन इन the Strand, भव्य पुराने रेस्तरां में जश्न मनाने वाला रात्रि भोज जहां 19वीं सदी के लंदन के महानतम शतरंज खिलाड़ी हुआ करते थे इकट्ठा, और जहां अब तक के सबसे प्रसिद्ध शतरंज मैचों में से एक एक हज़ार आठ सौ इक्यावन का अमर खेल एडोल्फ एंडरसन और लियोनेल द्वारा खेला गया था के सेरिट्ज़की। के एल सेवन के कई सदस्य मिठाई से पहले डकआउट हो गए और चार्टर सदस्य गुंथर कार्स्टन के होटल की लॉबी में एकत्र हुए सड़क। जिन्होंने अपने चारों ओर दो रजत पदक पहनकर पूरे शहर की यात्रा की थी, ने एक घंटे कार्ड इवेंट में उनके 16 डेक और लगातार एक सौ तैंतीस के लिए बोली जाने वाली संख्याओं में अंक मेरे बगल में एक चमड़े की कुर्सी पर बैठ गया। ए के नीचे बड़ी नक्काशीदार पत्थर की चिमनी। मुझे इसे आपके लिए रखने दो, उन्होंने कहा। क्रम में हमारे रैंक में शामिल होने के लिए आपको निम्नलिखित तीन कार्यों को पूरा करना होगा। पाँच मिनट के भीतर आपको दो बियर पीनी होगी, उनतालीस याद रखना अंक और तीन महिलाओं को चूम। क्या आप अपने सामने के कार्य को समझते हैं? मैं करता हूँ। गंथर एक स्किन टाइट अंडरशर्ट में मेरे पीछे पीछे दौड़ा। यह उल्लेखनीय रूप से करने योग्य है। जोश, ईर ने अपनी घड़ी को अपने से हटाते हुए कहा कलाई। हम आपको यह तय करने के लिए एक मिनट की तैयारी का समय देने जा रहे हैं कि क्या आप याद करने से पहले या याद करते समय बियर को कम करना चाहते हैं। लेकिन एक सावधान कहानी के तौर पर मैं आपको बता दूं कि एक बार किसी ने ऐसा करने की कोशिश की थी, उनतालीस अंक याद करें और फिर तुरंत दो प्रिंट पिया याद करने से पहले, और वह अभी तक के एल सेवन का सदस्य नहीं है। उसने नीचे देखा उसकी घड़ी। किसी भी तरह जब मैं कहता हूँ कि जाओ तो घड़ी टिकने लगती है। मानसिक एथलीटों में से एक, जो के एल सेवन में नहीं था लेकिन जिसने टैग किया था प्रेरण समारोह के साथ, पीठ पर उनतालीस अंक लिखे हुए थे एक व्यवसाय कार्ड का। एक चिल्लाया, जाओ, और मैंने अपने हाथों को अपने चारों ओर लपेट लिया, कान अस्थाई मफ के रूप में, और याद करना शुरू कर दिया। सात, नौ, तीन, आठ, दो, छह। मैंने हर छठे अंक के बीच बियर का एक बड़ा घूंट लिया। जैसे ही मैंने समाप्त किया अंतिम दो अंकों की एक छवि नक्काशी करते हुए, ईर ने कहा, समय, और छीन लिया मेरे हाथ से नंबर निकल गए। मैंने अपने हाथों से अपना सिर उठा लिया और अंकों को आसानी से सूचीबद्ध करना शुरू कर दिया। लेकिन जब मैं अपने स्मृति महल के अंतिम ठिकाने पर पहुंचा तो मुझे मेरी छवि मिली। अंतिम दो अंक वाष्पित हो गए थे। मैं हर संभव अंक के माध्यम से भाग गया से निन्यानवे तक संयोजन, लेकिन उनमें से कोई भी फिट नहीं है। मैंने अपनी आंखें खोली और इशारा करने के लिए कहा। सन्नाटा छा गया। मैंने इसे नहीं बनाया, है ना? नहीं, मुझे क्षमा करें, सैंतालीस अंक पर्याप्त नहीं होंगे। एक गंभीरता से क्लब के एकत्रित सदस्यों को सुनाया। वह वापस मुड़ गया, मुझे संबोधित करो। मैं वास्तव में माफी चाहता हूँ।
चिंता मत करो, मैंने इसे पहली बार भी नहीं बनाया, गुंथर ने कहा, थपथपाते हुए मुझे कंधे पर। क्या इसका मतलब यह है कि मैं के एल सेवन में नहीं हूँ? ईद ने अपने होठों को कसकर सिर हिलाया। उनकी प्रतिक्रिया आश्चर्यजनक थी, कठोर नहीं। जोश, तुम नहीं। कृपया ईद, क्या आप कुछ नहीं कर सकते? मैंने याचना की। मुझे डर है कि दोस्ती के एल सेवन व्यवसाय के रास्ते में आ रही है। यदि आप चाहते हैं हमारे क्लब के सदस्य बने, आपको फिर से शुरुआत करनी होगी, वह वेट्रेस के लिए कहा। मेरा विश्वास करो, यह पाने के लिए बहुत अधिक प्रभावशाली है कि एल सेवन में जितनी दूर शाम को तुम जाओगे। उनतालीस अंकों की एक नई तालिका तैयार की गई और दो और पिन किए गए डाला। इस बार चमत्कारिक रूप से मेरी छवियां उतनी ही स्पष्ट थीं जितनी मैं हूं। पूरे सप्ताहांत बनाया और दो बार अश्लील के रूप में। और मेरे पहले दौर के विपरीत, मैं यहाँ तक कि मेरे पास अपने महल में एक अतिरिक्त सैर करने के लिए भी पर्याप्त खाली समय था। जब ईद ने समय बुलाया तो मैंने अपनी आंखें बंद कर ली और उनतालीस अंकों को इस रूप में पढ़ लिया। आत्मविश्वास से मानो मैं पूरे दिन उनका अभ्यास कर रहा था। ईद खड़ा हुआ और मुझे एक उच्च पांच और गले लगाया, लेकिन गुंथर, जो था अब तक मेरी तरह काफी नशे में, शांत नहीं हुआ था। उन्होंने एक आखिरी पर जोर दिया इससे पहले कि मैं आधिकारिक तौर पर के एल सेवन में शामिल हो पाता। तुम अब भी चुंबन चाहिए एक अजीब महिला के घुटने का तीन गुना, उन्होंने कहा। एक घुटना, तीन बार। अब आप हमारे जैसे ही नियम बना रहे हैं, जाओ, मैंने विरोध किया। ऐसा ही है, उन्होंने कहा। उसने मुझे हाथ से पकड़ लिया और बार के बगल वाले कमरे में खींच लिया, जहां उन्होंने मध्यम आयु वर्ग की आयरिश महिलाओं की एक जोड़ी को स्थिति समझाने की कोशिश की जो चुपचाप शराब के गिलास का आनंद ले रहे थे। मुझे एक को बताना याद आ रहा है, उनमें से चिंता न करें कि स्थिति के बारे में कुछ भी अजीब नहीं था। हम स्मृति चैंपियन थे और यह वास्तव में उसके लिए काफी सम्मान की बात थी। घुटना। मुझे यह भी याद आ रहा है कि तर्क की वह पंक्ति काम नहीं कर रही है, लेकिन गुंथर कुछ और भी प्रेरक के साथ आ रहा है। किसी तरह मैं समाप्त हो गया। एक घुटना किसी गरीब महिला के नंगे घुटना टेकने के बाद तीन चोच देता है। उसके बाद जिस पर गुंथर ने मेरा हाथ हवा में लहराया और घोषणा की कि मैं मिल गया हूँ, हर चुनौती, हर परीक्षा पास की और दुनिया के में प्रवेश के योग्य मानसिक एथलीटों का सबसे सम्मानित संगठन, हमारे महान में आपका स्वागत है, क्लब के एल सेवन, वह चिल्लाया। उस शाम के बाकी दिनों की मेरी यादें बिखरी हुई हैं। मुझे बैठना याद है एक सोफे पर टोनी भोजन के साथ और बार बार उसे बता रहा था कि वह था यार, जबकि इनको उसके कंधे पर झपकाते हुए। मुझे बेनी याद है मजा करते हुए कि वेट्रेस ने सोचा होगा कि हम सब अजीबोगरीब झुंड हैं। मैं याद रखें कि एड ने मुझे बताया था कि हमारी दोस्ती महाकाव्य है।
उस रात से मेरे रिपोर्टर की नोटबुक को देखते हुए धीरे धीरे मेरी मानसिक स्थिति में गिरावट स्पष्ट है। शाम के समय मेरी लिखावट पूरे पृष्ठ पर बिखरने लगती है। आज बमुश्किल पठनीय है, हालाँकि एक पृष्ठ पर्याप्त स्पष्ट है। पवित्र बकवास, मैं के एल सेवन में हूँ और मुझे लगता है कि मैं महिलाओं के बाथरूम में हूँ। मेरी नोटबुक के आमने सामने के पन्ने पर अचानक से लिखावट आ गई, फिर से शुद्ध हो जाता है और तीसरे व्यक्ति में परिवर्तित हो जाता है। मैं बन गया था लिखने के लिए बहुत नशे में था और किसी भी मामले में बहुत मजा आ रहा था। मैंने दे दिया मेरी नोटबुक को निकटतम शांत व्यक्ति के पास भेज दिया और उसे कोशिश करने के लिए कहा उद्देश्यपूर्ण होना। यह दिखावा करने का कोई मतलब नहीं था कि मैं अभी भी एक पत्रकार था। अपनी याददाश्त को बेहतर बनाने की कोशिश में एक साल का बेहतर समय बिताने के बाद मैं एक और डेढ़ दिन बिताने के लिए फ्लोरिडा स्टेट यूनिवर्सिटी लौट आए। एंडर्स एरिक्सन और उनके स्नातक छात्रों ट्रेस और कैटी द्वारा पुनः परीक्षण किया गया वही तंग कार्यालय जहां लगभग एक साल पहले मैं एक शीर्ष से गुजरा था। मेरी स्मृति के नीचे से नीचे की परीक्षा। ट्रेस के साथ एक बार फिर से देख रहे हैं मेरा कंधा और एक सिर पर लगा हुआ माइक्रोफोन एक बार फिर पहले झूल रहा है। मेरे मुंह मैंने परीक्षणों की एक ही बैटरी, साथ ही साथ कुछ नए भी लिए वाले। तो क्या मैंने अपनी याददाश्त में सुधार किया था? हर वस्तुनिष्ठ उपाय से मेरे पास था कुछ सुधार किया। मेरा अंक अवधि, स्वर्ण मानक जिसके द्वारा कार्य किया जा रहा है, स्मृति को मापा जाता है, नौ से अठारह तक दोगुनी हो गई थी। के साथ तुलना लगभग एक साल पहले मेरे परीक्षण, मैं कविता की और पंक्तियों को याद कर सकता था और अधिक लोगों के नाम, यादृच्छिक जानकारी के अधिक टुकड़े मेरे रास्ते में आ गए। और विश्व चैंपियनशिप के कुछ रात बाद मैं रात के खाने के लिए बाहर गया। कुछ दोस्त सबवे को घर ले गए और केवल उसी रूप में याद किया जैसा मैं था अपने माता पिता के घर के दरवाजे पर चलते हुए कि मैं रात के खाने के लिए कार चलाऊंगा। मैं बस यह नहीं भूला था कि मैंने इसे कहाँ पार्क किया है। मैं भूल गया था कि मेरे पास था। वह विरोधाभास था। सभी मेमोरी स्टंट के लिए अब मैं प्रदर्शन कर सकता था। आई अभी भी उसी पुरानी घटिया स्मृति के साथ अटका हुआ था जिसने कार की चाबियों को खो दिया था और कारें। यहाँ तक कि जब मैंने अपनी याद करने की शक्तियों का बहुत विस्तार किया था, एक प्रकार की संरचित जानकारी जिसे स्मृति में समेटा जा सकता है। मल मैं अपने रोजमर्रा के जीवन में ज्यादातर चीजें याद रखना चाहता था, तथ्य या आंकड़े या कविता या ताश या द्वयाधारी अंक नहीं। हाँ, मुझसे हो सकता था कॉकटेल पार्टी में दर्जनों लोगों के नाम याद रखें, और वह था निश्चित रूप से उपयोगी। और आप मुझे अंग्रेजी सम्राटों का एक वंश वृक्ष दे सकते हैं, या इंटीरियर के अमेरिकी सचिवों की शर्तें, या प्रत्येक की तिथियां द्वितीय विश्व युद्ध में बड़ी लड़ाई, और मैं उस जानकारी को अपेक्षाकृत तेज़ी से सीख सकता था, और यहाँ तक कि कुछ देर के लिए इसे पकड़ कर रखें। यह हुनर एक देवता होता उच्च विद्यालय में, लेकिन जीवन बेहतर या बदतर के लिए कभी कभार ही मिलता है उच्च विद्यालय, जबकि मेरे अंकों की अवधि दोगुनी हो सकती है। क्या वास्तव में यह कहा जा सकता है कि माई काम करने की याददाश्त दोगुनी अच्छी थी, जब मैंने अपनी शुरुआत की थी प्रशिक्षण? काश मैं कह सकता था कि यह था, लेकिन सच्चाई यह है कि ऐसा नहीं था। जब पूछा गया यादृच्छिक इंक ब्लॉक्स की एक श्रृंखला या रंग की एक श्रृंखला के क्रम को याद करें स्विच या मेरे माता पिता के खाने के द्वार की निकासी, मैं नहीं था औसत से बेहतर। मेरी काम करने की याददाश्त अभी भी उसी तक सीमित थी जादुई संख्या सात जो बाकी सभी को विवश करती है। किसी तरह का ऐसी जानकारी जिसे बड़े करीने से एक छवि में परिवर्तित नहीं किया जा सका और गिरा दिया गया एक स्मृति महल में रखना मेरे लिए हमेशा की तरह कठिन था गया। मैंने अपनी मेमोरी के सॉफ्टवेयर को अपग्रेड किया था, लेकिन मेरा हार्डवेयर ऐसा लग रहा था मौलिक रूप से अपरिवर्तित रहे हैं। और फिर भी स्पष्ट रूप से मैं बदल गया था, या कम से कम मैंने अपने बारे में कैसा सोचा था। बदला हुआ। सबसे महत्वपूर्ण सबक जो मैंने अपने वर्ष से लिया था प्रतिस्पर्धी मेमोरी सर्किट दिल से कविता सीखने का रहस्य नहीं था, बल्कि कुछ और अधिक वैश्विक और एक तरह से कहीं अधिक होने की संभावना है मेरे जीवन में सेवा। मेरे अनुभव ने पुराने उस अभ्यास को देखा था परिपूर्ण बनाता है, लेकिन केवल अगर यह सही तरह का एकाग्र, आत्मजागरूक है, विचारपूर्वक अभ्यास। मैंने पहली बार सीखा है कि फोकस, प्रेरणा और सबसे बढ़कर समय दिमाग को असाधारण चीजें करने के लिए प्रशिक्षित किया जा सकता है। इसे एक जबरदस्त सशक्त खोज थी। इसने मुझे खुद से पूछा, व्हाट और क्या मैं करने में सक्षम था अगर केवल मैंने सही दृष्टिकोण का इस्तेमाल किया। एक बार जब हमारा परीक्षण समाप्त हो गया तो मैंने एरिक्सन से पूछा कि क्या उसने सोचा जो कोई भी उतना ही समय लगाता जितना मैंने किया वह सुधार कर सकता था उसकी स्मृति उस हद तक जो मेरे पास थी। मुझे लगता है कि केवल एक डेटा बिंदु के साथ, हम नहीं जानते, उन्होंने मुझे बताया। लेकिन यह बात है आपके द्वारा की गई प्रतिबद्धता को पूरा करने के लिए किसी के लिए दुर्लभ, और मुझे लगता है चुनौती लेने की आपकी इच्छा आपको अलग बना सकती है। तुम हो स्पष्ट रूप से एक यादृच्छिक व्यक्ति नहीं है, लेकिन दूसरी ओर मुझे यकीन नहीं है कि वहाँ है आपने जिस तरह से सुधार किया है वह पूरी तरह से किस सीमा से बाहर है। एक प्रेरित कॉलेज का छात्र कर सकता है। जब मैंने इस यात्रा की शुरुआत की तो मैं अपने पत्रकार की नोटबुक के साथ खड़ा था कॉन एडिसन सभागार के पीछे एक साल से अधिक समय पहले।
मैंने नहीं किया पता है कि यह कहाँ ले जाएगा, यह मेरे जीवन को कैसे संभालेगा, या कैसे यह अंततः मुझे बदल देगा। लेकिन याद करने का तरीका सीखने के बाद कविता और संख्याएँ, कार्ड और आत्मकथाएँ, मुझे विश्वास है कि अधिक याद रखना कई महीनों का केवल सबसे स्पष्ट लाभ है। आई मेरी याददाश्त को प्रशिक्षित करने में बिताया। मैंने वास्तव में अपने मस्तिष्क को क्या करने के लिए प्रशिक्षित किया था, जैसे जितना याद रखना है, उतना ही अधिक सचेत रहना है, और उस पर ध्यान देना है मेरे आसपास की दुनिया। याद तभी हो सकती है जब आप लेने का फैसला करें सूचना। सिनेस्टेटिस और काल्पनिक फिल्म्स को खराब करने वाली समस्या थी उन विवरणों के बीच अंतर करने में असमर्थता जो भुगतान करने योग्य थे उन पर ध्यान दें और जो नहीं थे। उनकी बाध्यकारी याद थी स्पष्ट रूप से पैथोलॉजिकल, लेकिन मैं मदद नहीं कर सकता, लेकिन कल्पना कर सकता हूँ कि उनका अनुभव दुनिया भी विकृत रूप से समृद्ध थी। कोई नहीं चाहेगा कि उनका हर तुच्छता ने ध्यान खींचा, लेकिन इसके लिए कुछ कहा जाना है न केवल दुनिया से गुजरने का मूल्य, बल्कि कुछ बनाने का भी इसे पकड़ने का प्रयास यदि केवल इसलिए कि इसे पकड़ने की कोशिश में कोई इसमें हो जाता है। ध्यान देने और सराहना करने की आदत। मैं स्वीकार करता हूँ कि मैं कभी भी स्मृति महलों को भरने में सक्षम नहीं था। मेरे डिक्टाफोन और नोटबुक को बाहर फेंकने में सहज महसूस करने के लिए उड़ान भरें। और के रूप में कोई व्यक्ति जिसकी नौकरी के लिए बहुत कुछ जानने की आवश्यकता है। मेरा पढ़ना आदतों का अभ्यास करने में सक्षम होने के लिए आवश्यक रूप से बहुत व्यापक है। कभी भी घन पढ़ना और याद रखना की एक प्रचार करता है। मगर मैं स्मृति तकनीकों का उपयोग करके कुछ कविताओं को दिल से लगाया। मैं अभी भी जे अल्फ्रेड के प्रेम गीत से अधिक समय तक साहित्य का काम नहीं किया है। प्रूफ रॉक। यहाँ तक कि एक बार मैं उस बिंदु पर पहुँच गया जहाँ मैं गिलहरी कर सकता था स्मृति महलों में एक मिनट में तीस से अधिक अंक। मैं अभी भी केवल छिटपुट रूप से मैं वास्तव में उन लोगों के फ़ोन नंबर याद रखने के लिए तकनीकों का इस्तेमाल करता हूँ जो मैं वास्तव में करता हूँ, फ़ोन करना चाहता था। मैंने पाया कि उन्हें अपने सेल में पंच करना बहुत आसान था फ़ोन। कभी भी मैं खरीदारी की सूचियाँ, दिशा निर्देश या टू do सूचियाँ याद कर लेता हूँ, लेकिन केवल दुर्लभ परिस्थितियों में जब जोत के लिए पेन उपलब्ध नहीं था वे नीचे। ऐसा नहीं है कि तकनीक काम नहीं आई। मैं इस बात का सबूत चल रहा हूँ कि वे करते हैं। ऐसा है कि वास्तविक दुनिया में उनका उपयोग करने के लिए अवसर खोजना बहुत कठिन है जिसमें कागज, कंप्यूटर, सेल फोन और पोस्ट इसका कार्य संभाल सकता है मेरे लिए याद कर रहा है। तो बाहरी युग में किसी की स्मृति में निवेश करने की जहमत क्यों उठाई जाए यादें।
मैं जो सबसे अच्छा उत्तर दे सकता हूँ वह वह है जो मुझे अनजाने में मिला है एपी से, जिसकी याददाश्त इतनी पूरी तरह से खो गई थी कि वह नहीं कर सकता था खुद को समय या स्थान में या अन्य लोगों के सापेक्ष रखें। वह है, हम कैसे दुनिया को समझते हैं और हम इसमें कैसे कार्य करते हैं, हम कैसे और क्या के उत्पाद हैं याद करना। हम सब अपनी यादों के आकार की आदतों का एक बंडल मात्र हैं, और जिस हद तक हम अपने जीवन को नियंत्रित करते हैं, हम उन्हें धीरे धीरे बदल कर करते हैं आदतें, यानी हमारी याददाश्त का नेटवर्क। कोई स्थायी मजाक नहीं, आविष्कार, अंतर्दृष्टि या कला का काम कभी बाहरी स्मृति द्वारा निर्मित किया गया था। अभी नहीं, कम से कम दुनिया में हास्य खोजने, संबंध बनाने की हमारी क्षमता पहले की असंबद्ध धारणाओं के बीच नए विचार बनाने के लिए, साझा करने के लिए एक सामान्य संस्कृति, ये सभी अनिवार्य रूप से मानवीय कार्य स्मृति पर निर्भर करते हैं। अब पहले से कहीं अधिक, क्योंकि हमारी संस्कृति में स्मृति की भूमिका तेजी से मिटती जा रही है, पहले से कहीं अधिक गति, हमें याद रखने की अपनी क्षमता को विकसित करने की आवश्यकता है। हमारी यादें हमें बनाती हैं कि हम कौन हैं। वे हमारे मूल्यों की सीट हैं और हमारे चरित्र का स्रोत। यह देखने के लिए प्रतिस्पर्धा करना कि कौन अधिक पृष्ठों को याद कर सकता है, कविता का विषय बिंदु के बगल में लग सकता है, लेकिन यह एक स्टैंड लेने के बारे में है विस्मृति और प्रारंभिक क्षमताओं को गले लगाना जिससे हम में से बहुत से लोग विमुख हो गए हैं। यही एक मुझे देने की कोशिश कर रहा था शुरुआत से कि स्मृति प्रशिक्षण सिर्फ के लिए नहीं है पार्टी के गुर करना, यह किसी चीज को गहराई से पोषित करने के बारे में है और अनिवार्य रूप से मानव के एल सेवन उत्सव से पहले एक डिबॉच्ड फ्री फॉर ऑल में अवक्रमित हो गया, आंखों पर पट्टी बांधकर शतरंज के खेल और पिछले दिन के नशे में धुत पाठ कविता। गुंथर ने मुझे एक सोफे पर बिठाया और पूछा कि क्या मैं जारी रखूंगा मेमोरी सर्किट पर प्रतिस्पर्धा। मैंने उससे कहा कि मेरा एक छोटा सा हिस्सा नहीं है बरकरार रखना चाहता था। आखिरकार यह एक तरह से न केवल अजीब तरह से रोमांचकारी था, आई भविष्यवाणी कभी नहीं की जा सकती थी, लेकिन नशे की लत भी। उस रात मैं कल्पना कर सकता था कुछ ऐसा जो मैंने पहले कभी नहीं सोचा था, चूसे जाने की संभावना और भी घरे में। आखिरकार मेरे पास यूएस शीर्षक और स्पीड कार्ड रिकॉर्ड था बचाव, और मुझे यकीन था कि मैं कार्ड में मिनट की बाधा को तोड़ सकता हूं अगर मैं केवल डालता हूं कुछ अधिक समय में। ऐतिहासिक तिथियों का उल्लेख नहीं करना। मैं इतना बेहतर कर सकता था ऐतिहासिक तिथियों में, और वहां भव्य मास्टर मानक था जिसे मैं अभी याद नहीं कर रहा हूं।
स्मृति का ग्रैंड मास्टर, एक व्यवसाय कार्ड पर बहुत अच्छा लगेगा। आई गुंथर से मज़ाक किया, यह वास्तव में उनके व्यवसाय कार्ड पर है। मैं एक भर सकता था उन दृश्यों के साथ स्मृति महल जिनकी मैं कल्पना कर रहा था। सहस्राब्दी प्रणाली आई डेवलप, हॉर्स ब्लाइंडर्स जो मैं खरीदूँगा, अभ्यास के घंटे में निवेश करूँगा, जेट दुनिया भर में राष्ट्रीय चैंपियनशिप की स्थापना। लेकिन फिर भी, पर उसी क्षण मुझे मेमोरी सर्किट में प्रवेश की पेशकश की जा रही थी। गर्भगृह, मैं यह पहचानने के लिए पर्याप्त शांत था कि यह समय था मुझे अपनी चोंच लटकाने के लिए। मेरा प्रयोग समाप्त हो गया था। परिणाम अंदर थे। आई गुंथर से कहा कि मैं इसे मिस करूँगा, लेकिन मैंने खुद को आगे वापस आते हुए नहीं देखा वर्ष। यह बहुत बुरा है, उन्होंने कहा, लेकिन मैं इसे समझता हूँ। इसका मतलब और भी बहुत कुछ होगा, अभ्यास करें। और यही वह समय है जिसमें आप बहुत बेहतर तरीके से निवेश कर सकते हैं। रास्ता वह सही था, मैंने सोचा। मुझे आश्चर्य हुआ कि वह कभी क्यों नहीं हो पाया अपने बारे में वह एहसास। एक सोफे से उठ खड़ा हुआ और मुझे अपने स्टार शिष्य को टोस्ट दिया। चलिए चलते हैं, एक बैगेल ले आओ, उन्होंने कहा, और हम दरवाजे से बाहर चले गए। मुझे की कोई याद नहीं है बाकी रात। मैं अगली दोपहर अपने पर एक बड़े लाल घेरे के साथ उठा गाल मेरे नाम और चेहरे की छाप कांस्य पदक। मैं भूल गया था। इसे ले जाएँ।